नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे किरन सामान ग्यान के बारे तो इसमा आपका पूरा भारत का इतिहास हम लोग बात कर चुके हैं फिर बात किये थे हम लोग दूसरा टॉपिक था आपका विश्व का इतिहास इसे भी पूरा कर चुके हम लोग तीसरा आपका टॉपिक था भारतिय कला एवं संस्किति इसके बारे में भी हम लोग बात कर चुके अब चलते हम लोग चौतरे टॉपिक की हो और यह आपका भारतिय राजवियोस था एवं सम्मिधान के बारे में याद रखिए किरन सामानग्यान से सम्मंतित आपके जितनी भी कलासे होगी वो किरन सामानग्यान के62 आपको फिले लिष्ट सूची है उसी में ड़ली रहें थीक है एक बात मैं बराबर बोला हूँ कि अगर आपके पास सोविधा है तो आप किरन सामन ग्यान वुक्स को खरीद ले तो बहतर रहेगा और हमेशा बोलता है कि ओनलाइन एकाथ बार ठीक है एकाथ दो बार पढ़ लीए लेकिन हमेशा ओपलाइन पढ़ने पर जाना जोड दिया करिएगा तो आपको एकाथ बार इसलिए ओनलाइन पढ़ने की जरूरत है कि उससे बेस आपका बन जाएगा बाकि आपको ओपलाइन के लिए बुक्स अगर मिल रही है आपके आसपास और साथ ओनलाइन भी मिलती होगी तो आप मंगा लीजिए उसे इतना कह सकता हूं इससे कि अगर इसे आप कबर कर लीते हैं बुक्स को तो आपका 1-day exam छोड़िए एक हद तक state PCS भी आपका कबर हो जाएगा त्रिलिम्स इसलिए नहीं बोला हूं क्योंकि उसके लिए आपको NCEIT पढ़ना पड़े है उसका दो बुसरा कोई बीकल्प नहीं है आपके पास तो NCEIT भी कबर की जा रही हमारे द्वारा तो उने भी आप लोग देख सकते हैं तो आपकी फिर SSC bank railway जो भी exam इस तरह की one day जुन में objective questions पूछे जाते हैं वो सभी आपकी इससे cover हो जाएगे तो हम लोग भारतिये राजविवस्ता और समीधान में पढ़ेंगे क्या-क्या सबसे पहले तो उसी के बारे में जानते हैं तो इसमें देखेंगे हम लोग भारतिये समीधान का विकास देखेंगे फिर बात करेंगे भारतिये समीधान की रचना की बारे में उसके बाद आपका होगा भारतिये समीधान की विसेश्ता हैं देखेंगे फिर आपका उदेशी का देखेंगे समीधान के सरोत देखेंगे मौलिक अधिकारों को अच्छे से हम लोग जानेंगे, और एक बात आप लोग, आप किसी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इससे कोई फरक नहीं पड़ता है, अगर भारती हैं आप लोग, तो आपको मैं तो कहता हूँ कि आपको भूगोल जानना चाहिए, हमारा बरना वही हला कि जीए किसलिए, मरे किसलिए पता नहीं, तो वैसा हाल मत रखिएगा, और थोड़ा देश-दुनिया के बारे में जानते रहिएगा, फिर आपके मौलिक कर्तब हो गए, उन्हें भी देखेंगे, राज्य के नीती ने देशक तत्त क्या हैं, उन पर भी चर् राष्टपती एवं उपराष्टपती के बारे में जानेगे, भारत का महने आयवादी एवं नियंतक महलेखा परिक्षक के बारे में जानेगे, निर्वाचन एवं भारत का निर्वाचन आयोग इसे भी जानेगे, परसीमन आयोग और लोग सिवायोग के बारे में जानेग हम लोग अल्व संक्या कायोग और राजभासाय के बारे में जाएंगे पिदान मंत्री इबं मंत्री परिशत के बारे में जाएंगे आपके पैदान मंत्री के और राष्टपती के बारे में यह जानेंगे अब लोग यानि कि इस क्लास में आपको राजनेता बना के छोड़ेंगे फिर आपके इस अंसत की जो सम्तिया हैं उनके बारे में जानेंगे केंद राज्य सम्मंद कैसे हैं उन्हें भी देखेंगे भारती और नायपाईलिका के बारे में जानेगे राजी की कारेपाईलिका क्या सी है उसे भी देखेंगे इस्थानिय पिसासन के बारे में जानेगे सहरी पिसासन को भी देखेंगे अब लोग मात्पूं, समिधान, संसुधन, अधिनिया, अभी तक जो भी संसुधन हुए आपके समिधान में, उन्हें भी देखेंगे, भारत का समिधान देखें एक नजरुया, समिधान के अनुसूचिया भी देखेंगे इसमें, फिर आपका उच्चने आले, अधिकारिता और वीज़ केए आयोग भी देखेंगे मयत पून्हीं सब्दा वलियां सबने सुतंत भारत का पिथरा मत्री मंदल करें मुझे वह कि अभी बाथ करते हैं पहले वारत्य सम्षेज का भीखास शमीधान सब्द की उत्पति आपकी लेटेन सब्द कॉंटी ट्यूरे से हुई जिसका आर्थ होता है प्रबंद करना विवस्था करना और आयोजन करना आप सीधा कह सकते हैं कि समीधान का मतलब लिया गया है कि किसी प्रबंदन करना बिवस्था करना किसी का अविजन करना यानि कि किसी समाज के को बनाने के लिए प्रवंदन करना उसकी बिवस्था करना कि यह किस तरह से चलेगा हमारे यहां का सासन पे सासन किस तरह से चलेगा उस बिवस्था करना तो याद रखना इलेटिन सब्द है Constituere इसी से उत्पत्ती हुई आपकी समिधान सब्द की 1895 में बालगंगाधर तिलक ने सौराज बिद्यक का पैरूप पिस्तुत किया था तो याद रखना है सौराज बिद्यक किसने पिस्तुत किया था बालगंगाधर तिलक साहब ने 1895 में उसके बाद 1922 में महत्मा गांधी और 1934 में जवालल नहरू ने भारती समिधान के निमाड के लिए समिधान सबाका की गठन की माल की थी गांधी जी ने 1922 में और जो आपके पंडित जवाललल नहरू साहब थे इन्होंने 1934 में उसके बाद आगे भारती है समिधान के इतिहासिक विकास का काल आपका 1622 से प्यारम होता है वैसे तो इसका समय काल आपके मौड बंसे से भी चालू बजाता है कि आप देखते हैं कि असक किस तरह से समाज को विभाज यानि कि एक साथ ले कर आगे बढ़ने की बात करता है सिलालेक लेखवाता है और बताता है समाज की अच्छी वराईयों के लियारे में अच्छाईयों के बारे में और सबसे बड़ी बात आपको कहता है कि आपने देखा होगा कि अस्पाताल बनवाता है पसुमों के लिए भी बैक्तियों के साथ अच्छा बिभार करता है धरम निर्वेक्च के नीती अपनाता है और तो और सबसे वड़ी वात है कि कितना अच्छा उधारन पेस करता है कि अगर आप किसी के धरम के बारे में गलत अभवा फैलाते हैं यानि कि आप किसी के धरम को हानी पहुचाते हैं तो बास्तों में आप अपने ही धरम को नीचा दिखा रहे हैं तो इस बर्ष लेकिन इसमें क्या माना जाता है 16203 माले जाता है इस बर्ष एंग्लेंड में East India Company की स्थापना यह ऊपना एक चार्टर एक्ट द्वारा की गई कंपेटिये के प्रबंदन की समझ सकतियां गबर्णन और 24 सदसिये प्रिष्यद में नहीं थी आप समझ सकते हैं कि चाड़क किस तरह हुआ किस तरह उसने विवस्ता की एक सासन चलाने की वो कहां से एक नीचे की तपके के लड़के को उठाकर उसने राजगद्धी पर बैठा दिया चंदगुप्त मौरी को समझ सकते हैं ये सासन पिडाली एक तरह से सासन का ही प्रवन्दन तो था अब चलते हैं हम लोग 1826 का एक्ट देखते हैं चार्टर एक्ट तो इन्हें एक्टों की आपको बिसिस्ता है याद रखना है क्योंकि कई बार पूच लेता है इनसे डारेक्ट कुश्चन्स और कई बार नहीं हमेशा मुझे लगता है कि इनसे कादम ने एक नाई कुश्चन्स बनता रहता है तो जो 1726 का चार्टर एक्ट है इसमें क्या क्या हुआ कलकत्ता, बंबई, मद्रास प्रेसिडेंसियों की राजपाल एवं उनकी परिसेते उपको विधाई अधिकार पिदान किये गए 1726 के चार्टर एक्ट के तहट अब तक यह सकती कंपणी के बॉर्ड ओप बॉर्ड ओडारेक्टर्स में नहित होती थी फिर आता है आपका 1773 का रेगूलेटिंग एक्ट इसके तहट क्या क्या होता है इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्णर को बंगाल का गवर्णर जनल पद नाम दिया गया यानि कि पहले क्या कहते थे जिसे गवर्णर करते थे उसे अब बंगाल में क्या कहने लगे बंगाल का गवर्णर जनल कलकत्ता के गवर्णर को बंगाल, बिहार, उडिसा के लिए भी विदी बनाने के अधिकार दियेगा इसके तहरों दीवानी अनुदाने के फलसरों कम्पनी बंगाल, बिहार, उडिसा परांत की वास्तवे सासक बन गई इस एक्ट के द्वारा, यानि कि 1773 के एक्ट के द्वारा, कलगत्ता में एक आपका सुपरीम कोर्ट की स्थापना की गई और कोर्ट को दीवानी फोदारी नौसेना तदना धार्मिक मामलों की सुनवाई एबं पैसलों का अधिकार प्राप्त हुए इस कोट में एक मुख नयादीस होता था और तीन आपके अपर नयादीस हुआ करते थे एक मुख नयादीस और तीन अपर नयादीस और इसमें आपका पूंच लेता है कि पिथम मुख नयादीस कौन था तो आपको इसे याद रखना है सर एली जाह इंपे ये question से आपका कई बार पूछा जा चुका है अन्ने तीन नियादीसों में कौन-कौन सामिल था? Chambers, Levensteer और Hide इसके माध्यम से वेटे सरकार को Court और Directors के माध्यम से Company पर नियंदर्द जर्थ हो गया राज्यस, नागरिक और सैंड मामलों की जानकारी बेटे सरकार को देना आवसर कर दिया 1773 के एक्ट के तहिती पिथम Governor General आपका बना Boring Hashtings तो अगर आप से पूछ ले कि पिथम Governor General कौन था? तो Boring Hashtings फिर आता है आपका Peats India Act 1784 इसके तहित क्या-क्या होता है? Peats India Act को Act of Settlement के नाम से भी जाना जानता है तो याद रखना Peats India Act का दूसरा नम क्या है? Act of Settlement राजनेतिक मामलों के प्रबंदन के लिए Board of Control यानि की नियंतन वोड का गठन किया गया तो Peats India Act के तह है Board of Control यानि की नियंतन वोड का गठन किया गया इस Act के द्वारा दोईत सासन की विवस्ता कारम किया गया Regulating Act की विसंगितियों और बैटे सासन का कंपनी पर अपूण नियंतन तथा भारत में कंपनी के खुशासन और उनके करमचारियों द्वारा किये जारे अन्याय आदी को दूर करने के लिए इस अधिनियम को लाए गया था तथा ब्याबारीक मामलों के लिए Court of Director के बनाएगे इसी अधिनियम के तहरे फिर आता है आपका 1813 का Charter Act इसके तहत क्या क्या होता है 1813 का Charter Act 1813 के Charter Act की द्वारा कंपनी के भारती एक ब्याबार की एक आधिकार को समाप्त कर दिया गया लेकिन इसमें चीन और चाय के ब्याबार को छोड़कर इस पॉइंट को आपको मैं तो कहता हूँ याद रख लिए किसी भी तरह से कि जो 1813 का Charter Act इसमें कंपनी के भारती ब्याबार की एक आधिकार को यानि कि जो एक आधिकार था उसका ब्याबार करने का उसे समाप्त कर दिया गया केवल चीन और चाय के ब्याबार के समंद में उसे 20 बरसों के लिए एक आधिकार प्राप्त रहा यानि कि चीन और चाय को छोड़कर बाकी एक आधिकार को समाप्त कर दिया गया और एसे 20 बरसों के लिए एक आधिकार को प्राप्त रहा कंपनी को कंपनी के अधिकार प्त को 20 बरसों के लिए बढ़ा दिया गया है इसी के तहर 1813 के चार्टर Act के तहर इस राजलेक द्वारा सबसे महत्पूर्ण कारी कलकत्ता बंबई मद्रास की सरकारों द्वारा बनाई गई विदियों का बेटे संसत द्वारा अनुमोधन अनिवारिम कर दिया गया यह आपकी 1813 के चार्टर एक्ट की बिसे इस्ता है फिर आता है आपका चार्टर एक्ट 1833 इसमें क्या-क्या अगटना अगटती है तो इसके द्वारा कंपेनी के ब्यापारी अधिकार को फूरता समाप्त कर दिया गया जो आपका चाय और चीन के साथ एक अधिकार की बिवस्ता मिली हुई थे कंपनी को उसे भी खतम कर दिया गया यानि कि इसमें ब्यापारी अधिकार पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया 1813 के एक्ट के तहट भारतिये ब्यापार कंपेनी के ब्यापार को इक अधिकार को समाप्त किया गया था अब किसी कोई वी छेत में इसे एकदिकार नहीं था। इस अधिनियम के द्वारा देश में कैंद रिये स्थासन पिणाली की सुरुवात्वी। बंगाल के गवर्न जनरल को संपूर भारत का गवर्न जनरल बना दिये गए। गवर्नाट जनरल की परिशत में एक और सदस की नियुकती हुई जिसे आप लोग बिधी सदस कहते हैं तो याद रखिए 1813 का चार्टर एक्ट किता है विदी सदत यानि कि गवर्णा जनरल की परिषद में एक और सदस की नियुकती हुई जिसे आप लोग विदी सदस कहते हैं इस अधिनियम के परड़ाम सवरू पिथम विदी सदस के रूम में गवर्णा जनरल की परिषद में समलित किया गया किसे मैकाले को कमपनी के चीन से ब्यापार तथा चाय संबंदी ब्यापार के कादिकार को समाप्त कर दिया गया इसके अंतर पहले बनाएगे कानूनों को नियामक कानून कहा गया और नए कानून के अंतर बने कानून को एक्ट या फिर अधिनियम कहा गया चार्टर एक्ट 1833 में सेविल सेवकों की चैन के लिए खुली पितियोगता का योजन सुरू करने का प्रियास किया गया यहां इस पॉइंट को अच्छे से पढ़ा लिया करिएगा थोड़ा प्रियास किया गया लेकिन यह विवस्ता होई नहीं है याद रुखिए फिर आता है आपका 1853 का चार्टर एक्ट इसके तहट क्या क्या गट नहीं इगटती है इस एक्ट में सेविल सेवकों की भर्ती और चैन ही तो खुली पितियोगता विवस्ता का आरम किया गया 1833 के एक्ट में प्रयास किया गया था लेकिन इसमें खुली पितियोग, पितियोग इता विवस्था का आरम हो चुका इसके लिए 1856 में भालतिय सिविल सिवा की प्रबंदन में मैकाली सम्ती की न्युक्ति की गई पहली बार गवर्नर जनरल की परिशत की बिधाई एवं पिसासनिक कारियों को अलग कर दिया गया 1853 के चार्टर एक्ट की तहती इस अधिनियम के द्वारा भारत के लिए एक पित्थक बिधान परिशत की स्थापना की गई तथा बंगाल के लिए एक नए लेप्टिनेंट गवर्नर की न्युक्ति की गई फिर आता है आपका 1858 का अधिनियम इसके तहत क्या क्या होता है इसके अंतरगत भारत के सासन को कमपनी के हाथों से समराट को हस्तान्तित कर दिया गया आप सबी को पता होगा कि 1857 का जो बिद्रो हुगा हमारे देश में उसके बाद अंग्रेजों ने अपने नीती बहुत हद तक बदल दी थी तो ये कमपनी के हाथों से समराट को हस्तान्तित कर दिया जो भारत का सासन था भारत का सासन इंगलेंड के समराट के नाम से किया लाने लगा इस अधीनियम में गवनर्ट जनरेल के पदनाम garden ना भारत का वा एसर राइक दिया अभी जो आप लोग गवर्नर्ट जनरेल, जिसलिक्ई कहते थे इसका नाम बदल का भारत का वाइसराइक कर दिया गया 1858 की अधिनियम के द्वारा ठीक है इन्हें आप बड़े गौव से पढ़ा करिएगा क्योंकि उसे हम मैं बोल ला हूँ ना कि कुश्चेंस बनते रहते इस अधिनियम में 1784 की फीट्स इंडिया एक्ट द्वारा लागू 2745 समाप्त कर दिया जाती है इस अधिनियम ने नियंतर बोड और निदेशक कोट समाप्त कर दिया जाता है इसमें एक नई बदभारत की राज्य सचेप का सेजन किया जाता है ठीक है फिर आता है आपका 1861 का भारत परिशद अधिनियम इसके ताइब क्या-क्या होता है उन्हें देख लेते हैं केंदरिये सरकार को सारवजनिक रेड बित मुद्रा डाक तार आधी के संबन्द में परांतिये सरकार से अधिकार दिये गए भारत परिशद को विधाई संस्था बनाये गया उसे भारती यसंदर्व में कानूर बनाने का अधिकार भी दिया गया इसके दोरा कानूर बनाने के पिक्रिया में भारती पितेनियों को सामल करने की सुरुआत थोई यानि कि भारतियों को भी अब समलित करने की सुरुवात 1861 की भारत परिश्य ददिनियम से होती है वायसराई को अध्यादेश जारी करने का अधिकार यह गया जो आप देखते हैं कि राशपती आपका अध्यादेश जारी करता है 123 आर्टिकल के तहत अनुचित के तहत राजपाल आपका जारी करता है यह आपका 213 के तहत करता है तो यह वही अध्यादेश है मद्रास्त था बंबई की सरकारों को भी बिवस्त थापी का संबंधी अधिकारी भी दिये गए इस अधिनियम द्वारा प्यानती है विधाईका का तथा देश की सासन के वीकंदरी कर्ड का कारिप व्यार मुगर लॉर्ड केनिन ने तीन भाती है वो बनारस की राजा पतेयाला की महराजा उसर दिनकर राओ को बिधान परिशत में मनुलीत किया था इन नामों को भी आप याद रख सकते हैं बनारस की राजा पतेयाला की महराजा उसर दिनकर राओ थर है आपका 1865 का अधिनियम इसके ताहित क्या क्या होता है इस अधिनियम के द्वारा गवर्णर जनल की बिधाई अधिकार में बिद्धी की गई इस प्रेसिडेंसियों तथा प्रांतों की सिमाओं को उद्गोस्टना द्वारा नियत करने तथा उसमें परिवतन करने का जनल को विदेश में रहने वाले भारतियों के संबन्द में कानूल बनाने का दिकार दिया गया फिर 1806 का साही उपादी अधिनियम आता है इसमें क्या क्या होता है आपचारिक रूप से भारत सरकार का वेटेश सरकार को अंतरन मान किया गया 28 सपरेल 1806 को एक गोशना के द्वारा महरानी वेक्टोरिया को भारत की संबराग्गी गोशित किया गया तो याद रखी 1806 के साही उपादी अधिनियम के तहती महरानी वेक्टोरिया को भारत का संबराग्गी गोशित किया गया फिर आता है आपका 1892 का अधिनियम इस अधिनियम के तहट क्या क्या होता है इस अधिनियम के द्वारा सब्पित्म आपित्यक चुरूप से केंद्रिये तथा प्रांतिये विधान परिश्दों में निर्वाचन की विवस्था की गई परिश्यत के भारतिय सदसों को बारसिक बजट में बहस करने और सरकार से प्रिष्ण पूछने का अधिकार दिया गया यानि कि अब हमें चूच मिलने लगी थी अधिक्तम सदस संख्या शॉल नुडधाररट की devi किसमें केंदरिये विधान परिशर में फिर आता है 1919 का अधिनियम इसे आप लोग माल्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहते हैं क्योंकि इस समय आपका जो भारत के राजशचिव 1919 में लॉड मेर मॉडले में इंगलेंड में भारत के राजशचिव थे और लॉड मिंटो भारत के वाज़राय थे तो इसलिए इसे माल्ले मिंटो सुधार भी कहते हैं आप लोग ठीक है तो रहांगी आपका इसमें क्या होगा कि अंध्रिये विधान सावा में अतिरिक्ट सदस संक्यों की संक्या अभी जो सोले से बढ़कर कितनी हो गई? साट पहले जो सोले थी उसे साट कर दिया इसमें आपके 32 गैर सरकारी सदसों में से 27 सदस निर्वाचित होते थे और जिसमें आपके 15 सदस मनुनित होते थे संपदायक पितिनेदित का प्रावधान इस अधियम के मुख वेसिस्था थी क्योंकि आपने देखा होगा तो इसकी सबसे प्रमुख वेसिस्था क्या थी संपदायक पितिनेदित यानि कि बहारत में हिंदू मुसलों को बाटा जा रहा था अलग-लग किया जा रहा था 1906 में आपका अन्य देखा होगा जिस तरह से मुस्लिम लीक का गठन होता है 1905 में आपका बंगाल वेवाजन होता है क्योंकि एकता थी बंगाल में जो भी आंदोलन शुरू हो रहा था वो आपका बंगाल से ही तो शुरू होता था तो इसी में फूर डालने के लिए उन्होंन किसी भारतियों को वायजराय और गवर्नर की कारपरिशत के साथ एस्सोसियेशन बनाने का प्रावधन भी किया गया इसके द्वारा प्रेसिडेंसी, कॉर्पोरेशन, चेम्बर्स ओप कॉमर्स, विस्विध्यालेयों और जमीतारों के लिए अलगपिती निदी का निदेत क प्रावधन किया गया आपका, फिर आता है आपका, 1919 का भारत सरकार अधिनियम, इसके इंतरगत भारत में दोईदसासन पढ़ाली की स्थापना की जाती है, केंद में आपकी दूई सदानात्मक विधायका की विवस्ता की जाती है, इसके इंतरगत पिथम राजपरिशत, उ और केंदरी विधान सभा की सदस्थों की संख्या कितनी? 145 की जाती है, जिसमें से आपके 104 निरवाचित होती है और 41 आपके मनुनीत होती है, कितने 41? सरपित्यम पित्यक चुरूप से विधायका की सदस्थों की चुनाव का प्रावधान किया गया, योकी परांती है विधान परिशतों की संदर्म में था, इसके अंतरगत आपके आठ परांतों में विधान परिशत का गठन किया गया बंबई बिधान परिश्द में आपके 111, मद्रास्त बिधान परिश्द में आपके 127, बंगाल बिधान परिश्द में 249, सयुक्त परांथ की बिधान परिश्द में आपके 123, पंजाब की बिधान परिश्द में आपके 93, बिहार एबम उडिशा की बिधान परिश्द में फेलेवं वरार के विधान परिशद में आपके सथर और असमु बिधान परिशद में आपके तरेफण सदस सामिल थे इस अदिनियं able Monday, CHEMS formerly liquor Soft भी कहा जाता है तो याद रखें 1919 की अदिनियं को Marlemento सुधार कहा जाता है और 1909 की सла क्या कmpach we जो 1919 का है उसे आप लोग Montague, Chemsport सुधार भी कहते हैं Montague, Chemsport सुधार द्वारा भारत में पहली बार महलाओं को वोट का दिकार मिला महलाओं को भी वोट दने का दिकार मिल गया इसमें आपका लोक सेवा का आयोग का गठन भी किया गया 1926 में सेविल सेवकों की भरती के लिए केंद्रिय लोग सेवायो का गठन किया गया था 1927 में आपका साइमन कमिशन यानि कि साइमन आयो बारात आता है आरक्षित विसेओं का पिसाशन गवर्नर और उसकी कारिकारी परिशत के माध्यम से किया जाने था जबकि हस्तांत्रित विसेओं का पिसाशन गवर्नर द्वारा पीधान परिशत के पिती उत्तरदाई मंतियों की सायता से किया जाने जाना था एक बात आप लोग हमेशा देख रहे होगे कि हम इन सब्जेक्टों को अलग करके नहीं पढ़ सकते हैं आप सोचें कि इतियास लगे समिधा न लगे तो क्योंकि हमने देखा होगा साहिमन कमीशन का विरोध हो रहा है भारत में लोग सेबुकों की भरती हो रही है इस अभी आप लोगों ने इतियास में भी तो पढ़े हैं तो हर सब्जेक्ट एक नाएक से जुड़ा रहता है एक तरह से आपका तो सबको एक साथ मिला कर पढ़िए ठीक है फिर आता है आपका 1935 का भारत सरकार अधिनियम जिससे हमारा समिधान सबसे जाना प्रभावी थे भारत में एक फेडरल यानी कि संगिये ने आले कि स्थापना की गई जो आपका दिल्ली में स्थित्त था अधिनियम में आपके 321 अनुछित उबारे अनुसूचिया थी समय इस अधिनियम द्वारा भारत में संगातमत सरकार की स्थापना की गई कहन और प्रांतों में सक्त 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम था इसको भारत के मिनी सम्मिधान का दरजा दिया गया अगर आप से कभी पूच ले मिनी सम्मिधान का दरजा किस अधिनियम को मिला है तो 1935 के भारत सरकार अधिनियम को इस अधिनियम की द्वारा प्रांतों में द्वेद शाचन की विवस्था का अंध कर दिया गया इन्हें एक सुतंत और साची सम्विधानिक आधार विधान किया गया इस अधिनियम में आपका केंद में द्वेद शाचन पेणाली का सुभारम होता है प्रांतों में जो 26 प्रणी थी उसे अंत कर दिया गया लेकिन कैंद में 2 इस प्रांती सेवा यानि कि hasi 2 या अधिक राज्यों के लिए सेवा आय्यो की स्थाफना की इनि कि आप लोग राज्य सेवा यानि कि स्थापना भी किए इसमें आपके 11 राज्यों में दूइ सदीनिय बेवस्था प्यारम की गए होगा इस अधिनियम कि इस अधिनियम ने केंद रॉयकायों की बीच तेन सूचिया पहली आपकी संगिय सूची जिसमें आपकी 69 विस है राज्य सूची जिसमें आपकी 54 विसए और संबर्ती सूची जिसमें आपकी 36 विसए के आधारप सक्तियों कबेट बार किया गया क्या होता था कि संगीय सूची थी उस पर संग सरकार कानून बना सकती थी जो राज सूची में विसए सामिल थे उन पर राज सरकार कानून बनाती है और जो आपकी केंद सरकार के कानूं माननों होगा याद रुखी दलिक जातियों, मैलाओं और मजदूर भरक के लिए अलग से निर्वाचन बेवस्था की जाती है इसके अंतरकर देश की मुद्रा और साख्वर नियंतर्ण के लिए भारतिय रेजर बैंक की स्थापना की जाती है 1935 के भारत सरकार अधिनियम द्वाना इस्थापिस संग में आउसिष्ट सक्तियां गवर्न जनर्ल को पिदान की नहीं और इस समय आपकी आउसिष्ट सक्तियां के इंद को पिदान बारत सरकार अधिनियम 1935 के प्राधानों के नुरूप 1937 में बर्मा को भारत से अलग कर दिया गये था ब्यान मारकू बारतिय समिधान में राष्टपती की अध्यादेश निर्गस करने की सकती अनुचेद 123 बारत सरकार अधिनियम 1935 की दारा 42 से बेरे थे यानि कि जो आपका अभी अध्यादेश चारी करते हैं हमारे राष्टपती यह आपका भारत सरकार अधिनियम 1935 की धारा 42 से लिया गया है फिर आता है आपका 1947 का भारतिय सुतंता अधिनियम बैटी संसद में 4 जुलाई 1947 को भार्ती सुतंता अधिनियम पेस्तावित किया गया याद रखी किस डेट को 4 जुलाई 1947 को जो आपका 28 जुलाई 1947 को सुईकिती मिली से पेस्ताव पेज किया गया 4 जुलाई 1947 को और इसे मानता मिली यानि की सुईकिती मिली अठारे जुलाई 1947 को बहारत एवं पाकिस्तान नामक दो अधीराच बना दिये गए इस अधिनियम के अधिन भारत डोमिनियन को सिंध, बलुचिस्तान, पश्मी बंजाव, पूर्वी बंगाल, पश्मोत्ता सिमापरांथ, असम की सिलहट जिली को छोड़ कर भारत का सेस राजचेत मिल गया तो यह आपका भारत का किस तरह से विकास हुआ, उसके बारे में आप लोग जान चुके हैं एक बिस्तार से अब चलते हैं लोग भारतिय समिधान की रचना की तरव, किस तरह से आपके भारतिय समिधान की रचना होती है जैसे ही आपका कोई टोपिक एक खतम हो जादा है चप्टर उसके बाद अच्छे से थोड़ा चैन से बैठ लिया करेगा या आप लोग बाहर थोड़ा बाहर का मतलब मेरा बाजार मन निकल जाया करेगा मतलब रोम से बाहर निकल कर दो-चार मिनिट के लिए फिर लिया गली जाया उसके बाद फिर अपनी उसी दंचर्या में लग जाया करेगा भारत ने समिधान को 26 नवंबर 1904 को अंगी कार किया यानि कि कहने का मतलब है कि भारती समिधान को कुछ प्रावधानों के साथ आपका 26 नवंबर 1904 को लागू किया गया लेकिन संपूर तरह से यानि कि पूरी तरह से आपके समिधान को 26 जनवरी 1950 को लागू किया जाता है तो यह आप से पूछे कि भालतिय समिधान को पूरी तरह से लागू कप किया गया 26 जनवरी 1950 को सुरी, 1950गो. लेकिन अंगी कार कब किया गया थे से, कुछ फिर आउदानों के साथ, 26 नवंबर 1999गो. 42 समिधान का पिता किसे मानते हैं? डॉक्टर भी आर्घ्यार को, बीम्राओ अंवेड्कर सहाभ को. बारत को 26 जनवरी 1950गो गडराज घुशित किया गया. जब आपका समिधान लागू हुआ उसी दिन से आपके भारत को गड़राज गोसित किया गया जब आपका समिधान लागू हुआ उसमें इसमें 395 आनुचे दियाने की आर्टिकल और आपकी 8 अनसूचियां थी कितनी 395 आर्टिकल थी और 8 अनसूचियां थी पहली बाद समिधान सभा की योधारना सौराज पाइटी ने 1935 में पिस्तावित की थी मुसलिम लीग के हटने के बाद समिधान सभा की स्तर्द संख्या 299 थी मुसलिम लीग के हटने के बाद भारती समिधान सभा की स्तर्द संख्या कि दूनी थी 299 समिधान बनाने के लिए 13 कमेटियां गठित की गई थी कितनी 13 कि समिधान सभा की पिथम बैठक कब होती है 9 दिसंबर 9 दिसंबर 1946 को इसमें आपके समिधान सभा की पिथम बैठक को इस पिथम बैठक की दोरान समिधान सभा के अध्यक्षता किसने की थी तो यह थे आपके डॉक्टर सचीदान सभा की चुने गए थी समिधान सभा का गठन कैदेट में सन योजना की बैस्ताहूं के अनुसार किया गया था कैदेट में सनय योजना के जो ये स्थाई सतर्स थे उनका नाम था डॉक्टर राजिन पिसाद जो हमारे देश के पहले पितानमत सुरी राष्टपती भी बनते हैं पितानमती आपके बंडित जवाहलालने रूप बनते हैं पिताम तो जिस सम्मिनान की आप लोग बात कर रहे हैं इसे बनाने में कितना समय लगा कि तो याद रखना है दो बर्स ग्यारे महीने अठारे दिन दो ग्यारे अठारे आप इसे किसी दितारे से याद रखिए बस आपको याद रखने से मतलब है यानि कि आपसे questions solve होने चाहिए आप किस तरह से कौन सी ट्रख बना रहे हैं इसे कोई मतलब नहीं रहता है तो समिधान सबाद्वारा समिधान निर्माण में कितना समय लगा दो बर्स ग्यारे महीने अठारे दिन का समय लगा था आपको बैट्रीस भारत की विधान सबाओं से चुने गए सदस्टों का पार्टी वायर वेवरा इस वेकार था ये दल हो गए आपके निर्वाचिस सदस्टों की संख्या हो जाती है इसमें सबसे जाना थी आपके कॉंग्रेस की कितने 208 फिर था मुसलिम लीव इसके त्याप्तर थे यूनियनिस्ट का एक था यूनियनिस्ट मुसलिम का एक था यूनियनिस्ट अनुसूचित जातियों का एक था किरसक परजा का एक था अनुसूचित जाति परिसंग का भी एक ही था सिख यानि की गयर कांग्रेसी एक था कम्यूनिस्ट एक था और सुतंत जो थे आपके आठ थे इस तरह टोटल कितने थी 246 यहां आपको दो चीजें याद रखना है क्या भारतिय समिधान के पिता किसे मानते हैं आप लोग डॉक्टर बी आर अमबेड कर लेकिन समिधान सभा कि समिधानिक सलायकार पद पर सिरी बी एन राव को निप्त किया गया था यानि कि समिधान सभा के सलायकार कौन थे डॉक्टर शरी शरी बी एन राव और पिता भारति समिधान सभा की डॉक्टर बी आर अमबेड कर राव का मतलब आप राव को क्या मानते हैं राव यानि कि समिधानिक सलायकार आप किसी को राय दे रहे होते उसी को तो कहते हैं राव तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं तो राओ मतलब राय देना या सलाय देना 13 दिसंबर 1940 को पंडिक जवाहलाल लहरू के द्वारा उद्देश पिस्ताओ पिस्तुद कर समिधान सवाकन कारिप्यारम किया लिया तो ये भी आपसे कई बार पूछ लेता है कि उद्देश पिस्ताओ किसने पिस्तुद किया था पंडिक जवाहलाल लहरू ने कब 13 दिसंबर 1946 को 1947 इस वीग यानि कि 1947 में अगस्त में गठित प्यारूप सम्ती का द्ध्यक्ष आपके डॉक्टर बियार अम्बेडकर को बनाए गए था तो प्यारूप सम्ती के द्ध्यक्ष कौन थी डॉक्टर बियार अम्बेडकर साथ समिदान सवा की अंतिम बैठक होती है 24 जनवरी 1950 को समिदान सवा की अंतिम बैठक को होती है 24 जनवरी 1950 को समिदान को लागू करने के लिए 26 जन्वरी का दिन इसलिए तै किया गया क्योंकि उसी दिन को कॉंग्रेस ने 1930 में आजादी दिवस के रूम में मनाये था आप सोचते हैं अक्सर कई लोगों ने पूंचा भी यह कुश्चन वैसे हम लोग इसके सभी जवाब आपके NCEAIT में दे चुके हैं तो मुझे लगता है कोई NCEAIT नहीं देखता है क्योंकि कुछ जाना ही मटेरियल उपलब्द रहता है वेस्तार में तो 26 जन्वरी आखिर क्यों चुना गया तो याद रखना इसलिए चुना गया था क्योंकि आपने देखा होगा क्यों 1930 में कॉंग्रेस ने आजादी दिवस्प की रूम में मनाया था 26 जन्वरी को इसलिए आपका 26 जन्वरी को सम्मिधान को फूरी तरह से लागू किया गया 42 जन्वरी सम्मिधान संसुधन 53 अनुचेदों एवं सादवी अनिसुची में संसुधन हुआ था इसमें यह आपका 1976 में होता है इंद्रा गांधी के समय आपात कल जब आपकी देश में लगा हुआ था उसी समय बहुत बड़े बदलाव किये गए इसे भी आप लोग मिनी स संसुधन को इसमें 81 अनुचीदों वैं इसकी सक्टीयों का वेवराओं का अमेरिका की सम्मिधान से लिया गया है एक बात आप लोग हमेशाह याद रखिए कि आप सोचें कि practical कि अमेरिका की समिधान से लिया तो वहां से उठागे तस्क का जसका तस्क अपने समिधान में सामिल कर लिया एसा कुछ ूछ भी नहीं क्योंकि कई बार देख लेते हैं कि उधार का थैला बूला जाता है हमारी समिधान को कि हमने उधार लिया दूतरे देशों से, नहीं हमने जो हमारे लिए जरूरत है, सुधार करके हमने अपने समिधान में लागू किया है उसे, जो हमारी जरूरत थी, उसे हम लोगों ने ले लिए और जो जरूरत नहीं थी, उसे हम लोगों ने छोड़ दिया, ठीक है? 22 जुलाई 1947 को आपका राष्टिय द्वज अपनाए गया, इन डेटों को भी आपको याद रखना है, क्योंकि इनसे भी आपका कुश्चन कई बार बन चुका है, 22 जुलाई, कब 22 जुलाई 1947 को राष्ट द्वज अपनाए गया, 24 जनवरी 1950 को राष्टिय गान अपनाए गया, 24 जनवरी 1950 को राष्ट गीत अपनाए गया, 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजिन पे साथ भारत के पहले राष्ट पती की रूम में चुने जाते हैं, और 24 जनवरी 1950 को ही आपकी समिधान की अंतिम बेठ़ कुई थी, ठीक है, तो इन गटनाओं को याद रखना है, डॉक्टर बीराव बी आर अंबेड करनाए, समिधान सभा में 4 नवरी 1940 को समिधान सभा का अंतिम प्यारूप पेस किया था, और प्यारूप सम्ती के अध्यक्ष कौन थी, डॉक्टर बीम राव अंडे अंबेड कर साहब, केसवानन्द भारती बनाम केरल राच, किनेडे के अंपसार पिस्तावना को सम्मिधान का अधारभूत अंग माना गया, यानि कि पिस्तावना में आपका संसुदन नहीं कर सकते हैं, इसका मतलब एद्धा, सरफ़ितम 1934 में, सवराज दलकिर ने भारतीयों के लिए एक समिधान सभा की मांग की थी, 1935 में भारती राष्टी आँक कॉंग्रेश ने पहली बार भारत की समिधान की निर्माड के लिए अधिकारिक रूप से समिधान सभा की गठन की मांग भी की थी, अगस्त पिस्ताओ आपका 1940 में आता है, इसमें पहली बार समिधान सभा की मांग को बैटिस राज द्वारा सुईकार किया गया, यानि कि बैटिस सरकार द्वारा सुईकार किया गया, किप से पिस्ताओ, मैं इस पक्ष्ट रूप से समिधान सभा की रोग प्रेखा की बात कही गई थी, किस में क्रिफ से पिस्ताओ में 1946 में मंत्रे मंडल, मंडलीय सिष्ट मंडल ने अपनी योजना के अंतरकत बरत्मान समिधान की सरजना बनाई थी अब बात करते हैं भारत में बिधान परिशत का विकास किस तरह सी हुगा है उसे भी आप लोग देख लीजें पितक बिधान परिशत का गठन आपका चार्टर एक्ट 1853 के तहत होता है बिधान परिशत में भारती सज़त कब सामिल होते हैं इंडियन काउंसेलेक्ट 1861 में बिधान सबा में प्रिशन पूंचने का अधिकार एवं बजट की आलोचना का अधिकार आपका इंडियन काउंसेलेक्ट 1892 में मिलता है पूरक पिसंद पूंचने कादिकार, बजट पर पूर भहस कादिकार, मद्दान द्वारा निर्वाचन कादिकार, हमें मिलता है इस सभी इंडियन कांसिल एक्ट 1919 के तहरे, पित्यक्ष निर्वाचन पिणाली कारम, केंद्रिय विवस्तापिका, दुई सदिनिय में दुई सदिनिय विवस्तापिका, या आपकी भारत सरकाद अरदिनियम 1935 के तहरे सामिल की जाती है, ठीक है? भारत में समिधान का भाग एक, पित्हम अनुसूची, अनुचित एक से चाल, संग और राजचित से संबंदित है आपकी, भारती समिधान का अनुचित एक, इंडिया अर्थत भारत राजचियों का संग्य होगा, यानि की भारत जो होगा, ये राजचियों को मिलाकर बना होगा, भारती समिधान का अनुचित तीन वर्टमार राजचित चेत्रों में से नई राजचियों के निर्माड विशह में ब्याक्या करता है, आपने एक सुन जाते हैं यह आपका S के धर आयों 1948 में बनता है नियायमूर्थी S के धर के अध्यक्षता में फिर आपका J B P आयों इसमें आपके पंडित जवाहलाल नहिरू, सरदार पटेल और पट्टा भी सीता रमिया आपकी समिल थे यह आपका 1959 में बनता है राज पुर्णर कठन आयों 1903 में बनता है फजल अली इसके अध्यक्षते एच एंड कुंजरो और के एम पनिकर इसमें साविव थे राज्याओं का पुनर गठन सुतंता प्राक्ति के बाद रियासतों और वेटिस सास्तित भार्थिये रियासतों का बिलै कर दिया गया आंध पिदेश की आंध पिदे आधार पर पिथम राज्याओं का पुर्ण सत्रा बना आंध पिदेश यह आपका कुष्टेंस कईवार बन चुका है बाद में फजल अली आयूप की सेफाग सें ने राज पुनर गठन अधिनियम 1956 ने राज्यों की निर्माड का मार्ग पिसर्षत किया इसके आधार पर आ जोड़ेगे नए राज्यों की बात करें हम लोग तो इसमें आपकी सामिल है आंध पिदेश राज्य पुनर गठन अधिनियम 1953 सरपथम राज्य की कुछ चित्रों को मद्राश एस्टेट से अलग करके आंध एस्टेट बनाए गया तत्ना बाद में राज्य पुनर गठन अ की बात करें तो राज पुनर गठन अधिनियम 1956 द्वारा ट्रावन को कोचीन के स्थान पर कीरर राज बनाए गया आपका करनाटक की अगर हम लोग बात करें तो राज पुनर गठन अधिनियम 1956 की द्वारा मैसू राज बनाए गया जिसका नाम बदलकर मैसू राज नाम पर उमाराष्ट में विभाजित कर दिया गया फिर आपका नागालेंड तो असम राज से नागाहिल्स त्यू ए सांग छेत को निकालका नागालेंड राज अधिनियम 1962 द्वारा नागालेंड को फितम राज बनाए गया हर्याडा पंजाब पोनरगठन अधिनियम 1966 द्वारा तमिलाडू इसकाक मद्रास राज नाम परिवथतत अनियम 1969 द्वारा मद्रास का नाम, परिवार्त होकर तमिलाडू हो गया यानि, पहले आप लोग इसी मद्रास की नाम से जाने थी हिमाचल पिदेश, सबसे पहले राज का दर्जा दिया जाने बाला संग राज छेत था हिमाचल पिदेश को अठारवा राज छेत हिमाचल पिदेश अधिनियम 1970 के द्वारा राज का दर्जा दिया गया ये पहले आपका संग राज छेत थुगा करता था फिर आपका मडीपुर और तिपुरा मडीपुर और तिपुरा पुर्वत्त छित पुनगर्ठन अधिनियम 1971 के द्वारा संग राज छित की स्थिती से राज बना दिये मेगाले पहले मेगाले असम के भीतर एक उपर राज जुगा करता है स्वायत राज 23 वे संसुधन अधिनियम 1979 के द्वारा बनाए गया बाद में पूर्वत्त छित अधिनियम द्वारे से पूर्ण राज का दर्जा दिया गया और यह आपका 21 वा राज बनता है कि कौँसा 21 वा फिर है आपका लख्चिदीब लख्का दुइव मिनिकोय और अमीनी दुइव सं मू का नाम लख्का दुइव मिनिकोय और अमीनी दुइव समू नाम परिवृत्त दजनियम 1973 द्वारा Tradhou इसे लख्चिदीब किया गया इसकी रादधानी रखी गई थी कावर्वति सिक्किम यह आपका बहुत भी बहुत बार कुश्चन सिस्से बन चुका है 35 वे समिधान संसोधन द्वारा सहिवत्राज का दर्जा इसे दिया गया था लेकिन 36 वे समिधान संसोधन 1975 द्वारा इसे 22 वे राजजी का दर्जा दिया गया तो अगर मैं पूँछे कि सिक्कम को सहिप्त राजजी यानी कि संग शासित विदेश किस समिधान संसोधन द्वारा बनाये था 35 के द्वारा लेकर पूर्ण राज का दर्जा मिला ऐसे 36 वे सम्मिधान संसोधन के द्वारा की कैं 35-36 में कनिफ्यूज मत होना फिर आपका मिजोरम मिजोरम राज अदिनियम 1986 द्वारा मिजोरियम मिजोरम को 23 वे राज का दर्जा दिया गया आउनांचल पेदेस आउनाचल पेदेस अदिनयम 1986 द्वारा 24 वे राज के दर्जा दिया गया था गोअ फडजी इसकी रादधानी फडजी गोअ दमन द्वीप पुनरगता नदिनयम 1987 द्वारा गोअ को 25 वे राज का दर्जा तथा दमन वे दूइपको राजधानिस की दमनती संगराच्चित में बनाए लेगा फिर आपने देखा होगा कि संदु हजार में उत्राखंड जारखंड और चतिसगड नए राज्य उबर कर आते हैं उत्राखंड था इसे उत्तरफिदेश से जारखंड को बिहार से और चतिसगड को मद्विदेश पोनर गठन अधियां द्वारा उत्तराखंड जारखंड जारखंड चतिसगड राज्यों का गठन संदु हजार में किया गया ठीक है उत्तरकंड आपका उत्तरपिदेश से अलग होके बनाता है जारकंड ब्यार से वो च्छतिसकड एमपी से ठीक है खरकंड आपका आंधभिदेश राजभोनर गतने दीनियम दोजार चोडै तेलंगाना विदयक की माध्यां से आंधभिदेश के दो भागों आंधभिदेश और तेलंगाना में विभाजित किये गये और 2 जून 2014 को भारत का 29 बाराज तेलंगाना अस्तित में आया था जैसे आंध्पिदेश को विभाजित करके बनाए गए हैदराबाद राज्यपाल की अधीन विवस्था के अंतरगत दोनों राज्यों की सहित राजधानी बनी रही जब तक अंध्पिदेश राज्य के लिए नई राज्धानी अमरावती गटित नहीं कर ली जाती थी विदेयक में दोनों राज्यों के मत्य सीमा विभाजन देता संसादनों का वितरन साथ ही हैदराबाद की स्तिति आधी को इसपर्ष्ट किया गया था यहाँ जम्मू कस्मीर के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं यह मस्तोची है कि यानि कि जम्मू कस्मीर को भी भूल जाएंगे क्योंकि वहाँ भी आपका 370 खतम हो गई तो पूरा उसपर हम लोग चर्चा करेंगे कब-कब बदले गए नाम इस एबर्स हो गया सन हो गया राज के अंदिसासित पिदेश 1950 में पूर्वी पंजाब से पंजाब बाद में हिमाचल पिदेश हर्याणा अलग विए 1950 में ही उनाइटेड के प्रविवयन्स फूरुईशन से उत्तर्फधेश नाम किया है 1956 में हैद्रावास सी आंद्फधेश नाम बदला लागा है 1956 में तरवनकूर कोचिन से आपका किरल नाम बदला है 1969 में मधभारत से मध्धधेश नाम निकला 1989 मद्राशिट्टे से इस्टेट से आपका तमिलारू 1973 में मैसूर से करनाटक 1975 में लाकादवीव मनिकवाय अमंदवीव से लच्छ दीव निकला 2006 फूंडुचेरी से पुडुचेरी 2007 में उत्रांचल से उत्राकंड पहले उत्रांचल बोलते थे उत्राकंड को 2011 में उडिसा से उडिसा से उडिसा अब जम्मू कस्मीर के बारे में पहले आप लोग पुरानी इस्तिती इसकी देख लीजे उसके बाद में जो बदला हो गया उसके बारे में आप लोग बात करेंगे क्योंकि आपका questions बन सकता है जम्मू कस्मीर से जो पुराना भी उसमें संब्लित थे जो भी प्रावधान उनसे भी आपका questions बन सकता है बाती समिधान जम्मू कस्मीर को अनुचे 370 के अंतरगत विसेश दर्जा पिदान करता था क्या करता था विसेश राज्य का दर्जार देता था क्या होता था कि कई प्रावधान ऐसे होते थे जम्मू कस्मीर में नहीं लागू होते थे जैसे माना अधिकार हो गया सरिशाह आपका राश्पती कोई अगर फैसला दे रहा है तो उसे जम्मू कस्मीर में लागू नहीं कि संग और संवर्थी सूचियों में स장 की राज के लिए कानून बनाने की सक्तियां उन मामलों में सीमित रहेंगे राजजी द्वारा नेमेत एक संविधान सबाद्वारा जम्मू कस्मीर के लिए एक नई पितक संविधान तरनावा का निर्मार किया गया जो आपका 26 जनवरी 1957 से अस्तुत्य में आये था यानि कि जम्मू कस्मीर एक मात ऐसा राज्य था हमारा जो जिसका अलग सम्मिधान हुआ करता था जम्मू कस्मीर राज्य के संदर में विसेश प्रावधान की बात करें तो जब 26 जनवरी 1950 को भारत का सम्मिधान प्रवपित किया गया तब जम्मू कस्मीर को सम्मिधान की पितम अनुसूची के खा राज्यों की बरग में सामिल किया गया और सम्मिधान के अंचे 370 के दिन उसे विसेस राज्य का दर्जा भी पितान किया गया 370 में क्या-क्या पिरावधान थी? जम्मु कस्मीर भारत के राज़ेचित का भागय भारती समिधान का कौन सा भाग जम्मु कस्मीर पा लागू होगा इसका निर्दय राश्टपति राश्रकार की परामस से कर लिएगा लास राज्य पर संसत का विधाई प्रादीकार संग और समबर्थी सूची को उन्हीं मदों तक स्वीमित रहेगा जो बेलाइपत्त में निर्दिष्ट थी राश्टपती राजी की समिधान सभाकी सेफारिश पर अनुछे 370 को समाप्ट कर सकता है या इसमें संसोथन कर सकता है आपने सुना होगा कि यहां जब भी सासंतन दिख बिगड़ता था तो राज्यपाल सासन लगाया जाता था क्या राज्यपाल अपने हां राश्टपती सासन तो अब नई इस्तिती की बात करें जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जम्मू कस्मीर से अगर्स्त दोहजार उन्दीस में विसेश राज्यका दर्जा खतम कर दिया गया जम्मू कस्मीर को और तीन सो सत्तर भी हटा दिया गया यहां से ठीक अचे तो जम्मू कस्मीर को दो भागों में बाटा गया जम्मू कस्मीर और लग्दा जो आपका जम्मू कस्मीर है इसमें आपकी विधान सबा होगी जैसी आपकी दिल्ली में है ठीक है केंदसासित पिदेश ही रहे गए लेकिन ये आपका क्या होएगा यहां बिदान सभा होगी आपकी और जो लद्दाक है यह आपका केंदसासित पिदिश रहेगा यहां बिदान सभा नहीं होगी और एक बात याद रखी 31 अक्टूबर 2019 से यह दोनों राज केंदसासित पिदिश अस्तित में आ चुके हैं और जो यह कुष्चेंस आपका बनेगा मुझे लगता है और हमेशा बनता रहेगा क्योंकि पहला राजपाल है क्योंकि जम्मू कस्मीर के पिथम राजपाल हैं ग्रेश चंद मूर्मू उप तो जम्मू कस्मीर को दो भागों में बाट दिया अगर करेंट हम बात करें 2020 जून की तो इस समय आपके देश में 28 राजपी बचे हुए हैं और 8 केंदसासित के देश हैं कितने 828 ठीक है अब चलते हैं हम लोग भारती समिधान की विसेस्ताओं की ओर भारती समिधान की वि लेकिन आपका सबसे पहले लिखित समिधान किस देश का था तो वो था अमेरिका का ठीक है मूल लूप से 1989 में समिधान में एक पिस्ताओना 395 अनुचित 22 वाग और 8 अनुचियां थी जो आपका चार सो पचास पिलस 22 वाग वो बारह अनुचियां सामिल की विए याद रखिए आपके अनुचित बदलते रहते हैं हमेसा कभी भी तो 550 से जान्दा है आपके पास सो चैतर के करीब पहुंच चुके हैं क्या होता है कि अनुचित तो आपके 395 ही हैं लेकिन उनमें संसुध संसुधन करके जोड़ा जाता है जैसे 395 ए कर दिया 395 कर दिया इस तरह से आपके 405 हो चुके हैं इसके लिए आपको करेंट से जोड़ना पड़ेगा ठीक है 22 वाराच 22 भाग हो गया है अप लोग और अनुचियां हो चुके हैं ठीक है 42 वा जो समिधान संसुधन हुआ 1906 में इसमें एक बड़े इस्तर पर समिधान में संसुधन किया गया था इससे आप लोग मिनी समिधान भी कहते हैं क्या कहते हैं मेनी समिधान भारती समिधान को समिधानिक सभादवारा अपनाय गया था बारत का समिधान ना तो लखीला है और ना ही कठोड बलकि दोनों का मिलाजुला रोप है यह भारत को एक संपूर्ण प्रिवत संबन और लोकतांत्रिक गड़राज गोसीत करता है इसमें सभी भारती नाग्रेकों को मौलिक अधिकार किये गये हैं आपके समिधान में इसमें मूल करतबों एवंक मौलिक अधिकारों का भी उलेख है मौलिक करतबों का सीधा सा मतलब है मौलिक अधिकारों का मौलिक करतबों का सीधा सा क्या मतलब है कि हम पर कोई भरोसा कर रहा है ठीक झाति ऐनी पर्समझ और मदलब आप किसी भी वह्यक्ति पुले सकते हैं तो उसका भरोसा बनाए रखना हमारा कर्तप है प्रकिती हमें इतना कुछ दे रही हैं तो उसे हमें बनाए रखना हमारा मॉलिक कर्तप है यानि कि कि आप अगर बिरोध कर रहें तो इसका मतलब नहीं कि आपको कंशार करें कि सरकारी संपत्थी करें क्योंकि बी आप नुक्सान होगा वह आप से यानि कि जन्ता से वसूला जाता है सरकार का क्या है जो नेता बनते हैं यानि कि जो अभी पिदान बनते हैं उसके बाद बदलते रहेंगे उनके घर का नहीं लग रहा है इसमें कुछ भी याद रखिए जो भी बोच पड़ेगा आप पर ही बढ़ना है तो वो तो वहां से बातर दे देंगे और उसके बाद भोगतना आपको ही पड़ेगा बात करते हैं समिधान की पिस्तावना की बारे में 13. दिसंबर 1946 को पंडित जवाला नहरू उद्वारा समिधान सभा में उद्देश पिस्ताव पिस्तुत किया गया जिसमें समिधान की भावी रूप पिस्तुत की गयी थी तो आपसे पूँचे कि उद्देश पिस्ताव किसने पिस्ताव पिस्तुत किया था तो यह थे आपके पंडित जवाला नहरू कब किया था 13. दिसंबर 1946 को उद्देश पिस्ताव पर विचार मिमस के बाद 22 जन्वरी 1947 को कब 22 जन्वरी 1947 को इसे सरव सम्मिधी के साथ पारित किया गया था सरव सम्मिधी से केशवानन्द भारती बनाम किरलाज की अनुसार उद्देश का सम्मिधान कांग है पर इसे न्यालय में कानूनी दर्जा प्रापत नहीं हो सका उद्देश का इसे सम्मिधान की आत्मा और समिधान निर्माताओं की मन की कुन्जी कहा गया है उद्देशीका है इसे सम्मिधान की आत्मा भी कहते हैं और समिधान निर्माताहों के मन की कुजी भी कहते हैं इसी परिफेक्ष में समिधानिक अधिनियों की ब्याक्या की जा सकती है आपके उद्देशीका में पिस्तुद अगर सब्दों की बात करें हम लोग तो हम भारत की लोग इसमें आपका पूरत एकता समाहित हो ज़ती हैं इस सब्दे से आप लोग क्या समझते हैं भारत की संप्रूपता भारत की जिन्ता में नहेत हैं यानि कि हम भारत के लोग सभी भारत एक गर्तंत इसका रथ है कि भारत का राष्ट अध्यक निर्वाचित होगा अनुबासिक नहीं इसका सीधा सा मतलब इस तरह ले सकते हैं पिधार मंत्री बना दू नहीं यह जनता पर उन्हें बाढ़ करता है अगर उनकी पार्टी को बहुमत देती है तो तभी बीजेपी का कोई नित्ता पिधार मंत्री बन सकता है वन्ना जिसे जनता चाहेगी उते अपना राष्ट अध्यक्ष बनाएगी 42 बाजियों सम्मिधान संसोधन था यह 1976 में हुए इसमें आपका उद्देशिका में सब्द जोड़े गए थे समाजबादी पंतनेडवेक्ष था और अखंड था यह कई बार पूंच लिया गया है उद्देशिका में तीन सब्द जोड़े गए आपके 42 सम्मिधान संसोधन 1906 पहला था आपके समाजबादी पंतनेडवेक्ष और अखंड था राष्ट की एकता को राष्ट की एकता और अखंड था से पिती स्थाबित किया गया उद्देशिका में समिधान के अंगी करण किती थी आपकी 26 नवंबर 1909 से क्योंकि आपने देखा था कि समिधान को कि क कि रूम में लौटे की रूम में भी मनाते हैं आप लोग नागरेक्ता निर्वाचन अंत्रेम संसद अल्पकालिक और परिवर्ती उपन्द जैसे कुछ अनुछे समिधान की सुईक्ति के तुरंत बश्चार यानि कि 26 नवंबर 1909 को ही लागू कर दिये गया थे कुस आपके प्रावधन जिसमें आपकी नागरेक्ता थी निर्वाचन थी अंत्रेम संसद की वेउस्था थी अल्पकालिक और परवर्ती उपन्द भी सामिल थे एक बार हम लोग उद्देशीका को देख लेते हैं क्योंकि पूर्या समिधान इसी के एरफिर में गूमता हुए है हम भारत को लोग भारत को एक संपूर्ण प्रिवुत्व संपन समाजवादी पंत निरपेच लोगता अंतरात्म करराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नाग्रेकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनितिक, न्याय, विचार, अभी व्यक्ति, विश्वास, धरम, उपासना की सुतंत, पितिष्ठा और अवसर की संता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सम्में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और खंटता सुनिश्चित करने वाली बंदूता बढाने के लिए देड़ संकल्प होकर अपने इस सम्मिधान सभा में आज तारीख 26 नबंबर उननेच सो उननचास को आगे चलते हैं हम लोग 26 जनबरी उननी सो पचास को 26 जनबरी उनने सो पचास को संपूर समिधान लावू हुआ था आपका उसी दन भारत एक गड़राज भी वह सिक्ट हुआ हैं कब जब आपका समिधान पूरी तरह से लाव हुगा अब हम बात करते हैं समिधान के प्रमुख सम्तियां देखते हैं और उनके अध्यक्ष देखते हैं क्योंकि इससे भी आपके कुश्य हैं सक्षर बनते रहते हैं क्या है एक طरब आपकी सम्ती है और दूसरी तरब आपके अध्यक्ष ते Сम्ती आ होगैं तो जो संचालन सम्ति थी इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजिन परसतर। क्या पूचेगा आपसे संचालन समिती के अध्यक्ष कौन थे डॉक्टर राजिन्त पिसाद संगे समिधान समिती के अध्यक्ष कौन थे पंडित जवालल नहिरू पिरांतिय समिधान समिती के अध्यक्ष कौन थे सरदार बल्लबाई पटल संगे सकती समिती के अध्यक्ष कौ डрьक्री दोक्टर राजिन पिसाद बिद्वम स्टास सम्ति इसके मोल अदिकार उप सम्ति इसके अद्यक्ष तो जी यीवी के प्लानें। अलप संख्यक सम्ति इआपक्ष तो एससी मखर्जी से मुखर जी पिक्किरिया नियब सम्ति इसके अद्यक्ष ते डॉक्टर राजिन पिसा कार संचालें सम्ति इसके अद्यक्ष ते डॉक्टर के एम मुंस्ति साहब अगर आम लोग समिदान सभा की प्रमुक महिलाओं की बात करें तो इन्हें भी याद रख लिजी क्योंकि पूछ ले सकता है कभी भी समिदान सभा की महिला सदस्वरी इसमें आपकी कमला चौधरी सामिल थी मालती चौधरी भी रैण का राय विजयाल अच्मी पंडित राजकुमार कुमारी अमरत कौर अम्मू स्वामी नात्तन बेगम इजाज रसूल जी दुर्गावाई लीलारेल पूडिमाब बनर जी सरोजी निनायटू सुचेता के प्लाने एनी मैस्क्रिन दक्ष्या यानी ब लोग सदस्तों की बात करें तो जैसे कि अद्ध्यक चापके हो जाते हैं दॉक्टर भीमराव बिड़कर इसके सदस्तों में सामिल थे एन गोपाला सवामी ऐंगर अल्लादी किष्णा सवामी ऐग कनया लाल मडिकलाल मुंसी डॉक्टर के मुंसी सियद मुहम्मत सदुल्ला ये सबी सदस्वों की बात कर रहा हूं एन एन माधाव राव एन्हें B.E.L. मित्रा की स्थान पर नियुक्त किया गया था ड.P. खेतान 1931 मेंट की मित्यू के बाद ट.T. किष्णाम मिचारी को नियुक्त किया गया था ठीक है तो यह आप के थे पहरू संती की सदस और अद्देफ्च साहब अब इस से आपका कुश्चन्स हर बार बनता है और आपसे इंटर्व्यू में भी कई बार मुझे लेता और सामन जानकारी के लिए भी तेलोग आपसे इस तरह की कुश्चन्स करते हैं तो इन्हें आपको याद रखना है कि आपका ये शरोत हो गए जिस समिधान से हमारी समिधान में जो लिए आ गया है और लिए गई बिशेस्ताय हो गई जैसे बारतीय समिधान अदिनियम सरी भारसासन अदिनियम 1935 इससे क्या-क्या लिए आपकी समिधान में संगिये तंथ राजपाल का कार्याल है आपका भारत सासन अधिनियम 1935 से ही लिया गय है नियापालिका लोग सेवाय। आपातकालीन उबंध और पिसासने विवरान ये सबी आपके भारत सासन अधिनियम 1935 से ही लिये गये हैं ठीक है तो आपने जैसे भी याद कर लें बैटें का समिधान की भी बात करें तो शंसदिय, साचन पढाली, विदी का सासन, विधाई पिक्रिया, एकल नाग रिक्ता, मंत्री मंदल पढाली, प्रमाधीकाड, लेग, संसदिय विशेशादिकाड, दू सदिनिय हैं विवस्था हैन कि लगवाख, उत्लेवर विवस्ता बेत puppies के लिए में हैं में ने इक ईडार पर लिए विदाई विक्रिया एक ल-अगरिक्ता मतलब है कि एक लिए नाग रिकता है भारती एँ थी जिए आपकी 50 श्टेट हैं Depot और अमेरीका हो अगर आप सोचिए कि आपको भारती नाग रेकता मिली हूई है और उत्तरपदेश के हैं तो आप दुरी नाग रेकता हो जाती है फिर आपका मंत्री मंडल पेडाली, प्रमादिकार ले, संसदी विसे सदिकार, दुई सदनीय विवस्ता ये आपकी सभी वेटेन के समिधान से ले हुई है सैफ्तराज अमेरिका का समिधान याद रखें वेटेन के डारेक्ट वहां से उठा के यहां सिप्ट नहीं कर दिया है फिर आप सोचो कि वहां से सीधा उठाया, सब यहां सिप्ट कर दिये यानि कि उस पक्ष में, यानि कि उससे मिलता दिलता हमारे इपरावदान लिए गया है जो हमारे लिए सही थे उन्हें ले लिया गया रहा है वो जो सही नहीं थे उन्हें अटा दिया गया है फिर आपका सयुक्त राज अमेरिका यह वैसे यहां से आपके मूग अधिकार लिये गए हैं न्याय पालिका की सतंता न्यायक पुनराव लोकन का सिध्धान ऊपर राष्टपती का पद ओच्छे तम न्याले और ओच्छे न्याले की नियादिसों का पद से हटाया जाना और राष्टपदी पर जो महावियोग की पिक्रिया चलती है यह भी आपकी सहिवत्राच अमेरिका की समिधान से ले गई है आयलेंड का समिधान की बात करें तो राज की निती निदेशक सिद्धान राष्टपती की निडवाचन पद थी यानि की राष्टपती का चुनाव राजसभा की सदस राजसभा की लिए सदसों का नामांकर आपकी आयलेंड के समिधान से मिलती जुलती है फिर आपका करनाड करनाडा का सम्यधान STEPक के साथ संगिये विवस्ता आउसेश्ट सक्तियों का कैंद में नहेध होना केंद दोआरा राज्जीयों के राजपाल की नयुक्ती उच्टम नियालािका परामर्स नयाने नेड़न यह आपका करनाडा की सम्यधान से मिलता साज़ता यानि के लिए गया है कि ऑस्तेलिया के अगर अम लोग बात करें अश्ऱिविया के सम्मिदान, तो इससे संबलति सुची, व्यापार, व्यभंग, समागम की सुधनता संसत के दोनों सदनों की सहयुक्त बैटक यह परावधान आपके आउस्टिलिया के समिदान से लिए गया है जर्मन का वाइमर समिदान की बात करें तो आपात कल की समय मूल अधिकारों का इस्तगन करना यह आपका जर्मन के वाइमर समिदान से लिए गया ह पिर आपका सोविय संग, पूर्वए का समगिधान, इससे क्या किया लिये गया है, मूल कर दब आपके सोविय संग से लिये गया है, फिस्ताओना में न्याय का आदर से,í seeking, कि सामाजी का आर्थिक सामाज, राजनीतिक लिये गया है, यह आपके सोबियत संग से लिये गए हैं फेरांस का समीधान से क्या-क्या गड़तनता अत्मक, पिस्तावना में सुतनता, सम्ता और बंदुता के आदर्स की बात कही गई है दच्छड अपीका का समीधान से बात करें तो समीधान में संसुधन की पिक्रिया राजसबा के सदस्वों का निर्माचन यह आपका दच्छड अपीका के समीधान से लिया गया है जापान की समीधान की बात करें तो विदी द्वारा इस्थापित पिक्रिया आपकी जापान का समीधान से मिलती चुलती है हमारी ठीक है, यानि की ली गई है अब हम बात कर लेते हैं संग राज चेत्रों के बारे में बारती सम्मिधार में हमारे देश को इंडिया भारत नाम से सम्मुदित किया गया है सम्मिधार बिदी द्वारा नए राज्यों के निर्वार बर्तमार राज्यों के चेत्रों में सीमाओं में और नामों में परिवर्थन भी कर सकती है तता इसके लिए संविधान संसोधन की आवस्कता नहीं होती है अगर आपका संविधान विधी द्वारा बरतमार राज्यों की सीमा और छेत्रों में या फिर नामों में परिवर्थत करती है तो इसके लिए आपके समिधान में संसोधन करने की वशकता नहीं पढ़ती है बायदत राज्जों का संगे इसमें आपके 28 राज्जें वरत्मान में और 8 केंदसासित पिदेश है कितने? पहले आपके 29 राज्जों और 8 केंदसासित पिदेश थी लेकिन अब 2020 जून की बाद कर रहा हूँ उसके बाद अगर बदलते हैं आगे तो आप लोगों के याद रखना है कितने 28 राज्यें और 8 केंद सासित पिदेश है ठीक है नई राज्यों की निर्माड और वत्मा राज्यों की छेत्रों सीमाओं नामों में परिवर्तन के लिए कोई भी विदेयक राष्टपती की सिफारिश के परशा थी किसी सदन में पिस्तुत किया जा सकता है यानि कि इस तरह के विदेयक को यानि कि पिस्तुत करने के लिए हमें राष्टपती की पूरुक सिफारिश यानि कि राष्टपती की सरफारिश लेने हुई अनुचेद 1 से 4 में संग और राजिच के बारे में दिया गया है संग और राजिच के छेत्रों के बारे में से संबन्धित हैं आपके article 1 से 4 तक फिर आती है आपकी भारतिये नागरिक्ता बारतिय सम्मिधान में नागरिक्ता सब्द को परिवासित नहीं किया गया है अगर आप से कोई पूँचे कि भारतिय सम्मिधान में नागरिक्ता को परिवासित किया गया है बिल्कुल नहीं, समय समय पर इसमें प्रावधानों में संसुदन होता रहता है सम्मिधान के दो भाग दो में अनुचेद पास से ग्यारे केवल एक हरी यानि की एकल नागरिक्ता पिदान करता है इसमें आपके राज्यों के लिए पितक नागरिक्ता का पिरावधान नहीं है केवल भारती ये नागरिक्ता आपकी सुईकार की जाती है नागरिक्ता से संबंदित बिशों पर विदी बनाने की सकती आपकी संसद में नहीं थे अनुचेद संसद में आपकी तीन भाग होते हैं राष्टपती, राज सभा और लोग सभा सामिल गया थी अनुचे 11 में नागरिक्ता संम्मिंधी नीमों के लिए संसत द्वारा भारती नागरिक्ता दिनियम 1905 पारिद किया गया था भारती नागरिक्ता जनम से, पंजी कड़ से या फिर उत्तराधिकार से ब्राप्त हो सकती है संसत अनुचे 10 के यत्ताएद किसी भी नागरिक से नागरिकता बापिस ले भी सकता है अगर उससे विश्वास हो कि नागरिकता के लिए जोटे और गलत सबूत पेस किये गए या फिर ब्यक्ति समिधान के पिती बफादार नहीं है अगर वह दुस्मन देश के साथ लड़ाई के समय कोई नाता रखता है उससे भी हमारी नागरिकता चेनी जा सकती है ठीक है? उस बैक्ति की अगर वह लगातार साथ बरसों से अधिक समय से देश से बाहर भी रहता है तब भी उसकी नागरिकता को चेन सकती है अगर वह नागरिक पंजीकर्ण कराने के समाई के 5 बरसों की बीतर 2 या 2 से अधिक बरसों के लिए जेल में रहा है तो भी उसकी नागरिक्ता रदिक की जा सकती है स्तर्युक्त राज अमेरिका में आपकी दोहरी नागरिक्ता के सिध्धान सुईकार किया गया है नागरिक्ता का परित्याग अन देश की नागरिक्ता सुईकार कर लेने पर सरकार द्वाना नागरिक्ता चीनने पर नागरिक्ता कंत हो सकता है अगर आप किसी देश की नागरिक्ता ले लेते हैं तब भी आपकी नागरिक्ता को समाप्त किया जा सकता है या फिस सरकार भी आपकी नागरिक्ता को खतम कर सकती है दिसम्बर 2003 में विदेशों में बसे भागती है मूल के लोगों को कुछ सर्तों के साथ दोहरी नागरिक्ता पराधन करने का पराधन किया गया है इसे आप लोग Overseach Citizenship of India की नाम से जानते हैं जो आपके विदेशों में बसे हुए उनके लिए फिराधन किया गया है मौलिक अधिकार मैं हवियं साथ ये दो बातें कहता है कि अगर हमारा भारत आगे तभी बढ़ सकता है जब दो बातें हमारे देश के हर नागरिक के दिल और दिमाग में बैठ जाए पहला है आपका मौलिक अधिकार दूसरा है आपका मौलिक कर्तब यानि कि आपका मौलिक अधिकार है तो कुछ आपके कर्तब भी है इसका सीधा सा उधारन मैं आपसे ले सकता हूँ कि आपका कोई दोस्त है थे उस बो आप पर वरोसा करता है वो आपका 10 रुपे खर्च करता है तो आपका कर्तब क्या बनता है? कि 5 रुपे तो खर्च करें एक तरफा तो कुछ हो नहीं सकता है समझ सकते हैं तो उसी तरह ये भी है आपका कि आपको अगर मौलिक अधिकार दिये जा रहे है तो आपको अपने तरफ से भी अपने करतब निभाना हुआ तिक? आपको ये यदि बोलने का अधिकार दिया गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप जाके गाली गलोच करने लगें समझ सकते हैं मौलिक अधिकार का सीधा सा कहने का मतलब होता है कि बे अधिकार जो लोगों के जीवन के लिए अत्ती आवस्चक क्या? अत्ती आवस्चक समझे जाते हैं उन्हें आप मौलिक अधिकार या मौल अधिकार कहते हैं सम्मिधान के तीन भाग तीन में अनुचेद बारह से लेकर पैटीस तक आपके मूल अधिकारों का विवरण दिया गया है इसे स्युक्तराज अमेरिका की सम्मिधान से लिया गया है मौलिक का अधिकार हैं जो इसे आपके स्युक्तराज अमेरिका USA से लिया गया है सम्मिधान के बाग तीन को भारत का अधिकारपत यानि की मैगना कार्टा भी कहा जाता है मौलिक अधिकारों में संसोधन हो सकता है एवं राष्टियापात के दोरान यानि की अनुछेत 352 राख्टियावाद के जीवन के दोरान जीवन एवं बैक्तिगस सुतंता के अधिकारों को छोड़कर अन्नमॉलिक अधिकारों को इस्तिगत किया जा सकता है यानि कि 20 और 21 को छोड़कर बाकी अधिकारों को आपका इस्तिगत किया जा सकता है ठीक है कभी भी जब आपका 352 राख्टी आपका लगता है ठीक है लेकिन 20 और 21 को कभी नहीं निरस्त किया जा सकता है या फिर इसे इस तगर कभी नहीं किया जा सकता है मूल समिधार में आपके जैसा कि आपको पता होगा कि 8-7 मौलिक अधिकार थी लेकिन जो संपत्ति के अधिकार था इसे 44 वे समिधान संसुदन 1978 के द्वारा हटा दिया गया है और अब जो संपत्ति का अधिकार है इसे समिधान के भाग बारे में आनुच्छे 300 क के अंतरगत कानूनी अधिकार बना दिया गया यानि कि अब संपत्ति का अधिकार आपका कानूनी अधिकार है ना कि मौलिक अधिकार समझे फिर बात करते हैं आगे क्योंकि आपका ये कई बार पूछ लेता है कि संपत्ति के अदिकार को कब हटाए गया और कहां जोड़ा गया अब जो 6 आपके बच्चते हैं ने देखिए समानता का अदिकार इसमें आर्टिकल 14 से 18 तक दिया गया सोतंताक अदिकार इसमें आर्टिकल 19 से याणि के अनुचहत 19 से 22 तक सोशड के विरोदल अधिकार 23-24 दार्मिक सोतंताक अदिकार 25 से लेकर 28 तक संस्किती और सिक्षाक अदिकार 39 और समिधाने कुपचारक अधिकार आर्टिकल 32 इसके तहट आप सुप्रिंग कोट में जा सकते हैं अगर आपके अधिकारों का हनम होता है तो बात कर लेते हैं नकारात्मक अभी व्यक्ति वाले मूल अधिकार अनुछे चौदे अनुषे जो 14 है आपका राज किसी वैक्ति को या विधी के समक्च समता या समान सरक्षन से बंचितन करेगा किसी के साथ कोई भेढभ नहीं कर सकता है लुचला कि कि आप के लिए कानून अलग बना दिया जाएं दूसरों के लिए अलग कानून हो ऐसा नहीं होगा इसका सीधा सा मतलब निकालते हैं आपकी राज सभी ब्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा उन पर एक समान धंक से लागू किया गया किसी से कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा मालू चला कि आप बड़े आदमी है तो आपके लिए अलग और कोई छोटा है तो उसके लिए ऐसा कोई सिस्टम नहीं है अनुचेत 15 की बात अगर हम लोग करें राज धरम, मोलबंस, जाती, लिंग जनमिस्थान के आदार पनागरिकों में बेभेद नहीं करेगा यानि कि सीधा सा मतलब है कि राज है जो आपका या धरम, मोलबंस, जाती, लिंग या जनमिस्थान के आदार पनागरिकों में कोई भेद भाव नहीं करेगा चाहे आप ग्रामीड शित्र में जनम लोग या फिर सहरी शित्रों में फर आपका आटिकल 16 राज लोक नियोजन में धरम जाती लिंग आदी आधानों पर बिवेद नहीं करेगा इसमें आपका अभवाद भी सामिल है अनुसूचे जाती और अनुसूचे जन जाती पिछड़ बार्ट के लिए लोक नियोजन में भी कुछ आउसर दिया जाता है ने अनुस्चे अठारे है जो आगका राज सेना या फिर विद्ध्या संबंदी सम्मान के अलावा कोई उपादी पिदान नहीं करेगा यानि कि उपादियों कांद, सेना या विध्या संबंदी सम्मान के सबाए अन कोई भी उपादी राज़ द्वारा पिदान नहीं की जाएगी आपको बारत का कोई नागरिक अगर किसी अन देश से बिना ना राष्टपती की याग्या के कोई उपादी सुईकार नहीं कर सकता है आप अगर भारत के हैं, मालू चला कि आपको कहीं उपादी दे जा रही है यानि कि अमेरिका में, तो आपको हमारे राष्टपती यानि कि अपने राष्टपती से अनुमती लेना होगा आर्टिकल जो 22 है आपका अनुच्छे 22 बिना कारण बताए किसी को निरोध नहीं रखा जाएगा यानि कि गरफता नहीं रखा जाएगा और ना ही अपनी रोची के विधी बेवसाई से परावसलेन से इससे बंचित रखा जाएगा सीधा ता मतलब है कि अगर आपको गरफतार किया जाता है तो आपको कारण बताना होगा और आपका जो भी बकील आप चुनना चाहते हैं उसे बकील को भी आप चुन सकते हैं हिरासत में लेने का कारण हो गया 24 गंटर क्या अंदर आने जाने के समय को छोड़कर उसे दंडा अदिकारी के समख्च पेस किया जाएगा जिसे गरफतार करते हैं ठीक है फिर आर्टीकल आपका 28 पूरता राजनेदी से पोसेश संस्था में धार्मिक सिक्षा नहीं दी जाएगी यानि कि राज्य द्वारा अगर किसी संस्था को बित्त दिया जा रहा है तो उसमें धार्मिक सिक्षा नहीं दी जाएगी आपकी ठीक है फिर आपके सकारात्मक अभी व्यक्ति के वाले मोल अधिकार हैं इसमें आर्टिकल 25 अंताकरण की और धरम के आबाद रूप से मानने आचानन और पिचार करने की सुतनता है आपको अपने धरम की मानने की और पिचार करने की आपको खुली छूट दी गई है ठीक है आर्टिकल 29 पितेक अल्प संख्यक नागरिक को अपनी विशेश लिपी या फिर संस्किती बना रखने का अधिकार दिया गया है याद रखिए अल्प संख्यक को समिधान में परिवासित नहीं किया गया है ठीक है अनुचित 30 धार्मेट या फिर भासाई अल्प संख्यकों को अपनी रुची की सिक्षड संस्था की स्थापना और पिशासन का अधिकार भी दिया गया है अनुचित 32 सामिधानिक उपचारों का अधिकार है मूल अधिकारों को पिवर्थित कराने के लिए उच्छतम न्याले जाने का अधिकार इसमें सामेल है आपका इसके तहत 5 रेट जारी की जाती है बंदी पित्यक्षी करन फरमादिस कितिसेद उत्फेरन उत्पेशन अधि इसमें अगर हम लोग बंदी पित्यक्षी करण की बात करें तो उस ब्यक्ति की प्रात्ना पर जारी किया जाता है जो यह समझता है कि उसे अबैद रोफ से बंदी बनाए गया है इसके द्वारा नियालाय बंदी करने वाले अधिकारी को आदेश देता है क्यों है बंदी ब प्रमादिस का लेक उस समय जारी किया जाता है आपका जब कोई पदादिकारी अपने सार्विने करतब का निर्वाहात नहीं करता है इस पिकार कि आधार पदादिकारी को उसके करतब का पालन करने का आदिस दिया जाता है आप बैंक में गए आपको काम नहीं कर रहा है मोटिप सेर्श जोज़िए मामले में कारवाहि ना करें क्योंकि इस मामला उनके इधिकालचित के बाहर कराता है है श्मसक्ते हैं यानि कि मालू चलाए कि विदाहैं यानि कि आपके 35पने नहीं आ रहा है दिर भी वहाँ कारबाई कर रहा है तो इस लोकन जा सकता है समसक्ते हैं इस तरह से उधारन लेजी वुथ पेशन कशा की इसके द्वारा अधीनस्त जब कोई बैक्ति है ऐसे पदादिकार की रूम में कार करने लगता है जिसके रूम में कार करने का उससे बैधानिक रूप से अधिकार नहीं है नियाला अधिकार पेक्षा के आदेश द्वाना उस बैक्ति से पूंचता है कि वह किस अधिकार से कार कर रहा है और जब वह इस का संतों जनक उत्तर नहीं दे तातों कार नहीं कर सकता यानि की मालू चला कि आपको पढ़ाने के लिए रखा गया है आप दस भी तक की किलास के बच्चें हो आप जाके पढ़ाए कॉलेज के श्टूड़न्ट हो तो यह आपके अधिकार फेक्चा से बाहर की बात है ठीक है आँगे आपका संसत को नागरिक्ता के अधिकार को विधी द्वारा बीनेमित किया जाने का अधिकार आपके आर्टीकल 11 में दिया गया है अंतरगर जो आर्टीकल आपका सत्तर है इसके तहट आपका आस्वस्तिता को गैर कानूनी गोसित किया गया है इसे ही को खतम करने के लिए आपका फिर 1956 में आपका मानव दिकास रख चाड़ दिनियम आए उसके बाद इसके बाद आपका उननीस सो तेरानवे में आए समझ रहें इसका क्या मतलब है किसी भी ब्यक्ति को बिधी द्वारा इस्ताधपित पिक्रिया के अतरिक्त उसके जीवन और ब्यक्तिक सुतंता के अतरिया अधिकास से किसी भी तरह से बंचित नहीं रखा जा सकता है इसी में आपका 86 सम्मिधान संसुदन 2002 द्वारा अनुचे 21 ए जोड़ा गया था यानिकी 21 का इसके ताहित राज 6 से 14 वर्स के आयू के जो समस्त वच्चों को ऐसे ढंग से जैसा कि राज विधी द्वारा आउधारित करे निसुल्क तथा अनिवारिशिक्षा उपलद याद रखिए यह आपका 86 सम्मिधान संसुदन 2002 के द्वारा जोड़ा गया था 21 ए यानिकी 29 का यह आपातकाल की स्थिति में भी निलंबित नहीं होता है आपका आर्टिकल 21 इसका अरथ है कि मानोगरीमा और सब्भेता की अनुसार जीवन जीने कादिकार है इसमें आपको जीवों को पार जन कादिकार भी सामिल किया गया है बाक एबम अभी वैक्ति की सुथन्ता अनुचेद 19 के अंतरगत दी गई है किसके 19 के अंतरगत अभी आपका UPSC में सिविल सर्विस में प्रेलेम से में पूच लिया गया था कि एक व्यक्ति को अपना जीवन साती चुनने का अधिकार किस आर्टीकल के तहट दिया गया है तो याद रखिए 21 के तहट ठीक है फिर आपका 19 के आए बाक एबम अभी वैक्ति की सुथन्ता अनुचेद 19 के अंतर पहला है आपकी A में 19 A में बोलने की सुथन्ता 19 B में है सांति पूर्वक बेना हत्यार के इकतित होने और सभा करने की सुथन्ता 19 C में संग बनानी की सुथन्ता 19 D में देश के किसी भी चेत में आवगमन की सुथन्ता 19 E में देश के किसी भी चेत में निवास करने और बसने पहले इसमें आपका जम्मू कस्मियों पर यह लागू नहीं होता था लेकिन जब से आपका 370 हटी है तो यहां भी यह लागू कर दी गई है ठीक है फिर उन्नीस एफ है जो इसमें संपत्ति का दिकाल सामिल था लेकिन उसे भी अटा दिया गया है 48 वे संसुधन द्वारान रमिधान संसुधन द्वारान ठीक है तो आपका उन्नीस जी है जिसमें कोई भी व्यापार या जीवी का चलानी की सुतनता दी गई है जो आपकी फ्र आटिकल मानों की दुरुब्यापार और बलास्रम का पितिसिद अनुचेत आपका 23 यानि की 23 में दिया गया है क्या दिया गया है 23 में दिया गया है मानों के दुर्व्यापार और बलास सरम का पिती सिद्ध यानि कि इसका सीधा समतल है कि किसी ब्यक्ति की खरीद विक्री बेगारी या तथा इसी पिकार के अन्य जवरजिस्ती लिया हुआ सरम निसिद्ध ठहराय गया जिसका ओलगन विदी के अंसार दंडिनी अपराद भी ह लेकिन इसमें अफबाद है जरूरत पढ़ने पर राष्टी सेवा कनने के लिए बाद किया जा सकता है फिर आपका 24 आर्टिकल है कार खानों आदी में 14 साल से कम उम्मे के बच्चों को कार कनने कार पर रखने पर फिती बंद अनुछे 24 में के अंतरगत लाए गया बालकों के निवजन का फिती सेद यानि की 14 वर्ष से कम आयू बाले किसी बच्चे को कार खाने या फिर किसी खानों में या फिर किसी अन्न जोकें बरे काम पर निव्ट नहीं किया जा सकता है इसमें ठीक है बेमरा अम्बेड करने समिधान के अनुछे 32 को भारतिय समिधान की आत्मा कहा था तो यह भी आपसे कई बार पूछ लेता है कि किस ने कहा था अनुछे 32 को भारतिय समिधान की आत्मा तो यह थे आपके वियार अम्बेड कर साहब डॉक्टर बेमरा अम्बेड कर साहब जवाहलाल नहरू ने पिस्तावना को भारतिय समिधान की आत्मा का है यह देख भी चुक है हम लोग सांती पूर्ट सम्मेलन कंटिनीची सुधनता आपको उन्नीस एक खाक में दीगे आपका उच्छितम न्याले है अर्टिकल 32 के तहता आप उच्छितम न्याले है अर्टिकल 32 के तहता आप उच्छितम न्याले है नागरेकों को राप्त है यानि कि विदेशी लोगों को नागरेकों को राप्त नहीं कि वाल आपकी भालतिय नागरेकों को दिये गया है 15, 16, 19, 39 उपादियाओं का अंचे 18 के अंतरय उप किया गया है सभी नागरेकों को संग और संगम बनाने की यानि कि कोई संगठन बना रहे हैं तो इसकी सुतनता आपको 19 एक गाग में पिदार की गया एक ही अपराद के लिए एक से अधिक बार दंड नहीं दिया जा सकता है यह आपका अर्टिकल 20 में बढ़े थे यानि किसी भी ब्यक्ति को एक अपराद के लिए एक से अधिक बार दंड नहीं दिया जा सकता है उच्तम नियाले ने केश्वा नंद भारती मामले 1973 में कहा था कि मूल अधिकारों के हननन के आदार पर समिधान संसुधन को चुनोती दी जा सकती है यदि वह समिधान के मूल नाचे के खिलाब हो तो उसे अवैदगो से किया जा सकता है बर्स 1989 में मुराडजी देशाई सरकार ने दूतिय पिछड़ा बराग आयू का कटन किया था अनुछेद आपका 21 का में गोष्णा की गई है कि राज 6-14 वर्स तक की होमे के बच्चों को निसुल्ख और अनिवार सिक्षा उपलब्द कराएगा यही आपका 86 समीदान संसोदन 2002 में जोड़ा गया था ठीक है उच्चितम न्याले अनुछेद 32 के इंतरगत उच्चित न्याले आपका अनुछेद 226 के इंतरगत रेट जारी कर सकता है अनुछेद 21 कारिपालिका और विधाई का दोनों कित्तों की विरुद्ध संरक्षण हों में पिदान करता है अनुछेद 153 इस्तरियों और बच्चों के लिए विसेफ और बंद कुमानता पिदान कर सकता है अनुछेद 155 इस्तरियों संविधान संसुदन अधिनियम 2005 द्वारान जोड़ा गया ऐसी जो सामाजी को सैक्षडिक रूप से पेचड़े नागरेकों अनुछेद जातियों और जन जातियों को सिक्षण सस्ताओं में प्रवेश के लिए आरक्षण का उबंद करता है आक्षड संविधान का अनुछेद जो ते रहे है नियायक पुनरोविल्योकन के सिध्धान को जनम देता है बिदी के समक्च संता बैटेन के आलिकीत संविधान से पेरे थे जैसे आप लोग डायसी द्वारा पिती पादिप बिदी के सासन की आउधाणा ब्याप थे अनुछेद 49 घाको अगर आप लोग लागू करते हैं तो आर्टिकल 14 और 16 के साथ मिलाकर पढ़ने से समान कारी के लिए समान बेतन मूल अधिकार बन जाता है अनुछे 358-39 में मूल अधिकारों की नीलंबन समंदी परावधानों का बल बाइडन किया गया आपका 21, 20 और 21 को छोड़कर ठीक है समीदान का अनुछे 14 विदायन सत्ता पर पूर्ण नेंतन लग पाता है समीदान के नुछे 15-5 के इंतरगत सेक्चन सस्ताओं में जिसमें आपका गैर सरकारी गैर अनुदान प्राप्ती भी समलेत है अनसुचे जाती और अनुद्सूचे जंजाती है तो नीवतिय आप पर पदों के आरक्षन की सुविदार पिधान की गयी इसमें यानि की अपबात सरूं वाक स्वतंद सब्द यह आपका अमेरिकी समीदान से लिया गया जब कि अभिव्यक्ति सुतंत भारती सम्मेदान की अपनी मौलिक एवं बिसिष्ट वेवस्ता है किसी व्यक्ति का टेलीफॉन टैप करना बाग अभिव्यक्ति यानि कि अनुचेद 19-1 का और प्राड एवं देखिक सुतंता अनुचेद 21 का उलगन माला जाएगा अगर सरकार भी किसी व्यक्ति का टेलीफॉन टैप करवाती है तो उस व्यक्ति के अनुचेद 19-1 का और 21 के तहट जो अधिकार मिली हुए उसका उलगन माला जाएगा और वो व्यक्ति आपका कोट भी जा सकता है सर्वच न्याले के अनुचेद 19-1 ला और 21 के अंद्रगत मौली का अधिकार है अनुचेद 21 के अंद्रगत आने वाले अधिकारों की बात करें इन्हें अच्छे से याद रख लीजे क्योंकि इससे आपका अधिकतर कुश्चन्स जोड़ा जाया है और इस बार कई बार आपके जो संसुदन हो रहा है निजिशता का अधिकार हो गया यह सभी 21 में आपके जोड़े जा रहे हैं इसके अंतरगत आपको अच्छे परियाबन का अधिकार है सीख विचारन का अधिकार विदिग साहता का अधिकार एकांत कारावास की विरूद्द दिकार पैर में डंडा बैडी डालने की विरूद्द दिकार फासी में बिलम की विरूद्द दिकार अभी रक्षा में हिंस जाके विरोध्द अधिकार, पीने योगों सुद्ध जल का अधिकार, अच्छी सड़कों का अधिकार और पितिष्ठा का अधिकार आपका सामिल है, ठीक है? सम्मिधानिक उक्चारों का अधिकार, अच्छी 32 के अनुसार, सरवच नयाले तथा उच नयालेओं को नागरेकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए रिट जारी करने का अधिकार दिया गया है, हाई कोट को आपका 226 आर्टिकल के था है, और सुपरिंग कोट को आपक आर्टिकल यानि के अनुसे 32 के था है, इस तरह की रिट जारी करने का अधिकार दिया गया है, सम्मिधान में नेमलिकित 5 रिट याच का जारी करता है, कौन-कौन सी, बंदी पित्यक्षी करन, इनके बारे में हम लोग पीछे भी जा चुके हैं, फिर भी देख लीजे, कारि इसमाइ निरोद्द प्यक्ति को ईशा शरी सामने पश्थुत किया जाने का आदिष जारी करता है, नियाले दोनोग पक्षों को सुनकर लेता है, निरोद उच्छत ही और अनुचत है, फिर आपका परमद्ष इसका साब्दी को अर्थ होता है हम आदेश देते हैं या उस समय जारी किया जाता है जब कोई पदाधिकारी अपने सारजुनिक करतब का पालन नहीं करता है इस आदेश में उसे अपने करतब का पालन करने का आदेश दिया जाता है कहाता न कि अगर आप बैंक में गए आपका काम नहीं किया गया तो फिर आप कोर्ट चले गए तो आप कोर्ट इसे ओडर देगा कि आपको अपना कर्दब करना चाहिए यानि कि परम आदेश फिर आपका उत्पेशन इसका थाप्तिकर्द होता है कि अधिक जानिकारी पराप करना यह आदेश कानूनी छेत अधिकार से समदित तुटियों अत्वा अधिनस्त नियाले से कुछ सूचना पराप्त करने के लिए जारी किया जाता है आपका फिर है आपका पिती सेथ क्या है पिती सेथ यह तब जारी किया जाता है जब कोई नियायक अधिकारी अत्वा अर्द नियायक प्रादिकार करन अपने चित अधिकार का अधिकर्मार करता है यानि कि अपने चित को छोड़कर दूसरे के चित में धखलनदाजी करता है इसमें उक्त न्यालय को कारवाही तदकाल रोकने का अधिस दिया जाता है फिर है आपका अधिकार पेक्चा जब कोई व्यक्ति ऐसे पद अधिकार की रूम में कार करने लगता है जिसका की होए बैदानिक रोक से अधिकारी नहीं है तो न्यालय इस रेट द्वारा पूचता है कि कि सादार पर होए इस पद पर कार करता है इस पिसन का समुचित उत्तर देने पर तक होए कार नहीं कर सकता है संतानवे बे समिधान संसुदान बिदेयक 2011 रेदवारा सहकारी सम्ति बनानी की सुतंता अनुचेत 19-1 गाके में मौली कदिकारों में सामिल किया गया है संतानवेबा समिधान संसुदान पिदेयक 2011 सहकारी सम्तियों को समिधान एक दर्जा पिदान करता है ऐसा देश में सहकारता अंदोलन को पुरुसाहिद करने के लिए किया गया है एक बात आप लोग ध्यान रखिया हूं आप लोगों ने पढ़ लिया बहुत अच्छे से अधिकार एक बार और बोल देता हूं ठीक है पहले आपके मूल अधिकार में साथ अधिकार हुआ करते थे लेकिन जो आपका संपत्ति का अधिकार था इसे 44 समिधान संसुदान लोड़ा गया है ठीक है अब जो आपके आर्टिकल 14 है ठीक है 14 किस से संबंदिते पिदी के समक्च संता अनुछे 15 धरम नसल जाती लिंग या जन्मस्थान के आधर पर बेदभाव का निसीब आर्टिकल 16 लोग ने उजन के विषय में असर की संता आर्टिकल 17 आसपस्तिता का अंत आर्टिकल 18 उपादियों का अंत आर्टिकल 19 मूल समिधान में साथत्रे की सुतंता हैं दीकिने इसमें हम लोग देख चुकी हो रहें ठीक है जैसे आपकी बोलने की सुतंता हो गई सांती सांती पूर्वग बिना हत्यार की एकत्तित होने और सभा करने की सुतंता संग बनाने की सुतंता देश के किसी भी छेत में आवा गमन की सुतंता देश के किसी भी छेत में निवास करने या बसने की सुतंता कोई भी विव्यापार या जीव का चलाने की सुतंता प्रेस की सुतंता ये सभी आपकी आर्टिकल 19 के तहती दे गए है अनुचेद जो 20 है इसमें दिया गया है कि अपरादों के लिए दोसी सिद्ध के संबन्द में सरक्षट बेप्ति गो अनुचेद 21 का क्योंकि आपको पता होगा 86 समिधान संसुल में 2002 के द्वारा इससे जोड़ा गया था इसमें क्या हागा है कि राज 6-14 वर्स के आयू के समस्त बच्चों को एक ऐसे डंग से जैसा कि राज बिदी द्वारा अहो धारित करे निसुल्क तो था अनिवार सिक्षा फ्लब्द कराएगा फिर आपका अर्टिकल 22 कुछ दसाओं में गरपतारी हो निरोद में सरक्षट फ्रयापका अर्टिकल 23 इसमें मानाओ के दुर्ब्यापार बलासरम का पिती सिद्ध फ्रयापका अर्टिकल 24 बालकों के निवजन का पिती सिद्ध फ्रयापका अर्टिकल 25 इसमें अंताकरन और धरम को आभाद रूप से मानने आचरन और पिसार करने की सुतनता दी गए है अनुछे 26 धार्मिक कारियों के प्रमंदर की सुतंता दीगी हो अनुछे 27 राजी किसी भी व्यक्ति को ऐसिक कर देने के लिए बाद नहीं कर सकता है जिसकी आए किसी धार्म या धार्मिक संपदाय की उन्नती या पोसन में बै करने के लिए बिसी इस रूप से निश्चित कर दीगी हो ठीक है? आर्टीकल 28 राजी बिधी से पूर्दा पोसित किसी सिक्षा संस्था में धार्मिक सिक्षा नहीं दी जाएगी अर्टीकल 39 अल्प संख्यकों की हितों का दर रक्षण कोई अल्प संख्यक बर अपनी भासा लिभी वसंस्किती को सुरक्षित रख सकता है आर्टिकल 30, सिक्षा और संस्थाओं की स्थापना उपिसासन करने का अलब संख्यक बर्वों का अधिकार दिया गया है आर्टिकल 32, इसके तहित मौलिक अधिकारों को फिवर्तित कराने के लिए समचित कारवाहियं द्वारा उच्चितम न्याले में आविदन करने का अधिकार फिदान किया गया है यह थे आपकी मौलिकल क्या अब चलते हम लोग आँगे जैसे कि आपके मौलिक अधिकार आपको पता चल गए अब आपको क्या करना है अब अपने मौलिक करतब भी आपको देखना है मालू चला कि आप मौलिक करतब मौलिक अधिकार तो आपको पता चल गए लेकिन मौलिक अधिकार भूल जाए ऐसा मत करना पाई और इसमें आपको बता दें 33, 34, 35 के बारे में तो अंचित 33 के तहित मौल अधिकारों में ही इस बाहग द्वारा पिदत अधिकार का बलों आधी को लागू करने में उपांतरन करने की संसत की सकती है अर्टिकल 34 के तहिए जब किसी चेत में सैना निविधी पिवद्ध है तो इस बाहग का द्वारा पिदत अधिकारों का निवन्द है यानि कि अनुच्छे 33 के तहिए जिस बाहगों में पिदत अधिकार दिए गया है वहां अगर बलों को जो आपके सैनिक होते हैं उन्हें का अधिकार नहीं होता है ठीक है संसत की सकती के पास रहता है और आपका जब आर्टिकल 34 है यह सैना कानून कोई लागू होता है जैसे अफस पाओ गया आपका उन्निस औंठावन अगर इसे लागू की जाता है तो वहां के लोगों के दिकार निरस्त कर दिए जाते हैं ठीक है मौलिक कर्तब सबसे पहले तो इसमें याद रखना है सरदा स्वड सिंग संती की अनुसंसाप और समिधान की 42 समिधान संसुदन 1906 के द्वारा मौलिक कर्तबों को समिधान में जोड़ा गया है यह आपके मौल समिधान में आपके मौलिक कर्तब नहीं थे याद रखिए ठीक है इन्हें आपका बाद में जोड़ा गया है 42 समिधान संसुदन 1906 के द्वारा मौल कर्तबों का उलिक भारती समिधान के बाद चार काव के अनुचित इंक्यावन का में किया गया है यानि कि इसे बाद में जोड़ा गया है भाग चार काव के अनुचित इंक्यावन का में इसमें आपके निमलिकित प्रावधान किये गये हैं कौन-कौन से अधिकार जोड़े गये हैं समीधान का पालन करें उसके आदर्सों संस्थाओं राष्टवज राष्टगान का आदर करें अब आप ही सोचिए कि आप कहां हमारे अदिश बढ़ पाएगा कि अगर आप राष्टवज का पालन न करें राष्टगान का पालन न करें तो कहां से राष्टी यह भावना है प पेरित करने वाले वो चादर्सों के कुहिदय में सजोई रखें उनका पालन करें बारत की प्रभूता एकता और खंडता की रक्षा करें उसे अच्छोन रखें देश की रक्षा करें वो आहन किये जाने पर राष्ट की सिवा के लिए तत्वर हैं देश के सभी लोगों में सम करस्ता समान भात्त की भावना का निर्माड करें जो धरम भासा इस्थान पर आधारी सभी भेदभाव से परे हो ऐसी पिताओं का निर्माड करें जो इस्तरियों का संबान करें है हमारी सामाजीक सांस्किती की गौरॉपसाली परंपरा का मत्त समझें उसका प्रिरक्षन कर बिज्ञानिक दिर्ष्टी को हों? मानोबाद, ज्ञानर जन, सुधार की भावना को भिकास करें सारवजनिक संपत्ती को सुरक्षत रखें और इनसा से दूर रखें जो आप क्या करते हैं कि आप जब कोई आंदोलन होता है तो सबसे पहले सरकारी संपत्ती को नुकसान पहुंचा जाता है तो आपका ये मौलिक कर्तब है कि सारवजनिक संपत्ती को सुरक्षत रखें और इसके सुरक्षत रखें और इनसा से दूर रहें बैक्ति का तो सामुवी गतिविदियों के सभी चेत्रों में उतकर्ष की ओर बढ़ने का सब्धत प्रयास करें जिससे राष्ट नेंतर बढ़ती हुए फ्रेयतन उपलब्दियों की नहीं उचाईयों को छूले मूल कर्टबों को समिधान में 42 समिधान संसोदन 1976 के द्वारा सामिल किया गया राष्टगान या राष्टी द्वच का अनादर करना दंदनी अपराद है मौलिक कर्टबों के बारे इनमें नियाले निर्देश जारी कर सकता है माता पिता सरक्षन द्वारा 6-14 बरस की बच्चों हेत उपरात्मिक सिक्षा पिदान करना ये भी आपका मौलिक कर्टब है इसे 46 समिधान संसोदन द्वारा जोड़ा गया था एक बात आप लोग हमेश्या याद रखिए अगर आप कहीं मैंस राइटिंग यानि की लिखने के लिए आ रहा है आंसर में तो आपको अगर 11 आपके मौलिक कर्टब हैं अगर आपको 11 ही अधिकार यानि की मौलिक कर्टब रटे हुए तो किरम डाल कर लिखें अगर आपको आपको याद रख लेना है पहला है आपका पितिक नागरिक का यह कर्टब होगा कि वह समिधान का पालन करें उसके आदर्स संस्था और राष्टवाज और राष्टिगान का आदर करें दूसरा कर्टब है आपका सुतनता के लिए हमारे राष्टिया अंदोलन को पेरिद क करने वाले उच्छादर्सों को हिदय में सजोर रखे और उनका पालन करें तीसरा आपका कर्दब है कि भारत की प्रिभूता एक्ता और खंड़ता की रख्चा करें उसे अच्छुन रखे चौतरा कर्दब है देश की रख्चा करें और पांचवा है भारत के सभी लोगों में समरिस्ता और समान भात्ति की भावना का निर्माण करें चटबा है हमारी सामाजिक संस्क्ति की गौरवसाली परंपरा का मत्त समझें उसका निर्माण करें साथ भा है आपका प्राक्ति परियावन की रख्चा उसका संबधन करें आठ भा है आपका विज्यानिक और बढ़ने का सथ पिर्यास करें और 11 है माता पिता या संरक्षक द्वारा 6-14 वर्स के बच्चों ये दूपरात्मिक सिफ्चा पिदार करें ये आपका 86 भी समिधान संसोधन द्वारा जोड़ा गया था इस तरह से आपके कोल टोटल 11 कर्टब है तो ये थे आपके मौली का दिकार और कर्टब अभी आप इन्हें अच्छे से बढ़ते रही है अगर आँगे हम लोग देखेंगे सभी आर्टीकल को मिलाकर एक जगह ही आपको बता देंगे आपके तो राजी के नीती निदेशक तद्द की बात करते हम लोग अब अनुचेत चतीस से लेकर इंक्यावन तक किया गया है तो सबसे पहले आपको यही याद रखना है कि नीती निदेशक सिद्धान कहां से लिए गया है आयर्लेंड से कि समीधान से ठीक हमारे समीधान की किस भाग में रखे गये हैं भाग चार में किस आर्टिकल से कहां तर चतीस से इंक्यावन तक अनुचेत 49 गा धन का समान बित्रन से संबंदी थे अनुचेत 40 ग्रामपन चैतों का संगठन से संबंदी थे यह आपका आर्टिकल कई बार पूछ लिया गया है एक बार नहीं कई बार कई परिक्छाओं में ग्रामपन चैतों के संगठन से संबंदी कौन सा आर्टिकल है आपका आर्टिकल 40 अनुचेत 41 कुछ दसाओं में काम सिक्छा और लोग साहता पाने का दिकार है अनुचेत 48 किरसी इवं पसुपालन का संगठन है राजी के निती निशेशक तत्त राज्यों पर निर्भर करत हैं कि यह आपको यह उपलब्द करा रहे हैं या नहीं इसमें राज्यों की मनमानी रहती है इसके लिए आप कोट में नहीं जा सकते हैं ना तो हाइट कोट जा सकते हैं ना सुपरीम कोट याद रखिए अनुचेत 48 किरसी इवं पसुपालन का संगठन से संबंदी थे अनु अन्छेत 50 कार्ववालिका न्याइपालिका कपे ठक्क्रन हैं याद रखिए आर्टीकल 50 में आपका कार्ववालिका और न्याइपालिका कपे ठक्रन से संबंदी थे अंचित इंक्याबन अंतराश्टी सांती और सुरक्षा की अभिवित्ती से जब्मदित है राजी के नीती निदेशक तक्तियों का मुख खुद देश भारत में आर्थिक और सामाजिक लोकतंत के स्थापना करना आर्थिक और सामाजिक समिधान के 42 वे समिधान संसोधन में नीती निदेशक तक्तों को मौल अधिकारों के परे बरीता दी गई थी मौल अधिकारों नीती निदेशक तक्तियों में मौल अंतर यह है कि मौल अधिकार नियालय में पिरवर्दनी है जबकि निदेशक तक्त नहीं यानि की कहने का मतलफ सीधा साही है कि आपको अगर मूल अधिकार नहीं मिलते हैं तो आप नियालय का सर्ण ले सकते हैं इसमें नियालय हस्तिचे भी कर सकता है लेकिन नीती निदे सकत तत्यों के साहथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यह सरकार यानि की राज सरकारों की मर्जी होती है वो आपको अपलब्द भी करा सकते हैं नहीं भी केटी साही के अनुसार राज जी का नीती निदेसक्तत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अधा किया जाएगा यहां हम बात कर लेते हैं नीती निदेसक्तत और मौलिक अधिकारों में अंतर देख लेते हैं ठीक है यह आपका कभी लिखित परिच्छाओं में पूछ लेता है तो आपको याद रुखना है इसको जो निती निदेशक तत्य हैं इसको नियाला द्वारा प्रवर्दित नहीं कराये जा सकता है लेकिन जो आपके मौलिक अधिकार हैं इसे नियाय योग है निती निदेशक तत्यों की बात करें तो इनकी प्रक्किती सकारात्मक है लेकिन मौलिक अधिकारों की प्रक्यती नकारात्मक है नीती निदेशक तत्तियों की बात करें तो इने केवल नैतिक सक्ति परापत है लेकिन मौलिक अधिकारों को कानूनी सक्ति परापत है नीती निदेशक तत्त का उपयोग राजी के लिए है जबकि मौलिक अधिकार इसका उपयोग नंगरेकों द्वारा किया जाता है मौलिक अधिकार नेती निदेशक तत इनका क्या उत्ते से सामाजी कार्थिक लोगतंत की इस्थापना करना लेकिन मौलिक अधिकारों का अब देश है राजनितिक लोगतंत की इस्थापना करना ठीक है फिर है आपका आगे संगीय कारिपालिका संगीय विवस्था में कारिपालिका सामोहिक नेतत और एकिक नेतत इसमें साहोई एक नेतति की बात करें तो संसदिय कारफालिका अरद अध्याक चात्मक और एक-एक में अध्याक चात्मक आगे इन तिनों की कुछ वित्धाइन ने भी देख ले थे संसदिय कारफालिका की देखते हैं बिधायका में बहुमत दल का नेता सरकार पिर्मुक और सकती का केंद होता है जिसे हमारे पिधान मंत्री और अर्द अध्याक चात्मत इसमें राष्टपती और पिधान मंत्री दोनों निर्वाचित किया जाते हैं राष्टपती भी निर्वाचित किया जाता है पिधान मंत् होता है ये इसे आप लोघ अमीरिका की तरह ले सकते हैं माँ संसदी पालिकां कि बात करें तो सरकार का पर्मो्क सरकार का पिर्मक्त होता है इसमें और अर्द अध्य जात्मत करें तो प्यधान मंत्री सरकार का प्रवख होता है। अध्यक्च आत्मक में बात करें तो इसका निर्वाचन पित्यक्ष होता है। संसदिय की बात करें तो इसमें समिधानी पिर्मुख राजा होता है अर्द अध्याक्षात्मक में बात करें तो मन्ती मन परिशत बिदायका की पिती उतरदाई होती है और अध्याक्षात्मक में यह बिदायका की पिती जबाब दे ही नहीं होकर जनता एवां उपने दल की प हुए ही अब it ahh कि ये अब बात करते हैं दिए राश्टपती हो पर राश्टपती के बारे में बहने में कारिपालिका पित्थान पिदान राश्टपती होता है इसे राश्ट पर मुक कहा जाता है लेकिन याद रखिए बस्वी सकती आपकी पिदार contrast मित्रे में नहीं होती है ठीक है रास्टपती निर्वाचण संसत्त के दोनों सदनों कि निर्वाचि सदश और राज विदाद सभाक के निर्वाचि सदस्वों को तत्क हैं साथित त्यस्ट आपका दिल्ली कुडो चेहरी इसके आपका जो जम्मू कस्मीर के लद्दाग और जम्मू कस्मीर में बाठ दिया गए तो जम्मू कस्मीर के जो जैसे लद्दाग में आपकी विधान सभा नहीं है लेकिन जम्मू कस्मीर में आपकी विधान सभा रखे गई है तो यहां के भी सदस्तों को सामिल किया जाए गसमें एक सब्द आपको हमेशा याद रखना है क्या निर्वाचित सदस मनोनीत सदस इसमें भाग नहीं लेते हैं राटपदी की चुनाओं में केवल निर्वाचित सदस ही भाग लेते हैं ठीक है क्योंकि कई बार पूँच लेता है आपका की कौन-कौन भाग लेता है तो सभी सदस्टों की बारे में पूँचता है तो आपको कीवल निर्वाचिश सदस्टी भाग लेते हैं वह केंद राज्य तथा विवेन राज्यों के मद्द सहयों के लिए एक अंतराज्य परिसत की नियुक्ति करता है कौन आपका राष्टपती राष्टपती पत्पन नियुक्ति के लिए निमने युगता होनी चाहिए उस व्यक्ति में जिसे राष्टपती पत के लिए नामित किया जाएगा भारत का नांगरिक होना चाहिए और इसकी आयू 35 वर्स की आयू पूरी कर चुका हो अगर आपकी आयू 35 वर्स हो चुकी है तो आप भी रखती बन सकते हैं और लोकसभा का सदस्क चुने जाने यह गों किसी सरकारी लाप के पद पर ना हो एक बात हमें से याद रखिए लाप का पद आपका समीधान में कहीं भी परिवासित नहीं किया गया इससे सरवोच नेलेज शमय समय पर नेड़य देता रहता है इसमें ठीक है जैसा कि आपको पता होगा राश्टपती की जो पता उदी होती है यानि कि इसका कारिकाल पांच वर्स के लिए होता ह इसे दोबारह भी चुना जा सकता है जैसे आपके डॉक्टर राजिन पिशाफते दोबा राश्टपती बनी या सकता कि तो सदन में प्रिस्थ元 किया सकता है या कि ये अवल लोग समय में ही प्रिस्थमल किया जाता है वय बढ़ाशिक वित्तिय विवरन को संस्कुत संस्थ के समध्च विस्तूत कराता है बजट को तीय राष्ट पती वह और उच्चतम न्यालय की न्याइदीसों की नियुकती करता है कौन आपके राष्ट पती डॉक्टर राजन पिसाथ, भारत के पिथम राष्टपती थे, तथा में लगाता दो बार राष्टपती निर्वाचित हुए थे, कौन? डॉक्टर राजन पिसाथ याद रखिए आपके सभी पिधानमंत्रियों की बायोगराफी हम लोगों ने कबर की हुई है, और सभी राष्टपतीयों की, तो बायोगराफी के नाम से यूँआपकी प्लेलिस्ट सुचिए, उसमें सभी क्लासें लली हुई है, सब के बारे में वहां बताया गया है, ठीक ह केबल भी भी गिरी के निर्वाचन की समय दूसरे चक की गढ़ना मत गढ़ना करनी पड़ी थी, तो याद रखी इनका चुनाव होता है तो उसकी भी एक पिक्रिया होती है, जैसे आपको टोटल दस वोट हैं, तो इसमें से क्या रहेगा, दो का भाग देने के पिलस एक, इ जब तक 6 बोट नहीं मिलते हैं, तब तक गढ़ना चलती रहती हैं, तो अगर पहली के गढ़ना में आपको बोट मिल जाते हैं, तो वो जीत जाएगा, इसमें ऐसा नहीं होता है, कि आप सोचें की बिधायक जैसा, कि सबसे जानदा जिसे बोट मिले, वही बिधायक बन गय इसमें राष्टपती की चुनाव में ऐसा नहीं होता है, ठीक है? तो बीवी गरीग के समय आपके निर्माचन समय दूसरे चके की गढ़ना की गई थी, वरना अभी तक सभी में पिथम गढ़ना में ही राष्टपती चुन लेगे रहाते हैं, क्योंकि राष्टपती का मनोन यानि की चैन बहुत, पहले ही से ही आपका तैब हो जाता है, लगवागा समझ सकते हैं, यह आपके राष्टपती रामनात कोविन नहीं हैं, इनके बारे में पहले ही लोग जान गए थी, कि यह जीत जाने गए, ठीक है? भारत की पित्थम महिला, राष्टपती आपकी पिदिवा देवी सिंग पार्टे है, कौन थी? पिदिवा देवी सिंग पार्टे, भारत में तीनों सेनाओं का प्रमुख राष्टपती होता है, राष्टपती को दुबारा चुना जा सकता है, राष्टपती अपना त्याग पत के से देता है उपर राष्ट्पति को भारत की राष्ट्पति का निर्वाचन आपत्यर्च निर्वाचन पत्धिति से यानि कि एकल संक्मनिये अनुपातिक पिती निदेत पेणाली के अनुसार होता है राष्टपती की मित्तीवी या पत्या की दसा में उपराष्टपती उसका कारवाल समालता है अगर उपराष्टपती कब दी पत्ध खाली हो तो फिर उच्चितम न्यालाए यानि के सुप्रींगोट का मुखने अदिस ये पत्ध समालता है ठीक याद रखे राष्टपती की निर्वाच्चन समंदी बिवादों का नेड़े उच्चितम न्याले करता है सुप्रींगोट संगी की कारवालिका सकति आपकी राष्टपती में नियत होती है भारत का मुखने अदिस राष्टपती को सपत दिलाता है यह पॉइंट आप याद रखे भारत का जो मुखने अदिस होता है यह राष्टपती को सपत गरहन कराता है आँगे है आपका राष्टपती द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति पिदार मंत्री की सलाई पर की जाती है इसमें ऐसा नहीं हो सकता है कि सोचो आपकी राष्टपती किसी भी को मंत्री बना दे ऐसा भी उकुल भी नहीं है पिदान मंत्री जिनके नामों को नामित करेगा उन्हीं को आपका मंत्री बनाए जाएगा ठीक है राश्टपती अपनी कारिवाली का सकती का पिरेयो मंत्री परशत की सलाय के अनुसार करता है यानि कि राश्टपती अपनी कारिवाली का सकती का पिरेयो मंत्री परशत की सलाय के अनुसार ही करता है 42 सम्मिधान संसोधन 1976 की अनुसार मंत्री परश्द की सलाय को राष्टपती के लिए बादिकारी बनाए गया सीधा सा कहने का मतलब है कि इसमें जो भी मंत्री परश्द सलाय देगा राष्टपती को उसे राष्टपती को मानना होगा एक बार वस राष्टपती आपका पुनर्वचार के लिए भी उसे भेज सकता है अगर पुनर्वचार के लिए के बाद भी मंत्री परश्द उसी तरह की सलाय देता है तो राष्टपती को मानना होगी जी सलाय ठीक राश्ट्पती द्वारा आपात्काल की उद्गोशना अनुच्छे आपका जो आर्टिकल 302 के तहट किया जाती है और भारत में अभी तक आपकी तीन वार आपात्काल गोशित की गई है कब कब 1962 में चीनी आकमड की समय, 1971 में भारत बाग की उद्गी समय और 1977 में की आंतरिक गर्वडी की संदर में यह आपकी 1975 से 77 तर चली थी इंद्रा गांदी के समय किंतु उसके बाद सम्मिधान में चवादी सम्मिधान संदर 1978 में की आगया जिसके तहट आपने देखा होगा सम्पत्ती का अधिकार आपका मुलिक अधिकार से हटा दिया गया था इसने कानूनी अधिकार बना दिया गया इसके पहले आपका आंत्रिक गर्वडी सब्द का उपयोग होता था लेकिन इसका इस्थान आप ससक्त बिद्रों ने ले लिया 12 सरकार के सभी कारें राष्टपती के नाम से ही किये जाते हैं हिर भारती संग के सभी अदिकारी राष्ट पती के अधिनस्त होते हैं working लेकिन इस जो राष्टपती पोनरविचार के लिए लोटाता है इसमें मंतरी सरह परिशत को मानने के के बादितकारी नहीं होता है यानि कि मंत्री परशद जो चाहे वोखर सकती है उसके बाद अगर मंत्री परशद उसी तरह की जो भी आपके विचार होंगे उन्हें राष्टपती के पास बेजता है तो राष्टपती को मानिया होगा इसका राष्टपती के पास कोई दूसरा प्रविकल नहीं होता है जो आपका बित्तायूग है बित्तायूग का गठन आपका राष्टपती ही करता है पांच बर्स हर पांच बर्स में अभी पंद्रे बित्तायूग के अध्यप्चाप के एंड केसी ही है राष्टपती उच्चितम या फिर उच्च नयालें की नयायति उसों से प्रामर्श कर सकता है संसत्त का सत्त से राष्टपती बुलाता है पितेक आमचुनाव के बाद लोगसभा का पिथम सत्त एबं पितेक बर्स के पिथम सत्त को आपका राष्टपती ही संबोधित करते हैं लोगसभा का विक्टन करने की सकती आपके राष्टपती के लिए पास है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि राजसवा आपका इस्थाई सदस है इसे कभी नहीं हटाया जा सकता है संसत के दोनों सदनों की सैगत बैठक बुलाता कौन है राष्टपती लेकिन इस सैगत बैठक की अध्यप्षता करता है लोगसभा अध्यप्ष याद रखी इसे बुलाता राष्टपती है और बैठक की अध्यप्षता करता है आपका लोगसभा अध्यप्ष यादि की आपका जो बजट है राष्टपती ही रखवाता है ऐसे सभी दसाओं में मित्तीव धंड चमादान की सकती राष्टपती में ही नहीं थे अगर राष्टपती चाहे तो किसी को चमादान कर सकता है जैसे फासी की सजाय तो उसे कम कर सकता है या बिलकुल मुप्त कर सकता है सामोईक उत्तरदाइत का सिध्धान समीदान के अनुचेद 75-3 में नेत है आपका किसमें? 75-3 में, आर्टीकल 75-3 में राजपाल को चमादान के सकती आपकी अनुचेद 161 के तहती के है जो आपके राष्टपती को आर्टीकल 72 के तहती याद रखे राजपाल को भी चमादान के सकती देवें हैं, कुछ मामलों में आपका राजपाल भी चमादान कर सकता है राष्टपती चमादान की सकती कप्रियों मंत्री परशद की सलाय पर करता है संग सासे छेत्रों के विष्ञाय में कानूल बनाने की सकती आपके राष्टपती में ही नेहित होती है अनुचेद 78 कि अनुसार राष्टपती संग के कारियों की जानकरिय पिदान मंत्री से माग सकता है ठीक है? बारत के राष्टपति का बरावदान समिधान की आपके, बावन में. बारत के राष्टपति का बरावदान की समिधान के आटिकल में? 52. राष्टपति को निर्वाच्चन हेतु, 50 पिस्तावक और 50 अनमोतक की आवस्षकता होती. यानि कि क्या हुगा करता था कि पहले इस तरह की विवस्ता नहीं होती थी तो हर कोई ही जैसे आभी आप विदहक का चुनाव देखते हैं संसक का कि दददस लोग खड़े हो जाते हैं एक ही विधान सबा से पंदर पंदर लोग, बीस बीस लोग तो कोई यह रोक नहीं रहती है उसमें तो राश्टपती की चुनाव में भी इसी तरह लोग खड़े हो जाते थे धर्दी पकड़ से यह एक नाम था, यह भी काफी चर्चा में रहता था कहते हैं कि यह कोई ऐसा चुनाव नहीं रहा है जो ना लड़े हो लेकिन ऐसा कोई चुनाव भी नहीं रहा है जो जित जीते हो तो समझ सकते हैं इसी को रोकने के लिए आपका राश्टपती को निर्वाचन कहते हो पचास पिस्तावक यानि कि पचास सांसदों की सुईकिती पिस्तावक होने चाहिए उसके बाद पचास अनुमोदक होना चाहिए यानि कि सौ की तो जरूरत पड़ेगी ठीक है इसे लिए आपका विधायकों की और संसदों की लिए जमानत की रासी जमा की जाती है कम से कम जितना पैसा निकले उतना तो अच्छा है मुख न्यायदीस न्यायमूर्ती मुहमद हिदायत दुल्ला ने राष्टपती के कदब्वों का निर्वान किया था आपको बताया था ना कि अगर राष्टपती नहीं है तो उसका निर्वान कौन करेगा उपराष्टपती अगर आपका उपर राष्टपती भी उपस्तित नहीं है तो उसके बाद आपके नियायमूर्थी इसका नेरभान करेंगे ठीक है राष्टपती को उसकी पदावदी के दौरान गरपतार नहीं किया जा सकता है नेलम संजीब रेंटी नेरभरोध राष्टपती चुने गए थे कैसे नेरभरोध राष्टपती चुने गए थे राष्टपती का भीतन पाच लाक रुपी विधिमा है यह बदलता रहता है इसलिए आप करेंट से जोड़े रही है राश्पती के चुनाओं का तरीका अनुचे पच्छपन में यानि की आर्टीकल पच्छपन में बढ़ दे थे जो निमने है इसमें आपके विधान सवाओं के निर्वाचे सदस्तों के मत का मूल लेंकन इस पेकार होगा राश्पती की आपकी टोटल जनसंख्या उसके बाद अपॉन में राश्पती की विधान सवाओं में निर्वाचे सदस्तों की बात करें तो इसमें सभी निर्वाचे विधान सवाओं सदस्तों के कुल मत अपॉन निर्वाचे सदस्तों की कुल संख्या से आपका सदस्त के निर्वाचे सदस्तों का मतमूल निकल आता है राश्टपती के चुनाव में राज्जी बिधान मंदल के उच्चे सदन अर्थात बिधान परिशत के सदस मद्दान नहीं करते हैं यानि केस में केवल बिधान सभाके ही सदस भाग लेते हैं नेरवाची सदस ए भी आपको पॉइंट याद रखना है राश्टपती को महावियोग की पिक्रिया यानि के आर्टिकल 61 के तर्थ हटाया जा सकता है अभी तक भारत में किसी भी राश्टपती को महावियोग द्वारा नहीं हटाया गया है ठीक है? राष्टपती पर महाभियोग का आरोप संसत्थ की किसी भी सदन में लगाया जा सकता है राष्टपती पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम चौदै दिन पूर्प की सूचना आवस्तर होती है यानि कि राष्टपती को सूचना देनी होगी आपको चौदे दिन पूरू राष्टपती पर महावयोग एक अर्द नहाईक पिक्रिया है जो संसद में चलाई जाती है आपके इसमें आपके राज्यों के विधान सभाव सभाव भाग नहीं लेती है जबकि विधान सभाव राष्टपती के निर्वाचन गड़ का भाग होती है जब आपके राष्टपती को चुना जाता है उस समय आपके विधान सभाव के सदस सामिल होती है लेकिन जब हटाये जाता है इसमें आपकी विधानसाभाओं की सदस्तों को सामिल नहीं किया जाता है यही आपका बिबाद भी बना रहता है कई बार आपका सुनते रहते हैं जैसे आपको अगर चुनने का अधिकार है तो हटाने का भी अधिकार होना चाहिए ना मतलब चुणने में तो आपका हक ले लिया लेकिन हटाने में आपकी कोई मर्ची नहीं ले जा जाए तो कई बार बेबाद में बना रहता है राष्टपती की मित्यव पद त्याग अधवा हटाए जाने पद में हुई रिक्तिया यानि की खाली हो जाता है पद तो उसके बाद आपका छह महाय यानि की छह महीने की बीतने से पहले भन ली जाती है उस सीट को यानि कि राष्टपती कच्छणाओ 6 महिने की बीतर कराना आउस्सक होता है जिस दिन से उसका पद खाली हो जाएगा संसत के लिए राष्टपती का अभी वासन केंदरीय मंती मंदल तेयार करता है क्योंकि वास्तविक कारिफाली का सकती आपके केंदरीय मंती मंदल में नहीं तो होती है राष्टपती आपका नाममात्का होता है पिदान मंद्रीय आपका वास्तविक सासक होता बारत के दूसरे राष्टपती डॉक्टर शर्फपली राधा किष्णन को दार्शनिक राजया अत्मा दार्शनिक सासक की रूम में जानते हाथ लो बारत के ग्यारवे राष्टपती डॉक्टर अब एपी जे अब्दुल कलाम को मिसाइल मेन की संग्या दी गए राष्टपती बावन का डिजाइन बेटिस बास्तुकार एडविन लूटियन संत्वारा किया गया था बर्स 1950 तर इसे वायसराय हाउस कहते थे राष्टपती बावन को बात कर लेते हैं राष्टपती के अधिकार देख लेते हैं उसके कर्तब तो सबसे पहले बात करते हैं नियुक्ती संबंदी अधिकार क्या है राष्टपती के पास उसे देख लिए राष्टपती निम्लिकित की नियुक्ती करता है इसमें आपका भारत का पिधानमंत्री पिधानमंत्री की सलाय में परमंत्री परिशत के अन्न सदस्तों की नियु प्रश्ट के नियुकति बारत के नियंतक एवं महाले का परिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् नियुक्ति भारत के राजदूतों और अन राजनाइकों की नियुक्ति भासा आयुक की सदस्तों की नियुक्ति पिछड़ाबर आयुक के सदस्तों की नियुक्ति अल्पसंक्यक आयुक की सदस्तों और अनुसूचिक छेत्रों के फिसासन के संबंद में रिपोर्ट देने बा आपको राष्टपती संसत का अभिन अंग होता है इसे निम्लिकित बिधाई सक्तियां पर राक्त होती है या संसत के एक सदन में या फिर एक साथ समलित रूप से दौनों सदनों में अभिवासन करने की सकती आपके राष्टपती के पास होती है यह आपका संसत को आहूद करने, सत्तावसान करने और लोगसभा भंग करने संबंदी अधिकार राप्तें आपके राश्टपती को संसत द्वारा पारिद विदेयक राश्टपती के अनुवधन के बाद ही कानूर बनता है यानि कि जब तक आपका लोगसभा में हो फिर राजसभा में हो यहां तक आपका विदेयक ही कहलाता है जैसे ही राश्टपती का अनुवधन मिलता है यानि कि हैस्ता अक्षर होती है वो अधिनियम में बदल जाता है कि लोग सभा के लिए पितेक साधारन नीरवाचन के बश्चार पित्थम सत्त के पैरम में और पितेक बश्च के पित्थम सत्त के आरम में संबलेत रूप से संसद में अभी भासन करने की सकती भी आपके राष्टपती को दी गए संसद में निम्न विद्यक को पेश करने की राष्टपती की पूरवानमती आबसक होती है यानि कि इस तरह के विद्यक संसद में रखने के लिए आपको राष्टपती की सहमती लेनी होगी उसके बाद ही आप लोग विद्यक रख सकते हैं इसमें आपका धन विद्यक है जो आ प्रए करने वाले विदियक Article 173 के नई राज्यों का निर्माड और बद्माराज्यों के छित्रों सीमाओ या फिर नामों में परिवर्तन संबंदी विदियक कराधान पर पर प्रिभाव डालने वाले विदियक राज्यों के वीच ब्यापार, वाड़िच और समागमपन निर्बंधन लगाने वाले बिदयाट इस तरह कि आपके जो भी बिदयाट होंगे उन सभी को फिश्टुत करने से पहड़े आपको राष्टपती की अनुवती लेनी होगी ठीक है? अगर समिधान की अनुचेत बहत्तर के अंतरद राष्टपती को किसी अपरात के लिए दोसी ठाराये गए किसी ब्यापती के दंड को छमा करने, उसका प्रिवी लंबन करने, परिःार करने, लगू करन यानि की कम करने की सकती प्रापत की गई है जब राश्पती को एह लगे कि लोकसवा में आंगल भारती समुदाय के ब्यक्तियों का समुचित पितिनेदित नहीं है तब वो है समुदाय के दो ब्यक्तियों को लोकसवा के सदसों की रूम में नामांकित कर सकता है कितने दो अभी आपने देखा होगा कि अभी करेंट में बना हुआ था ये मुद्दा है कि क्योंकि इन आंगल भारती है समुदाए कि सदस्थों की सीटों को खदम किया जा रहा था ठीक है तो याद रखिए इस पिकार वएक कला, साहिद, पत्तिकाज़ता, बिधान, सामाजी कारियों में परियाप्त अनभव और दक्चिता रखने वाले बारे बेट्टियों को राज्यसभा में नामज़त कर सकता है इसे भी याद रखना कई वार पूँच लेता है आपको कला, साहिद, पत्तिकाज़ता, बिध्यान और सामाजी कारियों जो आपके 12 सदसों को मनुनीत करता है राज्यसभा में प्राष्ट्वतियों का उन्हें इसी चेत्र में से मनुनीत करता है सचिनों दूलकर आपने देखा हुगा उन्हें भी मनुनीत किया गया था जय बच्चन को किया गया था मनुलीत तो यह यही है ठीक है संसत के इस्दगन के समय अंचेथ 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है जिसका प्रावा संसत के अध्यादेश के समानी होता है यानि कि जब आपका संसत नहीं चल रहा हो लोकसभा या राजसभा वो समय आपकर किसी अध्यादेश जारी कर सकता है राष्टपती 123 के तहता आटिकल यानि कि अमचित 123 के तहता है यह बिलखुल उसी तरह होगा जिस तरह संसत का अध्यादेश बनाया जाता है संसत के द्वारा इसका प्रवाव संसत सत्त के शुरू होने के 6 सपताय तक रहता है लेकिन जब आपका संसत का सत्त चलने लगता है तो उसके 6 सपताय की विश्टपती पास कराना होता है बना यह खतम हो जाएगा ठीक है परन्तु राष्टपती राज्य सूची के विसाय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है जब दोनों सदन सत्त में होते हैं तब राष्टपती को यह सकती नहीं होते हैं सेनेबलों की सरवोच्च सकती आपके राष्टपती में ही शर्नेत होती है किन्दु इसका प्रयोग विधी द्वारा निमित होता है राश्टपती विदेशों के लिए भारतिय राज़ुतों की नियुकती करता है एवं भारत में विदेशों के राज़ुतों की नियुकती का अनुवोधन भी करता है आपका राश्टपती दूसरे देशों के साथ कोई भी समझोता या फिर संदी राष्टपती के नाम से ही आपकी होती है आपातकाल से सम्मंदित वो बबंद भारतिय समिधान की भाग अठारे की अनुच्छे 352 से 360 के अंतरगत मिलता है आपको जैसे 352 में आपका राष्टी आपातकाल हो गया 356 में आपका राष्टपती सासन हो गया 360 में आपका वित्ती आपातकाल हो गया मंतिरी पर्षत के परावस से राष्टपती आपका तीन पेकार के आपात लागू कर सकता है कौन-कौन से हैं योद्या बाय आकमड या ससक्त विद्रों की कारण लगाया गया आपातकाल यह आपका आर्टिकल 352 की तहट लगाया जाता है राज्यों में समिधानिक तंत की विफल होने से उत्पन आपात इसे आप लोग राष्टपती सासन के नाम से जानते हैं यह आपक पातकाल यह तेनसाट के आर्टिकल 360 के तहट लगाया जाता है नियूंतम अब्दी दो माय होती है अभी तक इस तरह का उपयोग अभी तक नहीं किया गया विद्धिया पातकाल का ठीक है राष्टपती किसी सारवजनिक महत्य के पेसिन पर उच्छितम न्याले से अंशेत 13 233 के अधीन परामर्स ले सकता है लेकिन वह है यह परामर्स मानने इक लिए बाद नहीं होता है ठीक है अब बात करते हैं हम लोग राष्टपती की वीटो सक्ति यानि कि निसे इधात दिकार सक्तियां ठी कर बारत की राष्टपती को तीन पेकारी की वीटो सक्तियां मिली प्राप्त हैं कौन कोन सी है? पहली है आपकी निर्पेच बीटो एब्सलूट बीटो इस बीटो की सकती के अंतरगत राष्टपती किसी विदयक पर अपनी अनुमती नहीं देता अर्था तुआ अपनी अनुहूती को सुरक्षित रख सकता है यानि की कोई विदयक आता है राष्टपती के पास उस पर अन्मती ना देकर इसे अपने पास कुछ समय के लिए रखना सुरक्षित रखना इसे आप लोग निर्फेच बीटो कहते हैं निलंबन कारी बीटो, सस्पैंसन बीटो, इस बीटो सक्ती के इंतरगत राश्ट्पती किसी विद्यक को संसत के पास पुनर विचार इतु बेज सकता है जो आप ना देखा था ना कि 48 वे समिधान संसुधन के द्वारा उसे पुनर विचार की सक्ती मिले हुए लेकिन जो आपका मंत्री परिशद होता है अगर पुनर विचार के बाद भी उस बेद्यक को बापस राश्ट्पती के पास बेजता है तो राश्ट्पती बाद्दिकारी है कि उस पर उसे सहमती देनी होगी ठीक है तो इसका कोई मतलब नहीं है तो इस बीटो सक्ती के अंत्रगत राश्ट्पती किसी बिध्यक को अनिश्चेत काल के लिए अपने पास सुरक्चित रख सकता है अध्धात इस बीटो सक्ती के प्रियोग द्वारा राश्ट्पती किसी बिध्यक पर ना तो अनमती देता है और ना ही अनमती देने से इंकार करता है और ना ही पुनर्वचार ही तू संसत के पास बेशता है जिसे पॉकेट बिटो भी आप लोग कहते हैं ठीक है बिवाद भालती एडा संसोधन अधिनियम बिधियाक सोई अधिनियम तो तब बनता जब राश्टपती की अनमती मिल जाती 1986 के संद में तत्कालीराश्टपती उस समय के जवाब के तत्काली राष्टपती थobra तो कट्रयोग किया गया घ्रचना इसे बारत में किसी राष्टपती द्वारा जीवी बिटो ये बिथम प्रेयोग था ग्यानी जैल सिंग द्वारा आप बात करते हैं भारत का महाने आइबादी अटार्डी जनरल समिधान के अंचे 76 में भारत के महाने आइबादी के पत्त का बैडन किया गया है सबसे पहले तो आपको यही आइटिकल 76 याद रखना है 76 महाने आइबादी की नियुकती आपका राष्टपती करता है दूसरा question साफ का बन गया, उचेगा कि महानियावादी की निवक्ति कौन करता है, तो आपको बता देना है President यानि कि हमारे राष्ट्वती, महानियावादी भारा सरकार का स्तरफ पितम विधी अधिकारी होता है, यानि कि जो भी कानून होते हैं सरकार के यही लड़ता है, यह या भारा सरकार को विधी संबंदी, विश्यों पर सलाय भी देता है, एक तरह से आपका, आपने देखा होगा, आप अगर कोई नेता हैं, या फिर अपने गहर में भी देखते हैं, या आप एक सलायकार रख लेते हैं, वही कानून की देख भाल करता है, तो यह उसी तरह है सम्ति में बोल सकता है पनंतु मत नहीं दे सकता है क्योंकि उसका सदस नहीं है न यह बोल तो सकता है लेकिन सदस होता तभी मत दे सकता था 12 सरकार से संबंदित मामलों करेकर उच्छितम नयाले में 12 सरकार की उच्छे एक पेस होता है संसत के किसी सधन की सदस ना होने ना होने पर भी महानियवद्यी शंसत की बैठक में भाग ले सकता है लेकिन वह बोटिंग नहीं कर सकता है याद रहता महानियवद्य बनने को दिखने के लिए वही आहयरता है यह उieważता है चाहिए जो उच्चितम न्याले की न्यादीस बनने के लिए होती हैं, महा न्यायवादी वही बन सकता है, जो उच्चितम न्याले के न्यादीस के लिए एकुताएं होती हैं, वही इसके लिए चाहिए होती हैं, महा न्यायवादी को भारत के राजिशेत में सभी न्यालेयों जान्दा महत्त नहीं है आप सोचिए क्योंकि सरकार के लिए एक काम कर रहा है तो राश्टपती तो बस नियुक्ति कर देता है महानियवादी का बेतन आपका धाईलाक रूपे पितीमा आय होता है जिस समय भारत का राश्टपती सर्वोच नियालाई से परामस लेता है उस समय महानियवादी सर्वोच नियालाई की समक्ष सरकार का पक्ष भी रखता है तो यह थी महानियवादी की कहानी है अब बात करते हैं सी ये ये की कहानी है नियंतक एवं महाले का परिक्षक यह आपका कुष्चन सिस्से भी बनता रहता है वैसा तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि नियंतक महाले का परिक्षक की नियुक्ति कौन करता है राष्ट्वति आपके ठीक है प्रेशिडेंट और 148 मैं इसका समिधान में उल्ले क सारूजनेख धन उतका संरक्षक को कहा जाता है यानि कि सुरक्चा करने वाला नियंतक महालेका परिक्षक की पदावदी छे वर्ज 25 वर्ज की आयई उतक은 होती है देता है राष्टपती ही इनकी नियुक्ती करता है और इत्याग्पत भी राष्टपती कोई दे सकते हैं नियंतक महालेखा परिक्चक को संसत के दोनों सदनों के समावेधन पर हटाया भी जा सकता है यानि कि संसत चाहे तो इसे हटा भी सकती है दोनों सदन नियंतक महलेखा परिवक्षक और उसके करमचारियों के बेतन संचितनिती परभारित होते हैं संग और राज दोनुच्टर की समस्त बित्तिय प्रणालियों का नियंतक नियंतर महलेखा परिवक्षक करता है अगर हम लोग बात करें सीएजी की अन्यकारियों की नियंदक महालेका परिक्षक की अन्यकारियों की तो भारत तो पितेक राज एवं संग सासेचेट की संचित निदी से बैगी संपरिक्षा करता है संग और राजी की आकस्मक निदी एवं लोक लेखा से बैगी संपरिक्षा करता है संग और राजी के बेभागों द्वारा किये गए सभी बीनिर्माड, ब्यापार और बीनिर्माड की संपरिक्षा करता है यह देखना की संसत द्वारा दी गई रास्ती का बेविधी के अमसार हुआ है यानि की सही जगए हुआ है या नहीं समझ रहे हैं नेंतक महाले का परिक्ष लोक लेखा सम्ती के पिती विदर की परिक्ष भी करता है इसे इस तरह से याद रखिए संचित नदि जो होती है आपकी सरकाल को प्राप्थ सभी राजस और बाजार्थ से लिए गए रिड़etic और सुइक्थ ही रिण्पर जो ब्याज मिलता है उसे आपका संचित निदीपर बिना संसिधी ये स्वैकिती से भारत होते हैं इसमें होईल सामिल किये जाते हैं राश्वपति का बतन हो गया आपके सुप्रेंग कोट की पिरमो यानि मुखनियादिस का बेतन हो गया नयनतक महलेखा परिक्चक लोक लेखा सम्ती के पिती विदन की परिक्चा भी करता है वहाई केंद सरकार के लेखों से सम्मंदित आपकी रिपोर्ट राष्टपती को सौंपता है वहाई राज सरकार के लेखों से सम्मंदित रिपोर्ट राजपाल को सौंपता है याद रखिए केंद सरकार के लेखों से सम्मंदित रिपोर्ट राष्टपती को और राज सरकारों के लेखों से सम्मंदित रिपोर्ट राजपाल को सौंपता है क्योंकि कैंद का प्रमुक होता है राष्टपती और राज्यों का राजपाल जिस तरह से कैंद में राजपाल तो राष्टपती होता है उसी तरह राज्यों में राजपाल वह संसत की लोक लेखा समती के मित्त और मारक दर्सक की रूम में भी काम करता है C.A.G आप चलते हैं आप लोग भारतिय निर्वाचन एवं भारत का निर्वाचन आयो निर्वाचन और भारत का निर्वाचन आयो समिधान निर्माता उन्वा समिधान के बाद 15 में अनुछे 324 में एक सुतंत और निर्वाचन आयो की वेवस्था की है आपको याद रखना है क्या याद रखना है सबसे पहले किसे जो आपका निर्वाचन है इसे भाग निर्वाचन आयो को समिधान के आपके भाग 15 में आर्टिकल 324 यानि की आलचे 324 में एक सुतंत और निश्पक्ष निर्वाचन आयो की वेवस्था की गई तो आपसे पूछ ले तो याद रखना आर्टिकल 324 फिर आपका निर्वाचन आयोक में एक तो आपका मुख निर्वाचन आयोक्त होता है और दो अनन आयोक्त होते हैं इन सभी की नियुक्ति आपके राश्पती करते हैं कौन करते हैं राश्पती सहागी करते हैं ठीक है निर्वाचन आयुक्तों का कारकाल की अगर बात करें इनकी तो 6 वर्स होता है लेकिन कारकाल के दौरान 65 वर्स की आयुप राप्त होने पर उसे सेवाल निवित कर दिया जाता है यानि की 6 और 65 जो भी पहले हो उसे हटा दिया जाएगा ठीक है मुख निर्वाचन आयुक्त को सर्वोच नियाले के नियादीश की भाती उसके पद से हटाया जा सकता है जो आपका मुख निर्वाचन आयुक्त होता है इसे सर्वोच नियाले के नियादीश की भाती उसके पद से हटाया भी जा सकता है चुनाओ कि अधिसूचना संदर्वभा नुसार भारत का राश्पती या फिर राजी का राजपाल जारी करता है 61 समिधान संसोधन अधिनियम 1988 के द्वारा मद्दान की आयू 21 बर्स से घटा कर 18 बर्स करती गई पहले क्या हुगा करता था इसमें कि आपके आप अगर 21 बर्स के हैं तभी आप बोट दे सकते थे लेकिन अब इसे घटा कर आपकी 18 बर्स कर दी गई यह आपसे पूचेगा किस समिधान संसोधन द्वारा तो यह आपका 61 समिधान संसोधन अधिनियम यह आपका 1988 में हुगा थ निर्वाचन आयो एक समिधान एक संस्था है यानि कि जिस संस्था का वड़न किसी अनुचेद में होता है समिधान के उसे आप लोग समिधान एक संस्था कहते हैं याद रखिए मुख चुनायोक्त को महव्योग जैसे पिक्रिया से भी हटाया जा सकता है मुख चुनायोक्त का दरज्चा सर्वुच नयाले की मुखने अधिस के समानी ही होता है आपका मुख चुनायोक्त और अन्चुनायोक्तों का वितन आपकी भारत की संचितनी दी से दिया जाता है एलेक्ट्रोनिक बोट्टिंग मसीन का सबसे पहले पिरियोग कहा हुआ था केरल में। सांसदों की आयोगता सम्मंदी बिवाद पर नेडय निर्वाचना आयोग की प्रामज से राष्टपती देता है आपको। चुनाओ परिचार की समय सीमा की घोषण आपका निर्वाचन आयोगी कलता है तो उससे पर 36 गंटे पहले चुनाओ परिचार होता है उसे खतम पर दिया जता है प्रिकर निर्वाचन में आपके 10-30 या फिर इससे कम मत प्राप्त करने वाले उम्मीदबारों की जमानत रासी जब हो जाती है यानि कि जो जमानत रासी जमा की जाती है अगर किसी उम्मीदबार को 10-30 बोट से कम बोट मिल रहे हैं तो उसकी जमानत रासी है वो बापसी नही सेन थे याद रखना है आपको बारत के पितम मुक्क चुनावाई कुन थे सुकुमार सेन इस तरह के गुश्चिंस भी आपके बनते रहते हैं अगर हम बात करें राष्टी एदल जो आपका जैसे बीजेपी योगल कॉंग्रेस हो गई राष्टी एदल का दरजा पराप्त करने के लिए क्या आप सकता है होती हैं इन्हें कैसे आखिर राष्टी एदल का दरजा मिलता है तो नए अधी सूचना के इनुसार पिती दस बर्स अर्थात लगाता दो संसदिय चुनाओ के बाद के बाद राष्टी एद राजनेतिक दल की समीच्छा की जाएगी लोगसभा चुनाओ अत्वा राज बिधान सभाओ चुनाओ में किनी चार अत्वा राज्चों में कुल डाले गए बैद मतों का छे पिती सत प्राप्त करना आवस्यप होता है कितना च्छे पिती सत और कितने राज्चों से किनी चार या फिर अधिक राज्चों से इसके अत्रिक इसे किसी एक राज्च या फिर राज्चों से लोगसभा की कम से कम चार सीटें जीतनी होगी छह पिती सत मत के साथ साथ आपको एक राज या फिर अन राज्जों से अधिक राज्जों से कम से कम चार लोगसाबा की सीटें जीत रहे होंगी लोगसाबा में दो पिती सत सीटें हो और एक कम से कम तीन विवेन राज्जों से प्राप्त की गई हो अभी तक अगर बात करें हम लोग तो भारत के मानत अपराप्त राष्टी राजनितिक दलों की बात करें तो आठ हैं आपकी कौन कौन सी भारतिय जंता पार्टी इसका कमल चिन्न है आपका कमल भारतिय राष्टी कॉंग्रेस हाथ का पंजार कम्यूनिस्ट पार्टी और हसिया इसका पार्टी इसका चुनाव चिन्न है हसिया और बाली माक्षबादी कम्यूनिस्ट पार्टी हसिया तोड़ा तारा राष्टबादी कॉंग्रेस पार्टी इसका घड़ी बहुजन समाजबादी पार्टी हाथी असम को छोड़ कर तरनमू पूल कॉंग्रेस पार्टी इसका जोसा घास पूल जोडा घास पूल इसका आपका चिन है और अभी जो आपकी 2019 में जुड़ी है एक नेशनल पीपोलज्र पार्टी किताब इसका चुनाव चिन है तुम एक आपको बस यही याद रखना एक की कौन कॉन से पारटी हैं क्योंकि इंटर्वी में यही कुछ लेता है बारती जंटा पार्टी हो गया बारती राष्टी कॉंग्रेस भारती कमिनेस्ट पार्टी मार्क्सवादी कमिनेस्ट पार्टी राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी बहुजन समाजवादी पार्टी समाज पार्टी सोरी तर्मू में आपका समाज बादी साइकल है इसका चन असम गड परिसंत इसका हाथी है चुना चन असम ने जारकंद मुक्तिमूर्चा तीर कमान सक चुना जारकंद जारकंद लोग-जन सकती बांटी बंगला बिहार है तेलंगाना राष्ट बादीबाटी इसका कार है तेलंगाना ने पेंथर्व्य पार्टी साइकर जमु-कस्मि defence National Conference ruce उसके राष्टि ब्रिया जाती है तो आपको एक चेंड दीा जाएगा और उसी चेंड का प्रियुक आपकी बल कर पाएंगे जैसे कमल का फूल है तो इसे आप लोग बीजेपी यूज कर सकती है ऐसा नहीं है कि अन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं तो किसी और पाइंटी को इसका चुनाव दे दें या फिर वहां आपकी बीजेपी होगी ही नहीं तब दिया जा स य're है इसका पष्च ungef नमें महाराश्रवादित गोवांत क्यों भाग में सिक्र्म संग्राम पाइंटी सिक्क्यम काечат अन्य दैविड मुझेट कडगम 2 पतषिज का चुनाव चंश नां मिलादु है तेल्गु देशम इसका साइकल है आंध्विदेशम नागलेंड पीपुल्स कौन से मुरगा है इसका चुनाव चन नागलेंड अकाली दल इसका तराज्यु है चन पंजा जनता दल तीर है बिहार और जहार खंड मुसलिम लीग सीडी है इसका चुनाव चन केरल अब आप लोग अपसर रहते हैं एक चिनने का नोटा तो वैसे इसका कोई महत तो नहीं है नोटा का कि आप सोचें कि अगर नोटा पर अधिक बोट पड़ जाते हैं तो चुनाव रद्ध हो जाए ऐसा कोई प्रावधन भी अभी तक नहीं आया लेकिन मेरा मानना है कि होना चाहिए ऐसा उस चुन क्योंकि उन्हें उन उम्मीदवारों में से किसी पर भरोसा नहीं था क्या क्या है बारत के उच्छतम न्यालाय के अनुसार नोटा नौन ऑब्दा अभब यानि कि इन में से कोई नहीं बिकल्प के माद्यम से मद्दाताओं को यह एदिकार मिलेगा कि बेराजनितिक तलों क स्वक्ष एवं इमांदार चबी वाले पित्यासियों को चुनाव मैदान में उतानने के लिए विवस करें यानि कि इसका सीधा से मतलब क्या बुन दिया है आपके उच्छतम रियाले ने सुप्रेम बोड़ ने कि अगर नोटा पर अधिक बोड़ पड़ जाते हैं तो कोई सरम के मार सरम से अपने चुनाव नहीं लड़ेगा वहां से अच्छी चबी वाला पार्टी चुनाव लड़ाएगी लेकिन आप लोग अपसद जानते हैं कि कहां चबी की अपनी कौन किसे सरम आती है सरम बची है नहीं ना तो वह दोबार वा उतार देते हैं उसी उम्मी द उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता है बारतिये लोकतंत में मद्दाताओं को यादिकार होना चाहिए कि यदि वे छेत में चुनाव लड़ रहे हैं पित्यासियों से संतुष्ट नहीं है तो उन्हें इस बात की अभिवेक्ति की सुतंता होनी चाहिए कि वे किसी भी पित्या सरकारी संगठन द्वारा नोटा के संदर्म में दायर एक जणहे त्याजका पर उच्टम ले आले ने अपना ये फैसला सुनाया था तो इसको याद रख सकते हैं दाफ पीपुल्स पीपल यूनियन फोर सिवल लेपर टीच क्योंकि कई बार पूचले कि कौन सी जणहे त्य जाजका थी जिस पर सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया था निरवाचन आयुक ने बर्स 2009 में उच्टम न्यालएक को इस संदर्म में नेड़ा देने की गुंजारीज की थी फलस्वरूप बर्स 2013 में उच्टम न्यालएक ने नोटा कुमानता पदान करते हुए निरवाचन नायुक से सभी वोटिंग मशीनों में इसके बटन बनाने का अदिश्ट दिया था हुए 2013 में चुनाव में भीवी पी एटी के जरिये मद्दाताओं को फौरी फैडवाएक चुनाव में मद्दाताओं को फीडविक तैने का तरीका है यानि कि एक रसीद की रहते रहते हैं इससे ले सकते हैं आप लोग कि आपको एक सामान करीते है तो यह आपको रसीद मिलती है उसी तरह देख जिसका उद्दिश इलेक्टोनिक बोटिंग मसीन की सुतंत पुष्टी होई यह विवस्ता मत दाता को इस बात की पुष्टी यानि की संतुष्टी करनी की अनुवती देती है कि उसकी एक्छा नुसार मत पड़ा है या फिर नहीं इसे बोट बदलने हैं या बोटों को नश् ख्रश सीमा की बात करें तो आपको अचंबा होगा इसे देख क्या फरवरी 2011 की अधिसुचना के द्रगत लोगसभा की उम्मीदबारों के लिए चुनाओ ख्रश सीमा आपकी 25 लाग से 40 लाग रुपे कर देगी मई 2016 में यह सीमा आपकी 40 लाग से बढ़ाकर 70 लाग रुपे करतीए बिधान सबा की उम्मीदबारों के लिए अधिक्तम चुनाओ बैसीमा आपकी 16 लाग रुपे यानि कि आपको चुनाओ लड़ना है किसी बिधान सबासे या बिधान सबाका MLA का या फिर MP का तो MLA की यानि की विधाय के लिए आपको 16 लाग रुपे सरकारी खर्च क कि अनुसार खर्च करने होंगी. ठीक, इतनी खर्च करने की अनमती होगी. अगर आप लोगसावा के चुना लड़ते हैं, तो 70 लाक कितना? 70 लाक रोपी खर्च कर सकते हैं आप लोग. लेकिन असल में आप सोचे कि नॉर्मल कोई बेखती है, तो वो क्या 16 लाग खरच कर पाएगा एक तरफ उन्हें देखिए आप लोग जो कभी दिखते नहीं दर्शन नहीं करते हैं और वो भी चुना लड़ते हैं तो हां करोडों में खरच करते हैं उनके कोई फरक नहीं पड़ता है तो यही तो आसमानता है हमारे हां और आप ही देता है जब कोई फसल होती है न वैसा ही इन्हें का हक्काम है तो अपने बोट की कीमत समझा करेएगा फिर आपका EVM इस नाम को भी आप लोग अक्सर सुनते रहते हैं जब कोई कोई पार्टी हार जाती है तो इसी पर भाट पटक देती हैं आप एवियम इलेक्टोनिक बो बिधान सभा की 50 पूथ पर किया गया था सबसे पहली आपका केरल में मद्विदेश के पांच राजदेश्थान के पांच दिली के च्छाय बिधान सभा के चुनाव में बड़े बिर्माने पर आपका EVM का प्रियोग नवंबर 1998 में किया गया तो रोज के बाद आपका EVM का प्रियोग करके 1989 में कब 1999 में पूरा चुनाव कराने वाला पिथम राज़िता गुआ यानि कि गुआ का पूरा चुनाव आपका EVM के द्वारा ही गुआ था यह 1999 की बात है EVM का प्रियोग सरफ प्रियोग करके सरफ पिथम 2004 में संपूर्ण आम चुनाव कराए गए थे यानि कि लोग सभा के कब 2004 में वर्ज 2009 में से आप चुनाव एवं सभी बिन्हाद सभाव की चुनाव में EVM का ही प्रियोग करते होने लगाया तो इनसे भी आपका questions एक बार नहीं कई बार पूँच लिया गए तो आपने याद रख सकते हैं बहरत में चुनाव सभार से संबंदी संब्धियां यह पूच लेता है कि तारुपन्डी संब्धि कि से संबंदी थे तो याद रखिए सभी चुनाव संबंदी संब्धियां यह आपकी सरम्तियां होगे इसके अध्यक्ष हो गया बड़्स हो गया है यानी कि jisun में समती बनी आपकी फिर्मुक सिफारिश से हैं ऐसे तारपुंड़े समती इसके अध्यक्ष थे भी एम तारपुंड़े यापकी 1974 में बनती है मत्दाथ कि आईयो 18 वर्ष हो इस पर सिफारिष दी थी इनों ने और उसके बाद आपने देखा है कि वूद्ध ये 18 वर्ष हो गया है फ्रयापका स्यामलाल सकधर समती इसके जो अद्यख्ष थे उनका नाम है स्यामलाल सकधर ये आपके 1981 में बनती है जो आप लोग परिश्य पत देखते हैं इसे की सिफारिष्ति है फ्रयापका संथानम समती इसके अद्यक्षतिक के संथानम ये आपकी 1983 में बनती है नियून्तम सैक्ष क्योगता अनिपार हो यानिकी इसमें मद्दाताओं के लिए नियुन्तम सेक्षिक क्योगता अनिगवार है इस ते अभी तक मानने नहीं किया गया है दिनेश गोस्वामी समती इसके अद्धिक्ष ते उन्नी सो नवासी में लिया आए गया इवी एम का प्रियोग आरक्षण के लिए चक का अनुसार पत देती हो प्रयापका TN सेशन समती इसके अद्धिक्ष ते TN सेशन 1992 की बात है एक से अधिक चित्रों से चुनाओ लड़ना मना हो आपने देखा होगा कई उम्मीदवार होते हैं कि कई जग ऐसे चुनाओ लड़ते हैं जैसे राहुल गांदी लड़ते हैं लड़े थे अमेटी और केरल की सिट से और अपके म मोधी वीट लड़ते रहते थे इस बार तो मोधी जी आपके बनारास से ही लड़े थे लेकिन कई बार क्या होता है कि कई जगे से लड़त लेते हैं इंदी जी सम्ति इंदी जीत संति इंदी जीत गुप्त 1998 चुनाव करशेतु सार्जोनिक कोस बने यानि कि इनका सुझाव था कि सरकारी चुनाव पर कोई उम्मीदवार चुनाव रड़े इसके लिए एक सार्जोनिक कोस भी बनाए जाए इनका मानना था कि इससे वेश्टाचार कम हुगा फिर आपका परीशिमन आउग इस परिशिवंन आउग के संबन्द में आपका कोई सफस्ट निर्देश नहीं दिया गयान अनुचेत 82 में पितिक जनगरना की समापती पर लोग सभाग और रासभा की निर्वा चन पर अनुट बने पितिक दिक रिच्टोक्त। चित्रों के विभाजन और पुनर समायोजन का काल संसर द्वारा विदित अधिकारी द्वारा किये जाने का प्रावधान किया गया है भारत में 42 वे समिधान संसोधन अधिनियम 1976 में उगा जो इसमें बहुत कुछ बदलाव किया गया था 42 वे समिधान संसोधन को इसी लिए तो मिनी संसोधन कहते हैं मिनी समिधान क्योंकि इसमें बहुत बड़े इस्तर पर संसोधन किया गया था इंद्रा गांधी के समय की बात है जब आपका आपात्काल लगा हुआ था भारत के 42 वे समिधान संसुदन अदिनियम द्वारां समिधान के अनुछे 82 में संसुदरकर्न परिशिमन पर बर्ष 2000 के लिए रोक लगा दिए थी आपकी फिर आता है आपका भारत का 84 वार समिधान संसुदन अदिनियम 2001 की वात है के द्वारा समिधान के नुच्छे 82 और 173 की सर्तों के में संसुधन किया गया जिनके अनुसार देश में लोकसभा और विधान सभाओं की सीटों की संख्या में अब 2026 तक कोई विद्धी याथवा कोई कमी नहीं की जाएगी 2026 के बाद देखा जाएगा ठीक? परिशीमन आयग में देश के मुख निरवाचन आयग सहेग सभी राज जेवम के अंदसासित प्यदेशों के निरवाचन आयग इस आयग की आपकी सदसूते हैं बर्थमान में बात करना भारत में गठे चार परिशीमन आयग बनिया हुई थे पहला परिशीमन आयग 1952 में दूसरा था परिशीमन आयग 1962 तीसरा आपका 1973 और चौत्रा आपका 2002 में बना ठीक है 2002 में परिशीमन आयग 2002 का अगटन आपका 12 जुलाई 2002 को नियामूर्ती कुल दीप सीन प्रिण का नाम याद रख सकते हैं आपको कुल दीप सीन की अध्यचता में किया गया था इस आयग की सिफारेशों को केंद्री मंती मंदल लें 10 जन्बरी 2008 को सुईचदी पतान की थी नए परिशीमन से लोकसभा में आरक्षे सीटों की संख्या बढ़ गई जाती होगी यह आपके पहले आरक्षे सीटें थी और अब नए परिशीमन के बाद आरक्षे सीटें हैं जैसे अनुसूचिक जाती आपकी स्टी अनुसूचिक जाती इसकी पहले उन्ने आसी थी लेकिन अब 84 कर दिया गया इसे बढ़ा कर अनुसूचिक जन्जाती स्टी जिसे आप लोग वहते हैं सिरूल कास्ट स्टूल ट्राइब कास्ट ठेरें ट्राइबल कास्ट स्ट जन्जाती एक तारीश थी पहले से अब 47 कर दियें तो एसी की उन्ने आसी से आपकी 84 कर दियें और एस्टी की आपकी 41 से इसमें यानि की पास सीटें बढ़ा दियें इसमें आपकी 6 सीटें बढ़ा दियें और अनारक्षे सीटाओं की संख्या आपकी 412 फिर आता है आपका लोग सिवायोग भारत में 1919 के भारत सरकार अधिनियम की अधिन सरपितम आपका निश्वाइव की इस्थापना कि जिसकी तयारी आप लोग करते रहते हैं सिवेल सर्विस 1935 के भारत सरकार अधिनियम के दिन लोग सिवायोग की क्रिट्टें को बिस्तार किया गया यानि कि कार्यों का बिस्तार कर दिया गया बारत के समिदान के अनुशेत तीन सो पंद्रे में लोग सिवायोग के संबन्द में या पिरावधन किया गया कि संग सरकार के लिए संग लोग सिवायोग और राज्यों के लिए आपका यानि कि श क्येंद के लिए आईयेस होगा और राज्यों के लिए आपकी पीशीय सदिकारी होगा इसी तरह के जन्द चीह और अध्यक्षिकीन के लिए नियुकति आपकी 6 वर्ष के लिए होती है या है उन छह बर्सों के अंदर 55 वर्स की आयू पूरी कर लेता है तो उसे पद मुक्त कर सकती यानि ये 6 वर्स 65 वर्स जो भी पहली हो संगलोग सवायू के अध्यक्ष और सदस्वों को राष्टफदी द्वाराすावित कर आचार और आस मर्तता की आधर पद भी हटाया जा सकता है राजलोग सवायूद के अध्यक्ष और सदस्वों की नियूक्थ आपका राज़बाल करता है जो केंद के होते हैं, संग लोग सेवायव के अध्यक्च और सदस्वों की निवक्ति कौन करता है? राष्टपती और जो राज लोग सेवायव के अध्यक्च और सदस्वों की निवक्ति आपका राजपाल करता है लेकिन इन्हें हटाता कौन है? राष्टपती जो आपका सयुक्त राज्य लोग से वायव होता है यानि कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए जो सयुक्त राज्य लोग से वायव होता है उसके अध्यक्च और सदस्थों के नियुक्ति आपका राष्टपती करता है कौन करता है राष्टपती राज या फिर सयुक्त लोग सिवायों के अध्यक्ष और सदसों के कारकल 6 वर्स यहां रखिए या अत्वा 62 वर्स की आयू प्राप्त करने तक जो भी पहले हो वहां आपकी 65 वर्स है संग लोग सिवायों में लेकिन या 62 वर्स है इतना आपको याद रखना है राज लोग सिवायों के अध्यक्ष और सदस राजपाल को अपना त्यागपत सौंप सकते हैं लेकिन राजपाल अपने अनुसार इन्हें पद मुक्तियानी की ने हटा नहीं सकता है इसके लिए राष्टपती कार्य करता है पहली भी बात आ चुके हैं आपको कि राजपाल और संगर राजपाल को दे सकते हैं लेकिन राजपाल उन्हें हटा नहीं सकता है उसके लिए राष्टपती होता है लोग सिवायों और संग राज्जाओं की सिवायों में निउक्तियों के लिए परीच्छाओं का आयोजन परती के तरीके के संदर्व में सरकार को सुझाओ अनुसासनात्मक बारवाई इस्थाना-anantar पद्णनती आदी के संदर्र ने कार संगलोग सिवाएव हर बर्स अपने कारेओं की रिपोर्ट आपके राश्पती को भी सौंपता है फिर आए आपकी अंतराज्जिय विकास परिशत कहने तथा राज्यों की मत अथवा बिवेन राज्यों की वीच उतपन विवादों का निप्टारा करने के लिए समिधान के अंचे 263 कि अंतराज्जिय विकास परिशत का गटन की बात कही गई है तो याद रखना अंतराज्जिय विकास परिशत का बढ़न का किया गया उल्ले समिधान के बाग 263 में इस परिशत के द्वारा बिवेन राज्यों की वीच तथा कैंदराज्जिय के मत उतपन विवादों की जाच करना एक इसका प्रमोक कारे है इस परिशत का समिधाने प्रावदन होती हुँ भी इसका गठन 1990 में किया गया तथा इसकी पहली बैठक आपकी 10 अक्टूबर 1990 को की लिए इस परिशत में प्रिशत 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 मे सदस जो भी हैं सामेर हो सकते हैं अंतराजी ये परिशत की बेटक बर्स में तीन बार की जाएगी जिसकी अद्यक्षता आपकी प्रिदान मंत्री या उनकी अनुपस्किती में प्रिदान मंत्री दिवादना नियुकति कोई केबिनेट मंत्री भी इसकी अद्यक्षता कर सकता ह फिर आपका अल्प संख्यक आयोग अल्प संख्यक की परिवास से याद रखी समिधान में नहीं दी गई यह कई भी कौन अल्ब संख्यकोंगे कौन नहीं अल्ब संख्यक आयोग जन्मरी 1978 में वारत सरेकार ने अल्ब संख्यकों के हितों की सुरक्षा और धरम्निर। के परंपराओं को बणाय रखने के लिए एक संकल्प द्वारा अल्ब संक्य का आयोग के स्थापना की थी अब इस आयोग को समयधानेक दर्जा भी पर आप पिदान हो गया है आयोग की निवक्ति आपका राष्टपती ही करता है कौन करता है राष्टपती आयोग अपना वार्शिक पिती विधन भी राष्टपती को ही देता है तथा राष्टपती आयोग के पिती विधन को संसत के समक्च भी विस्तुत कराता ह तो यह आपके अल्ब संक्याक्यों की आयोग अब भास्त कर लेते हैं राजभासा आयोग की बारे में डॉक्टर राजिन्र पिसाथ आपके जो राष्टपती थे इनके द्वारा सरप्रितम 1955 में राजभासा आयोग का गठन किया गया था इसके अध्यक्ष थे बीजी खेर बीजे बीजी खेर खेर ने अपना पिती विदन 1956 में राष्टपती की समक्ष पिस्तुत किया था भारतिय सम्मिधान के अनुच्छे 345 कितना 345 किते एक राजभासा की राजभासा की रूब में आपकी 22 भासाओं की सूची दी गए है प्यारम में इसकी आपकी इसमें कितनी थी 14 भासाएं थी। भालतिय समिदान में 21 समिधान संसुधन अधिनीयम 1967 द्वारा आपकी सिंधी जोड़ी गई थी इसमें 15 हो गई आपकी तर armas समिधान संसुधन अधिनीययम 1992 द्वारा कामकडि मडीपूरी नेपाली जोड़ी गई इसके साथ आपकी कितनी अठ़ारे होगे और 1992 में रोडो संथाली और डौंगरी को संभीधार में जोड़ गया इस पेकार आपकी टोटल वाइस होगी इन संभीधार संथालों को याद रखिए जिसके द्वारा यह जोड़ी गई है क्योंकि इससे भी कुश्चेंस आपके पूंचते रहते हैं ठीक है भासा की आदार पर गट्टित होने वाला पिथम राज आंद्पिदेश था यह भी आपका कई बार एक बार नहीं कई बार कुश्चेंस बन चुका है PCS मैं भी पूंच लेता है यह तो आद्पिदेश था अनुछे 343 के अनुछार भारत की भारती वासा भारती संग की वासा है हिंदी उलीपी है देवनांगरी आइटीकल 343 के अनुछार भारत की जम्मू कस्मीर में उर्दू को पिथम राज भासा का तरज़ा दिया गया है बारती समिदान के अनुछे 344 के अनुछार पिथम राज की वासायो की का गटन 1905 में बी जी खेर की अध्यक्षता में हुआ था उत्त्राकन राज जी में ने संस्कित भासा को राज जी की दूतिये राज भासा कर दरज़ा दिया हुए जैसा कि उत्तरविदेश ने आपका उर्दू को दूतिये राज भासा कर दरज़ा दिया गया है यह सब ही आपके र अब है आपका उपराश्ट्वती साहब समिधान के अनुछे 63 यानि कि आटिकल 63 के अनुसार बारत का एक उपराश्ट्वती होगा बारत का क्या होगा एक उपराश्ट्वती साहब होगे समिधान में उपराष्टपती के पद का प्रावधान आपके अमेरिका के समिधान से लिया गया है कहां से? अमेरिका के समिधान से बारत का उपराष्टपती राजसभा का सधेन, कपदेन, सभापती होता है लेकिन इयाद रखिए राजसभा का सदस्त नहीं होता है ओप राष्टपती एक क्वेस्टिन कई वार गुमालिया गया है क्योंकि अक्सर आप देखते हैं कि लोगसभा का अध्यक्ष कौन होता है लोगसभा का सदस्ती लोगसभा का अध्यक्ष होता है समझ में आई आपको लेकिन राजसभा का सभापती जो होता है वो राजसभा का सदस्थ नहीं होता है उसे आप लोग ओप सभापती बोलते हैं लेकिन इसमें ओपर आश्टपती साथ जो होते हैं आपके यही राजसभा के पदेन सभापती होते हैं उपर राश्टपती राजसभा का सदस नहीं होता है इसलिए मद्दान का अधिकार भी इन्हें नहीं है लेकिन आपने देखा होगा लोगसभा के अध्यक्ष के पाद मद्दान का अधिकार होता है लेकिन आपके उपर राश्टपती साहब के पास अधिकार नहीं है क्योंकि वो राजसभा के सदस नहीं है अगर यहने के यह उगताओं की बात करें इनकी राश्टपती बनने के लिए क्या क्या जुरूरी होता है तो कोई भी व्यक्ति उपराश्टपती निर्वाचित होने यह तभी होगा जब आप भारत के नांग रेको अगर आपकी 35 वर्ष की आयो फूंड कर चुके हैं तो आप भी चुनाव लड़ सकते हैं वो राजसभा का सदस बनने के लिए आहे तो निर्वाचन के समय वो राप के पत पर ना हो तभी आप लोग राश्टपती बन सकते हैं जब हो राश्टपती को अपना पद गहट करने से पोर राश्टपती या फिर उसके दुआरा ने ये किसी व्यक्ती के समत सपत लेनी पढ़ती है और ऑप राश्टपती का बैतन की वाध करत चाल लाक रुपे पिती मारे है यानि के हर मैने चाल लाख रोपी मिलते हैं उपर राष्टपती साब को और राष्टपती साब को कितने मिलते थी आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है जब राष्टपती को देख रहे हैं थे हम लोग तभी बात किये थे उपर राष्ट्पती की पदावधी उसके पद गहन से लेकर पांच बर्ष तक होती है कारकालिश का पांच बर उपर राष्ट्पती अपना त्यागपत राष्ट्पती को देता है किसी राष्ट्पती को ये भी आपका कई बार पूँच लिया गया है राष्ट्पती के निर्वाचन की बात करें तो इसके इसमें संसत के दोनों सदनों कि सदसों सो मिलकर बनने वाले पहले उसके निर्वाचन की सदसों द्वारा ने पात इक इतिनी दित्पती के अंता है एकल संक्वणिया मध्यपकृती के द्वारा होता है इसके पुनाएं एक बात आप लोग हमीशा याद रख सकते हैं जा इसमें राज्य सभा और लोग सभा के मेंबर आपके भाग लेते ह तो ये विख्षिलिया थी आपके राष्ट को प्राष्टपती साहा हूँ आप चलते हैं लोग संगीय विवस्त था भी का पर जिसमें आपके प्रधान मंत्री और मंत्री परश्चत सामिल होते हैं इनके इनने देखते हैं लोग समिधान के अनुचे 74 की अनुसार राष्टपती को सहायता एवं सलाय देने के लिए एक मंत्री परश्चत होगी जिसका प्रधान होगा आपका प्रधान मंत्री समिधान के अनुचे 75 की अनुसार प्रधान मंत्री की नियुकती आपका राष्टपती करेगा कौन करेगा राष्टपती और अन्ह मंतिरियों की नेवकती कौन करेगा राष्टपती पिधान मंत्री की सलावर इसमें राष्टपती का कोई जानदर रॉल लई है आप समझ सकते हैं कि अगर पिधान मंत्री जिसे चाहे उन्हें को मंत्री बनाता है ऐसा नहीं कि राष्टपती अपने मंग से किसी को भी मंत्री चुन ले ठीक है तो बस सलाल ले डी जाती है पिदान मंत्री तथा अन मंत्रियों की न्युकती आपके राष्टपती सहभी करते हैं मंत्री मंडल में राजसवा के सदस्ट भी आपके सामिल किया जा सकते हैं और गैर निर्वाचित व्यक्ती भी मंत्री बनाया जा सकते हैं लेकिन उसे च्छामाय के अंदर निर्वाचित किसी भी सदन से निर्वाचित होने होना पड़िए या सीधा सा कहने का मतलब यह है कि आप किसी भी सदन के अगर सदस नहीं है ना तो लोगसवा के और ना ही राजसवा के तो आप भी मंत्री बन सकते हैं यानि कि पिदान मंत्री भी आप बन सकते हैं बस सर्द एक है कि जिस दिन आप पिदान मंत्री या मंत्री की सपद लेते हैं उसके 6 महिने के अंदर आपको निर्वाचित होना पड़ेगा जाहे आप राजसवा से जाए या लोगसवा से सदन में जाना पड़ेगा आपको संसत के किसी भी सदन की सदस को पिधान मंत्री बनाया जा सकता है राज सभा को भी और लोग सभा की आपने देखा होगा पिधान मंत्री हमारी मरमोज साहब या आपके राज सभा की सदस थे पिधान मंत्री बने मंत्री परिशत में तीन पेकार की केमिनेट मंत्री, राज मंत्री और उपमंत्री होते हैं संसद ये सचिव मंत्री परिशत का अंग होता है संसद ये सचिव आपके मंत्री परिशत का ही अंग है मंत्री परशा लोग सभा के पिदी सामुई ग्रूप से जिम्मिदार होते हैं कि ये लोग सभा से ही जब आपका बिक्टन हो जाता है अगर पिधान मंत्री त्याकपत दे और पिधान मंत्री अगर वो कर दे इनका by have a chacun कर दिया अपना त्याग्ववादि लोग सभा को तो तब सभी मंत्री बाउशत सा अपना त्याग्वव दे देते हैं या कि यानि की लोग सभा जब तक चलती है तभी तक आपकी मंत्री रहते हैं ऐसा नहीं कि लोगसभा भंग हो गई और आपकी राजसभा भाले मंत्री बने रहे हैं ऐसा नहीं है ठीक लोगसभा मंत्री परिशत को आविस्वास पिस्ताव पारित कर भी मुक्त कर सकती हैं के पाद से हटा सकते हैं कैबिनेट या फिर मंत्री मंदल पिधान मंत्री सहित कैबिनेट इस्तर की मंत्रियों की परिशद होती है जबकि मंत्री परिशद के पिधान मंत्री एबं कैबिनेट इस्तर के मंत्री मंत्री मंत्रियों सहित राज्य मंत्री एबं उपमंत्री भी सामिल होते हैं केबिनेट मंत्री उसके बाद राजी मंत्री उसके बाद मंत्री होते हैं राष्टपती सुरक्षा समिधी के पिधान या फिर अध्यक्ष पिधान मंत्री होते हैं यानि कि मैन आपके पिधान मंत्री ही है जो भी सकती है सब पिधान मंत्री के पास ही बस राष्टपती को नाम मत्का रख दिया है विज्ञानिक एबं उद्धोगिक अनुसंधान परिशत के अध्यक्ष भी आपके भालत के पिधानमंत्री होते हैं भारत के पिधानमंत्री बनने के लिए आपको नियूंतम आयू 25 वर्स होनी चाहिए यानि कि आप लोग सभा से चुने जाते हैं तो 25 वर मैं मंत्री के रूम में काम करने के लिए व्यक्तियों का चैन करने में पूरता सोविवेक का प्रियोग कर सकते हैं आपकी पिधानमंत्री साहव मंत्री पर्सत सामुई क्रूप से आपकी लोग सभा के पिती जबापदी होती है 15 अगस्त 1947 को के अंदर में मंत्रालेओं की संक्या अठारे थी कितनी अठारे अभी बरतमार में बात करें तो इसमें 77 हो चुकी है ठीक और यह बदलती रहती है तो करेंट से जोड़े रही है 2788 पहुंच चुकी है लगभाग लगभाग ठीक मंत्री मंदल सचवाले की कार नहीं है यार इसलिए बोलाऊ 2788 क्योंकि कभी भी कोई बिवाग बना दें कब कोई मंत्राले बना दें जिसकी जरूरत ना हो वो भी मंत्राले बना दें अपना मंत्री एक नियुक्त करने के लिए तो इनके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है ठीक है मंत्री मंदल सचवाले का कार निम्द है क्या-क्या ह मंत्री मंंदल के बेढ़ान मंत्री मंदल के लिए कारी सूची तेखाब और वितृत करना विचार भिमर्ष का रेकॉडiałemन्दा द्वारा लिये गरे नेडों की कुर्य। और मंदल के नर्स तुँमाराओ की द्वारा चुर्णMarty apolar सिंभा राव की द्वारा गोशित की गई थी ओधारी करन निजी करन और भूमा लिकरन की नई आर्थिक नीतियां की 1991 में इस समय आपके पिधानमंति इसे नल सिंभा राव साहब मंत्री पर से लोकसभा के पिदी सामोहिक रोप से उत्तरदाई होती है आविस्वास पिस्ताओ के वर लोकसभा में ही पुरा इस्थाफित किया जा सकता है यानि कि लोकसभा में ही लाया जा सकता है क्योंकि राजसभा में आपने देखा हुए वो इस्थाई सजन है तो उसमें कोई लाने का मतलब भी नहीं है समीधान में इसका उलिक नहीं है किसका आविस्वास पिस्ता प्रश्तबाओ लाने के लिए लोक्सभा में कम से कम आपको 50 सदस्सें का समर्थन होना आवज तक है अगर आपके 5500 सदस थाखें तो आपश्लाश्वा स्विषताओ ला सकते तीक है और वात करते हें संसदों को संसद के आपके 3 हेर छी होते हैं फिर होते हैं आपका राजसभा और लोगसभा लोगसभा राजसभा भी इसी के पार्ट तो समीधान में संसत का प्रावधन आपका 89 अनुक्षद 89 में है इसका प्रावधन ठीक है संसत का संसत में आपके तीन अंग होते हैं राष्टपती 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 बुला राजसभा को आप उच्छ सधन कहते हैं या फिर दुतिय सधन के नाम से जानते हैं राजसभा को उच्छ सधन कहते हैं राजसभा के पितम उपसभापती थी आपके स्री S.B. किष्णामूर्थी राओ कौन उपसभापती और राजसभा के जो उपसभापती होते हैं ये राजसभा के सदस होते हैं लेकिन जो सभापती होते हैं वो इसके सदस नहीं होते हैं क्योंकि अक्सरों ने उपराष्टपद्धी को उसमें नामित किया जाता है आँगे आपका राजसभा का गटन ये यूपी PCS में आ चुका है कई बार कई इस्टेट PCS में भी पूछ लिया तो अंडे एक जाम का ये famous questions रहता है पहली बार राजसभा का गटन आपका 3 अगस्त 1952 को हुगा था तीन अगस्त 1952 को राजसभा में आपके अधिकतम सदस होते हैं 250 कितने? 250 फ़र से सुन लिजे 250 और वर्तमान में अगर बात करें हम लोग तो 245 हैं कितने? 245 राजसभा के 12 सदसों को आपके राश्टपती साहब मनुनीत करते हैं जैसे आपने देखा होगा सचिंतेंदूरी कर हो गए हैं मुकेस अने लंबानी के बुके? अने लंबानी, सुरी मुकेस अंबानी इन्हें भी मनुनीत किया गया था सहब और भी कई अस्तियों को मनुनीत किया जाता रहा है राजसभा के सदसों का कारीकाल आपका 6 वर्स होता है यानि कि इसका राजसभा का लोकसभा की तरह भंग नहीं होती है एक तेहाई सदस्स में हर दूसरे वर्स अवकास गयान कर लेती है यानि कि एक तेहाई सदस्सों का चुनाव हर दूसरे वर्स में किया जाता है जैसे आप आज चुने जाते हैं तो 6 साल के लिए आपका चुनाव होगा उसके बाद दुबारा होगा फिर आपके फिर दुबार तरह से दो साल बाट जो चुना जीतेंगे उनका इसी तरह 6 साल जब होंगे उनका चुना होगा इस तरह हर 2 साल में एक बटे तीन सदस्वों को निर्वाचीत करते रहते हैं त्रीकर, राजसभा का सदस्वों होने के लिए आपको बनने के लिए आयू आपकी 35 बर्स होनी चाहिए, ठीकर, राजसभा की सदस्वों का निर्वाचन राज्यों के, जो निर्वाचक बिधान सभा की सदस्वों होते हैं, इनके द्वारा होता है, यानि कि आपकी M.L.E. में जो आप बिधायक चुनते हैं यही राजसभा के सदस्थों का चैन करते हैं उपर राश्टपती को बेतन राजसभा के सभापती पद के लिए मिलता है और किसी काम के लिए नहीं मिलता है जो सभापती होते हैं इसी पद के लिए मिलता है उप राश्टपती की अनुपस्तिती में उसके कर्टपों का निर्वान राजसभा का उपसभापती करता है याद रखिए इसका सीधा सा मतलब था राजसभा को गठन करने का कि जैसे लोकसभा में आपके डारेक्ट सदस्तों ने जा रहे हैं समझे रहे हैं और विध्यात सभा के सदस्otenं को भी आपकी जनता इसुन रही है जो गया है इसलिए राससभा का गठन किया गया लेकिन अब क्या होता होता है हो कि जैसे आपका आपका चुनाव हार गया कोई तो अर्वन जेटली को देख लीजे इसमीधी इरानी को आपने देखा होगा पिछली लोकसभा रास लोकसभा के गटन के समय बुहार चुकी थी अमेंटी से तोने भी रासभा में भेद्धिया गया था आग देख सकते हैं आप सिंधिया को कामिल किया गया तो मतलब अब क्या कर दिया कि चुनाव हारे और तो दूसरे सदर में भेद्धिया जगता है और आप समझेए इसमें ऐसा नहीं है कि आप MP के हैं तो MP से ही रासभा जाएग आप UP से भी जा सकते हैं महराष्ट से भी जा सकते हैं कहीं से भी आप लोग तो समस्त मंत्री परिशत को त्यागपत्य देना होगा। प्रिधान मंत्री केमिनिट को विस्तार मंत्री मंदल का निर्माद होता है। पिधान मंत्री की सलायप और राष्टपती लोग सभा भंग कर सकते हैं और भंग होने की समझ सकते हैं कि सब मंत्री मंदल बरकास्त हो जाएंगे विश्वास मत प्राप्त करने में आसपल होने बाले पिधान मंत्री आपके विश्वनाद पिताब सींग थे याद रखिए विश्वास मत प्राप्त करने में आस अपल होने वाले पिथम पिदान मंतरी आपके विश्वनात पिदाब सिंग थे नहरू करता यह आपके 16 बर्स नौ महिने वं तिरह दिन तक अपने पदबर रहे तो सबसे लंबी कारकाल तक को रहे? बंडी जवार लाले हैं 16, 9, 13 16 साल 9 महिने 13 बस और अगर हम लोग सबसे छोटा कारकाल की बाद करें तो एक कारकाल की बाद कराऊ और एक कारकाल में तो अटल बिहारी बाचपे ही साफ कराया मात तेरे दिन पिदानमंत्री रहे जो चौदिरी चन सींग है ऐसे पिदानमंत्री रहे जो कभी लोकसभा में उपस्तित ही नहीं हुए पिर भी पिदानमंत्री वने रहे ठीक है जब किसी भी पिसन पर बरावर मत पड़े तो रासभा का सभापती यहां लोगसभा का अध्यक्ष अपना निडायक मत देता है यहां आप लोग बोल चुके हैं यहां ओपसभापती होगा बिस्प्रेंट हो चुका है क्योंकि आपने पता होना चाहिए कि सभापती को ओड़तेने का अधिकार नहीं है तो ओप सभापती को यहां आप लोग रखिए याद रखिए लोग सभा की अध्यक्ष को अपना नेडायक मत देना का अधिकार है क्योंकि लोग सभा का अध्यक्ष जो होता है वो लोग सभा का सदसी होता है ठीक? लोकसवा येंराजसवा सदस राश्ट्पती के निर्वाचन में भाग भी लेते हैं लोकसवाña और राश्ट्पती के अधुआ याद्वा उपराष्ट्पती के निर्वाचन में भाग लेते हैं, किसी नई अकिल भारती है सेवा के सेजनका Adikar फिर आपका एक बर्ष में संसत के कम से कम दो सत्त बुलाना अनिवार हैं आपके लिए लेकिन दोनों सत्तों के बीच अधिक्ता मंत्राल 6 माज से जान्दा नहीं होना चाहिए कितना 6 मन्त संसत के दोनों सदन की गड़पूर्ती सदस संख्या एक बटे 10 है यानि कि एक बटे 10 सरस उपस्ते थे तभी आपका सत्य चल सकता है बारती संसत एक बित्ताकार भवन है इसका डिजाइन आर्किटेक्ट वास्तुगार सर एडविन लुटियंस और सर हैवर्ट वेकरने 1912 में त्यार किया था इसे भी आप लोग याद रखिए संसत भवन की निव आपकी बारे फरवरी 1921 में रखी गई थी बारे फरवरी 1921 में लोग सभा को आपका निमन सदन कहते हैं और पित्तम सदन की नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं विराज सभा को उच्छ सदन और दुतिय सदन और लोग सभा को निवन सदन और पिथम सदन भी आप लोग कहते हैं। लोग सभा के सदस्तों का निर्वाचन जनता द्वारा पित्यक्च रूप से किया जाता है। के लोग सभवा की जो सदस्त होते हैं इन्हें आप लोग चुनते या ने कि जन्ता डारिक्ट चुनती हैं। अगर हम लोग सभवा की सदस्त यह दिकतम संख्या की बात करें तो इसमें आपके तो verdadir कि S rid 552 अगर 532 मैं आपके F not RA राज्च्यों से चुने जाएंगे 20 आपके केंदसास फिदेशों से और दो आपके मनुनीत के जाएंगे एंग्लो इंडियन अगर हम लोग बर्तमान की बात करें तो बर्तमान में आपके लोगसभाव को 545 सदस हैं कितने हैं? 545 इस मैंसे आपके निर्वाचित 543 हैं और दो आपके मनुनीत होते हैं लेकिन आपने देखा होगा कि अभी कोई मनुनीत सदस नहीं है तो अभी 543 ही टोटल है यह दो मनुनीत होता है एंग्लो इंडियन समधाय से चुनते हैं राष्टपती हमारे एक लोग सबाचित की जनसंग्या कम से कम पांच लाग होने चाहिए एक सदस के लिए कितनी होने चाहिए? पांच लाग जनसंग्या का इतनी दित करेगा आपका एक सदस लोग सदस बाच सदस बनने के लिए नियूनतम आयू 25 यानिक 25 वर्स यानिकि बर्स होने चाहिए एक सटवे इसे हम लोग दीछे भी देख रूपे में एक सटवे समिधान जनसोदर अधिनियम 1989 द्वारा मद्दाता की निवंतमायू 21 वर्स से गठा कर 18 वर्स कर दी गई है जो वो ब्यक्ति पहले 21 वर्स की उम्मे में बोट डाल पाता था अब उसे घठा कर 18 वर्स कर दी गई है जिस समय आपकी 18 वर्स उम्म हो जाती है उस समय आप लोग अपना बोटर सूची में नाम चुड़वा सकते है लोग सबा का कारकाल पांच साल का होता है पांच वी लोग सवाल का कारकाल देश में आपात इस तीदी लागू होने की कारण सबसे जांदा रहा था इंद्रा गंदी के समय की बात चल रहेगी यदि कोई सांसर लगातार साथ दिनों तक संसत की बिना पूर्व अनमती के अनपस्तित रहे तो इसका स्थान रिक्त गोसित किया जा सकता है किया जा सकता है समझ रहे ठीक है अगर कोई सदन से पूचके नहीं जाता है और साथ दिनों तक अनपस्तित रहता है सदन में भाग नहीं लेता है तो इसका इस्था रिक्त हो सकता है यदि कोई वैक्ती एक ही सदन में दो निर्वाचन छेत्रों से चुन लिया जाता है तो उसे दस दिन के अंदर एक सीट छोड़ने गड़ी अन्था उसकी दौनों सीटें रिक्त हो जाएगी इसे आप लोग इस तरह से लेख सकते हैं आपके जो पिधान मंतरी थे दो जगए से लड़े थी पिछली बार सोलेवी लोगसभा में बनारस और बड़ोद्रा गुजरास से तो उन्होंने बड़ोद्रा किसी छोड़ दी थी और बनारस की अपना ली थी ठीक है लोगसभा में अनुसुची जाती के लिए आपकी 89 सीटें आ रख्षे थे लोगसभा में अनुसुची जन्द आती के लिए 40 सीटें आ रख्षे थे लेकिन आप समझी अभी इसमें आपकी 5 जोड़ गई तो इसनी 84 ही हो चुकी है आप बरतमान की बात कर रहा है यह पुराना आकड़ा रहा है क्योंकि पीछे हम लोग ने देखा भी था इसमें आपकी 47 होगे कितनी होगे 47 के शाल कि याद रखिए बरतमान में अनुसूचन जाती के लिए आपकी 84 सीटें आ रख्षे थे और अनुसूचन जाती के लिए 47 है लोगसवाँ अंद्यक्ष का चुनाव लोगसवा के सदस करोंटे h जो लोगसभा का अध्यक्ष होता है इसका चुनाव किस तरह से होता है लोगसभा के जो सदस होते हैं वही इसका चुनाव करते हैं आपका कि लोगसवा की उपस्थित और मत देने वाले सदसों की बहुमस्तित पारित संकल्प द्वारें लोगसवा के अध्यक्ष को उसके पदसे हटाया जा सकता है यानि कि लोगसभा के सब अध्यक्ष को हटागी सकते हैं लोगसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अपना त्यात्पत परस पर एक दूसरे को दे सकते हैं अगर लोगसभा अध्यक्ष अपना त्यात्पत देना चाहिए तो उपाध्यक्ष को दे सकता है अगर उपाध्यक्ष देना चाहिए तो अध्यक्ष को दे सकता है राश्टपती उपराश्टपती की बादी इसे माल सकते हैं आप लोग राश्टपती उपराश्टपती को देता है उपराश्टपती राश्टपती को जो आपका धन बेदियक होता है इससे केवल लोकसभा में ही पेस्ट किया जाता है सबसे पहले और याद रखिए धन बेदियक पर इकाधिकार है आपका लोकसभा का अगर इसे राजसभा मना भी करती है इसमें कोई संसोधन भी करती है तो वो मान नहीं होगा ठीक है केवल सला अपना विरूत कट्रोती भिस्ताह ओ या निर्णा भिष्ताह भी कि द्वारा प्रिगड कर सकते हैं धन पर दैग को लूगसब अध्यक्ष प्रिमारिब करता है यारी कि जो आपका लूगसब अध्यक्ष होता है यही बताता है कि कौन सा धन और विधयक है और कौन सा साधनाद विदियक है जो आपके सयुगत अधिवेशन होता है इसे बुलाता कौन है सयुगत बैठक को राष्टपती लेकिन इसकी अध्यक्षता करते हैं आपके लोगसभा अध्यक्ष साहब ठीक है इस पॉइंट को भी याद रखना है बुलाता कौन है राष्टपती और इ ही मानता देता है जैसा आपने देखा कि 16 और 17 लोगसभा में विपक्ष का नेता कोई भी नहीं है क्योंकि उतनी सीटें नहीं मिली होई है जितनी जरूरी होती है एक बटी दस है ठीक है संसधिये समतियों पर लोगसभा अध्यक्ष कर नेतर होता है राष्टपती अनचेट 108 के अंतरगत दोनों सदनों को सईगता दीविशन आमंतीत करता है उसकी अध्यक्ष के आपकी लोगसभा अध्यक्ष करते हैं चेतपल की दिरश्ट्री से सबसाब अड़ा लोगसभा च कश्मीर का अब लद्दा को यमू कश्मीर को सबसे अलग कर दिया गया है दोनों को ठीक है यमू कश्मीर अरग लाग बन चुका है और लद्दा का अलग सबसे छोटा था आपका लग्ष दीव है इस तरवेसे आपका एस संचित मीदी भी देख लीजेए इसका बडरन आपका आर्टिकल दो सो च्यासट एक में दिया गया है संचित मीदी का बारती संगे कुप्राप्त सभी राजस एक में जमा किये जाते हैं जीसे भारत की संचित मीदी लोग कहते हैं संचित निदी से धन निकालने के लिए शक्छम विधान-मंडल बिन्योग अधिनियम पारिद करता है इसके भाद धन निकालता है जैसे आपके राश्ठपती के बेतन वगता अन्य वे हैं यह भी आपके संचितनिती आफ्टी से दिया जाते हैं राजसभा की सभापति योग सभापत्त एवं लोग सभाध्यक्ष परत्य परत्रविया आपके सर्वोच न्यालाय के न्यादीसों के बेतन हो गए बत्ता हो गई पैंसन हो गई और उच्छ न्यालाय के न्यादीसों के पैंसन हो गई यह भी आपके संचित निदी चे दिया जाते हैं नयन्त केमरा माल लेखा परीक्टक के बेतन ब्ädता, फेंसर होए ऐ भी आपका संचित निदीचा लिया जाता है कोई अनब्यां जो समिदान द्वारा, या फिर संसद द्वारा विदी द्वारा संचितमिधी पर भारित करें, ये भी ब्यार इसी से होता है, ऐसा रण जिसका दायत भार सरकार पारो, उसका भी भुफतान इसी से किया जाता है आपका, फिर है आपका आकस्मिक निदी, ये आपका आर्टीकल 260, कितना 260 में बढ़न इसका है, आकस्मिक निद करता है, भारती समीदान, संसद एंगव राजविधान मंद्न, भारत या पर राजी की आकस्मिक निदी सहιजित करने की सक्ती देता है, कारेपालिका की सलाई पर राष्टपती इन निदियों में अग्यम धन दे सकती है आपकी तो यह थी आपकी आकस्मिक निदि अब हम लोग बात करते हैं संसत की सम्तियों के बारे में याद रखें इनसे भी आपका कुश्चन्स हरवार कुश्चन्स पूछा जाता है और वंडे एक जाम में भी आपका इससे कुश्चन्स बनता रहता है जैसे आप से पूछ सकता है कि सबसे जाना किस सम्ति में सदस होते हैं तो आप बता सकते हैं प्राकलन सम्ति में इसमें आपके तीस सदस होते हैं इसमें स इसका काम क्या रहता है यह सरकार को बित्तिय नीतियों के माम संबंद में सुझाओ देती है तो याद रखना है आपको क्या याद रखना है प्राक्लन सम्ती में आपके 30 सदस होते हैं कुल यह सभी लोगसभा से चुने जाते हैं और यह सरकार गुबित्तिय नीतियों के संबंद में सुझाओ देते हैं फिर आपका विशेश अदिकार सम्ती इसमें आपके कुल 15 सदस होते हैं जिनमें से आपके 10 सदस कितने 10 सदस दस सदस होते हैं आपके लोकसभा के और पास सदस होते हैं राजसभा से ठीक है यह संसत के किसी सधन या फिर अध्यक्ष द्वारा बिसेस अधिकार उल्लगन की से संबंदित पेशित मामलों का परीप्छन करता है तो आपको याद रखना है प्रात्कलन समती में आपके 30 सदस जो सभी लोकसभा से होते हैं और विसेसादिकार समती में 15 सदस जिनमें से आपके 10 लोकसभा और 5 राजसभा से होते हैं ठीक है फिर आती है आपकी लोकसेवा समती लोकसेवा समती में 22 सदस होते हैं कितनी 22 इसमें से आपके 15 होते हैं लोकसभा से और साथ होते हैं आपके राजसभा से अगर इसके काम की हम लोग बात करें तो यह मंत्रालयों के ब्याय, नैन तक इवं महा लेखा परिच्चा के पिती बिदन पर विचार बिमर्स करते हैं फर आपकी नियम समती इसमें आपके 15 होते हैं लोकसभा से और 16 होते हैं राजसभा से ठीक है यह सभा की पिक्रिया बतकार संचालन के मामलों पर विचार करता है याचिका समती इसमें आपके 15 लोकसभा के दस राजसभा के इसका काम है कि पिते की याचिका की जांच करता है तथा याचिका याचिकाओं की की गई सिकायत की सूचना लोकसभा को देता है फर आपका सार सार्वजनिक उपकरम समिती इस में टोटल आपके 22 जिनमें से 15 पतंदर है आपके लोक सबासे और साथ आपकी राज्य सबासे यह नियन तक आई लेक्षा के 玩 सांप रहे का मिया का परिक्षा कर आफा रहता है। फर आपका प्रवार सम्ती इसमें आपके 30 सदस होते हैं लोकसवा से 30 राजसवा से इसका काम है कि विध्ययकों की समीख्चा करना है सेयुक्त पिरोवर संती इसमें आपके कुल 45 होते हैं जुन में से 30 आपके लोकसभा से वो 15 आपके राजसभा से यह विद्धेयकों की समीख्छा करता है कारमंत्रना संती इसमें आपके 15 लोकसभा से होते हैं 11 राजसभा से कि इसका काम है कि सरकारी विदेखों का समय निश्चित करने यह तो से पारिसे करता है इसका वैसे काम तो नहीं वाचा है फिर भी आप देख सकते हैं क्योंकि इसलिए मैं बोल रहा हूं कि हम लोग वैसे बात कर चुके हैं ना इसके बारे में कि सोल्वी सोल्वी लोग सभा कसि काम नहीं और सत्र्वी का काम है तो सत्रवी नोenne razem 2000 का इसके बाद हम लोग सक्त्रे की बता देंगी ठीक है तो भारतिय जनता पार्टी को 2016 सोले भी लोकसभा जो 2014 में चुना हुए थी इसमें आपका 282 सीट मिली थी ठीक है भारतिय राष्टी कॉंग्रेस की बात करने तो 2014 मिली थी से ओल इंडिया अन्ना देविन मूनने कड़गम को 37 मिली थी अखिल भारतिय त्रण मूल कॉंग्रेस को आपकी कितने 34 मिली गुए थी बीजु जनता दल को 20 मिली थी सिपसेना को 8 मिली थी तेलगु देसम को 16 मिली थी तेलंगाना राष्ट समती को 11 मिली थी इवाजना स्रमेक रथिव पांग्रेस पार्टी को 9 मिली थी बारतिय कम्मेनिस्ट पार्टी माक्सबादी को 9 मिली थी लोग जनसक्ती पार्टी को 6 मिली थी राष्टिय कोंग्रेस पार्टी को 6 समाज पार्टी को आपका 5 और आमाधिमी पार्टी को आपका 4 मिली थी और र राख्टी जन्ता दल को चार, शिरोमडी अकाली दल को चार, All India United Democratic Party को तीन, जमू एबं कस्मीर विपुल्स Democratic Party को तीन, राख्टी लोग सम्ता पार्टी को तीन, सुतन्ति तीन, इंडियन नेशनल लोग दल को चार दो, इंडियन यूनियन मुसलिम लीग को दो, जन्ता दल सेक जारखंड मुक्ति मूर्चा को दो, इस तरह से अपना दल को आपकी दो मिली थी, भार्ती कम्यूनियस्ट पार्टी को एक, All India and Our Congress को एक, केरल कॉंग्रेस एम को एक, नांगा पीपोल्स फ्रेंट को एक, नेशनल पीपोर पार्टी को एक, पताली मक्कल काची को एक, रिवो डेमोक्रेटिट फ्रेंट को एक, All India मजलिस एक, इतिहाद दुलाव को एक, मुसल्मीन स्वाविमान पक्च को एक, और बहुजन समाजबादी समाच पार्टी को, यह आपकी मायवती जी की पार्टी है, उसे जीरो मिली थी, देखिए आपका 2014 में जो चुना हुआ था, सुल कितनी 10 सीट हैं, यानि कि मायवती ने बहुत कुछ कबर किया, जीरो से 10 पर पहुँच गई हैं, अब आपको हम बता दें, सत्रवी लोगसभा की कुछ लोगों की जो आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है, आपकी पिदान मंत्री दूसरी बार उन्होंने सपत गैंड की है इसमें कोई सक नहीं है, दूसरी बार भी आपकी पिदान मंत्री, याद रखिए ऐसा पिदान मंत्री नरुन्दी ऐसा करने वाले, तीसरे ब्यक्ति हैं, जब पूर्ण बहुमत से जीतने वाली किसी पिदान मंत्री को लगाता है, दूसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ जन 2019 में चुनाव हुए उसमें आपके 303 सीटे मिली हैं अकेले बीजेपी की बात कर रहा हूँ NDA की बात नहीं कर रहा हूँ NDA याद रखे जो बीजेपी के सहयोगी दल है उन सभी को मिला कर क्या कहते हैं NDA और जो कॉंग्रेस के सहयोगी दल है उसे मिला कर कहते हैं UPA याद रखे ने तो आपको बोल देते हैं सुन लिजे 2019 के चुनाव में भारती जिलता पाइटी को मिली है 330 सीटे आपकी 303 सीटे मारती राखे ये कॉंग्रेस को 52 सीटे यानि कि कॉंग्रेस भी ने कुछ सुधार किया है लेकर दूसरी बार भी आपका लोकसभा चुनाव में यानि कि 2014 में जो चुनाव हुए दोग सबाके उसमें जीरो था यानि कि एक भी सीट नहीं जीत पाई थी देविड मुनित कड़गम इस बार एक आएक 24 कितनी 24 जीती है उसने ठीक है तो रहाग का योजन सेमिक रथायू कॉंग्रेस पाईटी इतने लंगा ना किये स्वरी आंधपिते जगनमुवन रेट्टी साहब की तो इसने 22 सीटें जीती है पहले 9 सीटें थी 2014 वाले चुनाव में इस बार 22 सीटें और इंडिया त्रणमूल कांग्रेस यह मम्दाबनर जी साहब की है इसने 22 सीटें जीते हैं इस बार सत्तरवी लोग सभा में पिछली बार की में 34 थी जाल रखना है आपको मदा स्थे सेना ना तो सिप्प सेना को इस बार कुछ बढ़त हुई यह पिछली बार पिछली बाहर अठा रहे थी इस बार भी अठार है समाजबादी पार्टी बहुजन समाजबादी इससे 10 सीट है मिली है इस वार और 2014 में जो 16 भी लोगसभा के चुनाव गए थे उसमें आपका जीरो मिली थी तेलंगना राष्ट न्रम्ती इससे 9 सीट है मिली इस वार पिछली यानि की 16 भी लोगसभा में आपकी 11 सीट थी और समाजबादी पार्टी है इससे 5 इस वार मिली और 5 इस वार थी ठीक है याद रखिए दो चार सब दोर इसमें बता दें लोगसभा चुनाव में के पैड़ा में सबसे कम उम्मी की सांसत बनी है चंदानी मूर्मू इनकी उमर 25 वर्स है इन्होंने उडिसा की क्योंजर से बी ठीक है और आपके जो सत्रवी लोगसभा के अध्यक्षी साहव हैं यह आपके ओम बिडला साहव हैं और जो प्रोटेम स्वीकर चुना गया था इस बार बीरिंद कुमार को चुना गया था बीरिंद कुमार खटी को ठीक है अगर हम लोग सबसे अधिक मतों से जीतने वाले रहे हैं इन्होंने 6,89,668 मतों से विजय तराप्त की है ठीक है और एक बात ये भी पूछ लेता है आपका कि महलाएं कितनी चुनेंगे इस पर 78 कितनी 78 पिछली बार आपकी 62 थी ठीक है जो 16 भी लोगसभा चुनाव हुए थे उसमें आपकी 62 महलाएं चुनेंगी थी इस ब चलते हैं अब हम लोग आंगे यह आंकड़े आपकी बदलते रहते हैं अब आपके चुनाव आंगे होंगे उसमें भी बदल जाएंगे तो आपको करेंट से जुड़ना पड़ेगा इसके लिए अब चलते हम लोग केंदराजी संबन्नों की ओर पताएं सिबिल सर्वेस और में में बहुत महत्यकून टॉपिक रहता है तो यहां भी देख लिजिए आप बारती समिधान के उच्छे 245 से 263 मैं कैंदराजी संबन्नों कुछ पर किया गया है जिस तरह से आप पडोसी से संबन्द रखते हैं कि पडोसीयों से आपके संबन्द रहते हैं इसी तरह यह अबत्किं समन्दी होते हैं इन्हें समिधान में रखा गया हैоко संग्यवाध की अरू बहुत के समीधान में क्यंद सरकार और राज्यों की मत्यिएं सकतियों को संग सूची राज्यसूची और संबरती सूची में मिदा है सीधा सकेने का मतलब है कि केंद में और राज में लड़ाई ना हूँ इसलिए उसके कामों को अलग अलग सूचियों में रख दिया गया है अब अपना अपना काम करेंगी सब जैसे कोई जगड़ा नहीं होगा ठीक है कि बरतमान में संग सूची में आपके 97 विश है राज्य सूची में आपके 66 विश है और समथि शूची में आपके 47 यानि 447 विश्य सामिल किये हैं केंद और राज्यों के बीच बैधानिक सक्तियों का विवरण अनुचे 248 में समिधान की साथ भी अनुची में दिया गया है पूंच लेगा कि केंद और राज्यों के बीच बैधानिक सक्तियों का वितरण के समिधान की सनुचे में दिया गया है इसका प्रावधन 248, कितना 248 और साथ भी यहन सूची में बारती समिधान में अवसिष्ट सक्तियां को संगिये सरकार को दी गई है यह आपकी संगिये सरकार को दी गई है जन संख्या नेयंतर परिवार नेयोजन को 42 बे समिधान संसोधन अधिनियम 1976 के द्वारा संबर्ती सूची में डाल दिया गया है यानि कि दोनों इस पर कानून बना सकते हैं राजि सरकार भी बना सकते हैं और आपके कैंद सरकार भी इस पर कानून बना सकते हैं अगर इसमें आपका दोनों में टकरा होता है तो जो कैंद का कानून होगा, उसे मानन तर दी जाएँ, ठीक है? यानि कि कैंद का कानून सक्ति साली होता है तो याद रखना है जनसंख्या नेंत्रन और परिवार नियोजन को आपका संबर्ती सूची में डाल गया है सिक्षा संबर्ती सूची में 25 बे स्थान पर अंकित है तो इतना याद रखे कि सिक्षा का जो परावधन है, इसे भी आपका संबर्ती सूची में डाल गया है संगे के पिरमुक राजस्थ जैसे निगमकर, सीमासुल, नेरियासुल, किरसी भूमी को छोड़कर अर्ण संपत्ती पा संपतासुल, विदेसी रेड, रेलवे, रेजर बैंड, सीयर वाजार, इस संगे के पिरमुक राजस्थ है अगर हम लोग राज्जी की पिरमुक राजस्थो की बात करें तो बैक्ती कर, किरसी भूमी कर, संपतासुल, भवन कर, पसुओं दधन नौकान पकर, विक्राय कर, बाहनों पर चुंगी कर राज्जियों के पास कम पिरमुक राजस्थ की सिरूत रहते हैं इसलिए आपने देखा हुगा कि केंद आपका राजस्थ का कुछ हिस्था राज्जियों को देता है, इसलिए तो आपका बित्तायूग का गटन किया गया है, किसका बित्तायूग का, ठीक है, आंगे बित्तायूग के बारे में बात करेंगे हम लोग, अब यह आपको बभन किस अनुछेद में किया गया है कौन सा अनुछेद वित्तायों किसे संबंदित आपका है ठीक है केंदर तथा राज्यों के बीच विबात को सुल जाने के लिए पिरमुक चार आयो गटिक किये गए पहला आपका पिसासनिक सुधार आयो राजमनार आयो बगवान मा सहय संब्सालियो समति और सर्कारिया आयो थेक है यह पूछ लेता है आपका किस से संबंदित थे तो आपको याद रखना है केंदर राजमनार आयो बगवान सराय सहाय संती सहेकारिया आयो यह सभी इसी से संबंदित है सहकारिया आयोप का गठन आपका 1983 में हुआ था जिसने अपनी रिपोर्ट 1987 में केंदगो सौन की थी अब बात करते हैं राज्य सूची पर संगीय संसर द्वारा बिधी निर्माण की सकती जो राज्य सूची के विसे हैं इस पर केंदभी कानून बना सकती है कब-कब तो इससे देख लीते हैं किस आर्टिकल में कौन-कौन प्रावधान की गए अनुचे 249 राज्य सभा द्वारा ऐसा पिस्तावित करने पर यानि कि राज्य सभा अगर कोई पिस्ताव देता है कि कहनद सरकार इस पर कानू बनाएगी कहनद सरकार आर्टिकल 250 यानि कि अनुचे 250 कि आपात उद्गोश्ना के प्रिवलतन कालवें यादि कि जब आपकी यहां आपात काल की स्तिती हो तब आप तब भी कहनद सरकार राज्य के सूची की विषय में कानून बना सकती है ठीक है आटिकल 250 या अदिक राज्यों के नुरूद पर ऐसा केंद कर सकती है अनुचे 253 अंतराष्ट्य संदी के अनुपालन में आपका कैंद राज्य की विषय पर कानून बना सकती है अनुचित 352 राष्टी आपातकाल के समय में और अनुचित 356 राज्च में राष्टपदी सासन की इस्तिती में अभी आपका केंद सरकार कानून बना सकती है राज्य सूची की विशाय में ठीक है इन्हें याद रख सकते हैं आप लोग आप चलते हैं लोग बहुत ही मत हों टॉपिक पर आप समझ सकते हैं एक बात कि सोचिए आपके राज्या महराजय विवस्ता हुआ करते थी असोग की समय लेजिए अकबर की समय लेजिए अलाऊद दिन खिलजी की समय लेजिये कभी भी आप लोग देखिए अलाहुत दिन खिलजी के समय तो और विवस्ता कड़ी थी कि अगर कोई कम तौलता था तो उसे अपने मास यानि कि उसके सरीर से मास काट लिया जाता था उसनी उतनी ही मात्रा में तो इसलिए नियायपाल का ना होती एक कोई आपको दंड का यान कि आपके साथ कैसा वेभार किया जाएगा अगर आपके समिधान में अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आप जा सकते हैं ना सुप्रेम कोट अगर को आपको मार रहा है तो आप उसके खिलाब भी जा सकते हैं कोई अत्याचार हो रहा है तब भी आप जा सकते अगर यह ना होता तो किस तरह जिंदगी होती आप समझें कि जिंदगी साइद हो सकता है जानवरों से बत्तर हो जाती अभी तो जानवरों की भी सुनवाई हो जाती है सुपरेम कोट हाई कोट में लेकिन उस समय तो आपकी जानवर से भी बत्तर इस्तिति हो सकती थी तो इसी को ध्यान में रखते हुए उस समय के लोगों ने यानि कि समझ सकते हैं आजादी के समय आपके भीमराम बेड़कर हूँ पंडिजवाल लाल नहीं हूँ पिर चाहे आपके गांदी हो गांदी डारेक्ट समलित नहीं हुए थे लेकिन उनकी भी राय रखी गई थी इसमें तो सम हखोर्ष्ष नालाए में लेकिन वैसे तो आपका असोग की समय से ही नियायवेवस्ताइं चलती है कितरी है आपके देश्म है सरवच नालाए के गठन का प्रावधन आपकी संभीधन केंशिद 124 142 यानि कि 124 अनुशिद 124 में ऩो बारत में यानि कि सुप्रीम कोड का उत कि इस पॉइंट वह आपको याद रखना है कितना समय पर नियादीशों की संख्या में निर्धारित करती है इसमें संसत का भी रौल है याद रखिए संसत क्या करती है समय समय पर नियादीशों की संख्या का निर्धारन करती रहती है कि 1950 की आप इस्तिती याद रखिए उसके बाद आपको हो सके तो याद रखें बना याद रखने की कोई जरूरत नहीं है 1955 में आपका एक मुक्नियादिस था और साथ आपकी अननियादिस थे पर 1956 में जन संक यह संक्यादस हो गई एक फर 1960 में 14, 1970 में 18, 1986 में आपकी 26, 2008 में 31 उसके बाद 2020 की बात कर रहा हूं तो अभी 34 है तोटल जिसमें से एक आपका मुक्नियादिस, 34 आपकी अननियादिस थीक है आपका सुप्रीम कोट कहा है दिल्ली में याद रखे और जो आपके हाई कोट होते हैं आपके आपके राज में होंगे जैसे उत्तरपिदिस का इलावाद हो गया और मत्तपिदिस का वो पाल हो गया आपका यंगी खंडपीट भी रहते हैं सर्वोच नियाले के मुख नियादिस तथा अन नियादिसों की नियुक्ति कौन करता है राष्टपती साहर कुष्चेंस अगर बने की सर्वोच नियाले के मुख नियादिस और अन दयार नियादिस की नियुक्ति कौन करता है तो आपको बता दिना है राष्टपती उच्छितम नियालाई की नियादीसों की नियुकती करते समय भारत की राष्टपती को भारत के मुख नियादीस के से विचार में मर्स करना पड़ता है जिसमें मुख नियादीस के अत्रिक्त आपके चार अन वरिष्टतम नियादीस सामिल होते हैं इसे यह आप लोग कॉलीजियम सिस्टम कहते हैं, इसकी सलाय लेनी परती है, नियादीसों की नियुकती करते समय राष्टपती साथ को, सरवोच नियालाई की नियादीसों की नियुकती से पूर्व राष्टपती मुख नियादीस से फरामर्श करता है, आप यसा नहीं कि राष्टपती की मर्जी चली कि किसी को भी उठाके यहां सिप्ट कर लें तो यसा नहीं है वस उन में से जो कॉलीजियम बेवस्ता है उससे सलाह लेनी करती है उसमें आपके मुख नयादीस के तरिक्त चार अन वर वरिष्टतम जो नयादीस होते हैं उन्हे क्या होनी चाहिए वह भारत का नागरी को वह किसी उच्छ नयाले में या फिर दो या दो से अधिक उच्छ नयालेओं में नियूंतम पांच वर्स तक नयादीस रहा हो किसी एक या अधिक उच्छ नयालेओं में नियूंतम दस वर्स तर आदिव्यक्ता रहो वह भी व्यक् करता है ठीक है सर्वोच न्यालाई की न्यादीसों का कारिकाल की बात करें तो इनका कारिकाल कोई निधारित नहीं है लेकिन 65 वर्स की आयू जैसे की प्राप्त करते हैं इन्हें हटा दिया जाता है यानि कि 55 वर्स की आयू तक इन्हें यहां रखा जाता है सर्वोच न्यालाई की न्यादीस अपना त्याकपत राष्टपती साहब को देते हैं सर्वोच न्यालाई की जो न्यादीस होते हैं ये अपना पद्याद राष्टपती को देते हैं सर्वोच न्यालाई की न्यादीस को हटाने के लिए संसत के दोनों सदनों में सदन अपने कुल बहुमत से जो की उपस्थित एवं मद्दान उपस्थित एवं मद्दान करने वाले सदसों की दो हक्ते हाई बहुमत से कम ना हो एक पिस्ताव पारिद करना होगा दोनों सदनों को आपको तभी हटाया जाएगा उच्चितम न्यालय की न्यादी सेवा निवित होने के बश्चात किसी भी न्यालय में बकालत नहीं कर सकते हैं यानि कि यहां से हटने के बाद वो कहीं किसी भी न्यालय में बकालत के लिए नहीं जा सकते हैं सर्वोच न्याले के न्यादीसों के वितन बत्ते आपके संचित निदी पर भारित होते हैं। उच्चितम न्याले के न्यादीसों के वितन का निर्धारन संसत द्वारा बनाईगी विधी के अंतरगत किया जाता है। के संसद करदीय कि इनके बेतन की नेधारं सर्वूच न्याले की नियदीसों को वरत्मान में दो-लाक-ग ninth से-जार रुपे मासिक बेतन मिलता है और जो अन न्यादीस है दो-लाक-पचास जार रुके मासिक बितनल मिलता है बारत का सर्वूच जिल्दी में आपका। कहां दिल्दी में। सर्भोच नैले की प्यारंबिक चित अदिकार, मन्निम लिखित विवाध आदि में। कौन-कौन से हैं। यह इनमें आपका सामिल है संग तथा एक या अधिक राज्यों की बीच का विवाध। दो या दो से अधिक राज्यों के मत्द का विवाद, उच्चितम न्याले की समिधानिक इस्तिति, मौलिक अत्वा आरंबिक छित अधिकार, संग एवं संग तथा एक याए अधिक राज्यों की बीच, दो या दो से अधिक राज्यों के मत्द का विवाद, पर आपकी अपीली चित अदिकारी की बाप करें तो सरवच नियालाय अपील का उच्चेतम नियालाय है तथा उसे उच्च नियालायों के नेड़ाय की विरुथ अपील सुनने का अदिकारी भी दें यह अपीली तीन पेकारी के मामलों में की जा सकते हैं समीधानेक मामले और परामर्जी चितहदिकार स्पार्विणनेक महत्री के मामले में राष्ट्रपती उच्टम न्यालाय में से परामर्ज ले सकता कोट जाते हैं फिर आप सुप्रेम कोट जाते हैं यानि कि सुप्रेम सबसे उचा कोट है उसके बाद आपका कहीं जाने का कोई राश्ता नहीं बचता है आपके पास अब लेक नियालाय के बारे में बात करें हम लो तो उच्चितम नियालाय का एक अविलेक नियालाय है अब लेक नियालाय का अतात पर होता है कि नियालाय के जो नेड़य हैं और कारवाही लिखित होती हैं उन्हें पूर्व नयालाई की रूम में पिस्तोत करने के लिए सुरक्षित रखा जाता है। नयालाई को अपनी आउमानना के लिए दंडित करने की भी सकती होती है। अगर उसकी कोई आउमानना करता है तो उसे दंडित भी कर सकते हैं। पुनर विचार का अधिकार की बात करें हम लोग, तो उच्चितम न्यालय को अपने द्वारां दिये गए नेटे अथवा आदेश के पुनर विलोकन हेतु अधिके किया गया है। बिधाय का या कारिपालका की क्रितों की नियाय पालका द्वारा समिच्छा किया जाने की नियाय पुनर विलोकन कहते हैं। सर्वोच नियालय का मुख्र नियादी राष्टपती की पूर्फ सुईकिती लेका है दिल्ली के अतरिक्त अनकिस्टी स्थान पर सर्वोच नियालय की बैठक बोला सकता है अब तक आपका है धराबाद उसके बार स्री नगर में इस पेकार की बैठक आयोजित की जा चुकी न इंतरगात्त दीगी चैंञी किसमें 114 में ऐसे जिए एक अविलेक नियालय नियाएक पोणलो लोग का धिकार सर्वोच मिलेक कुप रध्यां ठास्वारत की पित्थम न्यादीश कौन थि रालाल ये कानिया जब भारतीय नियाएक पद्धिती में लोखित मुकद्मा यानि कि PIL लगाये गया तब भारत के मुकद्धित आपके PN भगवती थे तो याद रखना ये कब PIL कब लाए गया आपका PN भगवती के समय यानि कि लोखित में अभी आप कोई भी PIL डायर कर सकता है अगर आप कहीं अस्तियाचार देखते हैं कहीं बच्चों पर अनर्थ होते देखते हैं तो आप भी उनके लिए PIL दाखिल कर सकते हैं नियाले में ठीक है उच्छ न्यालय की बात करें, जो आप हाई कोट देखते हैं न, अपने अपने राज्चों में, उनके बारे में बात की जा रही है, पितेक राजी के लिए एक उच्छ न्यालय की विवस्ता अनुचेट 214 के अंदरगत की एलिया, आपे लिए न्याच्छेत कदिकार सरवोच और उच्छ न्यालय को प्राप्त है, एक बात आपने लोग याद रखें, सुप्रेम कोट आपका 124 में देखें हैं, इसकी विवस्ता की गई है, आर्टिकल, और जो हाई कोट है, इसकी 214 में, यानि कि एक को यहाँ पहुचा दीजी, इस तरह से आप याद रखें, जैसे आपको याद रखना चाहिए, संसत को यह सकती है कि वह दो याद दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्छ न्यालय की स्धाफना कर सकता है, यानि कि दो राज्यों के बीली एक उच्छ न्यालय बनाय जा सकता है, जैसे पंजाब हर्याना के लिए चंडीगण हाई सकता है एक हाईकुड दो राज्यों में काम कर सकता है उच न्याले के मुख न्यादिस की न्युकति आपके राष्टपती द्वारा बारत के मुख न्यादिस और सम्मंदित राज्यों के राजपाल से परावस के बादी की जाती है यानि कि उच न्याले के जो मुख न्यादि होती है उनकी नियुक्ति राष्टपति करता है लेकिन राष्टपति अपनी मर्जी से नहीं करता है उसे वहां के मुख नयादीस की सलाय लेनी पड़ती है और सम्मंदीत राजी के जो राजपाल होते हैं उस समय उनकी सलाय लेनी पड़ती है ठीक है उच्छे नयालय के आधीily होथा है उसके पनावश के बाद करते हैं राष्ट-पती साहब दो याधिक राजियों के सांजा उच्छणयालए मैं नियुकति में राष्ट-पती सभी सम्मधित राजियों के राज़पालों से पनावस लेता है यानि कि जितने राज्यों के लिए High Coat की नियूगती कर आई कोट होता है उसके मुक नियादीस की या नियूगती की जाती है तो उसमें सभी राज्यपालों की सहमती लिजाती है उच्छ नियालेयों में अत्रिक्त नियादीसों की नियूगती आपके राष्टपती करते हैं अत्रिक्त न्यादीस दो वर्स के लिए न्यूक्त किया जा सकते हैं उच्टम न्यालाई की न्यादीसों की अधिक्तम आयूसीमाप की 62 वर्स रखी है सुपरिंग गोट में कितनी थी? 65 इस तरह के कुश्चियों से बन जाते हैं आपकी 62 वर्स तक न्यादीस रह सकते हैं और सुपरिंग गोट में 65 उच्टम न्यालाई की न्यादीस अपना त्यागपत राष्टपती को देते हैं उच्टम न्यालाई की न्यादीसों को सपत कौन देलाता है? राजजिपाल यहां कई बार बिचलित हो जाते हैं आप लोग देखिए नियुकती कौन करता है राष्टपती त्यागपत किसे देते हैं राष्टपती को लेकिन सपत कौन देलाता है राजवाद ठीक है उच्छ नयालाय के मुख न्यादीस को 2,05,000 रुपे और अन्यादीसों को 2,25,000 रु लेकिन आप याद रखिए जम्मू कस्मीर में भी आपका उच्छ नयालाय होगा क्योंकि जम्मू कस्मीर भी आपका केंदर सासित विदेश है वहां भी आपकी विदान सभाद है डिली में भी आपकी विदान सभाद दी गई है लगदाक में आपकी विदान सभाद है ठीक ह उच नेयालय की नहादीसों को बेतन भारत की संचितनिती से दिया जाता है उच नहाद की नहादीसों तथा उचतम नहादीसों किसी भी नहाद में विदिक बेवसायर नहीं कर सकते हैं उच नहालय अनुचेद 226 के तहट रेट भी जारी करता है आपने देखा होगा कि आर्टीकल 32 यानि की अरुचित 32 के ताहित आपका सुप्रीम कोट रेट जारी कर सकता है और उच्छ नियाले आपका 226 के ताहित रेट जारी कर सकता है उच्छ नियाले जिला नियाले एवं अधीनस्थ नियाले उपर नियंतर्ण भी रखता है बात कर आपका लेते हैं अधीनस्त नियालयों के बारेने सुप्रीम कोर्ट हो गया इस तर उच्छ वह दोकल ने आले कि आपका अधीनस्त प्रक्रावब किसी नाले में लगतार अधीब लागता रहो उसे जला नियादीस नियुक्त किया सकता है तो याद रखिए जिलाने अदिशों की निवक्ति आपका राज़पाल करता है और अधीनर्स तर्यालेओं का प्रावधन की सनुषिद में है 233 में फिर आपका आप चलते हैं राज़ी की कारिपालिका की वर्फ किसकी राज जिपाल की राजी की कारिपालिका इसमें है आपका राज जिपाल पहले है तो समीधार में राजपाल की ववस्ता आपके अनुचित 153 में की गई है तो याद रखिए समीधार में राजपाल की ववस्ता किस अनुचित में की गई है 153 में राजपाल की नियुकती कोन करता है राष्टपती किस अनुचीत किता है एक सो पच्पन किता है ठीक है राजजी की कारपाल का कि प्रमुख राजपाल होता है जिस पेकार से आपका केंद सरकार में केंद सरकार का प्रमुख आपका जिस तरह से राष्टपती होता है यह राज भारत का नांग्रिक हो और 35 वर्ष की आयू भी पूरी कर चुका हूँ किसी सरकारी लाप के पद पर ना हो वह राज विधान सभा का सदस्ट चुने जाने युग हो ना की हो ठीक है युग हो वस एक बात हम लोग हमेसा याग रखें सरकारी लाप का जो पद है इसे समिधान मे कहीं भी परिभासित नहीं किया गया है इसे आपका समय समय पर सर्वोचिनेला ही परिभासित करता रहता है क्योंकि एक बार नहीं कई बार ये कुश्टन्स पूंचा जा चुका है इंटर्व्यू में और आपका परिक्षाओं में भी पूंचा जा चुका है तो पूंच ले राजपाल को सबत संबंदित राज़ी का मुख नियादिस दिलाता है इसे आप लोग इस तरह से याद रख सकते हैं कि राजपाल किसकी नियुक्ति करता है मुख नियादिस की यानि कि जो राज़ी का मुख नियादिस नियादिस होते है उनकी नियुक्ति आपका स्वरी नियुक्ति नहीं सपत कौन दिलाता है उन्हें आपके राजपाल साहब नियुक्ति तो आपका राश्टपती साहब करते है तो राजपाल को सपत कौन दिलाता है वही दिला दिते हैं ठीक है दो या दो से अधिक राज्यों का एक ही राजपाल हो सकता है अगर राजपालों को बेतन की बात करना तीन लाख पचास अजार पितीम आय बेतन भी मिलता है दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही राजपाल हो सकता है इसमें कोई सक नहीं है यदि दो या दो से अधिक राज्जों का एक ही राजपाल हो तो उसे राश्टपती निर्धारित करता है कि वही वेतन मिलता है या अलग ठीजा और इस वेतन को दोनों राज मिला कर दें ये ठीजा राजपाल की पदाहुदी के दोरान उसके वेतन कोई अपरादिक कारवाई पारम नहीं की जा सकती है पदाहुदी के दोरान राजपाल की गरपतारी भी नहीं हो सकती है येने विसे सदिकार मिले होते हैं ऐसा नहीं येतना न मत सोचिए कि किसी का खून कर दिया फिर भी न द तब तो उन्हें ग्रफतार किया जाएगा ठीक है लेकिन जो अन्न तरह की मामले होते हैं उनमें नहीं ठीक है अप राधिक मामलों में तो आपका ग्रफतार किया जाएगा राज सरकार की पिसासन का अध्यक्ष आपका राजपाल ही होता है राज के मुकमंत्री और अन्न मंत् आपके राजपाल करते हैं राज लोग सिभायू के अध्यक्ष की नियुक्ती भी आपके राजपाल ही करते हैं याद रखिए नियुक्ती करते हैं लेकिन हटा इन्हें कौन पाता है राष्टपती साहब राजपाल द्वारां प्रिसासन के समद्ध में मुखमंत्री से सूचना पिराप्त कर सकते हैं राष्टपती सासन के समय राजपाल केंद के अभीकर्ता के रों में सासन चलाते हैं राजबिधान मंडल के सत्थ को राजपाली आहूत तथा इस्तिगित करते हैं राज बिदान सभा को राजपाल भंग भी कर सकते हैं आपके एक तरह से आपने केंदर में देखा होगा राश्टपती का मत उसी तरह से इनका भी यहां मत है ठीक है एक जैसा माल सकते हैं कुछ अधिता आगे आपका राजपाल धन बिदेयक की अतरिक्त अन सभी बिदेयकों को राश्टपती के लिए आरक्चित कह सकते हैं यानि कि इनके पास यह भी सोविदा है कि किसी भी बिदेयक को यह किवल धन बिदेयक को छोड़का राश्टपती के लिए आरक्चित भी कर सकते हैं राजविधान सभा में धनविद्यक पेस्ट करने के लिए आपको राजपाल की अनुमती आवस्तिक होती है। जिस तरह से आपने देखा होगा लोकसभा में धनविद्यक पेस्ट करने के लिए किसकी आवस्तिकता होती थी। राश्टपती साहब की उपस यानि की अनुमती की इसी तरह राजविधान सवा में भी आपको राजपाल की अनुमती लेनी होगी राजपाल के पास बेवेक आदिकार एसी सकती है जो राश्टपती के पास नहीं है यानि कि राजपाल के पास इस पेसल एक पावर है विवेक आदिकार ठीक है? जैसे आप समझ सकते हैं कि एक सिगन बता रहो जो आपके राजपाल को सौ विवेक की सक्तियां मिली हुए ये कुछ मामलों में राजपाल की विवेक आदिकार दिया गया है ऐसे मामलों में वह मंत्री परस्ट की सलाय के बिना भी काम कर सकता है याद हो कि भारती समिधान में किवल राजपाल को ही सोवेवेक की सक्तियां आपको प्यापते हैं लेकिन समिधान में इन इन फरिवासित नहीं किया गया है कहीं भी लेकिन आप नियाले में चुनोती भी नहीं दे सकते हैं राजपाल की सोवेवेक की सकती को आप लोग नियाले में किसी डिवी नियाले में पिसन चिनने भी नहीं लगा सकते हैं राजपाल जैसे समिधानिक पत परासीन होने के बाद किसी भी बेकती पर मुकदमा भी नहीं चलाएगा सकता है तो ये आपकी कहानी होती है बिधान मंडल के पिथम सत्त को आपका राजपाल ही संबुदीत करता है कौन करता है राजपाल सहाब आपके राजपाल की प्रवुक संबुदानेक सकतियों की बात करें हम लोग तो आटिकल एक सो तरेपन में विवस्था की गई है विपिदेक राजपाल होगा आटिकल एक सो चंगवन कहता है कि राजपाल का सकती राजपाल में नहेत होंगी अनुचेद 155 कहता है कि राजपाल की नियूपती, वर्ण अनुचेद 156, राजपाल की पदावधी, निरधारित करता है ISO 161, में राजपाल को मिली छमाधान आदी सक्तियों का ओल्लेक किया गए अनुचेद 163 के अनुसाद राजपाल की कारियों में साहेता येवन सुझाओ देने के लिए राज में एक मंत्री परसद और इसके सीज पर ये आपका मुख मंत्री होगा जिस तरह से राष्टपती को सलाय देने के लिए पिधान मंत्री होता है लेकिन राजपाल की विवेक संबन्दी कारियों पर वह मंत्री परसद की सुझाओ लेने के लिए बात नहीं होगा अनुचेद 164.1 में मुख मंत्री की नियुक्ति कादिका राजपाल को दिया गया अनुचे 213.1 में राजपाल की सत्त में नहीं होने पर राजपाल द्वारा अध्यादिस भी जारी कर सकते हैं जिस तरह आपने देखा होगा कि 113.1 राष्टपती अध्यादिस जारी करते हैं उसी तरह 213 कि ते आपके राजपाल साहब अध्यादिश्ट जारी कर सकते हैं, जब आपका राजविधाय का कर सकत ना चला हो, ठीक है? फिर है आपका राज बिधान मंडल राज बिधान मंडल के अंग आपका राजपाल भी होता है वो बिधान सभा होता है वो बिधान परिशद होता है इसमें तीक क्या होता है जैसे आप लोग संसत का जानते हैं संसत में आपका कौन-कौन होता है जैसे राश्टपती हो गया, लोग सभा हो गया, राज सभा तो इसी तरह आपका राज बिधान मंडल होता है इसमें आपका राज पाल हो गया, बिधान सभा हो का और बिधान परिश्चत हो गया ठीक, बिधान परिश्चत राज बिधान मंडल के दोंग हैं क्या है राज बिधान मंडल के कौन काउन से दोंग है एक आपका बिधान सबब दूसरा बिधान परिचत जैसा कि आप सभी को पता होगा क्या होगा पता कि 370 जब से जम्मू कस्मीर से हटी तो विधान परिशत भी यहां से खतम हो चुकी है इस पॉइंट को आपको याद रखना है पेचे भी बता चुका हूँ फिर से आपको बता देता हूँ क्योंकि इससे कुश्चन्स आपका जम्मू कस्मीर से अभी कुश्चनों तक महत्पूर बना रहे है वो कुश्चन्स अकसर आती रहेंगे क्योंकि यह चर्चा में बहुत देखा गया तो 370 जैसे ही खतम हुआ तो यहां दो राज्यों का गठन किया गया तो जो आपका जम्मू कस्मीर होगा इसमें आपकी विधान सभा होगी क्या होगी विधान सभा दिल्ली जैसी और जो लद्दाफ होगा इसमें आपकी विधान सभा नहीं होगी याद रखेए ठीक है तो विधान परिशत योगत राजी जो आपका बिहार है फिर आपका उत्तर उत्तेश है करनाटक है महराष्ट है और उसके बाद आंध परिश है और तेलंगाना है जो आपका जम्मू कस्मीर था इसे अब खतम कर दी गई है तो बिहार उत्तर परिश करनाटक महराष्ट आंध विधान परिशत बच्ची भी है ठीक है उडिशा भी बात करता रहता है मद्ध परिश भी बात करता रहता है तो यह बात करते रहते हैं जब गठन होगा तब आप लोग देख लेना करेंट में ठीक है जुड़े रहना वर्ष 2010 में तमयलाडू में विधान परिशत सर्जन करने के लिए संसद में अधिनियम लाए गया परन्तु कुछ कानूनी ब्योधान के कारण यह लंबित है अता भारत में अब आपकी 2020 की बात कर रहा हूं जून 2020 में लोग देख रहे हैं तो याद रखिए 6 विधान परिशत की सदस्संख्या बिधान सभा की सदस्संख्या की एक तहाई से अधिक नहीं होनी चाहिए कम से कम 40 होनी चाहिए कितनी कम से कम 40 और या फिर उस राजगी बिधान सभा की सदस्सों की एक तहाई से जानदा नहीं होनी चाहिए बिधान परिशत के एक बटे 6 जो सदस होते हैं इन्हें आपका राजपाद मनुनीत करता है विधान परिशत के सदसों के लिए नियूंतम आयू आपकी 30 वर्स रखी गई विधान परिशत को आप लोग उसी तरह से ले सकते हैं राजसभा की तरह ठीक है एक तरह से राजसभा ही ये विधान मंदल में अधिल फरिशत के सदसों का कारकाल च्छे वर्स का होता है कितने च्छे का रिखान परिशत की गढ़पूरती के लिए कम से कम 10-9-30 विए जैन किन्थ雨étais के गठ़न की वे विवस्तावं की अनुश्षथ एक सो उन सतर में है तो यह भी आपका questions कई बार वन चुका है उसे तो बिधान परिशत के गटन की विवस्ता समिधान की किस अनुचेद में बढ़े थे तो यह है आपका 169 तर क्योंकि आप देखते हैं कि कई राज आपके इसे सहजन की गाहत यानी की बनाने की बात करने लगते हैं मेट आने जिवाद तो आप लोग इसे याद रख सकते हैं जम्मु कश्मीन में बिधान परिशत की सदस्वों की संख्या 36 थी कितनी थी 36 थी राज बिधान सभा की गटन का प्रावधान आपका आर्टिकल 170 में है किसमे 170 में और बिधान परिशत का 170 में राज बिधान सभा की सदस्वा संख्या अधिक्तम आपकी 500 हो सकती है नियूनतम आपकी 60 हो सकती है लेकिन यह अपबाद भी देखे जाते हैं आपके जैसे सिक्क्यम हो गया ठीक है यहां तो आपबाद भी देखे जाते हैं गुआ हो गया कि देख लिजिए अपबाद के रूम में आउना चल्पेदेश हो गया मेजोरम हो गया गुआ कि विधान सभाओं की सख्या 40 है और सिक्क्यम में आपकी बत्ती से तो यह अपबाद में बने रहते हैं विधान सभा का कारिकाल आपका पांच वरस होता है जो आपके पहुशने आएंगे आपके उसके बाद 5 साल के लिए गायव हो जाएंगे पांस साथ बाद दुबारा चुना होगा तब थिर आपके सामने हाथ जोडने के लिए आ जाएंगे विधान सभा में निर्वाचित होने के लिए नियूनतम आई आई उनकी 25 वरस होने चाहिए या मुना की पाद काल में होता है जैसे आप ने देखाऊः राश्पदीसासना लगता है या फिर राश्टि ि आपकाल तो केंद को राज्य की विशाय में भी कानूर बनाने का दिकार दे दिया जाता है राज्यों से चीन कर विधान सभा के सदस हैं विधान परिशत की एक तहाई सदसों का चुनाओ करते हैं जो विधान परिशत की सदस हैं इनकी एक तहाई सदसों का चुनाओ आपके विधान सभा क सदस करते हैं राजी की कारिपाली का बिधान सभा के पिती उत्तरदाई होती है राज साकार का बास्तवी पिधान कौन होता है मुखमंत्री जिस तरह से कहन दिखा होता है आपका पिधान मंत्री उस तरह से आपका राजी का मुखमंत्री होता है अगर हम लोग मुखमंत्री की बात करें तो मुखमंत्री की उनियुक्ति आज का राजपाल करता है आर्टीकल 163 के अमसार किसी सजा यापता व्यक्ति 2001 में सर्वोच नियालाय का नेटे दिया गया को मुखमंत्री पत के लिए आयुक माना गया यानि कि कोई सजा प्राप्त व्यक्ति है सजा यापता व्यक्ति तो उसे मुखमंत्री पत के लिए नहीं बनाया जा सकता है आयुक नहीं है राजपाल राजबिधान सवा में बहुमत्र प्राप्त दल्व की नेता कोई मुखमंत्री नियुक्त करता है जिसके पास बहुमत होता है उसी को नुख करता है आप ने देखा होगा महराष्ट में इस्थिति कि कि किसी को भी दल को यानि कि पहले गटवंदन था सिपसेना और बीजेपी में तो जंता ने उन्हें बूट दिया उन्हें बहुमत भी दिया लेकिन किसी भी कारणवस कांग सिपसेना और बीजेपी में आपकी नहीं बनी और वो अलग-अलग हो गया तो सबसे पहले राजपाल ने बीजेपी को बुलाया था फिर उसके बाद सिपसेना सर्थपवार को उसके बाद आपके तीसरे नंबर पर था आपका ए सिपसेना तो इन्हें बुलाया सिपसेना औ पिर दूसरे नमबर पर जिसके पास सीटे हैं उसे बुलाएं इस तरह से बुलाते हैं कि कोई अगर उसे राजपाल को भरोसा है कि ये बहुमत की सरकार बना सकता है तो उसको भी नामित कर सकते हैं चाहे वो बिधायक हो या ना हो ठीक है लेकिन उसे मुखमंत्री बनने के 6 महीने के भीतर बिधान परिशाद या फिर बिधान सभा का अध्यक छोना पड़ेगा सौनी सदस होना पड़ेगा ठीक है बिधान मंत्री की तरह कि कोई भी बिधान मंत्री बन सकता है वर्ष 6 महीने के अंदर उसे सदस बनना पड़ेगा फ ऐसी स्तिति में राजपाल सबसे बड़े दलखी निता को मुखमंत्री नियुक्त कर सकता है या फिर राजपती सासन के लिए सिफारिष करता है मुखमंत्री तद्धा मंत्रियों के सपत आपका राजपाल दिलाता है मुक्यवंत्री अपना पत्याग युद्याग पत्त होता है वो राजपल को ही देता है तो यह थी आपकी राजजी की कहानी अब चलते हैं हम लोग इस्थानिय पिसासन के बारे में बात करते हैं इससे आपका questions हर बार बनता रहता है इसलिए आपको याद रखना है बहुत महत्पूर टॉपिक है आपके लिए पंच्याथी राज बारत में इस्थानिय सासन का जनक आपका लॉड रिपन को कहा जाता है तो आपसे पूँच लेगा questions बारत में इस्थानिय सासन का जनक किसी कहते हैं लॉड रिपन समिधान में पंच्याथ के गटन का प्रावधन आर्टिकल चालीस में दिया गया है आपने देखा था नीती निदिसक तत्यों में यह वही है चालीस आर्टिकल तो पंच्याथी पंच्याथों के गटन का प्रावधन किसार्टीगर में किया गया है? 40 में ये भी आपका questions कई वार बन चुका है समधाइक विकास का अख्रम 1952 में सुरुवात हुआ था बलवंत राय मेर्था सम्ती 1957 में बने थी आपकी बलवंत राय मेर्था सम्ती कब बनी? 1957 में बलवंत राय मेर्था ने तरी स्थरिये विवस्था बाली पंच्याती राजविवस्था की सिपारिश की थी जिसमें आपका जिला पंच्यात हो गया गिराफ पंच्यात हो गया और पेखंड पर जो आपका जनपत्ति पंच्यात होता है पंच्याती जो आपका राज अदिनियम है यह आपका 2 सेप्टमबर 1969 को पारिद किया गया पंचयाती राजविवस्था का आरम आपका 2 अक्टूबर 1969 को होता है सबसे पहले आपका राजिस्थान की नागोर जिली में किया गया था इसका इसे लागू किया गया था करन लगी कुस्टेंजS कई बार पूंचा जा चुका है सबसे पहले कान किया गया था दो अक्टूबर 1969 को ज्राजिस्थान के नागोर जिली में असोग मेधा सम्थी का कठण आपका 1977 में किया गया था थोंगान सम्थी का उननीश सो 1888 में किया गया था राजीब गांदी ने किया था इसका बठा तो याद रखना असोग मेहता सम्थी 1977 थुंगन सम्थी 1988 25 अपरेल 1923 को पंच्याती राज अनियम अस्तित में आया था जो आपका तेहतरवा सम्थान संसुधान रंदीनियम 1992 यह पंच्याती राज सम्मंदी थे ठीक है पंच्याती राज विदेयक द्वारा भारती सम्थान की भाग 9 में अनुचे 243 का से रड़ा तक तथा 11 अनसूची भी जोड़ी गई यह आपकी तेहतरवे सम्थान संसुधान द्वारा इन सभी प्रावधानों को याद रखिए तेहतरवा सम्थान संसुधान आधिक लिए नुशार पंच्याती राज की इत्तरी इस्तरी ढाची का प्रावधान किया गया है ग्राम इस्तर पर आपका ग्राम पंच्यात पिखंड इस्तर पर पंच्यात सम्थी और आपका बाद जिला इस्तर पर आपका जिला पईशद होता है पंच्यादी राजविवस्था में सुधारेतू आपकी गठी सम्थिया है तो बलवंत राय सम्थी 1957 यह आपका किरम में लगाने के लिए आ जाती है फिर या इस्टेट PCS पिलिमसे में या सेविल सर्विस में इनका डेट भी पूंच लेते हैं इस तरह से गलत गलत डेट देतेगा फिर उसके बाद आपको सही समलित करना होगा ठीक है तो सही समलित के लिए जोड़ी लगाने क में जाता है असोक मेहता समती आपकी 1977 में बनी बी पी के राय समती या आपकी 1985 में L.M.S. भी समती 1986 में ठीक है याद रखिए आपके उसमें तो वन्डे एक जाम में तो डारेक्ट उंचलेगा कि यह सुग मेता सम्ती किस्षन में वनी तो आपको ज्याद रखना है 1977 में पंचयाती विवस्था कि इस्तर ग्राम सभाथ छेद पंचयात और जिला पंचयात है जन राज्यों की जन संक्यापकी 20 लाग से कम है उन राज्यों में मद्दवर्दी इस्तर यान पंचयात सम्ती को नहीं रखा गया है जिला पंचयात को रखा गया है और ग्राम पंचयात को पंचाइट के सभी सदस Vide अधार पर चुने गया है इन्हें पंचाइट के जो सभी सदस होते हैं इन्हें माधं कर टिंदी उनकी जो बोट डालने की उम्च की बॉत चुकी है यानि की 18 वर्स सभी पंचायत छेत्रों का वेभाजन जनसंख्या के आधार पर किया जाता है आपका ग्राम पंचायत के कस्तादस बनने ही तो आपको 21 वर्स की आई होनी चाहिए यानि कि आपको सीधा समतलब है यगर आप 21 वर्स के हो चुके हैं तो अपने पिदां आग लेकर सरवंच चुनाओ लड़ सकते हैं कि 21 वर्स के कम हूं है सरवंच का चुनाओ नहीं लड़ सकते हैं पंचायतों की अउदी 5 वर्स तक होती है आपने देखा ओगा जब चुनाव होता है तो सराभ पैसे का अच्छा बटवारा होने लगता है तो समझ जाया करिए कि ग्राम पंचयाद के चुनाव आचुके हैं उसके बाद पांस साल तक नहीं आते हैं आपका मुई देखने तो समझ जायेगा कि पांस साल तक इनका करकल चल रहा है और जैसे ही 5 साल खतम होंगे उसके बाद फिर आपके फ्यरों में गिर जाएंगी तो फिर समझ जाया करिएगा कि 5 साल खतम हो चुके हैं यानि कि हम जाग जाएं इनके बिक्टन की तिथी से 6 माय के अंदर चुनाव कराना अनुभार होता है यानि कि कोई सरपंच आपका लटक जाता है यानि कि ऊपर चल वसता है जब हराम का खाती खाती तब भी उसका चुनाव कराया जाता है या फिर किसी और घटना में अगर उसका पद रिक्त हो जाता है तो इसे 6 माय इने की बीतर भरना होगा इस पद को मेरा मानना है पर्सनल कि अगर सरपंच और सचिब इमादनारी से काम कर दें तो हमारे देश की 70-80% समस्याँ खतम हो सकती है क्योंकि उपर का जो भी विधायक होता है, MP होता है, Amelie होता है या फिर आपके पिधान मंतरी, कैमिनेट मंतरी जो भी होंगे इन्हें निचले की सतर की समस्याओं का पता नहीं रहता है निचले की सभी समस्याओं का पता सरपंच सचिब को रहता है क्या नीचे समस्या है, बस ये लोग उपर तक भेजें तो मैंने देखा है कि नहीं भीचते हैं अब जो सरफंच गुंडा गयदी से बन रहा है उसी एमो के साथ सामने जाकर यह थोड़ी बोल पाएगा कभी नहीं उसकी वखाद होगी कि बोल पाएगी सर मेरे पंजयात में काम क्या आया है और थोड़ा यह काम करवाना है वो काम कर कुछ ऑनता हो कि पंजयतों की आर्थिक षितिती की समीच्छा के लिए राजिस्तरी यह विद्दाईव की आपका गठन किया गया है जो आप देखते हैं केंदर साहिम में किंद आयू जो केंद्द सरकार में आपका विद्दाईव होता है राज में भी आपका विद्दाई पंचयायत में अनुसूचित जाती जन जाती सदस्यों के लिए जन संख्या के अनबात में इस्थान सुरक्षित किया गया है यानि कि आपने देखा होगा कि आपकी कई बार पंचयात में आरक्षित सीट आ जाती है महला के लिए आ जाती है या फिर आपकी किसी 2-DIS-K के लिए भी आ जाती हैं पंचायतों में महलाओं के लिए एक दे आ्ए सभी इस तरों पर इस्थान आरक्शित किये पंचायतों में विछडी जातीयों के लिए आरक्षण की विवस्ता नहीं है यह लेकिन अगर आपका राज सरकार चाहये और पंचायतौं के कारेवम सक्तियों का वर्डन आपका ग्यारवी अनुसूची में है ठीक है सम्मिधान की ग्यारवी अनुसूची में पंचायतों के अधिकार आपके 29 विशयों को रखा गया है अब चलते हम लोग सहरी पसातन पर है तो सबसे पहले नगर निगम है नगर पालिका के पयार सबसे पहले देखते हैं नगर पंच्यात इसमें आपका ग्रामिट चेत्रों का परिवतन नगर चेत्रों होता है जो आपकी पंच्यातों से उपर उठ चुके हैं उन्हें नगर पंच्यात में सामिल कर दिया जाता है फिर आपका नगर पंच्यातों से उठ चुके हैं छोटे नगरों के ल 1687 में की गई थी इसे याद रखिए कई भी पूंच लेता है सरपिथम नगर निगम की स्थापना कहा की गई थी मद्रास में कब 1687 में नगरों में इस्थानिय सोसासन उपलब दिकाराने के लिए आपका 74 समिधान संसुधन अधीनियम 1993 में पारिद किया गया तो 73 वापका 65 से संबंदी था 74 वापका नगरों की स्थानिय सोसासन से संबंदी थे भारत में नगर की पिसासन के लिए सरपिथम किसी संस्ता का निर्मान मद्रास में किया गया था 1793 की चार्टर एक्ट में मद्रास कलकत्ता बंबई में नगर निगम की स्थापना आपकी हुई थी चोहतरवा समिधान संसोधन अधिनियम आपका 1 जून 1993 से लागूर हुआ था याद रख सकते हैं चोहतरवे समिधान संसोधन के द्वारा इसमें आपका भाग नौ कौन सा भाग नौ जोड़ा गया था भाग नौ जोड़ा गया था और भाग नौ के में अनुछेद आपका उस्तब 243 ता से याच्छा तक रखे गए हैं इसमें चोहत्तरवे समिधान संसोधन अधिनियम में बारवी अनुसूची तथा अठारह बिसे रखे गया हैं ग्यारवी सब्सक्राइब करते नगर से स्मंदी था Audion से नगरिये सादसंदि दैंखी सबसे बड़ी नगर नेखम होति है इस चोटी सबसे नगर पंस्थाइब जिन नगरों की आबादी 3 लाग या उस्ते अधिक है वहाँ बाड समतियों का गठन भी किया जाता है वैस्क निरवाचन या पित्यक्ष मद्दान द्वारा नगरपालिकाओं का गठन होगा कई चित्रों में अभी भी नगरपालिकाओं का गठन वहां के मेंबर करते हैं मेंबरों को आपकी जनता चुनती है और जनता चुनती है और मेंबर आपकी नगरपालिका के अध्यक्ष को चुनती है अनसुचित जाती और जन जाती के लिए जनसंग के अनुपाद में इस्थान आरक्चित किये जाते हैं महिलाओं के लिए आपकी एक्तियाई इस्थान आरक्चित हैं नगरपालिका काल आपका 5 बस होता है कितना 5 बस नगरपालिका के विक्टन के यानि की अगर इरेक्थ हो जाता है तो आपके 6 महीने के भीतर इसका चुना कराना अनिवार होता है कई गिराप पच्चयात्मों को मिलाकर आपका पिखंड बनता है पिखंड का पिथान पिखंड विकास अधिकारी यानि की बीडियो होता है जिसकी आप लोग अक्सर तयारी भी करते रहते हैं बीडियो पंचया सम्थी का सचिब आपका पिखंड विकास पदाधिकारी होता है पंच्या सम्दी का मुख्याल है आपका पिखंड में होता है कहां पिखंड में नगर पालिका की परिशत के सदस्तों को पार्षत कहते हैं आपके मुखली का भी पार्षत होता है यह वही है नगर पालिका की स्थापना के लिए कम से कम आपके 40,000 आबादी होनी चाहिए नगरपालिका की अध्यक्ष का चुना और नगरपालिका की पार्षद अपने सदस्तों से करते हैं समझ में आया कि सदस्तों यानि की पार्षदों को चुन लिया किसने जनता ने यह पार्षद नगरपालिका की अध्यक्ष को चुनेगी नगरपाली का सदस बनने की नियुणतम हावी आयू आपकी 21 बर्स होनी चाहिए कितनी 21 नगरपाली का परिशाद की नियुणतम सदस संख्या आपकी 10 होनी चाहिए 10 नगर नेगम का अध्यक्ष महापौर कहलाता है नगर परिशाद की सदस से अपने मैंसे किसी एक मेयर यानि की महापौर और उप मेयर यानि की उप महापौर का चुनाव करते हैं कि जिस तरह आपने देखा हुगा मुक मंत्री फिर उप मुक मंत्री होते हैं यह वही है अब इसमेंसे आपका कुष्टेंस बनता रहेता है हमेचे इसमें आप लोग एक बात हमेचा याद रखने है क्या बिल और संसोधन में अंतर होता है क्या होता है जैसे आप समझ सकते हैं जो अभी एस्टी एस्टी गा दस वर्स के लिए रिजर्वेशन और बढ़ाये गया आपका वो आपका सम्मीधान संसोधन है एक सो चारवा कौन सा एक सो चारवा और बिद्धेयक बिल कौन सा है एक सो चब्वीस वा 126 क्या होता है कि बिल आते रहते लेकिन सभी बिल आप लोग जान तो इसलिए जो बिल पास हो जाता है वह यही संसोधन होता है तो इस तरह आपका एक सो चारवा संसोधन अभी तक बिल आपके 126 आ चुके और आते रहते हैं इसमें कोई सक नहीं है आने भी करेंट से जड़े रही है आप लोग तो उसमें आते रहते हैं लेकिन आपको करेंट में जर्चा में रहता है यह इक बात अब दूबसे लिजी अच्छी तरह再 की आप लोगार और कर टो करना सीखें कि बंते कहांसे आदश'? मियां कुप लें अगर आप questions नहीं पगरना शीपाए तो kush नहीं पाइंगे तो आपको समझना है कि कुरेंट अससे कुष्चेंस बन सकते तो औえて आपको याद रखना है तो हम लोग सबसे पहले पहला समीधान संसुधन देखते हैं इससे questions आपका बनताा है तो पहला समिधान संसोधन कभगा उन्नीस सो इंग्यावन में इस संसोधन अधिनियम द्वारापकी अनुछेद 15-19-85-87-174-176-340-374-376 में संसोधन किये और दो नए अनुछेद 31 का और 31 का और नभी अनुसुची को समिधान में जोड़ा गया इस संसोधन अधिनियम द्वारा किये गए मुख प्रावधन क्या क्या थे इसमें याद रखिये गए नभी अनुसुची आपकी पहले समिधान संसोधन 19-19-51 में जोड़ी गई अनुछेद 31 का को जोड़कर जमिधारी पिथा के उन्मलन को बैधानिकता पिदान करकी तथा अनुछेद 31 का को जोड़कर या प्रावधन किया गया कि समिधान की नभी अनुसुची में सामिल किये गए अधी नेमों की बैधानिकता को नियाले में चुनोती नहीं दी जा सकती है यानि कि आपने देखा होगा तमिलाणू में जो आरक्षण की बेवस्था थी वो 59% पहुंच गई तो इसे नभी अनुसुची में डाल दिया तो कई ऐसे का इस दोखी अगर बात करने तो इसमें संसुधन करके लोग विवस्था विदेशी राज्यों से मैत्री संबंद तथा अपराद के उद्दीपन की आधार पर बाक एवं अभिव्यक्ति की सुतंता पर रोक लगाईगी यानि कि सीधा सा मतलब है कि बाक वाक अभिव्यक्ति क मतलब यह नहीं है कि आप जाके पब्लिक प्रेस में गाली देने लगे अपराद करने लगे या फिर किसी विदेशी राज्यों से मैत्री संबंद के विशह में कुछ उल्टा सीधा भोलने लगे तो यहां आपकी जो बाक वहां कि विव्यक्ति की सुतंता मिली हुई वाक की यह आपकी खतम हो जाएगी तो याद रखे आपके अधिकार वहीं तक हैं जहां तक दूसरे के अधिकारों का हस्तचेप नहीं होता है आपके अधिकारों यानि कि दूसरे के अधिकारों का अतिकरमर्द नहीं होता है जैसी आप सोचें कि आपको पब्लिक प्लेस में बैठ करने की संगठन बनाने की चूट मिली भी है आपका मौली का अधिकार है आप जाके बनाने लगें आतंकी संगठन कोई संगठन तो आप पर याद रखिए आपके अधिकार को जाएंगे अनुच्छे 15 चायर को जोड़कर सामाजी सामाजिक तता सेक्चेड दिरिश्टी से पिषड़े हुए लोगों के संबने में में सेस्कानूट निर्माध है तु दराज्य को अधिकार दिये गए तीक है पर आपका समिधान का दूसरा संसुधन यह आपका 1952 में हुगा इस संसुधन दिनियम द्वारा अनुचेद 81 एक खाव में संसुधन करके 1991 की इंक्यावन की जनगर्णा क्या कार्ड आक्णों क्यादार पर लोगसभा की दिक्तम सदस्संख्या निश्चित की गई लोगसभ सदस्सों की ठीक है समिधान का तीसरा संसुधन अदिनियम उन्निक सो चंवन इस अदिनियम के द्वारा समिधान की साथवियन सुची की तीसरी सुची संबर्ती सुची की प्रविश्ट में तैंतीस में विस्तार किया गया जिससे आवस्तक्ता पढ़ने परसंग सरकाल आवस्तक बस्तूं के उत्पादन आपूर्ती और वित्रन के संबंद में कानून बना सकती आपकी समिधान का चौतरा संसोधन होता है आपका 1955 में इस संसोधन द्वारा अनुचेद 31 और 31 का और 305 में संसोधन करके यह विवस्ता की गई कि यदि राज्य सारोजनिक प्रियोजन के लिए कानून द्वारा किसी बैक्तिकत संपत्ती के अर्जन के लिए पित्ती कर निर्धारन का अधिकार प्राधिकार को पिदान करती आगया तो पर आधिकाल द्वारा निर्धारिट पिती कर गुन्यालाय में चुनोती नहीं दे जा सकती है यानि कि सीधा सा मतलब है या दिराज सार्वजन फेवजन के लिए कानून द्वारा किसी व्यक्ति की संपत्ती को जप्त करती है तो उसके आधार पर इसके खिलाब कोई सुप्रीम कोर्ट में या किसी भी कोर्ट में चुनोती नहीं दे सकता है याद रखे वैसे इस तरह की जो भी जमीन ली जाती है आपको उसका मुआपजा भी दिया जाता है अच्छा खावजा दिया जाता है समिधान का जो पांचवा समिधान संसोधन होता है यह अधिनियम 1905 में होता है इस विधान संसोधन द्वारा अनुचे तीन में संसोधन करकी यह विवस्ता की गई कि राज्यों की सीमा में परीवर्तन करने के संबंद में राज बिधान सभा को अपने राय पेगट करने का जो अधिकार समिधान द्वारा पिदत है उसके बारे में राय पेगट करने का समय राष्टपती द्वारा निश्चित करती आ जाए यदि राष्टपती द्वारा बीहित समय सीमा के अंतरगर राज बिधान सभा अपनी राय अगेर सामय समध्वाइब कानुन बना सकती इसका सीजा सा मतलब नाम बосьमार करना हो उसकी सिमा नियutमकर नहीं करना हो इसकी उत्वी में सल्फाय तो ली जाती हैं लेकान इस सलाह को मानना ना मानना द्राष्टवती पर होता है तो समझ सकते हैं कोई मतलब भी नहीं रहता है अगर राजय सरकार मना भी करें तो भी कुछ नहीं कर सकता है उसकी राय मानी ही नहीं जाती है राष्टपती पर निर्भार करता है कि वो माने या ना माने समिधान का छटवा संसोधन अदिनियम 1956 में होता है इसके द्वारा समिधान की साथ भी अनसूची की पिथम सूची संग सूची में संसोधन करके एक नई प्रविष्टी बानवे का को जोड़ा गया इसके द्वारा केंद को अंतराजी क्रे बिक्रे के संबंद में कानून बनाने का दिकार दिया गया इसके अत्रिक सद्सोर्दन कःच संख्या में विड़ की गगई उच्ष न्याज हुन को उच्ष संख्या बढ़ती रही है तो यह उसी से इत्म्मदी थे आपका पर आपका समिधान साथवा संसुधन समिधान में 1956 में हुता है इसके द्वारा समिधान की पित्धमा नुसूची में संसुधन करके राज्यों को 14 और 6 संघराज्य छेतरों में पुनरगटित किया रिया शरू में आपके 14 राज्य थे और 6 संघसाऩ कितने हैं 2020 की बात कर रहा हूं अभी कितने हैं और आप जब इस क्लास को देख रहे हैं उस समय कितने है अब बता सकते हैं क्योंकि हम लोग ने पीछे भी भी बात की हुई है कि अभी कितने हैं बर्गपन में फिर आपका समिधान का आठवास संसुधन अधिनियव 1960 अनुसुचित जाती और जन जाती को आरक्षिन विवस्था में बिस्तार और आंगले भारतिये पिती निद्धी की लोकसभा एवं विधान सावा में दस बर्ष के लिए बिधी अर्थात 1970 तक बढ़ा दिया गया यह जो आपका लोकसभा में मनुनिक किये जाते ना आंगले भारतिये दो आंगले भारतियों को राष्टपती और अनुसूचित अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के लिए जुआरक्षिन की विवस सभष की नौबा संसोधन अदिनेयं उननी सो साट में होता है इस संसुधन द्वारत पाकिसतान के मत भूमी हिस्ताद्रान के लिए किये गए समझेणों में पूर्ध्गाली अंत में छित अंतता चेत्रों जैसे दादरा नागरहवेली को भारत में सामिल कर उने केंद सासित पिदेशों का दर्जा दिया गया आपने देखा होगा कि पुर्तगाली सबसे पहले भारत आये और लाश्ट प्रिंट 1931 तक भारत के कुछ हिस्सों पर जैसे दादरा नागरह पुर्वेली गुवा इन पर 1931 तक इनका कब्जा बना रहा है उन्नीस एक सट में इने खारी करके लिए लोग गए हुए फिर आपका समिधान का गया रहवा संसोधन ये भी 1961 में होता है इस संसोधन द्वारा प्रावधन किये गए राष्टपती या उपराष्टपती के चुनाओ को इस आधारवच चुनाओती नहीं दी जा सकती है कि निर्बाचक मंडल अपून है तथा उपराष्टपती के चुनाओ के लिए संसत के दोनों सदनों की सेक्त बैठक बोलाना आवस सक्या एक फिरावधन किये गए संसुधन द्वारां फिरे आपका बारेवार संसुधन उननी सो बासट में होता है इस संसुधन द्वारा गौवा दमन्दूइब को भारत के संग राज्चेत पर गोसित किये गए गयार इसके द्वारा नागालेंड को राज्जी की सेड़ी में रखकर संभीधन की पितम अ 31 का को अंत्ता इस्थाफित करके नागालेंड के संब्द में विसेश प्रावधान किया गया तो 371 किस से संब्द देते नागालेंड से तीक है याद रखिए पर आपका संमिधान का 14 अबा संसोधन अदिनिया एवी 62 में याता है 1962 में इसके द्वारा फंडी चेरी पुदू चेरी कुभारत कंग और संगराज चेत में विधान सभा और मंत्री परिशत की स्थापना का अधिकार दिया गया अंचेत 249 का कुलोड का फंडी चेरी के लि और पुदू चेरी में भी आपकी पुदू चेरी में भी आपकी विधान सभा होती है और तीसरा आपका नया राज बनता है संगसासित राज जिसमें विधान सभा है जमुकसमीर इन तीनों राज्चों को छोड़कर बाकि जो संगसासित पिदेस हैं उसमें आपकी विधान लोग से लेकिन उपर आजपाल की तरह होता है राजपाल की तरह कि फ्रयाव का समिधान का पंदरवा संसोथन अदिनियम 1963 में आता है इसके द्वारा उच्छ न्यालेयों की अधिकार्ता में विद्धी की गई और उच्छ न्यालेयों के न्याधीसों की सेवा निवित आयू क साट वर्स से बढ़ाकर बासट वर्स कर दिया जो उच्छ न्याले किन्यादी सुगा करती थी इनकी पहले रेटायर किया यू साट वर्स हुगा करती थी तो पंद्रवे समिधान संसोधन द्वारा इसे बासट वर्स कर दी गई ठीक है याद रखिया आप लोग समिधान का सोलेवा संसोधन अधिनियम 1963 इस संसोधन द्वारा निमलिकी प्रावधान किये गए क्या क्या इसमें किये गए राज्य की संपिर्भूता तथा अखंडता की रख्चा ही तु राज मुहल अधिकारों पर युक्ति युक्त निर्वंधन लगा सकता है या वंधनी की पावंदी लगा सकता है किसी भी राज्य के भारत संग से पिथा कोने या संग को भंग करने के प्रयास को अवेदभूसित कर सकता है यानि कि आपका सीधा समतलब है कि राज भारत सी अलग नहीं हो सकता है कुई भी राज किसी भी कितना भी चाहिए संसत तथा राजविधान बंडल के सदस्वों को भारत की अखंडता बना रेखने तथा प्रवोत संपन्डता की रक्षा की सपत गहड करनी होगी फरे आपका समिधान संसोधन अधिनियम सत्तरवा समिधान संसोधन इसमें क्या विवस्था की गई यह आपका 1964 में होता है इसके द्वारा नभी अनसूची में 44 अधिनियम जोडे गए संपत्ति के अधिकार कुश्पष्ट किया गया यदि भूमी का बाजार मूल बात और मुआपजा ना दिया जाए तो ब्यक्तिकत हितों के लिए भू अधिगर्ण पिति बंदित है यानि के यहां से आपका मुआपजा की विवस्था कर दी गई पहले अगर राज जिचा है एता किसी की संपत्ति से अधिगर्ण कर सकता है ले सकता है और कोई उसके खिलाब किसी भी रोट में भी नहीं जा सकता है। मुआज्या देना अनिबार करती है ठीक है फिर आपका समिधान का संसोधन अठारवा यह आपका 1966 में होता है इसके द्वारा अनुशे तीन का को जोड़कर या पिरावधान किया गया कि संसत की किसी राज्य या संग राज्यत की एक भाग का गठन कर सकती है तथा पंजाब को पुनरगटिक करके पंजाब इवा ह्रयाणा राज तथा हेमाचल संग राज्य छेत की स्थापना की गई ठीक है फिर आपका समिधान का 19 वा संसोधन यह आपका 1966 में होता है इसके द्वारा निर्वाचन न्यादी करनों को समाप्त करके विवस्था की गई कि निर्वाचन स संभिदान का 20 वा संसोधन यह भी आपका 1966 में होता है इसके द्वारा जिला नियाले में में नियादीसों की नियुकती तथा इस्थानांतरणों की को बैदता प्रिदान की गई और अनक्षि 233 का को इसमें जोड़ा गया 233 को और यह आपका संभिदान 21 यह आपका 1967 में होता है आठवी अलसूची की राजभास तिमें आपका सिंधी भासा को जोड़ा गया इस तरह 15 मी भासा की रूम में आपकी सिंधी सामिल के गई मूल समीधान में आपकी चौदे भासा हों भासाइं थी आटवी अलसूची में और जो जितनी ये भासा हैं जोड़ींगे जिस समीधान संसुधन द्वारा इन्हें आप लोग याद रखिए क्योंकि इनसे भी आपका questions पूंच लिता है अब पूछेगा कि सिंधी भासा को कब जोड़ा गया उन्नीस सरस्ट में किस समीधान संसुधन द्वारा 21 वे समीधान संसुधन द्वारा इसके द्वारा मेगालरा राज्जी की स्थापना की गई और अनुचे 244 का 371 खा 275 वन खा जोड़ा गया आसम से यलग करके आपका मिगाले मनाई गया तरह आपका समीधान का 23 वा 23 यानि कि 23 संसुधन अधिनियम 1989 में यह होता है इसके द्वारा अनुची जातियों अनुची जन जातियों आंगल भारतिये पिती निदी के लिए लोगसभा और विधान सभाओं में आरक्चन किया दी को फिर से 10 वर्स तक के लिए बढ़ा दिया गया पहले आपका बढ़ाएगा 10 साल के लिए फिर आपका 1989 से च पहुँच गया बढ़ाएगा ठीकर फिरय आपका 24 वार समुधान संसोधन यह आपका 1971 में होता है इसके द्वारा अनुची तेरे में खंड चार को जोड़कर तता अनुची 368 को संसोदेत करके संसद को समिधान संसोदन की आसीमित अधिकार दिया गए जो भी आपका संसोदन होता है अर्टीकल 368 की तहती होता है समिधान का 25 वा समिधान संसोदन की बात करें तो इसके तहत क्या क्या हुगा यह आपका 1971 में होता है सब्बत्ति के मूगल अधिकारों में कट्टोती की गए अनुछित 49 खा और गा मेवायडे निदेशक तत्तों को पिरभावी करने के लिए बनाईगी किसी भी बिदी को इस आधार पर चुनोती नहीं दी जा सकती है कि अनुछित 14-19-31 द्वारा अनिशित अधिकारों का उलग अधिकल 14-19-31 का हनन होता है तो इसमें आप चुनोती नहीं दे सकते हैं इसे लागू करते समय ठीकार्यापका 26 सभा संसुधन अधिनियम यह आपका 1971 में होता है इसके द्वारा भूदपूर्ड भूदपर्व नरेसों के विसेस अधिकार पीवी परस के अधिकार को अधिकारों को समाप्त कर दिया गया इसके तरह याद रखिए 26 वा है जो विसेस सोभिधाय में लिए हुई थी नरेसों यानि के बड़े घरानों को उन्हें कर दिया गया चलते हैं 27 वे समिधान सत्सोधन की यह आपका 1971 में होता है इसके द्वारा भारत के पूर्वी राज्यों का पुनर गठन करके तीन नए राज में गालाये मड़ीपुर और तिपपुराक और दो संग राज छेत्रों जिन में आपका मिजोरम और अवड़ाचर पिदेश का गठन किया गया तथा मड़ीपुर राज की संबन में बिसेस प्रावधान किया गया और पुर्वत्तर राज तथा संग राज छेत्तों के पिसासन में सहयो समन्माय के लिए पुर्वुत्र सिवांत परिशत की इस्थापना की गई आपकी ठीक है फिर है आपका 28वा समिधान संसोधन यह आपका 1972 में होता है इस संसोधन द्वारा संसत को पिसासनिक सेवाओं के अधिकारियों की सेवासरतों में परिवर्थन करने तथा उनकी सेवाओं को समाप्त करने का अधिकार दिया गया तथा भारतिये नागरिक सेवा के अधिकारियों के विशेस अधिकारों को समाप्त किया गया इसके तरह 28वे समिधान संसोधन की तरह पर आपका 19वा समिधान संसोधन यह आपका 1970 में होता है इस संसोधन, समिधाल संसोधन द्वारा, समिधाल में आपकी नौभी अनुसूची में कुछ अधिनियमों को जोड़ा गया केरल भू सुधार अधिनियमों को इसमें जोड़ा गया बताया ना कि इसमें जो अधिनियम डल जाता था यानि कि जो संसोधन को 1909 अनुफुची में डाल दिया जाता था फिर इसे किसी भी न्यालाय में चुनोती नहीं दी जाती थी उस समय तो इसी का फायदा उठाते थे लोग जो भी राज्य सरकारे हो फिर चाहिए आपकी किवन सरकारो समयधान में आपका 30 वा संसोधन होता है 1972 में इस संसोधन का उत्यस अनुचेत 133 का संसोधन करके उसमें निर्धारे 20,000 रोपेग का मुल्यांकन परिच्छा समाप्त करना उसके इस्थान पर सिबिल कारवाही में उच्टम न्याले में अपील की विवस्था करना जो केवल उच्टम न्याले की इस प्रमाणपत पर ही की जा सकेगी कि उस मामले में सामानमत की विदी का सार्मान पिशन अंदर गत्या और उच्टम न्याले की राय में उस पिशन पर उच्टम न्याले द्वाड़ान नेड़े लिए जाने की आवस्तकता है यह आपका तीसवे समिधान संसुधन द्वारा किया गया 31 बाब जो 31 बाब समिधान संसुधन है यह आपका 1972 में ही होता है इस संसुधन के द्वारा लोगसभा के सदस्तों की संक्या 525 से बढ़ा कर 545 कर दी गई कैंद सासित पिदेशों का पिते ने दे तो 25 से घटाकर 20 कर दिया गया जो अभी वी 20 ही है आप लोग एक समझते हैं होगे एक बात क्या बात समझते होगी कि पहले 525 हुआ करती थी आपकी लोगसभा की अधिक कम सक्या उसे आप 552 कर दिया गया है लेकर बरतमान की बात करें हम लोग तो अभी 545 है आपकी जनमें से 543 चुने जाते हैं और दो आपके अंगल भारती है समझते हैं तो अभी दो भी यह आपकी सीटें खाली ही हैं 2020 में ठीक है भी आँगे देखिए भरती है क्या होता है और याद रखिए अब आपका जम्भू कस्मीरी को भी विभाजित कर दिया गया तो कहने सासे पिदेशों की सीटें भी अब बढ़ें तो आते हैं देखते हैं क्या होता है चुना होंगे उस समय देख लेंगे हम लोग ठीक है 32 समीधान संसुदान की बात करें तो यह 1973 में होता है इसके द्वारा अनुच्छे 371 घा और 371 रणा को जोड़कर आध्यपिदेश के संबंद में विश्च परावधन किया गये तो 371 घा और रणा यह दोनों आध्यपिदेश से संबंदित हैं याद रखिए समीधान का जो 33 समीधान संसुदान है यह आपका 1974 में किया जाता है इसके द्वारा समीधान के अनुच्छे 3101 और 191 में संसुदन करके यह विवस्था की गई कि संसद या पर राजबिधान मंदलों के सदस्यों से बलपूरवक त्याकपत नहीं दिलाया जा सकता है यानि कि सीधा समतलब है कि इनके अधिकारों की बात की गई यहने बिसे सदिकार दिये गए कि कोई आप से जबलजश्टी करे और आपका इस्ठीपा मंगे तो आप नहीं देना ठीक है यहने एक सकती दी गई प्रयापका 34 समीधान संसोदन यह आपका 1974 में होता है इसके द्वारा नौबी अनसूची में कुछ अधिनियमों को जोड़ा गया भू सुधार और भू पट्टेदारी की व्योस्ता की गई ठीक है आपा 35 समजदन संथ यह आपका 1934 में इसके द्वारा सिख्यम को सहराज का दर्जा प्रिदान किया गया और या ओप्रिफे BDI 35 समीधान संसोदन द्वारा आपका ऋप्रिदान नौइक को सहराज आनि की सचराज VI का दर्जा दिया गया था लेकिन जो आपका 35 बा समिधान में सिक्क्यम को संग राज शित का दरज़ा दिया जाता है लेकिन जो 36 बा समिधान संसुधन होता है इसे सिक्क्यम को पूर्ण राज का दरज़ा दिया जाता है वो 22 बा राज बनाया जाता है ठीक है? तो 35 बा में संग सासिस चित और 36 वे में उड़ राज का दर जाना 37 वा समिधान संसोधन ये 1975 में होता है संग राजचिछित अरुणाचल पिदेश में विधान सपा और मंतरी पैसत के गठन की विवस्था की गई 37 वे समिधान संसोधन द्वारा फर आपका 38 वा ये आपका 1975 में होता है इसके द्वारा ये विवस्था की गई कि राश्टपती राजचिपालों तथा उपर राजचिपालों द्वारां घोसित आपात इस्तिती वाले अध्यादेशों की बैधानिक्ता की जाज नियाले नहीं कर सकते हैं यानि कि सिजा ऐसा मतलब था कि वो समय की बात चल ली है जब इंद्रा गांदी सरकार में बैठी कि अगर राजचिपाल राश्टपती राजचिपाल और उपर राजचिपाल आपात लाग आपात काल लागू करते हैं अपने देश में तो उनकी जो इस्तिती ये इसको इस अध्यादेश को आप लोग न्यालय में किसी में नहीं जा सकते हैं समझ नहीं है आप लोग कि कोई पूछ भी नहीं सकता है कि तुमने क्यों आपात काल लागू किया हुए तिर आता है आपका सम्मिधान का 49वा संसुधन अधिनियव 1975 इसमें संसुधन द्वारा यह विवस्था की गई कि राष्टपती उपराष्टपती लोकसवा अध्यक्ष और पिधार्मंत्री के निर्वाचन को न्यालय में चुनोती नहीं दी जा सकती है इसे 44वे समिधान संसुधन द्वारा खतम कर दिया गया था एक बात आप लोग हमें सही याद रखिए कि 42 वे समिधान संसुधन द्वारा जितने भी आपके संसुधन हो गये थे उनमें से अधिकतर कुछ 44 वे समिधान संसुधन द्वारा खतम कर दिया गया था जब भार्ती यानि कि जंता पार्टी की सरकारवनी तो उस समय कर दिया गया और 42 वा समिधान संसुधन आपका इंद्रा गंधी के समय हुआ था इस पर व्यापक परिवयतन किये गए थे समिधान में फिर आता है आपका समिधान का 40 वा समिधान संसुधन यह आपका 1976 में होता है इसके द्वारा नभी अनुसूची में कुछ अधिनियमों को जोड आपका समिधान आपका फिर होता है आपका 41 वा समिधान संसुधन है दिनियम 1906 यह आपका इसमें आनुचे 316 दो में संसुधन करके राज्ची कि लोग सेवायोगों की अध्यक्चों सदस्नों की सेवा निवक्त की आयू को 62 वर्ष से बढ़ाकर स्वरी साट वर्ष से बढ़ाकर 62 वर्ष कर जो आप पहले साट वर्ष में रिटायर होती थे अब उन्हें 62 वर्ष में दे दी गए सबसे महत्पूर आपका अगर संसुधन कोई है तो यह प्यानीस वा समिधान संसुधन 1976 में होता है इंद्रा गांदी के समय आप समझ सकते हैं 1975 से जो 77 का अपात कल था इसे आप लोग जानते हैं कि काला देन कहा जाता है उस समय का बहुत बड़े इस्तर पर लोगों के साथ अत्याचारी किया गया उनकी अधिकारों को छीन लिया गया नेताओं को गई को बंदी के लिए इसकी लिए कागटन किया गया इसम्में ने सो उनत्रम आपकी रराष्टी बैंकॉन को राष्टी करन घ्रांट किया गया बहुत बड़ी बढ़ी है काम की है लेकिन जैसे यह आपातकाल लगाए गया इसमें जिस तरह से व की यहिए प्यट्तियों के अधिकारों का 1977 के पाद चुनाव होते हैं जो उसमें इंद्रा गांधी की हार होती है बुरी तरह से इसके द्वारा सम्मिधान में निम्लिकित परिवर्तन किये गए इसलिए आप लोग इसे मिनी सम्मिधान भी कहते हैं सम्मिधान की उद्देशक्या में आपका पंत निर्पेच समाजबादी और अखंड़ता सब्दों को जोड़ा गए इससे मैं यह निवो लूँगा कि एक बार कुश्चिंस आया है कि एक परीक्षा में आया हजारों बार कुश्चिंस बन चुके हैं और हर परीक्षा में बन लेता है कि पंत निर्पेच सब्दों को के सन्सोधन द्वारा उद देशिखा में जोड़ा घया तो इस सब दों की याद रगी पंत निर्पेच समाजवादी और अखंडता सब्तों को आपका 1976 में जोड़ा गया है 42 वे समिधान संसोधन द्वारा और 42 वे समिधान संसोधन की वेसिस्ताओं की बात करें तो इसमें क्या हुए अनुचेत 31 गाह को जोड़ करें यह पर आउधान किया गया कि नेती निदे सक्तक्तों को पिरवाबी करने के लिए मूलादिकारों में संसोधन किया जा सकता है भाग चार में का भाग चार का जोड़ा गया अनुचेत इंक्याबन का जोड़ा गया इसमें आपके 11 मूल कर्तबों का उलेक किया गया पहले 10 मूल कर्तब भुगा करते थे फर एक को आपके 86 वे समिधान संसोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया इसमें तरह इसके टोटल गया रहे हैं तो याद रखिए इस रूम में 10 थे मूल कर्तब आपके 42 वे समिधान संसोधन द्वारा ही जोड़े गया लोगसबा दथां बिधान सभाओं के कारकाल में एक वर्स की विद्धी की गया क्योंकि आप समझ सकते हैं कि इंद्रा गांदी की गुरिष्टेती चल गई तो इंद्रा गांदी अपने पाले में अपनी सरकार बचाने के लिए एक बर्स की बिद्धी कर दिया, यानि कि 6 साल कर दिया, जो कारकाल अभी 5 साल देखते हैं आप, बिनायकों का और लोकसवासदसों का, उसे बढ़ा कर 6 बर्स कर दिया गया, संसर द्वारा किये गए संसोधन, संभिधान संसोधन को न्यालाय में चुनोती देने से वर्जित कर दिया था, कि उसी का कानूँ मानना है, वही वहाँ का राजा है, वो जर सचाहेगा, वैसा ही होगा, केंद को यह अधिकार दिया गया, कि वह जब चाहे तब राज्चों में, केंदी ये सुरक्चाबलों को तेनात कर सकती, यानि कि आप समझ सकते हैं, इसके तहट आपको के संसर्कार को एक पावलफुल को माल लिया गया को संसत को अधिकार दिया गया कि वह निजधारन कर सकती है कि कौन लाबकापद है या नहीं कि और dessina में कहीं मारवार में बात करता रहता हूं इसक्ट लाफ पत परिभासित नहीं किया गया आपके समविधान में इसले आप उच्छेतम नयाले यानि कि सुक्रीम कोट समय समय पर निधारित करता रहता है इसमें यह भी परावदान किया गया कि संसद और राजविधान मंधलों के लिए गड़पूर्थी आवस्टक नहीं है तो आप एक बटे दस गड़पूर्थी देखते थे वो भी आवस्टक नहीं है किसी भी बैठक के लिए ठीक है तो इस तरह है कि कुछ धाराओं को निरस्त कर दिया गया जैसे नियायक समिच्छा रेठ जारी करने के संदर्व में उच्छतम न्यालेयों और उच्छ न्यालेयों की नियाययक्षित का पूर्णरसयोजन राष्टविरोधी कारकलाप्मों के सम्मद्र में बिदी बनाने की संसत की सकती को हटा दिके इसमें फिर होता है संविधान जब आपकी जंदा पार्टी के सरकार वनती है तो च्छ बालीस बा संविधान संसुधन होता है 1978 में यहीं आपने देखा को अपिस संपत्ती के मूल अधिकार को अटा कर बिदेख अधिकार यानि की कानूनी अधिकार बना दिया ग आपके साथ अधिकार आपको मिले हुए थे शे बचे मूल समिधान में आपके साथ अधिकारों की व्याक्या की गई थे लोकसरबात रथा राजविधान सभाओं की यहुदी पुनाहा पांच बरस कर दी जो इंद्रा गांधी के समझ छे वर्स कर दी थी उसे गठा कर मंत्री मंडल की सलाय को जो से दी गई को पुनाहा मंत्री मंडल की विचारा रथ बापस भेश सकता है तदा पुनाहा दी गई सलाय को मानने के लिए आपका राष्टपती बादिकार हुगा यह हम लोग ने देखा था राष्टपती के समय यह वही है यानि कि मंत्री मंडल क कि सलाय को राष्ट पती एक बार पुना मंत्री मंडल को भेज सकता है कि इस पर विचार कहिए आप लोग अगर उसी सलाय को बिना सनसोधन किए उसमें आपका मंत्री मंडल बापस राष्ट पती के पास बेद देता है तो उसे रास्ट पती को मालने के लिए उपत दोना पड़ेगा त такой? यानि कि मंत्री मंडल तगड़ा है राष्टी आपात काल की उतगोषना तभी करेगा जब उसे कैमने दवारान लिके स्थेफारिस की जानी यानि कि अब राष्ट पती राष्टी आपात की उद्गोष्णा अपने मन से नहीं गर सकता है कि कभी में मों अठाया और बोल दिया कि यह देश में राष्ट पती सासन या राष्टी आपातकाल घोसित किया जाता है अब इसे कैमिनेट द्वारा लिख सकती है इसमें ससक्त विद्रो की कारण की की जा सकती है पहले आंत्रिकसांती सब्थ जो था इसे खतम कर दिये इसकी जवेब पर आपका ससक्त विद्रो का इस्थान दे दिया गया तो यह कहानी थी आके 44 में संवीधान संसोधन की यह 1978 में होता है फिर आपका 45 बाद समिधान संसोधन ये आपका 1981 में होता है इसके दुबारा लोकसभा तरह राज्य विधान सभाओं में अंदुसूचित जातियों जन जातियों के अरक्षन तथा भारतिये आंगल भारतिये के विशेश पिती निदित के लिए 10 बर फिर बढ़ा दी जाता है और इस तरह ये 1990 तक पहुच जाता है फिर आपका 46 बाद समिधान संसोधन ये 1982 में होता है इसके दुबारा कुछ बस्तुओं के संबंद में बिक्री करकी समान धरे और बसोली की एक समान विवस्ता को अपनाया गयर 46 में समिधान संसोधन दुबारा सम्मिधान के 47 वा सम्मिधान संसोधन होता है 1984 में इसके द्वारा सम्मिधान की नौवी अनुसूची में कुछ राज्यों के 14 भूसुदार अधीनेमों को जुड़ा जाता है आपका नौवी अनुसूची में फिर होता है आपका 48 वा सम्मिधान संसोधन यह 1984 में होता है इसके द्वारा सम्मिधान के नौचित 365 में परिवर्थन करके यह विवस्था कीगी कि पंजाब में राष्टपदी सासन की आउती को दो वर्स तक बढ़ाया जा सकता है सम्मिधान का 49 सवा संसोधन होता है 1984 में इसके द्वारा नौचित 244 और पाचवी और छटी अनुसूची में संसोधन करके तिप्पुरा में स्वायत सासी जला परिशत की इस्थापना का प्रावदान किया गया है याद रखने जो पाचवी और छटवी अनुसूची इसके द्वारा नौचित 23 को पुनाह स्थापित करके सुरक्षावलों के मूल अधिकारों को पितिवन्दित कर दिया गया यानि कि आप सोचे कि कोई गुप्त मिसंद चल रहा है और कोई आपका सैंडिक बल कोई मेंबर कही कि मेरा अधिकार है कि मैं किसी को इस गुप्त मिसंद को खोल दूँ तो यहां उसके अधिकार खतम कर दिया जाक्ते है इंक्यावनभा संसुधन अधिनियम 1984 इसके द्वारा मेगालाय नागलाय अरुनाचलपिदी समिजूरम को कि अनुसूचित जनजातियों को लोगसभा में आरक्षण पिदान किया गया नागलाय और मेगालाय की विधान सवाह में जनजातियों के लिए आरक्षण की व्योस्ता आपकी कीगई तर्यापका समिधान का 52 अनुसूदन अधिनियम यह उन्नी सो 85 होता है यह आपके लिए बहुत महत्त्रों रहता है कियो अकसर चर्चा में बना रहता है तो बाबंबाब संत्रोदन गे उन्नी सो 85 होता है इसके दौरा क्या क्या होता है इसके द्वारा सम्मिधान के अनुचित 101, 102, 190 और 102 में संसुधन करके तता सम्मिधान में आपकी 10 भी अनुची ये महत्त्पोने कुझोड का दलबदल कुरोपने के लिए कानून बना लेके यानि कि ऐसा नहीं है कि आप चुनाओत जीते वीजेपी से और जाकर मिल गए कॉंग्रेस में और यहां पर कॉंग्रेस से जीते वाब मिल गए वीजेपी में तो इसके तहत आपकी सदस्ता भी प्रद्द की जा सकती है इससे आप अगर आपका इंट्रेस्ट है इस तरह की समिधान को विस्तार पढ़ने में तो NCRT पढ़िए हमारे साथ जुड़िए वहां क्योंकि यहां आपको केबल वंडेक जाम को दियान में रखती हुए बताया जा रहा है तो विस्तार से बना बता बना मुस्किल है वहां आप लोग जुड़िए सब कुछ बताया जा रहा है बहुत नॉर्मल सब्तों में तरह आपका समिधान का त्रेपनबा संद्मिधान सदसुदा नदिनियम 1986 इसके द्वारा मेजोरम को राजी की सैड़ी में रखा गया और अनुचित 376 को जोड़कर मेजोरम राजी के विवस्ता की इसकी विधान सभा के लिए नियुन्तम चारीस सदस्तों की विवस्ता भी की तो याद रखिए अनुचित 376 को जोड़कर मेजोरम से संब्तित हैं फरे आपका संद्मिधान का इसके द्वार उच्छतम नियालाए तथा उच्च नियालाए कि नियाधिसों की बेतन सर्तों सेवा सर्तों में सुधार किया गया फिर्याप का सम्विधान का 55 संसोदन अदिने में 1986 में होगा इसके दोवारा अरुणाचल पिदेश को राज्य सैंडी में रखा गया और अनुचे 371 जा को जोड़कर अरुणाचल पिदेश के लिए विशेश विवस्ता की गई इसके तैर इसकी विधान सभा सदसों की संख्या 30 निश्चित की गई फिर्याप का समिधान का 56 संसोदन यह आपका 1987 में होता है इसके दोवारा गोवा को राज्य की सैंडी तथा दमर अदुई को गोवा से अलग करके संगराज्चित की सैंडी में रखा गया गोवा विधान सभा की संख्या निर्दारित की गई कितनी 30 फिर्याप का 57 संसुधन अदिनियम 1987 इसके दोवारा मेलाले में जूरम नागलेंड अरुणाचल पितिस की विधान सभाव में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षन की विवस्था की गई फिर आपका 58 क्या है 58 अधिनियम अधिनियम अधिन्धावन वा संसुधन ये 1987 में होता है इसके जारा राष्टपति को राष्टपती को यह प्रमाडिक हिंदी संस्क्रण पेकासित सम्मिधान का प्रमाडिक हिंदी संस्क्रण पेकासित करने के लिए अधिकेट किया गया एक बात आप लोग हमेशा रखें इतने संसुधन है कि हर कोई इन्हें याद करपाना मुस्किल होता है तो आपको क्या यह एक जो चर्चा में रहे हैं जैसे 42 वा होगा 44 वा बावन वा हो गया पहला हो गया इस तरह कि आपके जो भी संसोधन है उन्हें याद रखना है बाकी को आपको यह से दो बार देख लेना है कि अगर कुश्चन से भी बनता है तो आप सौल परने की स्तिति म हो ठीक है आपको कम से कम दिमाग में थोड़ा इतना तो बहुत याद रहे कि आपसे पूचा जा रहा है ठीक है अब है आपका 69 समीधान संसोधन यह आपका 1988 में हुगा था कब 1988 में इस संसोधन के दोवारा राज्ज में राष्टपती सासन को 33 बरस तक बढ़ाने की विवस था की गई 69 समीधान संसोधन के द्वारा फ्रयापका 60 वा इस अदेनिये 60 समीधान संसोधन अदूनियम हुआ 1988 में विवसाय विती रोजगार पर करों की सीमा को 250 रुपे पिती वर्स से बढ़ा का 25 रुपे पिती वर्स किया गया था इसके तरह ठीक है यानि कि टेक्स से सं मंदीत रहा आपका 60 वा समीधान संसोधन फरे आपका 61 यह आपका मत्वून है 61 समीधान संसोधन होता है आपका 1989 में इसके द्वारा आर्टीकल जो आपका 326 है अनुचे 326 इसमें संसोधन करके लोकसभा तथा राजजी विधान सभाओं के चुनाव में मद्दान करने की न तभी आप बोड़ दने के लायक होते थे लेकिन अब 61 समीधान संसोधन द्वारा 18 वर्स कर दी गई से खटाकर 21 वर्स फिर आता है आपका समीधान संसोधन 62 वार यह आपका 1989 में ही होता है इसके द्वाला लोकसभा तथा राज विधान सभाओं में अनुचित जातियों जन 2000 तक बढ़ा दी गई है जो आरक्षण की विवस्ता है आंगल भालतीय के लिए चुने जाते हैं आपके लोकसभा से दो सदस और विधान सभाओं से एक सदस चुना जाता है विधान सभा में और जो अनुसुचित और अनुसुचित जन जातियों के लिए आरक्षण की समिधान मिधान सनसुधन 1,764 में में इसके दवारा पंजाब में राश्यपदी शाषन में विधी की साड़ी 3 साल के लिए कर दिया गया था फर यह आपका समिधान संसो दन 65 वार यह आपका 1990 में होता है इसके द्वारा अनचित 338 में शंसो दित करके अनसूचित जाती अनसूचित जन जाती आयोक की गठिन की विवस्ता की अनचित 348 के तरह फिर आपका समिधान का संसोधन 66 यह आपका उसी 1990 में होता है इसके द्वारा समिधान की 9 अनसुची में कुछ और अधिनियमों को जोड़ा गया 50-55 भू सुधार अधिनियमों को इसमें सामिल किया गया था 9 अनसुची में फिर उता है आपका सरसटवा समिधान संसोधन ये आपका 1990 में होता है इसके द्वारा अनुछे 356 में संसोधत करके पंजाब में राश्कपदी स्यासन की अवधी चार वर्स तक बढ़ाई है कितनी चार वर्स तक ये आपका उसी समय का समय की बात है जब आपके इंद्रा गां समदी की बीच का समय है प्रह समिधान समिधान में 68 संसोधन ये आपका 1991 में होता है इसके द्वारा अनुछे 356 में संसोधन करके पंजाब में राश्कपदी सासन की अवधी पांच वर्स तक बढ़ा दी गई याद रखिए 356 आर्टी का लावका राश्कपदी सासन से संब अधिनियम 1991 69 समिधान संसोधन कब होता है 1991 में इसके द्वारा समिधान में अनुछे 249 का और 249 खा जूड कर दिल्ली का नया नाम राश्किये राध्धान इज्चेत दिल्ली किया गया और इसके लिए 70 कितना 70 सदसीय विधान सभा और 7 सदसीय मंतिरी बर्सत के गठन की बा 1992 में होता है इसके द्वारा दिल्ली पांडी चेरी संगराजी छित्रों की विधान सभाओं के सदस्तों को राष्टपती के निरवाचक मंडल में सामयल करने का प्रावधन किया गया था इसके दिए फिर आपका समिधान का 171 संसोधन यह आपका 92 समीधान इसके द्वारा सम इसके साथ ही आपकी अनुसुचित भासाओं की संख्या कुल अठारे हो गई समिधान का बहततरवा समिधान संसोधन होता है 1992 में ही इसके दोवारा लोकसपा तथा वराज्य विधान सभाओं की निर्वाचन चेतरों की सीमांकन के लिए परिसीमन आयोक की गठन का की बेवस्था की दे फिर आपका समिधान का तेहतरवा संसोधन ये 1992 में होता है इसके दोवारा समिधान के भाग नौ में अनुस्चे 243 का सेड़ा तथा अनुसूची ग्यारेज को जोड़कर संफून भारत में पंच्याती राज की स्थापना का प्रावधान किया एक बात आपको याद रखना जो तेह्तरवा समिधान संसोधन ये आकी पंचायत विवस्ता से संब्दित हैं और जो आपका 74 में ये आपका उननीस्टों तैजाइदान में होता है और ये आपका नगरिये पिसासन से संब्दित है इसके दवारा समिधान में भाग नौ का जोड़ा गया और चे 243 या चा तक जोड़ा गया और बारभी अनोसूची जोड़कर नगरिये स्थानिये सासन को समझानिक स्पारथ तक तथा नगरपालिकाओं भारभी कि अन्सूची में वाडित कोल 18 विसें उपर पिधी बनानी की सकती यानि की कानून बनानी की सकती पिनाखी तो इत्यत्तर आपका पंचाय से सम्मंदिद और चोहत्तरवापका नगडियर पिसासन से संब्ल दीत है ठीक है फिर होता है आपका पचत्तरवा क्या है पचत्तरवा समिधान की 75 संसोदन 1994 में होता है इसके दोौरा किरायदारों और मकान मालिकों की बिच बिबात को सुल्या नहें तो राजियों में टीवीवन लओ की गत्ँन की वे वस्ता की गईए प्रयापका सम्मिधान का 76 अंसोधन अधिनियम 1994 में होता है इसके द्वारा तमिलाडू की नौभी अनुसूची में इसके द्वारा सम्मिधान की नौभी अनुसूची में आमेर की तमिलाडू, बैकबर्ड क्लासिस, सिडूल कास्टर, इसमें आपका टोटल 79 अरक्षित हो गया था तो इसमें आपका इसे नौभी अनुसूची में डाल लिया गया वेखिये इस सम्मिधान सम्मिलाडू में सिक्षर संस्था हो और सरकारी नौकियों में 69 पितीसित आरक्षित की वेउस्था की यह संसुदह नदीनियम 31 अगर्स्त 1994 को प्रभावी हुए फ्रे आपका सदत्तरवा सम्मिधान संसुदह यह आपका 1995 में होता है सम्मिधान में 16 में एक नया उकंड चार का जोड़कर एक उप्पंद किया गया कि जिसके अनुसार राज्य के अधीन सेवाओं में पदोननती के लिए अनुसुचित जाती जन्जाती को आरक्षण पितान किया जा सकता है फिर आपका 78 वा सम्मिधान संसुदह यह आपका 1995 में होता है इसके त्वारा सम्मिधान की नौबी अनुसुची में भूमी सुदार से संबंदी 27 अत्रिक तदिनियम को जोड़ दिया गया ताकि उन्हें मूल अधिकारों के अतिक्रमण के आधार पर आमान नहीं किया जा सकते है इसकार नौबी अनुसुची में सम्मिलित अधिनियमो की कुल संक्या 284 होगी सीधा से मतलब था है सरकार का कि जिसे अगर उच्च न्याले तक ना जाने देना हो उसे नौबी अनुसुची में डाल देजिए आपका काम खतम हो जाएगा फिर चाहे जनता हो कोई भी हो कहीं नहीं जा सकती है फिर आपका 89 सम्मिधान संसुधन या 1991 में होता है इसके द्वारा सम्मिधान में अनुचित 334 में संसुधन करके पचास वर्ष के इस्तान बसाट वर्ष सब्द कर दिया गए इस पेकार इस संसुधन के द्वारा अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती के लोगों के लिए लोकसभा एवं राजजविधान सभाव में आरक्षन की अवधी को तथा आंगल भारतिय वितिने दित को ब संसुधन आपका बार बार होता रहे है समिदानमे से कुछ हिस्सा देती अपनी आयर नसी इस संसोधन के द्वारा दो सब्सक्राइब के खंड ए और दो में के स्थान पर न्या खंड तथा अनुच्छे 270 के स्थान पर न्या अनुच्छ रखा गया जबकि 272 को समाप्त कर दिया गया यह संसोधन आपका एक अपरेल 1996 को लागू से लागू माना गया हूं चीक है सर्यापका समिधान का 81 संसोधन अधिनियम यह आपका 2000 में होता है सन 2000 में इस संसोधन के द्वारा अनुच्छ जातियों और अनुच्छ जन जातियों तथा अन पिचड़े बर्गों के लिए सरकारी नोक्रियों में आरक्छन की ब वर्स में ना भरी जाने वाली बकाय रिक्तियों को एक पिथक बर्ग माना जाएगा और अंगले वर्स भरा जाए गए बहले ही उसकी सीमा पचास पिती सथ से अधिक क्यों ना हो जाए जैसे आप समझ सकते हैं आरक्छे सीटे हैं इस बार नहीं भरी जाती है तो उसे अंग समिधान का 82 बाद संसोधन यह आपका संद 2000 में यह होता है इस समिधान संसोधन के द्वारा राज्यों को सरकारी नोक्रियों में आरक्छित रिक्ति स्थानों की भरती है तो फरवनतियों की मामली में अनसूचित जातियों और जन जातियों की अधीन अभ्यारतियों के समिधान संसोधन यह होता है सन 2000 में इस संसोधन के द्वारा राज संस्ताओं में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षन का प्राउथन ना करने की छूट पिदान की गई फिर अरुणाचल पिदेश में कोई भी अनुसूचित ना होने के कारण उसे यह चूट पिदान की गई थी तो याद रखी अरुणाचल पिदेश में आपका कोई भी अनुसूचित जाती नहीं है एसी फिर चौरासी वा समिधान संसोधन होता है 2001 में इस संसोधन के दोवारा लोकसवात था अबिदान सभाव में कि सीटों में संख्या में बर्ष 25-26 तक कोई परीवर्टन ना करने का प्राहधन किया गया है यानि कि अब यही विवस्ता है कि 2026 के बाद सीटों में परीवर्टन होगा घटाई या फिर बढ़ाई जा सकती है जीकि 2026 तक इसे सीमित कर दिया गया 85 वा समिधान संसोधन है या आपका सं 2001 में होता है इस संसोधन द्वारा सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाती जन जाती के अभ्यारतियों के लिए पदवन्नतियों में आरक्षन की विवस्ता किया गया पईडाम सरू वरिष्टिता का जून 1995 से परभावी मानने की विवस्ता की गया फिर आपका संमिधान का 86 वा संसोधन अदिनियन 2002 में होता है यह अभी आपके लिए बहुत ही मात्मूर है तो इसे याद रखना है आपको क्या इस आपका 2002 में होता है इस संसोधन के द्वारा देश में 6 से 14 वर्स की आयू के जो भी बच्चे है उनके लिए अनिवार और निसुल सिख्चा को मौलिक अधिकार के रूम में मानता दीगी और इसे अनुचे 21 का के अंतरगत संमिधान में जोड़ा गया है तो याद रखना 21 का आपका 86 संसोधन 2002 में जोड़ा गया था इस अधिनियम द्वारा संमिधान के अनुचे 45 और अनुचे 59 का में संसोधन किया जाने का प्रावधान किया गया 59 का में जो मौलिक कर्तब में आपकी उनमें 11 कर्तब इसी के तहर जोड़ा गया था ठीक है फर यह आपका 87 संसोधन यह आपका सं 2003 में होता है इस संसोधन द्वारा परीशीमर में जनसंख्या करादार 1991 की जनगरना के स्थान पर 2000 एक कर दी गई थी संभीधान का 188 संसोधन admire 23rd में होता है इस संसोधन दवारा's स्यसी और करक्री पहला पालता था फिर संभीधान में आप MARKता संभीधान książ कुरुई लेकिन बाद में 2003 में इस iader 2 wells में अलगण कर दो फिर है आपका 90 वा समिधान संसोधन ये आपका 2003 में ही होता है इस संसोधन द्वारा असम विधान सभा में अनुसूचित जंजातियों और गेर अनुसूचित जंजातियों का पिधिनिदित वरकरा रखते हुए बोडो लेंड टेरिटोरियल कॉंसिल चेत गेर जंजाती के लो 2003 में ही होता है दल बल दल बदल विवस्ता में संसोधन के वल संपूर दल के विलेकुमानता कैंद या राजमंत्री परशत की सदस्वाओं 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 की मंत्री मंदल का प्राधों ने यह दस 15 विदीशत से जाना नहीं होगा ठीक है और जहां सदन की सदस संख्या की बात करें तो बारहे होगी अधिक्तम यहां मंत्री बारहे होगी ठीक है जहां 40 सदस हैं विदान सवाद में थरे आपका 92 वास्त विदान संसुधन यह आपका 2003 मे सन्सूधन द्भारहां समिधान के याठवी अनसूची में बोडू, दोग्री, मैतली और संथाली भासाओं का समावेश करने किए साथी अनसूचित भासाओं की कुल 12 हो ग Kolос होगी कितनी 22 यदर की चार वासाइं जोड़ी गाई थी 92 समिधान संसूधन द्वारहां, बात करें हम लोग समिधान में 293 संसोधन द्वारा 2005 में होता है इस संसोधन द्वारा प्सिक्षर संस्थाओं में अनुसूचित जाती जन जाती और अन पिछड़े बरगों के नागरेकों के दाखले के लिए सीटों के आरक्षण की विवस्ता की गई समिधान के अंट्षित 15 की धारा चार के प्रावधानों के अंतरगत की गई थी ये बेवस्ता ठीक है तुरे आपका समिधान में 94 वा समिधान संसोधन नियम 2006 में होता है इस संसोधन द्वारा विहार राज्य को एक जंजाती कल्यान मंत्री नियुक्त करने के उत्तरदाई से म समिधान संसोधन यह आपका 2009 में होता है इस संसोधन द्वारा अनुचे 334 में संसोधन का लोकसवा में अनुसूचित जातियों जंजातियों के आरक्षन आंगल भारतियों को मनुनीत करने समंदी प्रावधान को दस बसों के लिए बढ़ा दिया यानि कि अब 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया था आगे वे एक बार और संसोधन होता है उससे भी देखते हैं हम लोग भी फिर आपका 96 वा समिधान संसोधन यह आपका 2011 में होता है इस संसोधन द्वारा अनुचे 8 में उडिया की स्थान पर उडिया उडिया की संब्द इस्थान पर ओडिया हो गया नाम इसका बदल कर समिधान के 97 वा समिधान संसोधन आपका 2012 में होता है इस संसोधन द्वारा अनुचे 9 में संसोधन तथा भाग नौखा जोड़ा गया इसके द्वारा सहकारी संतियों को एक समिधानिक स्थान और सरक्षण पिदान किया गया इससे आपका सहकार्टा 98 वा संसोधन आदिनियम 2013 इस संसोधन द्वारा अनुचे 3801 जामे संसोधन द्वारा हेदरावाद करनाटक चित को विश्षित करने के लिए करनाटक की राजबाल की सकतियों का विस्तार किया गया यानि कि राजबाल को सकतियां दी गई कुछ ठीए मात् पोने अपका तथा 124 गा को समिधार के नुचे 124 के बाद सामिल किया गया। यह अधिनियम पिष्टावित राष्टी नयायक निकति आयोक के संगटन तथा अधिकार भी तेयार कियाता है। फिर आपका सौबा समिधार जनसुदन यह आपका 2015 में होता है। इसके ताइच पिथा मनसुची को 16 मैं 1974 को हस्तांचरित भू स्वामी भू सीमा के सिमाकन के से समझोते और दिनांग 6 सेप्टमर 2011 को हस्तांचरित करके उसके मूल पत्त की अनुसरन मेहानी कर अधिपत्त को बनाए रखते हुए विदेशी अंताचित की अदला बदली हस्तांत प्योजन को लागू करने के लिए सन्सोधित किया गया इसके द्वार है कि इसके द्वारा मैं भंगलादिश भूमी भारत बंगलादिश भूमी हस्त अंतरन भी किया और आपका समझान का संसोधन 101 यह आपका 2017 हं होता है एक जुलाही Assassin को सम्विधान के अनुचे 246a, 289a, 289a को जोड़ा गया तथा 268a को समाप्त कर दिया गया अनुचे 248, 294, 250, 268, 279, 270, 281, 276, sorry 286, 366, 366 अनुची तथा साथवी अनुची को संसोधित किया गया इस अधिनियव के द्वारा GST विवस्ता, Good and Service Tax अर्थाद बस्तु सेवा कर एक नया कर सामिल किया गया इसमें, इन डारेक्ट टेक्सों को अटाते हुए इसे लाए गया और भी आपके हुए हैं, उन्हें भी बता देते हैं, इसमें आप अपडेट नहीं है, तो आपका जो 102 बाद था, कम सा? 101 बाद तो आपका हो गया किस से समंदित? जी एश्टी से समंदित, ठीक है, 102 बाद है OBC कमीशन यानि की पिछड़ा बरग आयू से समंदित, 102 बाद, 130 दिन बाद है आपका रेजर्वेशन 10 पिती सत, सामान ने, जो व्यक्ति हैं सामान में जाती कि, उनके रेजर्वेशन से समंदित है, 104 बाद आपका जो समिनार बा साने की वह उस्ता की गए, 104 बाद में, और आंगे जो भी होएंगे, होते रहेंगे, उन्हें हम लोग देखते रहेंगे, ठीक है, तो यह आपके मात्पोन जितने भी संसोधन हुए, उनके बारे में देखी हम लोग है, अब आपको क्या करना है, कि सभी अनुश्विद्यों को रख लेना है, ठीक है, क्रम में दिये जा रहे हैं, तो आप इन्हें एक से दो बार पढ़ने अच्छे से, उन्हें किसी भी तरह से याद रख लें, क्योंकि अधिकतर कुर्श्विद्यों आपके इसी चेत से बनते हैं, तो पहला भाग हम लोग देखते हैं, पहला भाग इसमें दिया गया है, संग का नाम और राजचेत का बर्डन किया गया है, अंचेत जो आपका दो है, नए राज्यों का प्रिवेश या निर्मार से संबंदी थे, नए राज्यों की गठन से संबंदी थे, दो का जुडा गया तो इसी हटा दिया गया, यानि की रद्यकत दि नए राज्यों का निर्माड और बारतमान राज्यों की चित्रों सीमाओं तथा नामों में परिवर्तन की बात की गई है तो ये जो दो है आपका इसमें नए राज्यों का प्रवेश यानि कि जो भारत की राज्य नहीं है भारत का छित नहीं उनकी निर्माड की बात कर रहा है और जो article 3 है इन नए राज्यों का निर्माण बरत्मा राज्यों के छेत्रों सिमाओ और नामों में परिवर्तन एक राज जैसे आपका मद्ध पिदेश से चातीस गड़ा लग किया गया उत्तर पिदेश से उत्तरा खंड अलग किया गया तो आपका article 3 अनुचे तो चार है आपका पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संसुन तथा अनुपूरक अनुसांगिक परमाणिक विश्यों का उपन्द करने के लिए अनुचे दो और अनुचे तीन के दिन बनाईगी विधियों से संब्धित है ठीक है आर्टिकल चार फिर भ आर्टिकल 5 से 11 संब्धित है और भाग 2 जो आर्टिकल 5 है समीधार के प्यारम होने पर नागरेक्ता की बात करता है अनुचे जो 6 पाकिस्तान से भारत को प्रभजन करने वाले कुछ व्यक्तियों की नागरेक्ता का दिकार की बात करता है जो भागन पाकिस्तान से भारत आपका साथ है पाकिस्तान को प्रेजन करने वाले कुछ ब्यक्तियों की नागरिकता का प्रावधान करता है यानि कि जो ब्यक्ति पाकिस्तान गए और उसके बाद बाफसी भारता है उनकी नागरिकता के बारे में बात करता है जो अनुचेद आर्ट है आपका भारत के बाहर यानि कि आप स्विक्षा से बिदेशी नांगरिकता जैसरे अमेरिका की नांगरिकता धारं कर लेते हैं तो भारतिय नांगरिकता नहीं रहेगी आपके पास जो अनुचेद आपका दस है यानि की Article 10 Champions ये नांगरिकता के अधिकारों के बना रहना से सम्माधित है अनुछेद 11, संसद्वारा नागरिक्ता के अधिकार का विधिक द्वारा वी नियमन किया जाना यारी कि संसद्वारा नागरिक्ता के अधिकार का कानून के अतहर वी नियमन किया जाना यह किस तरह से आप नागरेक रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं उसकी बात की जा रही है भाग तीसरा आता है यह आपका मूल अधिकार से संब्धित है फंडामेंटर राइट अनुछेद 12-35 इसमें दिया गया है 12-35 तक मूल अधिकारियों से संब्धित है 12 अनुछेद 12 राजी की परिवासा देता है अनुछेद 13 मूल अधिकारों से आसंगत उनका अलपी करन करने वाली बिदियों से संब्धित है सबसे पहला आपका मूलिक अधिकार आता है समता का अधिकार इसमें आर्टिकल 14 बिदी के समक्च संब्धित है जो आर्टिकल 15 है धरम मूल बंस जाती लेंगे या पिर जनमस्थान की आधार पर भेदभाव का नेसे यानि कि इसके आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा किसी के साथ जो आर्टिकल 16 है या आपका लोग नियुजन के बिसाय में आउसर की समता की बात करता है आर्टिकल 17 है या आपका अस्पश्शता यानि कि जाती के बहाँ बेदभाव पर यानि कि आप सोचें आप सामाने के ब्यक्ति में तो आप स्टी हैं से अस्पश्शत करते हैं अनुच्छ्यद 18 है जो आपका उपादियों का अंत करता है क्या करता है उपादियों का अंत करता है फिर आपका स्वतंता का अधिकार राइट टू फीडम इसमें आपका अनुच्छेद 19 वाग स्वतंत और बिसेक कुछ अधिकारों का सरक्षण करता है अनुच्छेद 20 अपरादों के लिए दोस्चिद्धी के संबने में सरक्षण देता है आर्टिकल 21 प्राण और दहिक स्वतंता का सरक्षण देता है आर्टिकल 21 का या आपका 86 वे समिधान संस्वतंत द्वारा जोड़ा गया प्यारम भीक सिक्षा का अधिकार देता है आर्टिकल 22 कुछ दसाओं में गिरपतारी निरोस्ते संबन्दी सरक्षण देता है याद रखिए हम लोग इसके वारे में पीछे अच्छे से पड़ भी चुके हैं और आपको यहां केबल परिक्षा के पॉइंट वीव से यानि की वंडे एकजाम को ध्यान मकते हुए बताय गया है अगर आप चाहते हैं कि आपको डेटेल से पढ़ना है तो NCEIT वाली के लास ले सकते हैं आप लोग देख सकते हों ठीक फ़र आपका सोसर्ण के विरूत अधिकार इसमें आर्टिकल 23 आपका सामिल है 24 23 में क्या है मानों के दुर्वयापार और वालासरम का निसेद आर्टिकल 24 कारखानों आदी में बालसरम का निसेद यानि कि बच्चों के लिए कारखानों में काम करने से संबंदित है फ़र आपका धार्मिक सुथन्ता का दिखा 25 अंताकरण की और धरम के आवाद रूप से मानने आचरन और पिचार करने की सतंता से संबंदित है आर्टिकल 26 आपका धार्मिक कारियों के प्रबंदन की सतंता से संबंदित है आर्टिकल 27 किसी बिसिष्ट धरम की अभी बैद्धी के लिए करों के संग्धाय के बारे में सतंता है यानि कि आप कोई संस्था धार्मिक संस्था बनाते हैं तो उस पर कर्म नहीं बसूला जाएगा अनुचेद 28 कुछ सिक्षा संस्थाओं में धार्मिक सिक्षा या फिर धार्मिक उपासना में उपस्तिती होने के बारे में सुतन्ता दी गई फिर आपका संस्किती और सिक्षा संबंदी अधिकार इसमें आर्टिकल आपका 29 और 30 सामिल है 29 में क्या दिया गया है अलप संख्यक बरगों के हितों का संदक्षन बताए गया है और अनुचे 30 सिक्षा संस्ताओं की इस्थापना उपसासन करने का अलप संख्यक बरगों का अ जो आपका 31 ऐटीकल हुआ करता था उससे खतम कर दिया गया कि इसे निर्चे अनुचे 31 का में क्या है संपता आदी के अर्जन के लिए उबबंद करने वाली बिधियों की बैविप्ति अनुचे 31 का कुछ अदिनेमों और बीनेमों का बिधी मान ने करने अनुचे 31 का कुछ न निर्देशक तत्तों को प्रभावी करने वाली विधियों की बापत की गई है। फिर आपका सम्मिधान एक उपचारों का अधिकार 32। आप लोग जानते हैं इंगली से भीमरा उम्मेड कर साह हुने सम्मिधान की आत्माभी का है। इस भाग द्वारा पिदत अधिकारों को प्रभर्दित कराने के लिए उपचारी किया गया है। यानि कि आपके अधिकारों का हनन होता है तो आप सुप्रीम कोट अधिकल 32 के तहर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोट रेट जारी कर सकता है। अनुचे 32 का को रदिकर तीयागे है। अनुचे 33 इस भाग द्वारा पिदत अधिकारों का बलों आधिकु होने में उपांतरन करने की संसत की सकती है। यानि कि हमारे जुश्यूसेनिक हैं उनके संबन्ध में संसत की सकती प्रभित होती है। तो उस भाग द्वारा फिदत अधिकारों का निर्वन्दन यानि कि वहां के जो अधिकार होते हैं विक्तियों की उन्हें खतम कर दिया जाता है एक तरह तक सीमा लगा देते हैं अनुचेत 35 इस भाग के वद्वनों को प्रभावी करने के लिए बिधान किया गया है इसमें अब चलते हम लोग भाग चार की तरफ क्यायत भाग चार राज के नीती निदेशक तत्त डारेक्टिव प्रेंसिपल और इस्टेट पॉलिसी इसमें आपके भाग चार है याद रखिए अनुचेत इसमें आपका 36 से इंग्यावन सामिल किया गया है अनुचेत जो 36 से इसमें ए परिवासा देता है राजियों की अनुचेत 37 से जो इस भाग में अंतरविष्ट तत्त्यों का लागू करना है अनुचेत 38 राज लोग कल्याड की अविविद्धी के लिए सारुजनिक विवस्था बनाएगा 49 राजद्वाना अनुशर्णिय कुछ नीतिंक तत्त है अनुचेत 49 का समान नयाय और निसुल्क विदिक साहता से समद्धित है अर्टिकल 40 ग्राम पंच्यादों की गठन की बात करता है अनुचेत 41 कुछ दसाओं में काम, सिख्चा और लोग साहता पाने का दिकार है आर्टिकल 42 काम की नयाय संगत और मनुविच्चित दसाओं तथा प्रिशूती साहता को बन्दे 43 में आपका करम कारों के लिए निरवाहर मजदूरी की बात कही गई 43 कामयाद का उद्धोगों की पिरवंदन में करमकारों का भाग लेना से संबंदित है आर्टिकल 44 नांगरेकों के लिए एक समान से भी सहता की बात की गई है आर्टिकल 45 बालकों के लिए निसुल्क और अनिवार सिक्चा का उप्बंद किया गया आर्टिकल 46 अनुसूचित जातियों और अनुदूर्वल बर्गों की सिक्चा और अर्थ संबंदी हितों की अभी गद्धी की बात की गई है आर्टिकल 47 पोसाहर इस्तर हो जीवन इस्तर को उचा करने तथा लोग स्वास्थ का सुधार करने का राज़ करतब बताये गए आर्टिकल 48 केसी और पसुपालन का सिब्भ शाथे थे Article 48 का पर्याव्ण का सरक्षन और सम्मर्धन, बन तथा बन जीवों की रक्षा की बात की गई है अनुचेत उननचास राष्टियमात की इसमारकों, इस्थानों, बस्तूं की सरक्षन की बात की गई है article 50 कार्विपालिका के से न्यायपालिका का प्रित्ताकरा यानि कि अलग अलग दोनों की न्यायपालिका काम की बात की गई article 59 अंतराष्टिय सांतियो सुरक्चा की अभिविद्ति की बात की गई अब हैं आपके मूल कर्तब भाग चार का जोड़ा गया था 42 समिधान संसोतन द्वारा मूल कर्तब फंडामेंटल डिवुटीज अनुचेत इंक्यावन का जोड़ा गया था इसमें मूल कर्तब भारत के प्तेक नागरिक का ये कर्तब होगा कि वह समिधान का पालन करे उसके आदरसों, संस्थाओं और राष्टगान का आदर करे सुतंता के लिए हमारे राष्टी आंदोलन को पेरित करने वाले उच्चा दरसों को हेदय में सजोई रखे और उनका पालन करे बारत की 스타 एक्ता और रखंड़ता की रख्चा करे उसे अच्छुन बना रखे देश की रख्चा करे और आहन किये जाने पर राष्ट की सेबा करे बारत के सभी लोगों में समर्ष्टा और समान भातूत की भावना का निर्मार करे जो धरम भासा और पिदेश या फिर बरग परालदारे सबी भेधभाओं से परे हो। ऐसी पिताओं का त्याग परे जो महिलाओं की संबान की विरूत हो। हमारी सामाजी एक संस्किती की गौरब साली परंपरा का मात्य समझे और उसे परिरक्चन यानी की रक्चा करे। प्राक्तिक परियाबन जिसमें आपका अंतरगत बन, जील, नदी, बन जीव इनकी रक्चा करें और उनका संबर्धन करें और प्राणी मात के पती दया भाव रखें। बिग्यानिक दिश्टिक और मानोबाग, ज्यानरजन, तत्वा सुधारी की भावना का विकास करें। सारुजनिक संपत्ति की सुरक्षे तरह की और इंसा से दूर है। आप ही सोचिए, अगर हमारा देश का हर नागरी अपने मूल कर्तपों से पर्चित हो जाए, और मानने लगे, तो हमारा देश कहां पहुंच जाएगा। समझ सकते हैं आप लोग। हमारे यहां थोड़ा सा अगर दंगा होता है यानि कोई अंदूलन होता है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं बसों में आग लगाने लगते हैं। सरकारी संपत्ती को जलाने लगते हैं लेकिन एंडड़ा भरना इसका अरजाना जनता को यी पढ़ता है। ठीक है तो समझें थोड़ा फिर आंगला है ब्यक्तिगत और सामुई गतिविधियों के सभी छेत्रों में उतकरश की वो बढ़ने का सदत प्रयाद करें जिसमें नाश राष्ट नेरंतर बढ़ते हुए पेरतन और पलबदियों की नई उचाईयों कुछ हो सके जो माता-पित फिर सारक्षकों वच्छे से चौदर बर्स के बीच की आयू के यथा इस्तेती अपने बच्चे यत्वा पिती पालने की कुछ सिक्षा पर राप्त करने की आउसर पिदान करें यह आपके कुल 11 मौली करतब है ठीक है पहले आपके 10 जोड़े गए उसके बाद एक आपका 26 सिबे संविनान संसुदन द्वारा जोड़ा गया था अब यह आपका भाग 5 भाग 4 हम कतम कर चुके हैं और 4 काको भी देख चुके हैं भाग 5 यह आपका अर्टीकल इसमें 52 से 159 तक दिया गया है भाग 5 में आपका अर्टीकल 159 तक दिया गया है 52 से लेकर तो अध्याए 1 इसमें देखते हैं कारिपालिका अध्याएक में क्या है कारिपालिका इसमें सबसे पहले है राष्टपती उपराष्टपती अनुचे बावन से 73 तक अनुचे जो बावन है आपका भारत का राष्टपती होगा एक अनुचे त्रेपन संगी की कारिपालिका सकती आपके राष उसके बात कही गई है अनुचेद आपका 66 आर्टिकल 56 में राउटर्पती की कारिकाल की बात की गई है अनुचेद संथाल्वन पुनर निर्वाचन के लिए पात्ता के वात कहीं है यानिकि आपके देश में राष्टपती दुबारा भी चुना जा सकता है अनुछे 58 एक राष्टपती जैसे राजिन्त पे साथ थे वो दुबारा भी राष्टपती बने ना इसकी बात की जा रही है अनुछे जो 58 है इसमें राष्टपती निर्वाचित होने के लिए आयता है यानि कि क्या-क्या युगदाएं होने चाहिए किसी ब्यक्ति में तब राष्टपती बन सकता है उसकी बात की गही है Article 69, राष्टपती पत के लिए सर्तिं क्या होनी चाहिए, उसकी बात की गई है, Article 60, इसमें राष्टपती द्वारा सपत्याप पित्धी ज्यान सपत की बात की गई है, Article 61, Article 61 में महभयोग यानी कि हटाने की पिक्रिया की बात की गई है, राष्टपती के हटाने की और, आर्टिकल जो 62 है वराष्टपती पत की रिक्ति को भरने के लिए निरवाचन करने का समय की बात की गई है भरने का लिए निरवाचन समय और आकस्म रिक्ति को भरने के लिए निरवाचित ब्यक्ति की पदावदी की बात की गई है यानि कि आप सोचिए एक की राष्टपती का पद खाली हो जाता है तो उसके 6 मैलें की बेता समय की बाद की गए एक, हिसे भन्णा ज़रूरी होता है फिर आपका अर्टिकल 63, इसमें भारत की उपराष्टपती की बाद में बात की गए Researchers भारत का एक उपराष्टपती होगा प्रयाव का 64 इसमें उपराष्टपती का राजसभा का पदेन सभापती की बात की लिए है आपको एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए क्या कि जो आपका उपराष्टपती होता है यह राजसभा का पदेन सभापती होता है यानि कि यह र राजसभा का पदेन सभापती होने के लिए राश्टपती को राश्टपती को सदस होने के लिए जरूरी नहीं है। इसलिए आप वो मद्दान भी नहीं कर पाता है राजसभा में। आर्टिकल जो 65 है राष्टपती के पद में आकस्मिक रिखती के दोरान या उसकी अनपस्थिती में उप राष्टपती का राष्टपती के रूम में कार करना उसके कृत्तों का यानि की कारियों का निर्भान करने की बात की गए या सीधा सा कहने का मतलब यह है कि जब राष्ट पती उपस्थित ना है यानि कि या तो उसका पत खाली हो या फिर कहीं किसी भी कारण से गया हो तो उसके जो कारण है या जो पत है उस पर कौन बैठेगा उपराष्ट पती अगर उपराष्टपती भी नहीं है उस समय तो आपके उस पत पर बैठेगा नियाय दीज, नियाय मुर्दी, ठीक है आर्टिकल 66 की बात अगर हम बात करें तो उपराष्टपती के निर्वाचन की बात की गई है कि किस बिदी से चुना जाएगा आर्टिकल 66 उपराष्टपती की पदाहोधी की बात करता है यानि की समयकाल की कट तक रह सकता है अनुछेद 59 उपर राष्टपती द्वारा सपत या फिति ज्ञानी की सपत लेनी की बात की गई है। की सकति प्रहापत है कि वो किसी वैक्ति को कि सजा को कम कर सकता है या फिर भांसी से उमकhrad में बदल सकता है या फिर कुल शमा कर सकता है उसकी बात की गई एअर्टिकल 62 की तहित ठीक है राश्टपती को सकती है आर्टिकल 73 संग्य की कारफाल का सकती की की बात की गई है सक्ति के विस्तार की बात की गई है, ठाला, फिराता है आपका मंतरी परशद, मंतरी परशद अनुछे 76 में ये भी आपके लिए बहुत ही मात्मून आर्टिकल है अनुछे 76 भारत के महानियावादी से संबंदी थे यान जीं की महानियावादी के पत्त से संबंदी थे सरकारी कार का संचालन या आपका 77 से 78 आर्टिकल में दी गया है अन्चे 77 भारत सरकार के कारियों का संचालन की बात करता है आर्टिकल 78 वराष्टपती को जानकारी देने आदी के संबन्द में पिधानमंत्री के कर्तबों की बात करता है यानि कि राष्ट्पती अगर कोई जानकारी मांगता है तो पिदानमंत्री के कर्तब है कि उससे जानकारी उपलब्द कराए इसकी बात करता है फिर औया अद्ध्याए आपका दो बाग पाँच में संसद यानि की पालिया मेंट इसमें 89 से 88 अधासी तक आर्टीकल के बारे में बात की किए है साधर्ण जर्ण उन्नय आसी संसद का गठन जuda है जिसमें आपका राष्टपती होता था है लोक सभा की बात की जा रही है आर्टिकल ब्यासी पितेक जनगरना के पश्चात पुनायर समाय उजन यानि कि पितेक जनगरना के बात सीटों का जो बटवारा होते है उसकी बात की जा रही है आर्टिकल तेरासी संसत की सदस्तों की अवधी की बात की जा रही है यानि कि उनकी कितने का काल होगा उनका आर्टिकल 84 संसत की सदस्ता के लिए जो जरूरी आहालता है होती है उसकी बात की जा रही है आर्टिकल 85 संसत का सत्त सत्तावसान विक्टन यानि कि जो सत्त चलते रहते हैं उसका विक्टन होता रहता है सत्तावसान होने लगता है आर्टिकल 85 उससे संबंदित इतुक रहा है, सदनों में अभीभासर और उनके संदेज भेजने का राश्टपती के रधिकारी की बात की जा रही है, अर्टिकल 87 राश्टती कसे राष्ट पती के राखाई की बात की जा रही है आर्टीकल 85 अ पदनों के बारे में मंत्रियों और महानियावादी के अधिकारों की बात की जा रही है अर्टिकल 88 में फिर आपका संसथ के अधिकारी ओफिस और पार्लियमेंट इसमें यह आपका 89 से 99 तक अनुशेद इससे समझ देखे अनुशेद 89 राज्यसवा का सभापती और पति आपका उपराष्टि पती होता है, उपसभापती आपका चुना जाता है राज्यसभागी सदसों में से. Article 90, उपसभापती का पद्रिक्त होना, पद्याग या फिर पद से हटाय जाने की बात की जा रही है. आर्टिकल 91 सभापती की पत के कर्तबों का पालन करने या फिर सभापती की रूम में कारी करने की उपसभापती या अनव्यक्ति की सक्ति की बात की जा रही है जब आपका सभापती ना उपलब्द हो, तब उपसभापती या पिर कोई अनसदस इस पद का प्रेयोग करेगा, कारी करेगा जो अंचेत आपका वानवे है जब सभापती या उपसभापती को पद से हटाने का कोई संकल विचारा दीन हो तो उसका पीठा सींग ना होना है की बात की जा रही है Article 93, लोगसभा के अध्यक्च उपाध्यक्च की बात की जा रही है ये दोनों क्या होते हैं कि आपकी लोगसभा की सदस्तों में से चुने जाते हैं Article 94, अध्यक्च उपाध्यक्च पद की रिक्त होना या फिर पत्याक करना या फिर पद से हटाय जाने की बात की जा रही है इसमें Article 95 अध्यक्ष के पद के कर्तबों का पालन करने अध्यक्ष के रूम में कार करने की उपाध्यक्ष या फिर अन्डवेक्ती की सकती की बात की जा रही है यानि कि जब आपका लोगसा अध्यक्ष ना हो तो उसमें कौन काम करेगा इसकी बात की जा रही है Article 96 जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष पद से हटाने का कोई संकल बिचारा दीन है तो उसका पिठा से इंग ना होना की बात की जा रही है यानि कि उसमें उसका अपने पद पर रहना कुछ इतन नहीं रहेगा वो कोई भी नेड़ा नहीं लिए सकता है Article 97 सभापती उपसभापती अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बितन और भत्तों की बात की जा रही है Article 98 संसत का सचिवाले की बात की जा रही है फिर आपका कार संचालन से सम्मंदित Article 99 और 100 99 में क्या बात की गई है सदस्तन द्वारा सपत और पितिक बियान की बात की गई है Article 100 सदनों में मद्दान रिक्तियों के होते हुवी सदनों की कारेयों की सकती और गड़पूर्थी की बात की जा रही है फिर आपका सदस्तों की निरहारता है आपके सदस्तों की निरहाताओं की बारे में बात की जा रही है अनुचेद 101 से 104 इसमें ब्याक्या की गई 101 जो है इस्थानों का रेक्त होने की बात करता है सदस्तों की Article 102 सदस्तों के लिए नहरता यानि क्या जरूई होती उसकी बात की जा रही है 103 सदस्टों की निरहताओं से समम्दित पिसंओं पर 12 चय की बात की जा रही है अर्टिकल 104 अनुछे 99 ये दिन सपत लेने या फिर पेतेज्ञान करने से पहले या अहिरत ना होते हुए निरहत किये जाने पर बेाथने और मद्दयने के लिए सकती की बात की जा रही है आर्टिकल 104 में तरह आपका संसद और उसके सदसों की सक्तियों बिसे सदिकार और उन मुक्तियों की बात की जा रही है यह आर्टिकल 105 से 106 है यह 105 में क्या बात की गई है संसद के सदनों की और उसके सदसों और सम्तियों की सक्तियों आदी बिसे सदिकार की बात की गई है जो सांसदों को मिले हुए आर्टिकल 106 संसदों के बेतन और भत्ति की बात की जा रही है जो आपके संसदों से उनके बेतन और भत्ति की बात की जा रही है फिर है आपका क्या विदाई पिक्क्रिया 107-111 इसमें संभन्दित है 107-विद्यकों के पुनर स्थापना परीद किया जाने के उपन्द में संभन्द में उपन्द की बात किया रहे है जो आपके विद्यक आते रहते है 108-कुछ दसाओं में दोनों सदरों की सहुक्थ भैठक की बात किया रहे है इस सयुक्त बैठक को तब बुलाए जाता है जब दोनों राजसभा और लोकसभा में कुछ किसी बात को लेकर आम सहिमती ना बन रही हो याद रखें सयुक्त बैठक को बुलाता आपका राष्टकती यानि की परिशिडेंट और इसकी अध्यक्ष करता है लोकसभा का अध्यक्ष ठीक है बुलाता को ना राष्टकती और बैठक करता है लोकसभा अध्यक्ष आर्टीकल जो 109 है धन विदेयक की समद्ध में विजि पर अनुमती की बात करता है तो आपका विश्याओं के संब्द में फिक्रिया यह आपका आर्टिकल 112-117 दिया गया तो 112 में क्या है बार्सिय वित्रण वित्तिय वित्रण जो आप लोग बजट देखते हैं इसकी बात की जारें याग रखिए बजट का सब्दका यूज आप का संब्दार में कहीं भी नहीं किया गया है इसकी जगे पर एक सब्द का यूज किया जा रहे है वित्तिय वित्रण विवरण इसी को द्यान में रखते हुए आपकी आप हर साल बार्शिक पजट प्येस किया जाता है आर्टिकल 113 संसद में प्राकलाओं के संबंद में वि देने विद्याक की बात की जा रही है अनुचेद 115 अनुपूरत अत्रिक्त अधिक अनुदान की मांग की जा रही है अनुचेद 116 लेख अनुदान पित्य अनुदान अप वादा नुदान की बात की जा रही है आर्टिकल 117 वित्ति विद्याकों के बारे में विसीश उप या कि या चmosबन की बात की जा रहीं तर्ई आपका साधारन डिक करियां मैं अनुचिद लिश्द ऑफका साधारं खेल से 122 बात की जारें रहें अनुचिद 118 ग का कि द्वारां अनुचिद 21, संसथ में चर्चा का निरबंधन की बात करता है, यह चर्चा चलती रहती हैं किसीभी काम पर उसी की बात कर रहा है, Article 22, नियालेवों द्वारह संसथ की कारवाहियों की जहां नाग किया जाना की बात करता है, पर आपका अध्याय 3, भाग 5 की बात ही चल रही है, राष्टपती की बिधाई सक्तियों की बात करता है आर्टीकल 123 एक दो तीन यानि कि अलुचेद 123 के तैस संसत के विस्तरांती काल में अध्यादेश पिख्यादिक करने की राष्टपती की सक्ति यानि कि जब आपका संसत का सत्त ना चलना हो तो उस समय आपका किसी कानून की जरूरत है तो आपका राष्टपती क्या करेगा कि एक अध्यादेश लाएगा और जब आपकी संसत की बेटके चालू हो जाए तो उसके 6 सब्ताई के बीतर उसे पास कराना है जरूरी होता है जो राष्टपती आपका अध्यादेश जारी करता है वो उसी अध्यादेश की तरह लेता है आधिनियम की तरह लेता है वही काम करता है उस तना ही पिरभावी होता है जितना की एक संसत के दोरा हम बनाए जाता है ठीक है एक तरह से आप समझ सकते हैं कि राष्टपती आपके जिस समय केंद में जिसकी सरकार हो चाहे फिर NDA की वो प्रचाई UPA की उसी की सहमती से ही अध्यादे से लाता है अकसर यही देखा जाता है क्योंगी आप देखते हैं राष्टपती को कौन बनाता है वही पारटी तो बनाती है जो सकती साली होती है के अंद में और आज सवा में समझ सकते हैं लोग अध्याय 4 की अगर बात करें हम तो संगे की नियाइपालिका की बात की गई है इसमें आपकी दा यूनियन जोड़ी सरी की और इसमें आर्टिकल 124 से 147 तक की बात की गई है ये आपके संगे की नियाइपालिका की सम्मदी थे आपके आर्टिकल 124 से 147 124 में क्या बात की गई है उचितम नियालाई की स्थापना और गठन की बात की गई है आर्टीकल 125 में आपके नियादीसों के बितन की बात की गई है समझ सकते हैं आप तो आर्टीकल 126 कारकारी मुख नियादी मूर्ती की बात की गई है नियुकती की आर्टीकल 127 तदर्थ नियाय मूर्थियों की नियुक्ति की गई है आर्टीकल 128 उच्छितम नियालय की बेट ठकों में सेवा निवित नियादीसों की बात उपस्तिती की बात की जा रहे है Article 139 उच्छितम न्यालय का अभिलेक न्यालय होना की बात की जा रही है Article 130 उच्छितम न्यालय का इस्थान की बात की जा रही है और याद रखे Article 131 का था इसे रद्ध कर दिया गया था फरे आपका Article 132 कुछ मामलों में उच्छ नीअलयों से अपीलों में उच्छ नीअलय की अपीली अधिकारता की बात की जाए Article 133 उच्छितम न्यालय की अपील की अधिकारता की बात की जा रही है Article 137 नैड़यों या फिर आदेशों का उच्छितम न्यालय द्वारा पुनरविलोगन की बात की जा रही है याद रखिए अगर आप विस्तार में आपका मन है की विस्तार में इसे पढ़ लिया जाए तो आप NCEIT देख सकते हैं या फिर M. Lachmikant को भी देख सकते हैं अनुचेत 138 उच्छितम न्यालय की अधिकारता की बिद्धी की बात की जा रही है Article 149 उच्छितम न्यालय की अनुशांगिक सकते हैं Article 141 उच्छितम न्यालय की डिक्रियों और आदेशों की प्रवर्तन और प्रगिटी करें में आदि के बारे में आदिस की बात की जा रही है Article 143 उच्छितम न्याले से परामर्ष करने की राष्टपती की सकती की बात की जा रही है यानि कि किसी काम में अगर राष्टपती चाहे तो उच्छितम न्याले की परामर्ष ले सकता है तेकल लेकिन इसे राष्टपती मानने के लिए बात नहीं रहता है 144 आर्टीकल में सिविल और नयाएक पुराधीकारियों दोरा उच्छितम नयाले की सहायता से कार किये जाने की बात की जा रही है जो आर्टीकल 144 था इसे आपका हटा दिया गे था रद्ध कर दिया गया का 144 का आर्टीकल 145 में नयाले की नियम आधी की बात की जा रही है आर्टीकल 146 में उच्छितम नयाले की अधिकारी और स्रेवक तथा बय की बात की जा रही है आर्टिकल 147 में निर्वाचन की बात की दिया रही है अब भाग 5 का आर्टिकल अध्याय आपका 5 है आर्टिकल इसमें आपके 148 से 119 बनता के भारत का नियंतक एवं महाले का परिक्चब अनुचीत 148 इसे भी आपके कुष्चन से बनते रहते हैं जो आर्टिकल 148 से आपका इभारत का नियंतक एवं महाले का परिक्चक की बात करता है आर्टिकल इंक्यापन समपरिक्चा पितिविधन की बात करता है बाग एवर शतरहीं कि पांच अद्या कि अप चलते हैं हम लों भाग जैंकी तरप राज्य श्वंदने थे भाग जय आपका का राज्य श्याश्य एक्सो बावन इकसो कि एवह लगा कर dois widzिसंद्भ ही इंहिविट श्याद 129 group अध्याय 2 जिसमें इकाहई से समभने थेूआ जैसे आपने देखा था केंद में राष्ठपार्थी को परोग सावा को देखा था था लोग साब तो इसमें आपका आपका राजपाल को देखते हैं सबसे पहले जिस तरह से केंद में राश्टपती होता है उसी तरह से आपका राज़ में राजपाल होता है ठीक है? तो एक सो तिरेबन से लेकर एक सो बासट आर्टीकल आपका राजपाल से संबन्दी थे गवर्णरी अगर एक सो तरेबन की हम लोग बात करें आर्टीकल की तो राज़्यों की राजपाल से संबन्दी थे राज़्यों में राजपाल की विवस्ता की गई है जो आर्टीकल आपका एक सो चंवन है एक राज़्य की कारिपालिका की सकती आपके राजपाल में नेत है आर्टीकल 155 राजपाल की नियुक्ति से संब्धित है आर्टीकल 156 राजपाल की पदाओदी यानि कारकाल से संब्धित है आर्टीकल 157 राजपाल नियुक्त होने के लिए क्या योगताय होने चाहिए उससे संब्धित है आर्टीकल 158 राजपाल के पद के लिए स जब राजजिपाल सपत लेता है तो उससे समंधित आर्टीकाल आपका 169 है आर्टीकल 166 कुछ आक कस्मिक ताओं में राजपाल के कित्यों का निर्भान की बात की गए आर्टीकल 161 चमादी की और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबर परिभार लगुकाण की राजपाल की सक्ति की बात की गए जिस तरह से आपने देखा था कि आर्टीकल 72 के तरह राजटपती को कुछ चमादान की सक्ति परांग की गए है उसी तरह आपको आर्टीकल 161 में आपके राजपाल को इस तरह की अधिकार दिये गया है आर्टीकल 162 राजजी की कारिपाली का सक्ति कविस्तार की बात की गए है फिर है आपका मंत्री परशद यहां भी आपका मंत्री परशद होता है राजज में अनुचित 163-164 आपका मंत्री परशद से सम्मंदित है 163 में क्या कहा गया है राजपाल को सहायता और सलाय देने के लिए आपकी एक मंत्री परशद होगा है इसका प्रमुक होता है मुक मंत्री और केंद में आपका विधान मंत्री होता है ठीक है आपका राजपाल का महादी बगता आपने देखा था गिन्यायवादी महानियावादी के इन्द में उसी तरह आपको 165 में राजपाल के लिए महादी बगता की बात की गई है 165 में ठीक है सरकारी कार का संचालन या आपका राजपाल को जानकारी देने के देने आदी के संबने में मुक मंत्री के करतबों की बात की गई है आपने देखा था कि वहाद बिधान मंत्री के करतबों की बात की गई थी राष्टपती के लिए लेकिन यहां राजपाल की बात की जा रही है आर्टिकल 167, पिर आपका अध्याय 3, भाग्छे का अध्याय 3, इसमें आपका राज बिधानमंदल की बात की गई है, साधारण, इसमें आर्टिकल 168 से 177 था, 168 में क्या वेवस्ता है, राजियों की बिधानमंदल की वेवस्ता की गई है, जिस तरह आपने देखा तो संसत की वेवस्ता की गई थी वहां के अंद में, उसी तरहें राजों में 161 परीषत का उतपाताण, उतसाधन इवं सरजन यानि की गठन की बात की गई है 169 179, settling 177 परिश्बहों कैसी कि गया है,よ by 721 जने परिश्चार इसके संचालन की बात कि गया हैmate 108 Paragiltiselect 54 सतर में 189, 170 में únete में 106 जने झाल 交़ कर आद की दाना सब्लों का यकारिकाल Kim 2 में सतर में 3072 की दादि़ी का को स्को दी जारी है depois 7,30 में 471 के गया है Suppose की विधान मंडल की सदस्ता के लिए क्या योगताएं आहरताएं होंगी जरूरत उनकी बात की जारी है Article 174 राज जी की विधान मंडल की सत्ता बसान बिक्टन की बात की जारी है Article 175 सदन या सदनों की अभीभासन का उसके संदेश भेजने का राजपाल का अधिकार की बात की जारी है Article 175 में जो आपका Article 176 है राज जी पाल का विसेश अभीभासन की बात की जारी है आइटीकल 177 में सदनों के बारे में मंत्रियों और महादीवक्ता की अधिकारी की बात की जा रही है पर आपका राज बिधान मंडल की अधिकारीयों की बात की जा रही है अंचेद 178 से 177 तक 178 में क्या बढ़न है बिधान सभा के लिए एक आपका अध्यक्च होगा और उपाद्यक्च होता है आपने सुना भी योगा कि बिधान सभा का अध्यक्च है उपाद्यक्च होता है यह उन्हीं की बात की जा रही है लोकसावा में आपने देखा है कि लोकसावा अध्यक्ष होता है उपाध्यक्ष होता है जिस तरह ऐसे आपकी 2020 की बात कर रहा हूँ सत्तरवी लोकसावा का आपकी अध्यक्ष है ओम बिडला सहब article 189 इसमें बात की गई है देख्च औ उपाध्यक्च की पदरिक्थ होना पदियार वो पदस से भटाई आने की बात article 187 में किया कहा गया है अध्यक्ची पद की करतपों का फालन करने या फिर अध्यक्च की रूम में कारी करने की उपाध्यक्च या फिर अन्वेक्ति की सक्ति की बात की जा रही है आपने देखा था कि लोगसावा में अगर अपका लोगसावा अध्यक्ष ना हो तो अपाध्यक्ष उसकी वेठक की अध्यक्षता करता है या फिर कोई सदस, इसी तरह आपकी विधान मंदल में भी बात की जा रही है आर्टिकल 181 की बात करें तो इसमें जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्फ विचारा दीन हो तो उसका पीठा सीन ना होना या निकि जब कोई संकल्फ विचारा दीन है तो उब पीठा सीन के रूम में काम नहीं कर सकता है अर्टिकल 182 विधान परिशत की सभाती और पती की बात की जा रही है विधान परिषत की बात की जहें आप निनिन की बात की जा रही है लेकिन आपके यह दोनों हो विस्ता की है है अनुच्चेद 184 क्या कहता है सभापती की पत के कर्टबों का पालनड करने या सभापती के रूव में कार्य करने की ऊपसभापती या किसी अन्यटे को सक्टी की बात की से फिर आपक़ अनुच्चेद 185 जब सभापती या उपस masih को पद से हटाने का कोई संकल्व विचारी देन है तो उसका पीठा सींग ना होना यानि कि पीठा सींग के रूप में काम ना करने की बात की जा रही है ठीक है संचालन की बात की जाएं अनुचेद 48 में क्या है सदस्तों द्वारा सपत और पितिग्ञान यानि कि सदस्तों की सपत की बात की जा रही है आर्टिकल 189 क्या कहता है सदनों में मद्दान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों की कार करने की सकती और गड़पूर्ती की बाद की जा रही है आर्टिकल आपके फिर आगे सदस्तों की नेरता है यानि कि उनकी यह उकदाओं के बारे में जैसे आपका 190 से calculus se sarmandit है आर्टिकल 190 में क्या कहा गया है इस्थानों का रिक्त होना यानि कि सदस्तों की इस्थानों का रिक्त होना फिर है आपका 193 191 सोरी सदस्तों के लिए निरालता है कि बात कि रहा है ए आर्टिकल 192 ए तो उसका क्या है सदस्वों की निरताओं से सम्मधी पिसनों पर बीनिश्चे की बाप की जा रही आर्टिकल 193 अनुशेद 188 के दिन सपत लेने या पितिग्या करने से पहले या आहित ना होनते हुए भी निरहतित किया जाने पर बैठने उमत देने के लिए बात की जा रहे है आहरताओं सीधी बात इसमें दो सब्द आपको हमिसा देखने को मिल रहे है आहरताओं और निरहताओं तो याद रखे आहरताओं क्या होती है जैसे आहरताएं मतलब यह गताएं आपकी होगी जैसे आपकी नागरिकता सम्मिझदी आपको भारत का नागरिक होना चाहिए आपकी आयूग क्या होनी चाहिए निष्टास अथें क्या होनी चाहिए यह सभी आपकी आहरताएं कहलाती है यह नहीं कि ज़रूरत क्या क्या है। और निरहर्थाओं का मतलब हुता है, सीधे सीधा सा मतलब इसका आयोग गता यानि कि आपको हटाये जाने की वेवश्था आप आयोग हैं इस्पत के लिए निरहारता सितात पर किसी इस्तिदी में कोई व्यक्ती सद्रस्त नहीं बन सकता है आप समाझ सकते हैं आहरता मातां यह गताएं और निरहरता मतलब आयो गता यसे आप सीरिसे सब्दमें समझे फिर आपका राज की विधान बंडलों उनके सद्रस्तों की सकतियां विसे सदिकार और उन मुक्तियों की बात की जा रही है तो अनुचेद 194-95 में इनकी ब्याख्या की गई है 194 में क्या कहा गया है विधान बंडलों के सदनों को तथा उनके सदस्थों और सम्तियों की सक्तियों और विसे सदिकारों की बात की जा रही है अनुचेत 195 सदसों के वेतन और भत्ते की बात की जाती है फिर आपकी विधाई पेक्किरिया की बात करें आवलोगे हम लोग तो 195 से 201 तक इसका संबंध अनुचेत दिये गए इसमें क्या है 196 सबसे पहले विधेकों के पुरा इस्थापना और पारित किये जाने के संबंध में उबंद किया गया है आप केंद में जैसे विधेक देखते हैं वेसे राज्य में आते रहते हैं टीलर आपने देखा होगा कि कई बार राजपाल आपका राजपती के लिए आरक्षित भी कर लेता है यानि कि राजपती के पास भी विधेक को बेद देता है सहमती ना देते हुए बित्टीय विषयों के संबंध में फिक्किरिया की बात करें तो ये आर्टीकल से संबंध एते है 202 से 207 202 में आपका बार्सी वित्तिय विवरन की बात की गई है यानि कि आपने देखा होगा केंद में जिस तरह बजट की जरुरत पर दी उसी तरह राज्य में भी बजट की विवस्था की गई है तो आपका 202 के तहित आर्टिकल 202 के तहित 213 में बात के गई है विधान बंडलों में प्राक्लनों के संबंद में पिकट्या की बात की गई है Article 205 में अनुपूरत, अतिरिक और अधिक अनुदान की बात की गए Article 206 में लेख अनुदान, पित्ते अनुदान और आपका वादानुदान की बात की गए Article 207 में विद्धि विधियक के बारे में विशेश उबंद किया गया आप लोग हमेशा एक बात याद रखिए और केंदसरकारों की बी है जैसे राजपाल दे लीजी आप लोग केंदसरकार में भी राष्पती है नुदान की बात केंबटी सी 222 इस समंधित दोसो आठ में क्या दिया गया है पिख करिया के नियम की बात की गई है आर्टीकल 1979 में कहा गया है राज ची के विधाननमंधल में वित्ती एकार समंधी किलिया कभी दी दी कि दारह मीरी निमन किया जाएगा ओरटीकल 210 में क्या कहा गया है को constant of बात की गही है आर्टिकल 200 बारे में क्या कहा गया है नियाले द्वारं विधान मंडल की कारवाहियों की जाच ना किया जाने ना किये जानी की बात की जा रही है तो इसमें राजपाल की विधाई सक्तियों की बात की जा रही है तो इसमें राजपाल की विधाई सक्तियों की बात करें दो सो तेरे आर्टिकल दो सो तेरे क्या कहता है विधान मंडल की विस्तरांती काल में अध्यादेश पिख्यातित करने की राजपाल की सक्ती की बात की जारी आपने देखा दा वहां के अंद में राष्टपति एक सो आटीकल 123 कि ते एक अध्यादेश जारी कर सकता है जब आपका विधान यानि के संसद ना चल रहा हो तो उसी तरह कि आपको राजपाल को भी सक् कार ना कर रहा हूं समय अध्यादेश जारी कर सकता है आपका राजपाल ठीक है तो काफी हत्ताक आपने देखा है कि राजपाल और राष्टपति की सक्तियां काम मिलते रहते हैं पद भी प्र आपका भाक्षय में अध्याए पांच राज्यों के उच्छ न्यालेयों की बा उच्छ न्यालेयों का अभिलेक न्याले की रूम में होना यानिके इनकी जोगी न्यायव होंगे उन्हें एक अभिलेक के रूम में रखना अनुचे 216 क्या करता है? उच्च नियाले के गठन की बात करता है आर्टीकल 217 क्या करता है? उच्च नियाले के नियादीसों की नियुक्ति की बात करता है और उसके पद की सर्तों की बात करता है Article 288 क्या कहता है उच्छ नियाले के से संबंदित कुछ ओब बंदों को उच्छ नियाले को लागू होने की बात करता है Article 219 क्या कहता है उच्छ नियाले के नियाले के अधि कि नियादीसों द्वारा सपत यानी की पितिक ज्यान की बात करता है आर्टिकल 220 क्या कहता है इस्थाई नियादीस रहने के बश्चार बिदी बेवसाय पर निर्बंदन की बात करता है यानि कि इस्थाई नियादीस होने के बात बश्चार वो कोई अन्य तरह से बेवसाय नहीं कर सकते हैं वह एक ही नहीं कre He वह एक सत्रीम High Court के मुख नियादीस है वो जाकर किसी कोप में अपना बेयुसाय करें इसतरे नहीं कर सकता है और अर्टिकल जो 2021 है इसमें क्या कहता है ными नियादीसों के वितन की बात करता है अर्टिकल 222 कहता है किसी नियादीस का एक उच्च नियालय से दूसरे उच्च नियालय में कु अंधरन की बात करता है आर्टिकल 223 क्या कहता है कारकारी मुख नियायमूर्थी की नियुकती की बात करता है आर्टिकल 224 क्या कहता है अपर और कारकारी नियाधीसों की नियुकती की बात करता है Article 225 क्या कहता है बिधान उच्छ न्याले की अधिकारिता की बात करता है Article 226 क्या कहता है कुछ याची का रेट निकालने की उच्छ न्याले की सकती या आप लोग ने जब मूल अधिकारित देखे थे आपकी तब आपने बात की थे Article 32 के तहट आपका सुप्रिम कोट रेट जारी कर सकता है और Article 226 के तहट आपका हाई कोट रेट जारी कर सकता है यानि कि इसके तहट आप सुप्रिम कोट या फिर हाई कोट में जा सकते हैं अगर आपकी अधिकारों का हनन होता है Article 226 का था इसे रद्द कर दिया गया आर्टिकल 27, सभी नियालेओं के अधी, चड़ की, उच्च नियाले की सक्ती की बात की गई है आर्टिकल 228 में क्या कहा गया है, कुछ मामलों का, मामलों का उच्च नियाले की अंतरन की बात की गई है फिर आर्टिकल जो आपका 228 का है ये निरसन की बात की जा रही है इसमें आर्टिकल 239 में क्या कहा गया है उच चन्यालय की अधिकारियों और सेबक तथा बै की बात की जा रही है Article 230 क्या कहता है उच न्यालेओं की अधिकारता का संग राज्य छित्रों पर विस्तारी की बात की जा रही है Article 231 क्या कहता है दो या अधिक राज्यों के लिए एक ही उच न्याले की बात करता है आपने देखा हुगा हर्याडा और पंजाब के लिए चंडिगर आईकोट है इस तरह की एक या एक से अधिक राज्यों के लिए एक न्याले काम कर सकता है Article 232 को रद करती है पर भाग 6 में आपका अधियाए 6 है इसमें क्या कहा गया है अधिनस्त न्यालेओं की बात की गई जो आप लोग जिला इस्तर पर देखते है ये आपका अधिनस्त न्याले से संबंदी था Article 233 से 238 तक में बात की गई 233 में क्या कहता है जिला न्याइदीसों की न्युक्ति की बात करता है Article 233 का क्या कहता है कुल्च जिला न्याइदीसों की न्युक्तियां का और उनकी द्वारा किये गए नेडेओं आधिका वीधी मान करन की बात करता है आर्टिकल 234 क्या कहता है नियाएक सेवा में जिला निया अधीसों से वहिन ब्यक्तियों की भर्ति की बात करता है आर्टिकल 235 क्या कहता है अधीनस्त नियालेओं पर नियत्रण की बात करता है आर्टिकल 236 क्या कहता है निर्बचन की बात करता है आर्टिकल 237 किया कहता है कुछ बर्ग और या फिर बर्गों के मजिस्टेटों परिस अध्याय के उप्बंदों का लागु magnitude के बाद करता है और फिर आता है आपका आर्टिकल एक बाद छेदा खत्म होता है ऐता है उसके बाद भाद साथ ईयसे सहने politicians 238 कि पहली अनुसूची के भाग खा कि राज में अनुचे 238 इसे निर्सित यानि की रद्ध कर दिया गया, 238 को, ठीक है, भाब साथ को यानि की रद्ध कर दिया गया, ठीक है, फिर यह भाग 8, इसमें क्या है, संग राजी छित्रों की बात की गई है, आपके 249 से 242 तक इससे मंदी थे आपका संग राज्चों से, 249 में क्या कहा गया है, संग राज्जी छित्रों का पिसासन, अर्टिकल 249 क्या कहता है का, कुछ संग राज्जी छित्रों के लिए, इस्थानी बिधान मंदलों, मंत्री परिस्दों का, या दोनों का सेजन की बात कही गई है, इसे बिधान मंदलों के विस्थ्रांति काल में, अद्यादेश पिख्यादित करने की पिसासकी सकती की बात कही है, याद रोखिए, तीन यहा अध्यादेश जारी करने की बात कही है, केंद में राष्टपती, राज्ज में राजपाल, और जो संग्य सासित के जैसें, जैसे इसमें आपका विधान मंडल नहीं है तो वहां आपके जारी कर सकते हैं और जो जैसे पूडुचेरी है तो एक तरह से आपके राष्ट्पती के ही सासन में आता है क्योंकि राष्ट्पती इनकी पिसासकों की नियुकती करता है ठीक है फिर आपका अनुचे 240 कुछ संग राज्यों छित्रों के लिए बीनियम बनाने की राष्ट्पती की सकती की बात की जारी है जिनमें आपके आपने देखा होगा जैसे आपका पूडुचेरी के बात अलावा लगदाक है आपका जो नया बना हुए है दमंदूइफ हो गया इस यानि कि दिल्ली संगसासित चित ऐसा चित था जिसका अपना निया ले था लेकिन आप जम्मू कश्मीर भी आपका हो चुका है आर्टीकल 242 को रद कर दिया गया था निर्सित फिर आता है भाग 9 भाग 9 यह भी आपका महत्पूर है नहीं सबसे पहले इसमें पंचयाते देखते है अनुच्यğe 243 क पने किया है परिभासाइन दें पचयात की थे आर्टिकल 243 खा में ग्या है, ग्राम सभा की बात की गई है, आर्टिकल 243 खा में क्या कहा गया है, पंचायतों के गठन की बात की गई है, आर्टिकल 243 गा में क्या कहा गया है, पंचायतों की सरजना की बात की गई है, किस तरह से सरजना होगी है, आर्टिकल 243 गा में क्या कह आर्टिकल 243, चा में क्या कर लिए है सदस्ता के लिए अनहरताओं की निरहृताओं की बात की गये है हाई ओक जिता आर्टिकल 243, चा पंचायतों की सक्तियों अपराधिकार और उत्तरदायत की बात की गये है Article 243 जा इसमें पंचायतों द्वारा करू यानि की टेक्स लगानी की सक्ति उनकी निधियों की बात की जा रही है Article 243 जा इसमें बित्तिये इस्तिति के पुनर विलगोकन के लिए बित्तिये आयुक की बात की गई आपकी राजबितायुक की अर्टिकल 243 उना यानी की नाई है पंचाइतों का लेख परिक्छन की बात की जारी है अर्टिकल 243 अ कतीब च्छित्रों में इस भाग का लागु ना होने की बात की जारी है आर्टीकल 243 बिद्यमान बिदियों पंचयतों की निरंतनता की बात की जारी आर्टारीस 243 निर्वच्चनी है, मामलों में नियालाय की हस्तचेप की बात की जारी पिर आपका ये एक बढ़ और जुड़ा गया नौ में का ये आपका नगरपाल काउं से सम्मदित है इसमें आपका आर्टिकल 243 ता से आर्टिकल 243 याच्छा संबंदित है जो आर्टिकल 243 ता है इसमें परिभासाइन दी गई है नगरपालिकाओं की आर्टिकल 243 था है जो नगरपालिकाओं की गठन की बात करता है आर्टिकल 243 दा है जो नगरपालिकाओं की सरचना की बात करता है आर्टिकल 243 दा है जो वायर सम्तियों आदी के गठन और उनकी सरचना की बात करता है आर्टिकल 243 ना इस्थानों की आरक्षन की बात करता है आर्टीकल 242, नगरपालिकाओं आदी की सक्ति और प्रादिकार उर उत्तरदाइट की बात करता है आर्टीकल 243, नगरपालिकाओं द्वारा करार उपण की सक्तियों उनकी चरूली निदियों की बात करता है आर्टिकल 243 मा इसमें बित्त मामच्छी को इसमें बित्त आयोग की बात की जा रही है क्योंकि पंच्यायदों को चलाने के लिए भी तो बित्त की जरुविवत पड़ेगी न अनुचे 243 या इसमें नगरपालिकाओं की लेखा परीक्चन की बात की जा रही है अनुचे 243 या इसमें नगरपालिकाओं के लिए निरवाचन की बात की जा रही है आर्टिकल 243 या इसमें संगराज्यों चित्रों प्रवरतन की बात की जा रही है आर्टिकल 243 या गा ये इसमें यती कतीप है छित्रों में इस भाग का लागू ना होने की बात की जा रही है आर्टिकल 243 या गा जिलाय युजना के लिए सम्ती की बात की जा रही है 243 या ना इसमें महानगरी युजना के लिए सम्ती की बात की जा रही है article 243 यह चांड, बर्दमार वीधियों, तथा नगरपालिकां की नरंतःता की बात की जा रही है article 243 यह चांड, इसमें नर्वार की है मामलों में नियालाय का सद ही की हट्शिप की वरजन की बात की जा रही है याद रखिए इसमें आपका विडियो होता है ना एक्जाम पटवारी का एक्जाम हो गया ना इसमें आपके इससे questions अधिक तर बार पूंचे जा सकते हैं क्योंकि आपको जो काम करना होता है इसमें उसी लेवल का करना होता है इसलिए आपका questions इससे पंदि रहते हैं पिर आपका भाग 10 इसमें अनुसूचि जाती और जंजाती की बात की जा रही है इसमें आर्टिकल 244 और दोशोचि चेतरों का पिजासन की बात की जा रही है इस चेतरमें कैसा पिजासन होगा आर्टिकल 244 का में असम के कुछ जंजाती चेत्रों को समाविष्ट करने वाला एक 186 राज बनाना उसके लिए इस्थानी विधान मंदल ले आए फिर मंतरी परचत का या फिर दोनों का सेजन करने की बाद की जा रही है टीक है यह भाग 10 है क्योंकि कई बार पूच लेता है भाग 10 किस से संबंद है तो आप याद रख सकते हैं अनुसुच जाती और जन जाती चेत्रों की बात करता है फिर आपका Artic सुरी भाग है आपका 11 यह आपका संग और राज्यों के बीष संबंदों की बात की जा रही है जसे तरह आप लोग देखते हैं एक देश का दूसरे देश संबंद है इसी तरह हमारे जो राज्योंके बीच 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 तो संबंद होना चाई है माल यो चला कि भुराज सरकार किसी और मोड पर जा रहा है और संग्यर के अंदर सरकार किसी और पर और जब तक किसी भी कानून को अच्छे से या किसी भी यह उजना को लागू नहीं किया जा सकता है जब आपस में सम्झार के अच्छा विवाल ना हो लिजिशलेटिव रिलेशन की बात की जा रही है, इसमें आर्टिकल 245 से 256, 255 तक दिया गया है आपका बिधाई सम्मंदे से सम्मंदित, तो इसमें मैं हम आर्टिकल बाई आर्टिकल की बात करें, तो बिधाई सक्तियों की बितरनी की बात की गया है, आर्टिकल 245 क्या कहता आर्टिकल 247 क्या कहता है। की विसाय की संबंद में बिधी बनाने की सक्ति की बात करता है संसद की सक्ति यानि कि जब आपने देखा हुआ कि कहीं राष्टपति सासन है या फिर राष्टी या पातकाल लगा हुए तो इस तो मैं संसद ही सक्ति बनाती है आपकी उस राज्य की विसाय में अनुछे जो आपका 251 है इसमें क्या कहा गया है अनुछे 249 और अनुछे 250 के दिहिन बनाई गई बिधियों और राज्यों के विधानबंडलों द्वारा बनाई गई बिधियों में आसंगती की बात करता है आर्टिकल 252 क्या कहता है दो या दिक राज्यों के लिए उनकी सहमती से बिधी बनाने की संसत की सक्ती और ऐसे बिधी का किसी अन्राजद्वारा अंगिगार की बात की जाती है यानि कि दो या दो से एधिक राज जगर कहें कि किसी बिसाइब पर केंद सरकार यानि कि संसत अपना प्रेयोग करके संसत कानुल बनाए तो इस तरह का हो सकता है 200 आर्टिकल 252 किते आर्टिकल जो 235 है अंतराष्टिय करारों की प्रभावी करने के लिए बिदान की बात की गई आप सोचिए कि अंतराष्टिय कोई समझोता होता है और उसमें राज आपके हस्त छेप करने लगें तो किस तरह से हो सकता है आप सोचिए कि राज कहें कोई फैक्टरी आरी अमेरिका से और गुजरात में लगानी है या फिर किसी भी आप इस तरह से लेख सकते हैं महराष्ट में लगानी है और महराष्ट में सरकार लगे है और कैंद में सरकार लगे तो दोनों में नहीं बनती है तो अगर राज सरकार ना लगाने दे वहाँ कानून कठोर कर दे या किसी तरह से परिशानी तो उस बिसे में आपका कैंद सरकार कानून बना सकता है और कैंद सरकार कानून मान भी होगा यानि कि कैंद सरकार वहाँ आपका मजबूत है और राज सरकार कमजो आर्टिकल 256 क्या कहता है संसत द्वारा बनाई गई विधियों और राज के विधान मंदुलों द्वारा बनाई गई विधियों में आसंगती की बात करता है आर्टीकल 255 क्या कहता है सिफाल्चों और पूर मंजूरी के बारे में अपेक्चाओं को केवल पिक्रिया कभिसे मानने की बात करता है प्षजाय है अफ्का अध्याय-दो पयसाशनिक संबन की बात करता है खाता इसमें आपका256тор 261 है 206 में क्या का गया है राज्यों की वो संगी की बात दिता हूं की बात की आठीकल 257 क्या कहता है कुछ दसाओं में राज्यों का संग का राज्यों पर संग की नेंतन की बात करता है जो आठीकल 255 का था इसे रद दिखर दिया गया है आर्टीकल 288 जो है कुछ दसाओं में राजी को सक्ति पदान करने की करने आधी की संग की सक्ति की बात करता है। आर्टीकल 269 है जो निरसे त्यानी की रद्द कर दिया गह gotta Article 260 है जो भारत के बाहर के राजिय छेत्रों के संबन्द में संगिकी अधिकारिता की बात करता है Article 261 क्या कहता है सारविनिक कार अवलेक और नयाई कार्वाहियों की बात करता है अगराल हम लोग जल सम्मंदी विवाद की बात करें आपने देखा होगा विवाद चलता रहता है कभी मद्द पिदेश, चातीजगर, महराष्ट को लेकर तो कभी गजरात को लेकर कभी आपका दच्छन भारत में केरल, तमिलाडो, महराष्ट के बीच तो इस तरह से इसकी बात की गई है आर्टिकल 262 के तेथ, अंतराजी नदियों या फिर नदी दूनों के जल सम्मदी विवादों के लिए नयाय नयडाइन की बात की गई है ठीक है, राजियों के बीच समनबै की बात करें तो अनुशे 263, अंतराजी परिशद की बात करता है जो आर्टिकल 263 है, ये अंतराजी परिशद की सम्मद में उभवन कर सकता है अंतराजी परिशद बनाएता इसके बात आर्टिकल, यानि कि आपका अध्याय खतम होते हैं 11 में जितने थी, अब है भाग बारे बात, इसमें आपकी आर्टिकल 264 से लेकर 500 कातक है 301 तक, यान कातन इसमें सबसे पहले हैं आपका अध्याय एक ये आपका बित्यानि की बाइनसे से सम्मंदी थे स्ताधरण, इसमें आपके 264 से 266 तक दिया गया अर्टिकल 266 क्या कहता है भारत और राज्यों की संचित निदियों और लोक लेके की बात करता है अर्टिकल 266 क्या कहता है आकस्मिक्ता निदी की बात करता है फिर आपका संग और राज्यों की बीच राजस्यों की बटवारी की बात करता है अनुछित 268 क्या कहता है कि संगत किये जाने वाली किंतु् राज्यों द्वारा किये जाने वाली कि बात करता है Article 279 क्या कहता है संग द्वारा उद्गहित और संगहित किये जाए किन्तु राज्यों को सौंपे जाने वाले करकी बात करता है यानि कि संग सरकार यानि केंद सरकार लगाएगी कर और उसे इकटता भी करेगी लेकिन इस करको राज सरकार को सौंप देगी Article 270 है और करव पर संगे के प्रियोजनाओं के लिए अधीबार की बात करता है आर्टीकल 272 क्या कहता है करजों संगे द्वारां उद्गीत किये जाते हैं तथा जो संग और राज्यों के बीच विद्रित किये जा सकेंगे आर्टीकल 273 क्या कहता है जूट उत्पादों पर निर्याद सुलकिस्तान पर अनुदान की बात करता है आर्टीकल 274 क्या कहता है आपका ऐसे करादान पर जिसमें राज्य खित्पद्ध है प्रभाव डालने वाले विद्धेकों के लिए राज्पती की पूर्व सिफारिष की अपेक्चा की जाती है आर्टीकल 275 क्या कहता है आपका कुछ राज्यों को संग सी अनुदान की बात करता है आर्टीकल 276 क्या कहता है विद्धियों ब्यापारों और अजीब काओं और नियोजन पर कर की बात करता है आर्टीकल 277 आपका व्याविद्धि की बात करता है आर्टीकल 278 को निरसेत कर दिया गया है और किरद्ध कर दिया गया है आर्टिकल 219 सुद्ध आगम आधी की करना की बात करता है आर्टिकल 280 बहुत ही मात्पून है आपके लिए बितायुक की गटन की बात करता है आपका आर्टिकल 281 है बितायुक की सिफारिसों की बात करता है आपने देखा होगा कि बितायुक सिफारिस करता रहे जाएगी फ्रहें आपका पिकीट वित्ति ए अपनत यह आपका आर्टीकल 282 से 291 समाथ देथे 282 क्या कहता है आर्टीकल संग या राज़ी द्वारा अपने राज़त से किये जाने वाले बाद की बात करता है Article 283 क्या कहता है? संचित निदियों, आकस्मक्ताव निदियों और लोग लिखाओं में जमा धनरासियों की अभीरक्षा की बात करता है Article 284 क्या कहता है लोग सिपकों नयालेओं द्वारा प्राप्त वाद करताओं की जमारासियों और अन्न धहलासियों की अभीरक्षा की बात करता है Article 285 क्या कहता है संगे की संपत्थी गुराजी के करों से चूट की बात करता है आर्टीकल 286 क्या कहता है माल के क्रय या विक्रय पर करके अधीरोपन के बारे में निर्वन्दन करता है आर्टीकल 287 बिद्धुत पर कर से चूट की बाद करता है Article 288, जल या विद्रुत के समगर में राज्यों द्वारा कराधान से कुछ दसाओं में चूट की बाद करता है Article 297 क्या कहता है राज्यों की संपत्ती और आए को स्थंग एक कराधान से चूट की बाद करता है Article 297 कि 290 क्या कहता है कुछ बेयों और पैंसरों की संबंद में समाई जिन की बात करता है आर्टीकल 290 क्या कहता है कुछ देव सरुम नेदियों को बार्षिक संदाय की बात करता है आर्टीकल 291 आपका अरद्ध कर दिया गया है कि आप्यार्टिक इसमें आपका 902 अध्याइद मृने की बात कि यह इसमें protocol 12 imper сторонon milk क्या करता है बारत सरकाल द्वारा उद्वार लेने की बात कि अर्ग करता है उध्याश्ची डौरा उध्याइद मैं कि बात करता हैि और 92 कितागी को रख लिए, 293 कितागी को रख लिए. अद्हारी तीन, संपत्ति, संभिदाएं, अधिकार, दाइत, और बातिताएं और वात की बात की लिए. इसमें आठीकल 294 क्या कहता है? कुछ इदसाओं में संपत्ति, आस्तियों, अधिकारों, दायत्तों और बादताओं का उत्तराधिकार की बात की गए Article 295 क्या कहता है अन्य दसाओं में संपत्ति, आस्तियों, अधिकारों, दायत्तों और बादताओं का उत्तराधिकार की बात की गए Article 296 क्या कहता है का situührt से तक हमें मगं तर्ड भूमें में इस्तित मून लेवान चीज़ों और अनन्न अर्थिक छित्र के संपत्ति स्रोतों का संग में नहित होने की बात करता है आर्टीकल जो आफका के men т Such쪽에 ये क्या कहता है व्यापर है करनने आधि की चक्ति की बात करता है दो सो निन्यार में आपका संभिदाओं की बात करता है आर्टिकल 300 क्या गहता है बाद और कारवाहियों की बात करता है फिर अध्याय चारे आपका भागबारे का संपत्ति का अधिकार अनुचित 300 का आपने देखा हुआ कि आपका मौली का अधिकार था संपत्ति का अधिकार शुरू में लेकिन इसे 24 समिधाल संसुदन 1978 के तोरह इसे हटा दिया गया इसे कानूनी अधिकार बना दिया गया 300a यानि कि 300 का विदी की प्राधीकार की बिना बेत्तियों की संपत्ति से बंचित नहीं किया रस ना चाहिए ठीक है यानि कि आपका कानूनी अधिकार है इस तरह से आपका भाग भातायहर Charles 13 की बारे में देख लेकर भारत शलिए कि बिएरन ब्यापार वर्डिच और समागम्न की बात की गया यां आपका संसत की सकती की बात करता है आपका आर्टिकल 302 आर्टिकल 303 क्या कहता है यह कहता है कि ब्यापार वडिच्च की संबंद में संग और राज्यों की विधाई सत्यों पर निर्बंधन की बात करता है आर्टिकल 304 क्या कहता है राज्यों के बीच ब्यापार वडिच्च और अंशे 301 से अंशे 304 के प्रयोजनों को कायानवित करने के लिए प्राधीकारी की न्युक्ति की बात करता है आपका अंशे 307 तो यह आँ आपका भाग 14 तो भाग 14 है आपका संग और राज्यों के अधीन सेवाओं से संबंदी इसमें आपका आठीकल आता है 308 से 323 तर तो इसमें सबसे पहले पहला अध्या देखते हैं सेवाएं इसमें आर्टीकल है 308 से 314 तर 308 किसे संबंदी थे निर्वचन से 309 संग या फिर राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की भर्तियों सेवाओं की सर्थों से संबंदी थे आपका कौन सफ 309 310 आर्टीकल किसे संबंदी थे संग या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की पदावदी थे यानि कि उनके कारकाल से आर्टीकल 311 किसे संबंदी थे कब पदिच्योत किया जाना और पद से हटाया जाना पद में आउनत किया जाने की बात कही गई है ठीक है और फिर आप आर्टिकल आर्टिकल 312 यह आपका बहुत मात्पून है अखिल भारतिय सेवाओं की बात की गई है जो आपके राज्यसवा गठन करती है ठीक है इस्पेसल पावर है राज्यसवा को आर्टिकल 312 जो का है कुछ सेवाओं की अधिकारियों की सेवाओं की सर्तों में परिवत्तन करने की सं आर्टिकल 313 संकमण काली वो बंदों की बात की गई है आर्टिकल 314 निर्सित की बात की जा रहे हैं इसकी निर्सित फिर आपका अध्याय दो है क्या है लोग सिवा यूग से संब्दी थी इसमें आर्टिकल 315 से 323 तक है यह आप लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है तो इसमें आर्टिकल 315 है जो संग और राज्यों के लिए लोग सिवायोग की विवस्ता हुगई तीक है इसकी बात की गई है आर्टिकल 316 क्या बूलता है सदस्यम की नियुक्ति और पदावदी की बात करता है और आर्टिकल 317 कहा कहता है लोग सिवायोग की किसी सदस को हटाया जाना निलंबित किया जानी की विवस्ता करता है आर्टिकल 318 आयोग की सदस्यों और करमचारियों की सेवा की सरतों की वारे में बीनी में बनाने की सकती की बात करता है आर्टिकल 319 क्या कहता है आयोग की सदस्यों द्वारा ऐसे सदस्यों ना रहने पर पद्धारन करने के संबने में पितिसेद की बात करता है आर्टिकल 320 क्या बोलता है आपका लोग सेवायोग के कित्तेओं की यानि की कारियों की बात करता है आर्टिकल 321 क्या कहता है लोग सेवायोगों पर कित्तों का विस्तार करने की सक्ति की बात करता है आर्टिकल 322 क्या कहता है लोग सेवायोगों के ब्याय की बात करता है जैप देख लिए हम लोग ने आप 14 का किया है इसके बारे में भी बात कर लिए इते हैं अधीकरण आइटिकल 323 और 323 कहुष जुड़ा अगले इसमें खहा मैं क्या कहा गया है का में 323 का में पिसासनिक अधिकरणों की बात की गई गई गहí और 323 क्या कहा गए अन्य बेसेओं के लिए अधिकरण की बात की गई है ठीक है तो रहा है आपका भाग 15 है इसमें क्या कहा गया है निर्वाचन की बात की गई है वो इसमें आर्टीकल 324 से 329 कातक की बात सामे बें निर्वाचनों की अधिक छन निर्देशन उन्य अंतन का निर्वाचन आयोग में निहित होगा यानि कि एक निर्वाचन आयोगा आपका आर्टीकल 324 की थे आर्टीकल 325 क्या कहता है धरम मूलबंस जाती लिंग कि आधार पर किसी बेक्ति का निर्वाचन नामवली में नमलित किये जाने के लिए आपात ना होना उसके द्वारा किसी विशेश निर्वाचन नामवली में समलित किये जाने का दावा ना किया जाना यानि क्योंकि उसके निर्वाचन नामवली से सम्मदी थे आर्टिकल 326 क्या कहता है लोकसभाब और राज्यों की विधार सभाओं के लिए निर्वाचन वैस्क मतादिकार की आधार पर होगा यानि कि जो 18 वर्स जिनकी उम्ब हो गई वोट डालने की आधिकार होगे आर्टिकल 327 क्या कहता है विधार मंदलों के लिए निर्वाचनों के सम्मद में उपबंद करने की संसत की सकती की बात करता है आर्टिकल 328 क्या कहता है किसी राज के विधान मंदल के लिए निरवाचनों की सम्मंद में अपवन्न करने की उस विधानमंदल की सक्ती की बात करता है आर्टिकल 329 क्या कहता है निर्वाच्चन संबंधी मामलों में न्यालाय के हस्तेचिप का वरजन की बात करते है ए अर्ड mieć कल कहता है इसे रद कर दिया गए निर्शित कर दिया घोन फिर आता है आपका आर्टिकल सुरी भाग 15 हो गया भाग 15 आता है इसमें आपका कुछ बर्गों के सम्मद में विसेश उबंद की बात की गए यानि कि आरक्षन की बात की गए आर्टिकल 330 से 342 तक इसमें सामेले इसमें भी आपका questions अक्सर पूँछा जाता रहा है ठीक है अनुछे 330 में क्या कहा गया है लोगसभा में अनुचे जञतियों जैसे SC Scedule Cast और अनुचे जञतियों जैसे Scedule Drive Cast कहते है के स्थानों का आरक्षन की विस्ता की बात की गई है किसमें लोगसभा में याद रखिए किसमें लोगसभा में 330 के तहट आर्टीकर 331 के तहट क्या कहा गया है लोग सभा में आंगल भारती है समुदाएगे पिती ने दित्ति की बात की गई है आंगल भारती है समुदाएगे ठीकर जो फिर आपका है 332 राज्यों की विधान सभाओं में अनसूचित जातियों और अनसूचित जन्जातियों के लिए इस्थानों का आरच्चन की बात की गई है 330 में आपके लोग सभा में 332 में आपके विधान सभाओं में ठीक है 333 में राज्यों की विधान सभाओं में आंगल भारती है समदाय की पितिनेजित की बात की गई है ठीक है फिर आपका आर्टीकल 334 क्या कहता है इस थानों के आरक्षण और विसे इस पितिनेजित का 50 बर्स के पश्चात ना रहना जो यह विवस्ता की गी थी इसे 50 बर्स तक नहीं रहता है लेकिन इसे बढ़ाता गया अभी देखा है 19 में बढ़ गया आपका तो यह राजनीती का खेर रहता है कि आप कौन चाहेगा कि इन्हें हटा कि स्ट्स से जन जातियों से मतलब बदलाले मतलब भावने की वह हो जाएगी इसलिए बोट नहीं मिलेंगे तो इनका सब आरक्षन तो एक राजनीतिक मुद्दा बन चुका है ठीजा अनुछे 335 की बात करें तो सेवाओं और पदों के लिए अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जन जातियों के दाव कि लाप के लिए सेख्ष करनदान के लिए विसे इस उपबंद की बात करता है राश्टिया नुसूचित जाति आर्टिकल जो 338 है यह आपका बहुत महत्त पूर है MPPSC में से कुष्टेंस अक्सर बनते रहते थे अब लेकिन सुनाएगी आपका सुना क्या है बदल चुका ह अपका पैटर्न बदल दिया है न तो STSC एक्ट वो जो मानो अधिकार एक्ट थे इन्हें हटा दिया गया है तो कुष्टेंस अभी भी बनेगे मत सुचिये ख़़विए तो बिलकुल हटा दिया गया है कुष्टेंस अभी भी बनते रहेंगे त्टिकल 338 है यानिक आयोग और 338 आपका राष्टी अनुसूचित जन्जाती आयोग की बात करता है। Article 349 अनुसूचित चित्रों के फिसासन और अनुसूचित जन्जातियों के कल्याड के बारे में संग का नियंतर्ण की बात करता है। Article 340 क्या कहता है पिछड़े बर्गों की दसाओं की 62-11 के लिए आयोग की नियुकती की बात करता है। एक तालीस प्यालीस में ठीक है इनसे भी आपका कुछ चेंस बनता रहता है तो इन्हें आप याद रख सकते हैं फिर है आपका भाग 17 इसमें राजभासा की बात की गई है इसमें आर्टीकल आपका 343 से 359 तक साथ मिले अध्याय एक में क्या कहा गया है संगी की भासा की बात की गई है इसमें आर्टीकल 343 से 344 सामिले है 343 में क्या है संगी की राजभासा की बारे में बात की गई है आर्टीकल 344 क्या कहता है राजभासा के संबन्द में आयव और संसत की सम्थी की बात की गई है अध्याय 2, प्राधेसिक भासाओं की बाद की गई हैं, इसमें अनुशेद आपकर 345 से 347 तक सम लेते हैं, 345 क्या कहता है आर्टिकल? राजजी की राजबहसा या राजबहसा के सम्मंद में प्रावधान करता है, आर्टिकल 346 क्या कहता है? एक राज दूसरे राजजी के बी पक्तादी की राजभासा की बात करता है आर्टीकल 347 क्या कहता है किसी राजी की जनसंख्या की किसी अनुभाग द्वारा बोली जाने वाली भासा के समद में बिसेश उबबंद की बात की गई है जैसे आपने देखा हुगा बुंदेल खंडी बुंदेल खंडी बुंदेल ख उच्छ न्यालेयों आधी की भासा की बात की है। इसमें आर्टिकल 348 से 349 सामिल किया है। अनुचे 348 उच्छ न्यालेयों में और अधीनेमों एवं विधेकों आधी के लिए प्यूप के जाने वाली भासा की बात की जाते हैं। जो चितमन्याला है आपके यानि कि सुप्रीम कोट और हाई कोट के में और हाई कोट में और अधीनिमो एबन विद्हेकों के जो आपकी संसद में आते रहते हैं आधी के लिए पेवक की जानी वाली भासा की बात की जा रहे हैं अनुचित 349 क्या कहता है बासा से समदित कुछ विदिया अधीनिमित करने के लिए विशेश पिक्किरिया की बात करता है पर आपका अध्याय चार भाग 17 में अध्याय चार इसमें विशेश निदेश दिया गया क्या 350 से 351 में 350 में क्या कह गया है बिथा के निर्वारान के लिए अभ्याविदन में प्रियोग की जाने वाली भासा की बात की गई है आर्टीकल 350 का में क्या कह गया है प्रात्मी किस तर पर मात्भासा की सिक्षा की सुविधा की गई है बच्चों के लिए आर्टिकल 350 खा क्या कहता है भासाई अल्प संख्यकों बर्गों के लिए विसेश अधिकार की बात की गए संख्या के और भासाई की आधार पर तो अल्प संख्यकों का बर्गी कर्ण किया जाता है तो इसकी बात की जा रही है आर्टिकल 359 क्या कहता है हिंदी भासा के विकास के लिए निर्देश की बात करता है आर्टिकल 315 फर आपका भाग 18 भाग 18 क्या कहता है? उसे भी देख लिए आपात उपबन्दी की विवस्था करता है इमर्जेंसी की इसमें आपका आर्टिकल 352 से लेकर 360 तक इसमें संबले थे आर्टिकल 352 क्या कहता है आपात की उद्गोषना की बात करता है आर्टिकल 353 क्या कहता है आपात की उद्गोषना का प्रभाव की बात करता है यानि कि जो आपातकाल लगाए जाएगा राष्टी आपातकाल उसका प्रभाव क्या रहेगा उसकी बात करता है याद रखे 352, 356 और 360 इससे कुर्ष्चनल साफ का हमेशा बनता रहता है तो 352 क्या कहता है आपाथ राष्टी आपातकाल की उद्गोषना की बात करता है 303 बताता है कि आपाथ की उद्गोषना का प्रिभाव क्या होगा अर्टीकल 300 चंगन क्या कहता है जब आपाथ की उद्गोषना प्रिवर्तन में है तब राजज़ से के वित्रन संबंदी वो बन्दों का लागू होने होना फिर आपका 355 बाहे आकमड और आंत्रिक असांती से राज की सुरक्षा करने का संग का कर्तम की बात करता है यानि कि राज़जी की सुरक्षा करना बाहे आकमड से और आंत्रिक अकमड से जो किसी राज में दंगे हों फसाद हों तो उसकी सुरक्षा करना आपकी संगे सरकार यानि किहंदर सरकार की करतब है जिस तरह से आपका मोली करतब होता है कि जानवरों की रक्षा करें सरकारी संपत्ती की रक्षा करें उसी की बात की जा रही उसी तरह आर्टिकल 356 क्या कहता है राज्यों में समिधानिक तंद के बिफल हो जाने की दसा में वबंद की बात करता है यानि की राष्टपती सासन की आर्टिकल 356 की तरह अनुचे 356 क्या कहता है अनुचेत 356 की अधीन की गई ओद्गोष्णा की अधीन विदाई सक्तियों का प्रियोग की बात करता है आर्टिकल 378 क्या कहता है आपाद के दौरान अनुचेत 19 के ओबंदों के नीलंबन यानिकीने समाप्त करने की बात करता है Article 369 क्या कहता है आपात के द्वारान भात तीन द्वारा फिदर तरीकारों के प्रबंधन के निलंबन की बात करता है Article 369 काल इसे रद करती है गया और Article 360 बित्ती आपात के बारे में उबंद किया गया आप से कई बार कूछ लेता है कि वित्ति आपातकाल अभी तक लगाय गया है नहीं तो याद रखे कभी भी नहीं लगाय गया भी था और आश्टी आपातकाल तीन बाल लग चुका है ठीक है पीछे आपका बता भी चुका हूं तो अच्छे से पढ़िए भाग उन्नीस भाग उन्नीस पिकीन अंचे तीन सो एक सट से सरसट यार कहां पैसा खर्ज करने की जरूरत है आपको सामान गयान के लिए मैंने मुझे लगता है कि मैंने इतना कि साइद इतना आपको कही नहीं मिलेगा मसा इड़ेस्ट करके पढ़ना आकि आपका पूरा कम्प्ीटन करवा दिया मद्देश सामान ग्यान उत्तर प्रैदेश उसके बाद क पूरा सामान जियान जिसमें हिस्टरी हो गया जी सब कुछ तो हो गया विज्ञान हो गया एक हजार तक कुष्चन सॉल्व करवा दिये अब आपको पढ़ना है आप कोचिंग मोचिंग भी फाल्दू में लेते हो जो भी आपकी इंक्वारी वाकर जो भी आपको प्रॉब्लम फेस्बुक पेश पर मुझे इसमस कर दिया करिए मैं हर सम्भू मदद करता हूँ आपके लोगों की ठीक है पैसा बरबात करने की जरूरत नहीं है उससे अच्छा है कि वह पैसा घर में बचाएं अपने परिवार की सुरक्षा करें इससे ठीक है आर्टीकल 361 क्या कहता है इसमें राष्टपती और राजपालों राजप्रम अर्टीकल 361 खा क्या कहता है लाप्रत राजपतिक पत्पंखती के लिए निरहरताँ की आयुगताओं की बात करता है आर्टीकल 362 फालपताओंस की बात करता है यानि कि जो आपके किसी देशों की बीच कहीं संदिया देखते हैं कराज देखते हैं उसकी बात किया रही आर्टिकल 363 क्या कहता है देशी राज्यों के सासकों को दी गई मानता की प्राप्ति नीची उपादियां यानि कि प्रिविपर्ष की बात की जारी अंत की बात आर्टीकल 364 महापत्नों और विमाजचित्रों की बारें में विश्चिस उबंद की बात की गई आर्टीकल 365 क्या कहता है संघ्ध्वारं दिये गए निर्देशों का अनुपालन करने में और उने की प्रवावी करने में आसफलता का प्रवावगी बात की लिए article 366, परिभास्नाओं की article 366, निर्वाचन फर आता है आपका बीस article 20 भाग समीधान का संसोधन अंचे 368 अंचे 368 क्या कहता है समीधान के का संसोधन करने की संसाथ की सकती का उसके लिए पिकिटिया की बाद की लिए इसी कितेत आपका समीधान में संसुदन होता है आर्टिकल 368 कितेत याद रखिए फरे आपका भाग 21 आइस्थाई, संक्मार कालीन और बेस्थेस उपबंद की बात की गई है इसमें आर्टिकल समले थे आपका 379 से 392 379 क्या कहता है राज्य सूची के कुछ βिशवों की संबंद में विधी बनाने की संसथ की इस पेकाल की आस्थाई, सक्ती, मानों, बेसंबर्ती सूची के विशए हो यानि की संसथ की सक्ती की बात की जा रही राज्य सूची की विशाय में कानू बनाने इस आर्टिकल 379 था जम्मु गस्मी राज के संबंद में आइस्था यह उप बंदी की बात की गए इसे आप आपका हटा दिया गया है तो अगर आप से कभी पूचे कि किस संबंदी था तो जम्मु गस्मी से इसमें आपका एक 371 बचा हुआ है बाग की हटा दिया है ठीक है अर्टिकल 371 है जो महराष्ट और गुजरात राज की संबंद में विसेस प्रावबंद की बात करता है इनसे भी आपका कुश्चेंस बंता रहता है अभी आक जैसे ही संबंद में विसेस प्रावबंद से संबंदे था अर्टिकल 371 खा किस से संबंद थे असम राज की संबंद में विसेस प्रावबंद की बात की गए अर्टिकल 371 गा आंध्पिदेश राज की संबंद में विसेस प्रावबंद की बात की गए अर्टिकल 371 गा आंध्पिद राजी के संबंद में विसेश उपबंद की बात की गई है अर्टिकल 376 मिजोरम राजी के संबंद में विसेश उपबंद की बात की गई है क्या गही है विसेश उपबंद की 371 जा अजनासल पिदेश की राजी के संबंद में मिसें सुबंद की बात की गई 390 जा गौवाराज्य की संबंद में मिसें सुबंद की बात की गई ठीक है फिर आता है इस अझत 90-1 विद्मार विधियों के प्रवर्त रहना उनके अनुकूलन की बात की ने बिदियों का अनुकूलन करने का कि राष्टपती की सक्ती की बात की गई है Article 373 निवारक निरोध में रखे गई ब्यक्तियों के संब्द में कुछ दसाओं में आदिस करने की राष्टपती की सक्ती की बात की गई है यानि कि गरपतारी की किसी ब्यक्ति को गरफता रखे जाने की आर्टिकल 374 क्या कहता है फेडरल नियाले के नियादीसों की और फेडरल नियाले में या फिर साप अरिसल हिज मेजिस्टरी के समख्च लंबित कारवाहियों के बारे में उबबंद की बात की गए आर्टिकल 375 समीधान के उबबंदों के अदियें रहते हुए नियालेयों इबंग प्रादी कारियों का कित यानी की कारियों की बात की गए आर्टिकल 375 उच्छ नियालेयों के नियादीसों के बारे में उबबंद किया गया है आर्टिकल 377 भारत की नियन तक माल लेखा परिक्चक के बारे में बात की गया है आर्टिकल 378 लोक सिभायोग के बारे में उबंद किया गया है आर्टिकल 378 का आंध्पेदेश बिधासभा की आउदी के बारे में विशिस उबंद किया गया है आर्टिकल जो 389 से 91 था यह से हटा दिया गया रद कतिया है आर्टिकल 392 है कठनाईयों को दूर करने की वराष्टपती की सकतियों की बाग की दा रहे हैं फिर आता है आपका भाग 22 कौन सा भाग 22 इसमें क्या कहा गया है संचित नाम प्यारंवीं हिंदी में प्रादिकित पार्ट उन्येट्शन की बाद की गई है इसमें आपका सामिले अर्टिकल 393 से 393 इसमें संचित नाम 393 इae-393 के लिए वो 395 आपका रद कर दिया गया है इस तरह से आपके कुछ मत्पून लगभग आपके जो मत्पून हैं उन्हें देख लिए अनुच्छेदों के बारे में और आपके भाग भी इसमें खतम हो चुके हैं अब आती हैं आपकी समिधान की अनुसूचियां इनसे भी आप अनुसूची में क्या विस्साय दिया गया हैं किस से सम्बंदेत हैं तो आप बता सकते हैं कि राज्यों की नाम और उनके नियाएक छित की बात की इसमें आपका आर्टिकल एक से चाल तक संबलेत हैं किया गया है जो दूसरी अनुसूची है आपकी इसमें भारतिया राज राजिवस्था की विविन पता वहीतन और भत्तीर यानि कि पैंथन पैंसंअधि का वल्लेक की बात की हां भेतन बते पैंसंवर रिपय्सची दो अनुसूची दो बेतन और और भत्ते की बात की जा रही है भारती राज़वस्ता के विविन अधिखारियों की इसमें आप कार्टिकल है 69, 65, 75, 95, 125, 148, 158, 174, 186, 211 इसमें किस-किस के बेतन की बात की जा रही है बेतन भत्ते और भेंसन की तो जैसे आपके भारत की राष्टपती हैं आपके राज्यों के राजपाल, लोकसभा के अध्यक्च और पाद्यक्च की बात की जा रही है राज्य सभा के सभापती और सभापती, राज्य के विधान सभाओं की अध्यक्च, पाद्यक्च राची विधान परिशत के सभापती ओप सभापती सर्वों चिन्याले की नियादीश उभारत के नियंतक और महालेका परिच्चक की बात की जा रही है ठीक है बेतन भत्ते और पहंसन तीसरी अनुसूची है आपकी यह है आपकी किस से समंदित इसमें विविन उम्मीदबारों द्वाला ली जाने वाली सपत इतिज्ञान की बात की गई है जो सपत लेते हैं उसकी बात की जा रही है इसमें आपके संगे के मंतरी हो गए संसत के लिए निर्वाचन नितु अभ् बारत के नियंतक और महले का परिक्षक हो गए राजमंत्री हो गए राजविधान मंडल के लिए निर्वार्चन के लिए अभ्यार्ती हो गए और राजविधान मंडल के सदस हो गए उचने अलयों की नियादीस हो गए इसमें आपका आर्टिकल सामिल है जैसे 75-84-94-14-14-14-14 आप यहां देख सकते हैं संगे के मंत्री यहां इस तरह से आप सरवर्चनिया लेकिनियादीस 24 देखते रहे ना ठीक है क्योंकि पीछे हम लोग बात कर चुके इसलिए बताने का कोई टाइम बेकार करने का कोई मतलब भी नहीं है चौत्रीयन सुची है राज्यों और केंद लेता है राज्यों के अंदसासे पिदेशों के लिए राज्य सभा में सीटों की अवंटन की वेवस्ता किस अनुसूची में की गई है चौत्रीयन सुची में इससे आपका कुश्चेंस बन जाता है अक्सर किससे पांच भी और चटभी अनुसूची से और इसमें आप आप एक करने चेको आपका किसी तरह से आपको याद रखने इन राज्यों को छोड़कर बाकि राज्यों के बारे में इन राज्यों के बारे में च्छटी अनुसूची में बात कि कि असाम मे. treated लोगख़े और ने के चैत्रहों के पिसासन के बारे में उबद किया गय。 article 244 वो 275 में साथ भी अनुसूची संग सूची मूल रूप में इसमें 근 maximaux बेसे लेकर बरत्मार में आपके 200 sorry 100 बेसे राजजी सूची मूल रूप से इसमें 66 बेसे थे बरत्मार में आपके 61 बेसे संबर्ती सूची इसमें मूल रूप से आपके 47 थे लेकिन बर्टमान में बावन है कि संदर्व में राज और केंदमद की मद्द सक्तियों के विभाजन की बात की बात किए गए 246 अर्टिकल की तहरे अनुचे 246 से सम्मदित है फिर आपके आठवी अनुसूची में जो भासाएं सम ले थे उनकी बात किया गए सम्मिधान द्वारा मानत प्राप्त भासाएं मूल रूप से आपकी 14 भासाएं थी फिर उसमें संसुधन किये गए और इस तरह से कुल टोटल अभी 22 है इसमें आपकी असमिया हो गया बंगला हो गया बोडो हो गया डौगरी हो गया डौगरी गुजराती हिंदी कंणर कस्म आपकी आटवी अनसूची में सामिल की नहीं जिसे भोचपुरी हो गई इंग्लेस के बारे में पूछ लेता है तो याद रखिए याद रख लेना आपको इंटर्वी में पूछ लेता है यह आपका इससे संबंदित है आर्टीकल आपका 324-315 प्रे आपकी नभी अनसूच भू सुधारों और जमिदारी पिथाओं के उनभूलन से संबंदित राजविधान मंदलों और अन्यमामलों से संसत के अधिनियम और वीने मन बर्स 2007 में उच्टम न्याले से नेड़े दिया कि इस अनुसूची में 24 अपरेल 1975 के बास समलित कानूनों की नेख समिक्षा की ज से 24 अपरेल 1975 के बास डाले गए हैं उनकी नियायक समिक्षा हो सकती है पहले ऐसा उपबंद था कि इसमें जो भी आप डाल देते थे जो भी कानून हो आरक्षंकी व्योस्ता हो तो उस पर नियायक पिक्रिया नहीं चलती थी नियाले उसमें दखल दखल अंदाजी नहीं कर इसे आपका समिधान में बावन बे संसुधन उननीस सो पच्चासी के द्वारां जोड़ी गई थे इसमें आपका आर्टीकल एक सो दो और एक सो इकानवे इससे तमदी थे ग्यारवी अनुसूची इसमें आपकी पंचयाद की सक्तियों प्रादीकार और जिम्मेदारियों क आर्टीकल 246 में संब्धित है बारेवी अनुसूची नगरपालिक्याओं की सक्तियों प्रादीकार इवं जिम्मेदारियों की बात कि इसे आपका चोहत्तरवे समिधान संसुधन अधिनियम 1992 के द्वारा जोड़ा गया था इसमें आर्टीकल आपका 242 से संब्धित है ठीक सिंधी भासा को आपका इसे हम लोग पीछे देख चुके हैं एक बारवद देखी हैं सिंधी भासा को आपका 1916 में 212 संब्धान संसुधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था तो एस था कुछ आपके आर्टीकल और अन्सूचिया और भाग इनसे भी आपके कुछेंस बनते रहते हैं अकसर इससे भी आपके कुछेंस देखने को मिलते रहते हैं अकसर देश में वरियतक अनुकरम प्रोटोकॉल तो जैसा कि आप सभी को बता होगा हमारे पिथम नागरिक के से मानते हैं भारत का पती साहब का नमबर आता है उसके बाद आपके उपर राष्ट पती साहब का नमबर आता है पर तीसरे नमबर पर आपके पिधान मंतरी साहब को रखा जाता है फिर आपके जो राज्यों के राजपाल है उन्हें रखा जाता है अपने अपने राज्यों में फिर उसके कोई उप्पधान मंत्री नहीं है लेकिन पंदिक जवाल नहरू के समय में सबसे पहले आपके उपधान मंत्री थे पटल साब छटपे नम्बर पर आपके भारत के मुख नयादी स्कोर रखा जाता है और लोगसभा अध्यक्छ को यानि कि छटपे नम्बर पर आपके मुख न्याइदी स्वी रहते हैं और लोकसभा अध्यक्ष यानि कि दोनों बरावर पर रखे जाते हैं साथ भी नंबर पर आपका केंद्रिय मंत्रिय मंदल के जो मंत्री होते हैं उन्हें रखते हैं राज्यों की मंक्मंत्रियों को रखते हैं अपने अपने राज्यों में और उपाद्यक्ष नीती आयोग की उपाद्यक्ष उन्हें रखते हैं साथवी नमबर पर भूर्दपूर्ट कदानमंत्रियों को रखते हैं राजसभा और लोगसभा के विपक्ष के नेताओं को भी आपके साथ नंबर पर रखा जाता है। राजसे बहार रखा जाता है। फिर आपके नोबे की बात करने तो उच्चेतम न्याले की जो अंण नियादी से उन्हें रखा जाता है। नौ का की बात करें, तो संग लोग सेवायोक के जो अध्यक्ष हैं, उन्हें मुख निरवाचन आयुक्त और भारत के नियंतक और महालिका परिप्षक को नौ का में रखा जाता है। 10. नौ पर आपके राज्य सबहा के जो उपसबादपती हैं, राज्यों के उपमुख मंत्री हैं, लोक सबहाँ उपात्यक्ष है, नीती आयोकिया सदस्थ हैं और केंड़ केंड़ में जो राज्यमंत्री होते हैं, उन्हें लखा जाता है आपके 10. नंबर अगर हम लोग 11. नं के जैनल कि अथवा उनकी समान रैंक वाले सानाध्यक्ष को रखा जाता है आपका बारवे नमबर में फिर आपके भारत की मुख पदाधिकारी हैं उनकी बेतन की बात करते हैं उनकी जो उम्ब रहती है नियुन्तम और अधिकतम उसे भी देख लिए आपका एक question से बनते रहते हैं आपकी तो आपने लियाद रख सकते हैं यह आपके बदाधिकारी हो गाये नियुन्तम हो गए इनकी अधिकतम हो गई और बेतन जितना मिलता है महिने की बात हो गई सबसे पहले हैं आपके राष्ट्पती इन्हें कम से कम आपको राष्ट्पती बनने के लिए 35 वर्स आयू होनी चाहिए और अधिक्तम की कोई सीवा नहीं है इन्हें 50 यानि 5 लाक रुपे पीती महिने बेतन दी जाती है कितना 5 लाक ऊपराफ्ट्पती राष्ट्पती राष्ट्पती क्यों लुक्ति आपको पता ही होगा ऊपराफ्ट्पती गो राष्ट्पती बी माला जाता है यह भी बनने के लिए 35 वर्स आई होने चाहिए और इन्हें 40लाक रुपे मईने मिलते हैं लोगसभा द्यक्ष के लिए 25 बर्स होनी चाहिए और याद रखिए अगर राजसभा से आपका चुना जाता है अगर पिधानमंत्री तो उसके लिए 35 बर्स आई होनी चाहिए और अगर लोगसभा से आपका पिधानमंत्री चुना जाता है तो उसे 25 बर्स होनी चाहिए क्यों तो लोगसभा के अगर बेतन की बात करें तो एक लाख पचीस हजार रुपिये से मिलते हैं लोगसभा उपध्यक्ष बनने के लिए पचीस वर्स आयू चाहिए होती है इसे भी आपका एक लाख पचीस के करीब रुपया में मिलता है पचीए अगर मुख नयादीस सर्वोच नयाले की बात करें तो इसकी अधिकतम आयू है 65 वर्स यहांकि नहीं कि मुख नयादीस सर्वोच नयाले में 65 वर्स के बात रेटायड हो जाएगा और इसे जो बेतन की बात है इसे 2,80,000 रुपे पितिमाय दी जाती है जो आपके अन नयादीस है सर्वोच नयाले की इनकी भी आपकी 65 वर्स ही आयू है अधिकतम रेटायड होने की लेगे इने 2,50,000 रुपे दी जाते हैं बेतन की रुपे पर आपके लोकसभा सदस इनकी उम्हें 25 वर्स होनी चाहिए लोकसभा सदस बनने के लिए आपकी उम्हें होनी चाहिए 25 वर्स और इन्हें 50,000 रुपे इन्हें बेतन दिया जाते हैं राजसभा सदसों के लिए 30 वर्स होनी चाहिए एन्हें भी आपका 50,000 रुपे और अन्हें जो सिवाएं होती हैं बुदिये जाते हैं पर आपका महा नयायवादी अटानी जल्लाय इसके लिए अधिकतम मुम्हें आपकी 65 वर्स इसको आपका 2,50,000 रुपे समय समय पर संसत द्वारा निधारित की जाती है इसके बितन पर आपका सिए जी नियंतक महा लेखा परिक्षा इसे 65 वर्स इसकी अधिकतम होने हैं यानि की रिटायर होने की इसे 2,50,000 रुपे पिद्धी माय दिया जाता है और समय समय पर इसकी भी संसुदन होता रहता है अध्यक्ष संग लोग सिवायोग का जो अध्यक्ष होता है इसकी अधिकतम होती है यानि रिटायर होने की 65 वर्स इसे भी आपका 2,50,000 रुपे दिया जाता है वितन संग सदस्त लोग सिवायोग की इनकी भी 65 वर्स उम्म रिटायर होने की है इनने भी आपका 2,50,000 रुपे बेतन दिया जा करें तो 35 वर्स होनी चाहिए कम से कम और अधिकतम की कोई सीमा नहीं है यहां इन्हें तीन लाख पचासा जार रोपे विदी माय बेतन दिया जाता है पिर आपका मुख मंत्री तो इसे की उम्म पच्चीस वर्स होनी चाहिए कित नि caught barист रखी अगर विदान परिशत से यह वो तो उसे 30 वर्स यह ब्यदान सभा की बात करें तो 22 वर्स विदान परिशत कि बेटन होता है मुख नयाजीज उच नयाला की बात करें तो 62 वर्ष इसे दो लाख पचास जार रुपे बेटन जी जाते हैं अन्य नयाजीज उच नयाला की इसे बासट वर्ष उती इसके रटाइड की उंग इसे 2.25 जार रुपे बिती माज दिया जाता है मुख चुनायुक्त 25 वर्ष इसकी उम्मों होती है रेटाइड की इसे आपका दो लाग पच्छास जार रुपी पिती माय देते हैं सैना पिरमुक इस्थल बायू और जल इसे आपका धाई लाग रुपी पिती माय दिया जाता है ठीक है आगे जापका भारत के समिधाने एक प्राधी कारी देख लेते हैं यह आपके प्राधी कारी हो गया निर्वाचन नियुक्ति किसके द्वारा होती है एक किसके समख्च अपना सपद ग्रेंड करते हैं और किसको अपना त्याग पत देते हैं उसकी जानकारी है सबसे पहले आपके राष्टपती साहब है प्रेसिडेंट साहब तो इनका चुनाव होता है निर्वाचिक मंटल दवारा जिसमें आपके सांसत के दोनों सदनों के निर्वाची सदस होते हैं यहां आप लोग एक सब्द याद रखें निरवाचिक सदस मनोनीश सदसों को इसमें भाग नहीं लेने देते हैं यानि कि मनोनीश सदस आपके इसमें भाग नहीं ले सकते हैं अपराष्टपती के चुनाओ में इसकी जो सपत की बात करने तो मुख नयादीस यानि कि हम बात करें तो इसके निर्वाचक मंडल में सदन के दोनों सदनों के समस्त सदस्टों से मिलकर बना होता है यानि की संसत के दोनों सदन यानि की राजसभा और लोगसभा के सदस इसमें भाग लेते हैं यह आपकी सपत लेता है राष्टपती के सामने और अपना पत्याग भी आपका राष्टपती को ही दे सकता है। फरे आपका पिधानमंत्री इसे निवक्ती राष्टपती करता है। सामन चुना और पिक्रिया की द्वारां चुने जाने पर राष्टपती लोगसभा में बहुमत दल की निता को पिधान मंत्री बनाता है यानि कि जिसके पास बहुमत होता है उसी को पिधान मंत्री बनाता है राष्टपती यह आपका सपत लेता है राष्टपती के सामने और अपना पत्याग पत्य दे सकता है राश्पती को प्रयापका लोगसभा अध्यक्ष यह मद्दान द्वारा लोगसभा की सदस्तों की द्वारा चुना जाता है और यह आपका पत्याग पत्य देता है लोगसभा उपाद्यक्च को, फर आपका लोगसभा उपाद्यक्च, यह आपका लोगसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, और यह आपका पत्याग दे सकता है लोगसभा अध्यक्च को, फर आपका मुख चुना आयुद, यह आपका राष्ट राष्ट्पती किसी अनव्यक्तивается किता है और पत्याग भी राष्ट्पते क्या महाले का परिख्षक इसकी नेव्यक्ती करता है यह सबह राष्ट्पती द्वारे नेव्यक्ती किसी रन्यवक्ति के समग मैं चिले सकता है अपना तक त्याखत दे सकता है फुलिस्टरirenal इसे राष्टवती आपका नेउक्ट करता है राष्टवती के सामने ही सपत लेता है और अपना पद्याखत दे सकता है राष्टवती को अध्यक्च लोकसभा लोकसेःय्अ का जो आपका UPSC है इसका अध्यक्च आपका राष्टपती नियुक्त करता है यह सपत भी राष्टपती के सामने ही लेता है और इसकी नियुक्त यानि की पत्याकपत भी राष्टपती को यह देता है वो पाध्यक्च निति आयुक्का इसे राष्टपती नियुक्त करता है यह अप्रना त्याख पत ले सकता है गवरनर गवर्णरण मलिजर बेंक का आरभींज़ नंवर्णर इसे आपका राश्ठपती करता है सपत भी राश्ट titles के सामने लेता है और राश्ठपती को अपना इसकोती अंवर राश्ठपती करता है मुख नियादिस उच्छ नियालाय का जो मुख नियादिस होता है आईकोट का उसके सामने ये अपनी सपत लेता है और राष्टपती को अपना प्याद त्याग दे सकता है मुख मंत्री राजपाल इसे निवट करता है निर्वाच्चन सामान मद्दान द्वारा बिधान सभा की पहुमत दल की यानि कि जिसे बिधान सभा में पहुमत हो वो मुख मंत्री चुना जाता है उसे ये आपका सपत लेता है राजपाल की सामने और त्याग पत भार भी आपका राजपाल को ही देता है पर आपका मुख नियादिस कौन है मुख नियादिस उच नियालय का यानि की हाई कोट का इसे राष्टपती आपका नियुक करता है राष्टपती द्वारा उच नियालय के मुख नियादिस से तथा सम्मंधित राज्यों के राजबाल से परामस लेकर नियुकती की जाती है यह सपत लेता है राजपाल के सामने, लेकिन इसके पत्याग पत्य देता है अपना राष्टपती को. उच्छ न्याले के अन्य नहादीसों की बात करें, तो राष्टपती इसके लिए परामस निम्न बैपती से देता है. कौन-कौन से राजपाल, मुख न्यादीस और उच्छ न्याले, जो उच्छ न्याले का मुख न्यादीस होता है, वो उसकी सलाए और राष्टपती लेने के बाद ही राष्टपती उच्छ न्याले के अन्य न्यादीसों की निम्ति करता है. ये सबी सपत लेते हैं राजपाल के सामने और अपना पत्याक पत्य देते हैं राफ्टपती को Advocate General महाधिवक्ता इसके निवक्ति राजपाल करता है सबद भी राजपाल दिलाता है और पत्याक पत्य अपना राजपाल को ही देते हैं अकाउंटेट चनरल, राजपाल इसकी निवक्ति करता है, राजपाल इसको सपद दिलाता है, और राजपाल को ही अपना पत्याग पत्य देते हैं, अध्यक्च सदस्त, राजलोक सिभाईव की, इसकी निवक्ति राजपाल करता है, आपका सपद भी राजपाल दिलाता है, ल इसे रहें आपकी उच्छ न्याले अधिकार्टा और अवस्थान एक बात हमें से याद रखिए क्या याद रखता है कि अभी 2020 तक की मैं बात कर रहा हूं इसमें क्योंकि बदलते रहते हैं तो इसे आपकी करेंट में बन से बन करेंट से जुड़ा रही है वहां अपडेट हो सबसे पहले आपका इलावाद हाई कूट इसकी स्थापना होती है 1866 में उत्तरपिद्स में ही आपका राज्य छेत्री अधिकारता है इसकी उत्तरपिद्स यूपी इसका आउस्थान यानि कि मुख पीट है इसकी इलावाद लखनौव में इसकी खंड़ पीथ है ठीक है कह लेकिन तेलंगाना के लिए आपका हैदराबाद बना दिये गए है और आंध्पिदेश के लिए आपका अमराबती एक बात हमेशा याद रहे हैं अमराबती किसके लिए है आंध्पिदेश के लिए और तेलंगाना के लिए आपका हैदराबाद है पिर आपका बंबई यह आपका 1862 में इसकी स्थापना हुई थी कितने 1862 में इसमें आपके महाराष्ट दादरा और नगराविली गौा और दमंद्वी इसके बिस्तार हैं छेत थे इसका मुख है जो मुंबई में है मुख पीट नागपूर पढ़जी और और अंगाबाद मे इसकी खंड़ पीट खोले गए है जो कलकत्ता है फिर आपका हाई कोट यह भी आपका 1862 में बना इसका विस्तार चित है पश्चे मंगाल और अंडवाल और निकुबार दूइप समोग इसकी मैंड बिराच है आपकी कोलकाता में और खंड़ पीट इसकी पोर्ट बिलियर मे फिर आपका दिल्ली यह आपका 1966 में बना दिल्ली में इसका विस्तार चित है और दिल्ली में इसका मुख पीट है फिर आपका गुहाटी उननी सो और तालीस में बना असम नागलेन मेजूरम और अवनाचल पीट इसके छित में आते हैं गुहाटी में इसकी मुख बिराच है और कोहिमा आईजॉल और इटानेगर में इसकी खंड़ पीट है फिर आपका गुजरात यह आपका 1960 में बना इसकी मुख पीट है माचल पिदेश्ट 1971 में इसकी इस्थापना होती है इसका विस्तार्शित पूरा है माचल पिदेश्ट है इसकी पीट है आपकी मुख पीट सिंबला में जम्मू कस्मीर इसकी इसकी स्थापना होती है इसका विस्तार्शित जम्मू कस्मीर है श्री नगर और जम्मू में इस संग्य सासिच ते जिसका अपना हाई कोट था लेकिन आपका जमू कसमीर भी हो चुका है ठीक है फ्रयापका करनाटक इसकी स्थापना होती है 1884 में इसकी विस्तारचित है करनाटक और इसका मुख़पीट है बंगलोर में केरल 1956 में इसकी स्थापना होती है केरल और लक्षद करनाटक इसकी विस्तारचित में आर्ना कूलम में इसकी मुक पीट है फ्रयापका मद्वदेश मद्वदेश के हईगाट कोट की स्थापना उती ही princes 56 में मद्वदेश कãy इसका विस्तारचित है जबलपूर में मुख़पीःँ ग्वालियर इन दвойं है इसकी खंड़पीथ ह इसके विस्ताल चेत है तमिलाडू और पूडू चेरी इसकी मुख पीठ है चेंड़ी में उडीशा 1948 में इसकी इस्थापना होती है उडिसावा इसका विस्ताल चेत है और कटक में इसकी मुख बिरांच है पटना 1916 में बनता है बिहार इसका विस्ताल चेत है पटना में इसकी मुख बिरांच है पंजाब और हर्याणा 1966 में इसकी इस्थापना होती है पंजाब और हयाना चंडीगड इसका बिस्तार छेत है और इसकी जो बिराच है चंडीगड में है ठीक है तो है आपका राजिस्थान 1940 में होतीए इसकी इस्थापना राजिस्थान जो है इसका बिस्तार छेते हैं और इसकी जो पीठ है questa मुख पीठ जोद्पुर में है जैपुर में इसकी खंड पीठ है जैपुर में क्या है? खंड पीठ फर है आपका सिख्यम काओंसा? सिक्क्यम, इसकी स्थापना 1975 में होती है, सिक्क्यम में है, सिक्क्यम इसका विस्तार चित है, गंग टोक में इसकी मुख पीट है, पर आपका चतीस गड़ सन 2000 में होती है, जब मदविदे से अलग किया जाता है चतीस गड़, इसका विस्तार चित 36 गड़ है, बिलासपुर में में इसकी मुख पीट है उत्राकंड इसकी 2000 में इसकी स्थापना की जाती है उत्राकंड इसका विस्तार चित है और नैनी ताल में इसकी मुख पीट है जारकंड सन 2000 में इसकी स्थापना की जाती है जारकंड इसका विस्तार चित है राची जो राची है यहां इसकी मुख मेगालet में इसके बिस्तार है और शेलांग में मुख पीट्ट्थ च्फॉरा hypertension है यहाद रखना है वी 2020 की तक बात कर रहा हूं जून तक 25 आपके हाई कोट हैं उसके बाद आंगे अगर बढ़ते रहते हैं तो आपको करेंट से जोड़ना पड़ेगा वहीं आपको अपडेट करते रहेंगे ठीक है पर एक सबसे महत्पूर्ण अधिकार आता है आपका सूचना का अधिकार सूचना के अधिकार के तहीं थी आपके तूजे गोटाले हुए कोईला गोटाला हुआ इस अभी खोले गए हैं तो आपके लिए गरीव आदमी के लिए एक हत्यार का काम किया है सूचना के अधिकार जितने भी बड़ी गोटालों का बरदा पास हुआ है तो इसी के जरिये हुआ है लेकिन इसे आम जनता बहुत कमी यूज करती है कुछ बड़ी लिखे खास बरगी इसका उपयोग करते है इसमें एक सबसे बड़ी कमी है क्या कि इसमें अगर आप सूचना मांगते है तो आपका नाम लिखा जाता है पता भी मालू चल जाता है उसे सामने वाले को तो आप से बड़ले की भावना भी वो रख सकता है इसलिए लोग डरते हैं इसके तहर ठीक है राइट तू इनफोरमेशन सूचना का अधिकार आर्टी आई का अर्थ होता है सूचना का अधिकार इससे संबिधान की तहरा 19-1 के अंतरगत एक मूलभू समधिकार के दर्चा दिया गया है आर्टीकल 19 के तहर आर्टीकल 19-a 19-1-a जिसके अंतरगत पितेक नागरिक को बोल लें और वभी बेक्ति की सुतनता दी गई है उसके यह जानने का अधिकार है कि सरकार कैसे कार करती है इसकी क्या भूम क्या है इसके क्या कारे है क्योंकि आप देखते हैं सरकार जो भी सासन पे सासन करती है वो आपके ही पैसे सिस करती है यानि कि आप जो टेक्स भरते हैं उसी से अब कई लोगों की सवाज रहते हैं कि सर मैं टेक्स नहीं भलता हूँ तो एक बात आप लोग हमें सा याद रखा करिये टेक्स हर कोई देता है फिर चाहे वो गरीब हो फिर चाहे वो अमेर हो क्योंकि एक एक indirect text होता है वो आप सभी देते हैं आप जो साबुन खरीदते हैं उस पर text देते हैं वो ही तो इस तरह की जो भी आपकी चीज खरीदते हैं वस्तू हैं उस पर आप लोग text देते हैं तो आप भी अपने थोड़ा दम से कहा कईए कि मैं भी टेट्स चुकाता हूं मेरी वाद देश में देश को चलाने में मेरा भी हाथ है पिदेख नागरिक का यह भुकतान करता है अताहे से अधिकार मिलते हैं और साथ ही उसे यह जानने का पूरा अधिकार है कि उसके द्वारा करके रूम में दी गई रास्ती का उपियो कैसे किया जा रहा है तो याद रखा करिएगा आपके सहर में कोई काम चल रहा है तो उसके बारे में पूछने का आपको अधिकार है सरकार की तरब से जो आपका सरभंच काम करवा रहा है कहीं पुल मोल का काम करवा रहा है तो पूछते रहा करिएगा थोड़ी पावर बनी रहती आपकी थोड़ा डरा मत करिएगा इसका उपयोग करके बहुत अच्छा लगता है वो नाम भी होता है क्योंकि मैंने भी कई बार यूज किया ऐसे लेकिन मुझे तो घर मुझे तो बड़ी दिक्त आती थी समझ रहे मैं घर से ही सुरूँ किया करता हूँ यानि कि मैं तो सोचता हूँ कि सफाई जो भी हो घर से हो पहले तो मैं अपने लोगों के खिलाफ ही मांग लेता था इसलिए मुझे बहुत मुझे जेलना पड़ती थी सूचना का अधिकार अधिनियम पितेक नागरिक को सरकार से पिसन पूछने का अधिकार देता है इसमें टिपडिया, साहरांस अथवा दस्तावेजों या पिर अविलेकों की कि प्रमाड़ी पितिया या सामगरी के पिर्माड़ी त्रमूनों की मांग की जा सकती है आईटी एई अधिनियम पूरे भारत में लागू होता है जिसमें सरकार की अधिसूचना के अंदगत आने वाले सभी निकाय सामिलें जिसमें आपके गयर सरकारी संगतन भी कुछ सामिलें जिनका सामित निरंतन एवं आसेक निधी करन सरकार द्वारा किया जबते हो पहले इसका क्या हुआ कहलता था कि जम्मू कस्मीर पर यह लागू नहीं होता है लेकिन आपको मालू होना चाहिए कि 370 हटने के बाद जम्मू कस्मीर को विस्तित राज्य दरज्या खतम होने के बाद बो सभी परावदान जम्मू कस्मीर में भी लागू होंगे जो अन राज्यों में होंगे तो आप कोई भीदभाव नहीं किया जाएगा ठीक है? याद रखे अधियाई अधिनियम एक लोग प्रादीकारी द्वाराधारी सूचना तक पहुँचका अधिकार पिदान करता है यदि आपको किसी पिकार की सूचना देने से मना किया गया हो तो आपके अंदरी ये सूचना आए हो कि समक्च अपील सिकायत दरच करा सकते हैं इसमें आपका वहाज जाना भी मिलता है अगर आपको तीछ दिन के अंदर नहीं दी जा सकती है एक बात और हमेशा याद रखा करिये क्या? क्या याद रखना है आपको? कि आप किसी से भी सिकायत मतलब RTI में जानकारी मांग सकते हैं बस उसकी प्रशनल जिन्दगी के बारे में ऐसा नहीं कि आप किसी की प्रशनल जिन्दगी के बारे में भी अगर आप मेरे बारे में मांगते हैं या किसी के बारे में मांगते हैं तो ए मुझ पर निर्वार करेगा कि कि मैं उस जानकारी को पलब्द कराता हूं या नहीं कराता हूं ठीक है और जो सरकाई है उसे तो देना ही पड़ेगा बस कुछ ऐसे मुद्धों को सुरक्षा की मुद्धों को छोड़ कर जैसे परमाडू बेभाग की बात होगी या फिर आपकी रक्षा-चित की बात होगी त यह आपके आयों गए इनके उद्धेस जो रहे है यह उद्धेस होगया कि क्या होगे उद्धेस होगे जैसे आपका विधी आयों बनता है 1955 में देश में देग काली कानूनों के पुनार नेरिक्चन के साथ परिवर्तित सामाजिक एवं आर्टे किस्तितियों के अनुरूप उन्हें परिवर्तन अत्वा संसूधन करने के लिए आपका विधी आयू बना कब 1955 है पर आपका केंद्रिय सतर्ट आयू 1964 में बनता है देश में राजपत्तित अधिकारियों उनके समान समानिस्तर वाली कार्मिकों के विष्टाचा से सम्मदित मामलों की जाच करने के लिए इसका गठन किया गया था फिर आपका जन गड़ना आयू यह भी आपका 1964 में ही बनता है बारत की जन गड़ना करना इसका काम है क्या है बारत की जन गड़ना करना इसका काम है उद्देश है पर आपका करमचारी चैन आयू यह आपका 1976 में बनता है कब 1976 में 12 सरकार तता उसके अधीनस्त कार्यालों में बर्ट तितीय सैडी के गेर तकनीक पदों की रिक्तता की पूर्ती नेतारित करने से संबंदी थे इसका उद्देश है राश्की किसान आयोग आपका 1976 में बनता है देश में किर्सी की समीक्षा और विविन सैडी तसा सैडी के छित्रों के इसकिसानों की स्थिती का आगलन करने के लिए आपका ये आयोग बनता है फिरे आपका अनुसूचित जातीय आयो राश्टी अनुसूचित जातीय आयो 1990 में बनता है बहारत में अनुसूचित जातीयों के यतों की अधिक प्रभाव साली प्रभावदाये करोप से करने के लिए आपका राश्टी अनुसूचित जातीय आयो बनता है राश्टी अमानाव उदिकार आयो 1993 में बनता है इसका उद्देश है ते माना और अधिकारों की सरक्षन के लिए फ्रेया आपका राष्टी है अनुसूचित जन्जाती आयो यह आपका 2003 में बनता है भारत में अनुसूचित जन्जातियों के हित्तों की रक्षा करने के लिए इसका फिरम कुद्देश रहता है पहले क्या हुगा करता था कि आपकी जन्जाती और अनुसूचित जन्जाती दोनों के लिए एक आयो हुगा करता था लेकिन 2003 में से अलग अलग कर दिया 338 आर्टीकल एक मिनिट करूपिएगा जो आपका आर्टीकल यानि कि अनुचित 338 है वो आपका राष्टी ये अनुसूचित जाती से शब्दी थे और 338 का है ये 338 का है ये है 338 याका वो आपका राष्टी ये जन्जाती आयो किसे सम्ब्दी थे ठीक है प्रहाई आपका भारतीएगे पितिसपर्दा आयोग मिनीटकल में बंता है कम्पणियों की परिस्तिती नेमन बाजार, हिस्सेधारी, अधी गिरन और बिलेओं की जार्च करना इसका उद्देश है फ्रेया आपका अल्प संक्यक संस्थानों हितू राष्टी आयो यह आपका 2004 में बनता है बारत में अल्प संक्यक संस्थानों को निर्धारित विश्व विध्यालयों से सीधे मानता दिलाने के लिए इसकी इस्थापना की जाती है फ्रेया आपका पिसासनेक सुधार आयो इसकी इस्थापना 2005 में की जाती है और पिसासन पेणाली में इसका हुद्देश रहता है पिसासन पेणाली में सुधाल के लिए रोपरे का त्यार करना इसका काम रहता है फिर आपका धार्मिक एवं भासाई अलब संख्यकों में पिछड़ों बर्गों का राष्टी आयो इसकी इस थव्थापनाव की दोजार पांच में होती इसका मुख उद्दिश रहता है बात धार्मिक और भासाई अलब संख्यकों में सामाजी के मुद्धिक दिरिष्टी से पिछले बर्वों की पहचान करना फिर आपका केंदिरी सूचना आयो 2005 बादत में सूचना का अधिकार अधिनियम के सही नियम को सुनिश्चित करने के लिए इसका गठन किया जाता है राष्टी ये ग्यान आयो 2005 में बनता है ग्यान लक्षों के लिए उत्फेरक कार करना और संस्थाओं को इसे प्राप्त करने में सहीवग देने के लिए इसका उद्देश रहता है फिर आपका आर्थिक रूप से पिछणों के लिए राष्टी ये 2006 में बनता है इसका उद्देश रहता है आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों की भैचान की माप दंड तैय करने के लिए राज्यों और केंदसासित पिदेशों में से बिचार विवस्थ करना राष्टी ये नियाएक परिशत 2006 में बनता है नियाएक विवस्था में सीज पर इस्तित पार इसतर पर पार दर्ष्टा पुझ जवाब देशी सुनिष्चित करना इसका उद्दिस रहता है नेती आयोग आपका 2015 में आता है कब? 2015 में राष्टी यंतराष्टी ये महत्त के बिधी नेती गत्मुद्दों पर केंद और राज सरकारों को परवास देना प्रमुक सम्तिया या फिर आयोग है एने भी देख लीजिए एन गोपाला स्वामी आयंगर इसकी स्थापना होती है 1949 में मुख्यालाय संगत्नों के लिए पुनरगटन ये उजना की बात की जाती है इसके तहर्ट एडी गुरवाला इसकी स्थापना होती है 1959 में विकास कारिक्रमों के क्रियानबन के लिए लोग पिसासन की समिक्षा की बात की जाती है एडी गुरवाला इसकी स्थापना 195 में Mog udahटि पचास इंक्याबन में public undertaking के लिए सक्चम पिसासन की समिक्षा की जाती है Paul H. पॉल एच एप पल्ली भी इसकी स्थापना 1956 में होती है उद्धोगे के वह वाडिचिक उद्धोगों में नीती निद्धारन तथा किरियान वन बेच स्वायत्ता के लिए परिक्षण के उद्धिश से की जाती है आचार जेवी किपलानी 1955 में इसकी स्थापना थी रेलवे में बेच्टाचार का सरविक्षण से संबंदित होती है तो आपसे पूल सकता है कि आचार जेवी किपलानी की स्थापना कभी थी तो इसे आपका 1955 में इसकी से संबंदित था रेलवे में बेच्टाचार का से संबंदिता है फिर आपका ए रामा स्वामी मुद्ध लियार ये आपका 1956 में बनता है पबलिक सर्विस समिती भर्ती तता युगता से संबंदिता है मुरारजी देशाई तथा कि ये हनुमन मंतिया मंतिया ये 1966 से सत्तर के बीच बनता है पिसासनेक सुधार से संबंदिता है के संथानम 1964 में बनता है बारती ये वं राजी पिसासनेक सेवाएं ये वं जिला पिसासन की समस्याओं से संबंदिता DK DS Kuthauri, 1976 में बनता है बार्तिय उच्च civil service में परिच्छा वर्ति समन्दित नीति नीतिया वभिधी से समन्देता है धरंबीर, 1989 में बनता है वराष्टिय पुलिस आयूग से समन्देता है 37 चंद्रा, 1989 में बनता है Civil Services परिक्षा पद्धिती की समीच्छा से संबंदित है NN 12 1997 में बनता है राजनेतिकों एवं अपरादियों के बीच संबंदिकी बात करता है PC Gen यह 1998 में बनता है पिसासनिक कानूनों की समीच्छा से संबंदित आपका होता है Y के अलग यह आपका संब 2000 में बनता है सेविल सेवा परिक्षा पद्धिती की मूल लेंकन इसमें सुधार की सुजावी तू इसकी इस्थापना की जाती है विरप्पा मोयली 2008 में बनता है बारतिये पिसासन व्यवस्था में सुधार की इसकी इस्थापना की जाती है अब हैं आपकी कुछ मात्मूर सब्दें समीधान से संब्दें आपकी राजविवस्था से संब्दें तो यह आपको वैसे डारेक्ट कुस्चन्स नहीं पूंचा जाएगा लेकिन फिर भी आपको जाद रखना चाहिए मालू होने चाहिए कि कौन सा सब्द क्या है जैसे तार तारंकित पिशन इसका उत्तर मौकिक रोप से सदर में ही दिया जाता है जो तारंकित पिशन होते हैं इसका उत्तर मौकिक रोप से सदर में ही दिया जाता है आतारंकित पिशन होता है इसका उत्तर लिखित में दिया जाता है अल्ब सूचना पिशन चैन महत्तिकी अत्याव पस्तिक विशैसे संमथित पिसन को आप लोग हलो सूचना पिसनके नाम से जानते हैं फिर आप का सूनने का में है जो आप का संसद में इसमें दुपहर के बारे बजी की बाद का जो समय होता है इसे आप लोग पिछने काल कीब्हाद समय का सुन्निकाल होता है जो जश्ट आपका बारे बुजे की बात का समय होता है उसे आप लोग सुन्निकाल कहते हैं या फिर पिशनिकाल की बात का जो समय होता है उसे भी आप लोग सुन्निकाली कहते हैं सुएद पत्त जो आपके राष्टी ये महत्ति की मामले में सरकार द्वारा पिकासित एक दस्तावीज होता है सुएद पत्त प्रयापका आविस्वास पिस्ताव मंत्री परष्ट के किसी सदस्त वारा संसदी ये विस्ष्थाओं के उलगन पर पेस्थ करोने वाला पिस्ताव रहता है ये आविस्वास पिस्ताव प्रयापका इस्तगन पिस्ताव सदर में विचार मेंवर्स के लिए अक्ति या ततकालिक विश्य से सम्मंदित पिस्ताव होता है इस पिस्ताव को पेश करने के लिए नियुमतम पचास अदसों की सुईकिती आवसक्त होती है यानि कि इसे लाने के लिए पचास अदसों की आपको जरूरत पढ़ेगी फिर आपका लेखानुदान जब सामान आय बै पिस्ताव से पूरुक सरकार को धन किया वसकता होती है तो लक्स लोकसभा जो आपकी है ये लेखानुदान द्वारा ही सरकार के लिए अग्यमदन रासी को उपलब्द कराती है लेखानुदान फरे आपका अनुपूरक अनुदान जब बै के लिए प्रादी के तरासी आपरियाप्त हो जाती है तो राष्टपती द्वारा संसद में अनुपूरक अनुदान सम्मंदी पिस्ताव पेस कराया जाता है इस पिस्ताव के तारां बित्विध्यक जैसी कारपिनाली अपनाई जाती है यानि कि जब आपको कमी पर जागी इसी काम के लिए तो से अनुपूरक अन्दान कहते हैं संसत के सतफ को समाथ करना सत्ता वसान कहलाता है यह कार आपका राश्पती करता है कौन करता है राश्पती फिरे आपका इस्तगन संसत के एक सत्त में कई बैठके होती है तथा किसी बैठक को समाप्त करना संसत का इस्तगन कहलाता है इस्तगन आपका इस्तगन कादिकार सदन की पीठा से या अधिकारी अर्था जो आपका अध्यक्ष है यानि कि सभापती है इसे होता है. फुरे आपका विक्टन. सदन का विक्टन मात लोकसबह से ही सम्मंधित है. विक्टन के पश्चा चुनावदारा नई लोकसबह का घठन होता है. लोकसबह को विक्टित करने की सकती आपकी राष्ठ पती को है. अनुछेρ 85 के पहला है. कि लोकसबा का ही बेक्टन होता है कि रासबा का इस था ही सिदन है इसका बेक्टन नहीं होता है ठीक है ठापका सदनों की सयुखत दिवेर सोह यानि की बैठक तो यह क्या है आर्टिकल 108 में दोनों सदनों की सयुक्त बैठक का प्रावधान किया है यह दिविशन किसी विदेयक के पारितों ने में उत्पन गती रियुत को दूर करने के लिए किया जाता है सयुक्त बैठक बोलाने का दिकार आपके राश्पती को है लेकिन इस बैठक की अद्यक्षता करने की कौन करता है लोकसभा अद्यक्ष इस पॉइंट में आप लोग गड़वड़ा जाते हैं तो याद रखिए जब आप दोनों लोकसभा और राजसभा में किसी बात को लेकर आम सहमती ना बन रही हो तो उस सितिने में राश्पती एक सायुक्त बैठक बुलाता है उसकी बैठक लोगसभा अद्यक्ष करता है ठीक है फिर आपका पिसासने नियादी करण एक सम्मिधान एक एक आई जिसे लोकसिपकों की नियुक्ती अत्वा सेवा सस्तों से जुड़े विवादों का नेप्टारा करने की सकती होती है 42 सम्मिधान संसोदन 1976 के द्वारा अनुछे 223 एक एत्याथ केंदेवं राज्यों के लिए ऐसे अलग-अलग नियाय करता की विवस्था की गई है इसके अनुरूप 1985 में केंदरिय पिसासने नियादी करण की स्थापना की गई थी आपकी फिर है आपकी अखिल भारतिय सेवाएं आईएस आईपिस जैसी सेविल सेवाएं जिसके सदस्कें सरकार अत्वरा सरकार के दिन कारिकरते हैं एसी अन सेवाओं की स्थापना का अधिकार आपकी समिधान के रचित 312 के दिन राची सवाग हुए है यह राच सवा को एक बिसेश अधिकार है कि आर्टीकल 312 के तहित अखिल भारतिय सेवाओं का गटन कर सकते हैं फिर आपका विणयोग विद्यक ऐसा एक ऐसा विद्यक जिसके तहत लोग सभा के द्वाना भारत की संचित निदी से धन की निकासी की लाती है इसलिए अपलोग विद्यक कहते हैं कि बिध्यक इसके बारे में वैसे हम लोग पीछे बात कर चुके हैं फिर भी बता देता हूं आपको कि बिध्यक और अधिनियम में क्या फरक होता है तो सबसे पहले इसी को जान लिए बिध्यक तब तक उता है जब तक राज्यसवा और लोकव में रहता है और जैसे ही आपका राष्टपती की सहमती मिलती है तो विधियक यह एक ऐसा विस्ताव जो बिवस्थित रूम में सदन की पठल पर रखा जाता है और 2.7 अधारा पारित होने, तथा राष्टपती की सुईकिती मिलने के बाद कानून का रूप ले लेता है यानि कि जब तक कानून राष्टपती की अनुमती नहीं मिलती है, वो विद्धियक ही कहलाएगा और जैसे ही उस पर राष्टपती की सहमती मिल जाएगी, सुईकिती मिल जाएगी, वो आपका अधीनिया बन जाएगा छदम बिधान ऐसा बिधान अधवा कानून जो यग भी सारुजनिक मर्यादाओं के अनुरूप ही दिखता है किन्तु उसके पीछे कोई पूरवागर्य चिपा होता है उसे आप लोग छदम बिधान कहते हैं सहकारी संगबाद बारतिये परिपेक्च में संगबाद की जो अवधारना है उसे सहकारी संगबाद के नाम से आप लोग जानते हैं कांसुल कि विदेशों में रहरे कि सी देश के वड़िचिक पितिनी दीपो कांसुल कहा जाता है पुर्यापका पुनरा अ लोकन का सिध्धान इसके अनुसार न्यालय द्वारा या निधारित किया जाता कि कोई विशेश नियम अपूर अर्थ में संपूर अर्थ में अत्वा इसका कोई एक भाग आसम्मिधानिक है या नहीं इसके द्वारा किसी नियम विशेश के एक भाग को भी अनुपयोगत गोसित किया जा सकता है जब से इस भाग उपयोगत तुमारा जा सकता है पर है आपका कटोथी पिस्ताओ, बजट संबंदी बहस के द krijgen सरकार द्वारा रखे गए अनुदान की हमांनों के विरूत, यदaway कटोथी-संkrunkt क समयर के चाहरे कि विस्ताओ लाया जाता है तो उसे कटोथी पिस्ताओ कहते हैं। यह तीन प्रफिकार के होते हैं कौन काूंसे नीती गत्कटोती इस पिस्ताओं में किसी सदस्थारकस है क्申साइक सरकारी नीटी को आस्वइक Nerd करने की सिफारिश के उठ्डेश से मांग की जाती है और मांग की गई धनराशी घटा कर एक रुपया कर दी जाती है इस प्रिस्ताव को दिश नीती की समीख्चा करना है यानि कि सीधियत से मतलब है कि 100 रुपी की मांग की गई है इस रासी को घटा कर एक रुपया कर दें यहीं आपका नीती घट कट्वती है फिर आपकी मित बेता कट्वती इसके अंतरगत मांग कि धन रासी में एक बिसी रा दियाने की एक बिसी सरासी की कट्वती कर दी जाए जैसे 100 रुपे में एक रुपया की कट्वती कर दी जाए या फिर 100 रुपे में 10 रुपे की कट्वती कर दी जाए इस तरह से होता है स्रयापके आंगे हैं पितिक आत्मक कटोती इसके अंतरगत कुल मांग धन्रासी में 100 रुपी कम कर दी जाएं यह कटोती पिस्ताओ कहलाते हैं स्रयापका बिद्ध बिद्यक पितिक बर्स बजट पिस्ताओ के पास होने के बाद बजट में नहीं पिस्ताओं को बिद्धान की रुम में देने के लिए पिस्तुत किया जाने वाले बिद्यक आपका बित्य बिद्यक कहलाते हैं यह दो तरेका होता है कितने दो तरेका कौन को से ऐसे विदेयक जो समिदान के अंत्रगत सरिफ धन विदेयक की रूम में बढ़ित होते हैं तथा जो राजसभा में पिस्तोत नहीं किया जा सकते हैं साथ ही इसकी पिस्ति के लिए राष्टपती की अनुसंसा भी जरूरी होते हैं यानि कि धन विदेयक का सीथा सा मतलब है कि राजसरकार को जब क्यान सरकार को जब पास करवाना हो और राजसभा में उसका पूर्ण भहमत ना हो तो वह क्या कहती है कि धन विदेयक बना लेती है आपने आधार के मामले में देखा होगा तो क्या होता है कि उसके बाद राजसवा से बिचार तो लिया जाता है लेकिन उसकी जो भी सहमती है अगर कोई संसोधन करती है तो उसे मानने के लिए आपकी केंद सरकार बादेकारी नहीं होती है ठीक है यानि ये एक तरह से सलाह लि बैक होते हैं तथा जो सामान विद्यक की तरह ही सदन में पारित किये जाते हैं आपके धन विद्यक आर्टीकल 110 यानि कि अनुचेद 110 के अंतरगत संसद में राजर से कत्तित कंटने तथा अन्य पिकार से धन से समद्धिस विद्यक आपके होता है धन विद्यक में निमलिकित विशिस्ता होनी चाहिए हैं कौन-कौन सी किसी करका आरारो आरोपन उत्साधन परियाल बदलाव अत्वा बीनेमन सरकाद वारा धन उधाल लेने का भीनेमन भारत की संचित निदी और आकस्मिक निदी की अभीरक्चा ऐसी किसी निदी में धन डालना या निकालना कोई विद्यक धन विद्यक है या नहीं इसका नेड़े लोकसभा की अध्यक्च करता है यानि की अधिकार लोकसभा के अध्यक्ष को होता है कि वो ही नियदारित करेगी कि कौन विद्यक धन विद्यक है या नहीं फुरे आपका एक सद्ध है गिलोटिन किसी बिद्यक पर विचार विण मैं कुसी के समाब्त करने के पिक्रिया गिलोटिन कहला दिया कि इस पर तभी कारवाही की जा सकती है जब सदन इसके लिए पहले से ही सहमत हो गया हो यह आपका गिलोटिन है इसका उद्देश किसी विद्यक को जल्द से जल्दी पारिद कराना होता है इसके लिए पहले से यह तैक कर दिया जाता है कि विद्यक की विविन अवस्थाओं के लिए कितना समय दिया जाएगा फिर आपका लोक पाल लोक आयो यह मुद्दा बहुत पहले से उठा रहा है लेकिन 2011 में जाकर यह आपका चर्चा में रहा है और हर बेक्ती से जानने लगा क्योंकि आपको पता होगा अन्नाजार इसी से जुड़े तभी यह मुद्दा चर्चा में आया है और अदूनिक सासन की बढ़ती हुई सक्तियों से नागरिकों के हितों तदह अधिकारों की रक्षा के लिए जिन अनेक युक्तियों का साहरा लिया गया उनमें आपका लोगपाल और लोकायुक्त की संकल्पना फिरमुक है लोगपाल एवां लोग आयुक्त का सरकारी विवाबों को बिरुद नागरेकों की सिकायत की चानवीन करना है बारत के विवेन राज्चों में लोग आयुक्त की विवस्ता की गई है वहीं आपके केंद में लोगपाल की विवस्ता की गई है एक बात हमेशा याद रखी आपके PC गोस बहले लोगपाल है या आपका हमेशा पूश्च सकता है कुश्चन्स इसके अंडर में आपके पिदानमंत्री भी सामिल के गए यानि की पिदानमंत्री भी पर भी कारवाई हो सकती है जाच हो सकती है फिर आपका अधिया देश इसके बारे में वैसे भी हम लोग पीछे बात कर चुके हैं राश्च पती अतवा राजपाल द्वारा बिदी निर्मार की वैपिक्रिय है जो तव अस्तित में आती है जब संसद या फिर बिधानमंडल सत्तावसान होने के कारण था निम्न सदन के विक्टन के कारण बिदी निर्मार करने की स्तिति में ना हो यानि कि आपका संसत का या फिर विदानमंडल का कोई सत्त नहीं चल रहा है उस समय अगर किसी कानून की जरूरत है तो आपके राष्टपती या फिर राजपाल एक अध्यादिश जारी कर सकते हैं वो उसकी वही सभी प्रहा होंगे जो एक विदानमंडल के दवारा पास करके या फिर संसत के दवारा पास की जाते हैं उतना ही सकती साली होगा बस फरक यह होगा कि जब आपका सदन या फिर विदानमंडल की बैठक होती है तो च्छै सप्ताय के अंदर उसे अनुमुदित न यह आस्था ही होता है परन्तु परकिती पूर्ण विधान की समानी ही होती है फिर आपका परिप्रेक्षा विधाई पिस्तावों पर जन्ता का मतले ने लिये जाने की पदिती है आपकी परिप्रेक्षा फिर आपका इसके अनुसार यह हावस्था होता है कि विधान मंडलों द्वारा पारिद विधेकों को अंतिम रूप से तवी स्विकारा जाए जब राज की निर्वाजकों द्वारा उनके पर्च में मत पराप्त हो जाए फिर आपके सक्तियों का पित्धक्रन राज्यों की त कारिपालिका बिवस्थापिका और नियाइपालिका को पिदत सुतंता का सिद्धान सक्तियों का पितक्रन कहलाता है आपका तरह आपकी निलंबानिकारी बीटों जो राष्टपती को मिली हुई थे आपने पीछी भी देख चुके से जब को कोई कारपालिका बीटों इस प संगहात्मक राज वेवस्ता एशी राजनितिक वेवस्ता जिसमें सत्ता का केंद्रिक्रन मात संग में होता है और राज़द्वारा किसी अधिकार का प्रयोग तभी किया जाता है जब उससे संग की ओर से ऐसा करने की चूट मिलती है जैसे आपका फ्रांस हो गया जापान हो यहाँ इस तरह की वेवस्था लागवें , पिर आपका संगहत्मक राज्वीवस्था जैसे आपका भारत हो गया अमेरिका क्या होता है कि एसी राज नितिक वेवस्था जिसमें आपका सकता का बिचकेंद्री कंड होता है दूसरे सब्दों में अगर हम लोग कहें तो ऐसी विवस्था मैं काफी हत्त कैंद और राज्यों के मत कारियों का भटवारा इस पश्ट देखने को हमें मिलता है राज्यों को काफी सुतंता भी मिलती है जैसे आपका अमेरिका हुए और भारत हो गया इसे भी देख लिजी आपको कब किस राज्य को मिला विस्था राज्य का दरजा अभी तक आपके जो भी राज्य का दरजा मिला हुआ था उन्हें देख लिजे असम को आपका अस्वम को 1969 में दिया गया एक तो बात याद रखी यहां कि विसिस राज्य का दर्जा पाने का फाइदा क्या होता है इसमें जो 90 विदीसत भाग होता है इसे अनुदान की रूम में मिलता है किवल इसे 10 रूप जैसे आपको किसी सरकार राज सरकार को 100 रूपे मिल रहे हैं त उसे आपके 90 रूपी चुकाने होंगी किवल 10 रूपे रेड की रूम में मिलेगी इसलिए आप लोग देखते हैं कि कई बार मुद्दा उठता रहता है बिहार का उड़ीसा का आंध्य पिदीस का कुछ समय मुद्दा उठा तो ये इसलिए फाइदा का सोधा रहता है इसलि आपके मेगाले को 1972 सिक्क्यम को 1975 चेत्र उत्राकंडो को 2001 में जमू कश्मीर को 1979 में मडीपुर को आपका 1972 में मिजुरम को आपका 1987-86-87 में ये आपके गाड़ गिल फार्मूली के अदार पर विसेस राज कदर जा दिया जाता है लेकिन अब नहीं दिया जाता है तो याद र आपका दर्जा लेने के लिए कौन-कौन से इस्तिती होनी चाहिए राज की आर्थिक स्तिती सामरिक में मत था आधारी सरचना को फिर्माना माना गया है विसे इस राज का दर्जा देने के लिए जैसे कि हम लोग बात कर चुके हैं कि से 90-30 अनुदान के रूम में दिया जा इस है आते हैं का तरियाख का कि छेट्रों के का छेटों का संगे छीत्रों का पिवसास है कि अर्नमानों निकुवार्दु उपराजपाल हो गया चंडिघः पिसासक, दाधर नं कर तो पिसासर, दमंदूई पिसासर, दिल्ली, उपराजपल, मुखमंत्री, मल्ती, परचत, पूढ़ूचरी, मुखमंत्री, एक बात आप लोग हमिसार रखिये, सीधी बाते, कि दिल्ली, पूढ़ूचरी और तीरा आपका जम्मू कस्मीर, इसमें आपकी विधान सभा होगी, बा उन राज्यों को, संगसास्ति राज्यों को राजपाल भी मिलता है, यह आपके राजपाल के लिए रूप होते हैं, एक तरह से, ठीक? फिर आपका सुतंद भारत का पित्थम मंत्री मंडरल देख लीजिए, 14-15 अगस्त, 1947 को आपका 15 अगस्त को, यानि कि 14 और 15 की राद को आपका भारत आ जा दूगा था, समिनात सभाला कमद्रात्री का काली सत्थ सब बन हुए था, जिसमें आपके पंडित जवाहलला लेनु उन्हें अपने फिसित भासन नीती के साथ बादा दिया था, इस भासन की परश्चात पंडित जवाहलला नेरू नई चैटकार के गठन के लिए मंत्री मंडल की, सदसों की सूची सौपने के लिए गवर्न जनल, यानि कि लॉड माउंट बेटन, अंतिम ए गवर्न जनल थे लॉड माउंटन, अंग्रेजियों में से, उस समय उनकी आश्चे का ठिकाना नहीं रहा, जब उन्होंने पाया की लिपापा खाली था, तदा पी किसी तरह सी सपत गहन समारू में, मंत्री मंडल की सूची मिडि, उसी गवर्न जनल को सौपार सौप दिया गया, इस सूची म में आपके सामिल थे आपके पंडी जवाहल लालायरू, सरदार पटेल, बल्लभाई पटेल, मौलाना अबुल कलामाजाद कॉंग्रेस थे, बल्देव सींग सिख्खों के पिति निदित की रूम में मंत्री मंडल में सामिल थे, वह बे उस समय कॉंग्रेस की सदस नहीं थे, यानि कि सबको लेके चला गया है सुए, कैबिनेट मिसन और 1942 में किप्स मिसन की समय भी एकमात सिख्ख पिति नहीं दी थे, बल्देव सींग, जब कॉंग्रेस ने भाराच छोड़ो अंदोलन सुरू किया, तब बल्देव सींग उसे समर्थन नहीं दिया था, यानि कि भार चिट्टी और जौन मताई अर्थसास्त्री और ब्यवसाई थे, मताई ने टाटा संस में एक नेदिसक के रूमें काम भी किया था, बाबु जी, बाबु जी के नाम से आपके लोग प्रिय थे जग जीवन राम, इन्होंने बाद में कॉंग्रेस की पार्टी को त्याक पत्य कर जन्ता पार्टी का गठन किया था, बे अर्षुचे जाती से थे, और संभावता पितंबंती मंडल से सरवाधिक लंबा राजनेते गीवन बिद्धीत करने वाले सदस्वी थे, पर आपके दल नेता डॉक्टर भीमराम बेड कर, एक अर्ष्थ सास्त्री थे वो बिद्व गांधी से कई वार बाद विवाद भी होता रहा है, मौलाना आजाद और अफी एहमद के दवाई, मंती मंडल में सामिल मुस्लिम बरक से संबंदीत थे, महला बरक का पिती ने दी आपकी राजकुमारी अमरित कौर कर नहीं थे, जो गांधी वाधी बिचाधारा को से आपके सभी राजनितिक दलों और बर्वों को पिती ने देते, देने का प्रावदान किया गया था इसमें, यानि कि सब को साथ लेकर आम ये बढ़ने की बात कही गही थे देख लीजे, देश का प्रितम अंत्रमंति मंदल ये आपका 3 सेप्टमबर 1946 को गटत हुए, इसमें आपके पंडित जवाहलाल ले राश्ट मंदल समथ और विदेशती मामली थे इनके अंत्रर में आते थे सरदार बल्लब भाई पटल, गिरह मंत्री थे, सूचना इवं पिसानन मंत्री भी थे जो आके डॉक्टर राजिन पे साथ थे, खाद देवं किर्सी मंत्री थे डॉक्टर जॉन मताई यह पहले बित मंत्री थे बाद में उद्र के वं नागरिक आपूर्थी मंत्री बने बल्ले उसीन यह आपके रक्षा मंत्री थे आसापली यह रेलवी परिवान और संचार और दाक वं बायू विवाद के मंत्री थे जग जीवन राम यह आपकी सरम मंत्री थे च भाबा यह आपके पहले वर्ड जबाद में कार खान और उजा इवं बंधरकाह के मंत्री थे पर आपका सी राजगोपाली चारी यह आई एन सी सित्य और पहले उद्धो आपूरती बाद में आपके शिक्षा एवं कला मंत्री बनें त्रीक है अंत्रे मंत्री मंदर में सामियोए मुस्लिम लीग के सदस्वों की बात करें यह आपके बाद में सामिल हुए थी कब 15 अक्टूबर 1946 को कौन-कौन से थी इब्राहिम इसमाईल चुंद्री कर्व वडिज मंत्री थे पहले सी यज भाबा के पास ही मंत्रा ले था गजनफर अली खान या के स्वास्त मंत्री थे लियाकत खली अली खान या किवित मंत्री बने अब तो रब निस्तार एस संचार मंत्री बने पहले आसप अली के पास ह बिभाद था जोगेंदरात मंदल ये आपके विद्धी मंत्री थे सुतंद भालत का पहला मंत्री मंदल बनता है 1947 में इसमें देख लीजे किसके पास कौन-कौन सा बिभाद था तो जो आपके पंडेश जवाहलाल नहरू थी इन्हें प्यदान मंत्री बनाया जाता है इनके अ जो सर्दार बल्लब भाई पटल थी इनके अंडर में गिरे सुचना एवं प्रिसारन वो राजी के मामले इसके अंदर इनके अंदर अंडर में आते डॉक्टर राजिन प्रसाथ खादेवं किर्सी मंत्री मौलाना अभूल कलामाजार सिक्छा मंत्री जॉन मताई रेलबी प शिट्टी बित्त मंत्री थी डॉक्टर बीरा अमर्ड कर बित्त मंत्री थी जग्जीवं जग्जीवन राम यापके सर्म मंत्री थी सर्दाल बल्लब बल्देव सें यापके रक्षा मंत्री थी राजकुमारी अमर्दकोर यापकी स्वास्त मंत्री थी सी एच भाबा यापक इनके अंदरगत आता था बी एन गाडगल इनके अंदरगत आता था कार एवं खान एवं उजा मंतरा ले इस तरह से आपका चौतरा टॉपिक भी खतम होता है भारतिय राजियोस्पा और समिधान अंगली टॉपिक में हम बात करेंगे बुगोल के बारे में विस और भारत का बुगोल देखेंगे